दोस्तों, स्वागत है आपका। आज मैं आपको सुनाऊंगी एक बेहद रोमांचक थ्रिलर कहानी। चलिए शुरू करते हैं। अपने फ्लैट में दाखिल होते ही अजय की निगाह सामने सोफा चेयर पर बैठी नीलम कपूर पर पड़ी। वो ठीक उसी तरह बैठी थी जैसे कि करीब घंटा भर पहले अजय उसे छोड़ गया था, लेकिन अब उसके चेहरे पर खींच मिश्रित बोरियत भरे भाव नजर आ रहे थे। नीलम उसकी हम पेशा और थंडर के ऑफिस में उसकी कुलीग थी। जिस इमारत में वो पहले रहती थी वो काफी पुरानी थी। इन दिनों उसे नया रूप देने के लिए वहां दिन रात कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा था, इसलिए वहां रहने वालों को अस्थायी तौर पर वो इमारत खाली करनी पड़ी थी। संयोगवश अजय के ठीक ऊपर दो कमरों वाला फ्लैट खाली पड़ा था। उसने तीन महीने के लिए वो फ्लैट नीलम को किराए पर दिला दिया था। इस तरह नीलम अचानक आजकल पार्क स्ट्रीट पर स्थित उसी सात मंजिला इमारत के पांचवें खंड पर रह रही थी। उस दिन इतवार था। अजय और नीलम ने अपने एक अन्य सहकर्मी की शादी में जाना था। करीब घंटा भर पहले नीलम पूछने आई थी कि किस वक्त चलने का प्रोग्राम है। उस वक्त अजय कहीं जाने के लिए तैयार था। नीलम ने प्रश्नात्मक निगाहों से उसे घूरा। क्या कहीं जा रहे हो? हाँ, एक जरूरी काम है, अजय ने जवाब दिया। आधे घंटे में लौट आऊंगा। शादी में नहीं चलोगे क्या? जरूर चलूंगा, अभी तो काफी वक्त है। हाँ, अभी तो वक्त काफी है, लेकिन तुम्हारा आधा घंटा अगर लंबा हो गया तो हम शादी के बाद भी वहां पहुंचेंगे। अजय हंसा। ऐसा नहीं होगा, मैं तीस मिनट में ही वापस आ जाऊंगा। प्रॉमिस? हाँ प्रॉमिस। ठीक है, तुम जाओ, नीलम ने कहा। मैं यहीं बैठकर तुम्हारा इंतजार करूंगी, और एक सोफा चेयर में बैठ गई। गुड, अजय उसे छेड़ने की नीयत से बोला। मैं खुद भी तुमसे यही कहने वाला था। क्या मतलब? सीधी सी बात है, मेरी गैर मौजूदगी में अगर कोई फोन कॉल आती है तो तुम उसे अटेंड कर लोगी, और अगर कोई मिलने आता है तो उसे चाय पानी पिला दोगी। अजय शरारती ढंग से मुस्कुराया। यानी तुम घर की मालकिन हो। अजय के लहजे से साफ जाहिर था कि घर की मालकिन कहने से उसका वास्तविक आशय घर वाली था। एक पल के लिए नीलम का चेहरा हजार वॉट के बल्ब की भांति चमकने लगा। फिर उसके गालों पर शर्म की लाली छा गई और फिर वो कृत्रिम रोष पूर्वक बोली, मुझे अपने घर की नौकरानी समझते हो क्या?
नहीं, मालकिन, कहकर अजय बाहर निकल गया था और अब वो आधे घंटे की बजाय घंटे भर के बाद लौटा था। उसे उम्मीद थी कि नीलम देखते ही उस पर बरस पड़ेगी, लेकिन नीलम को खामोश पाकर उसे तनिक ताज्जुब हुआ। फिर वो खुद ही सफ़ाई देता हुआ बोला, सॉरी नीलम, टैक्सी ना मिल पाने की वजह से देर हो गई। नीलम कुछ कहने की बजाय उसे घूरने लगी। अब तुम जाकर तैयारी शुरू कर दो, अजय ने कहा। कम से कम डेढ़ घंटा तो तुम्हें तैयार होने में लगेगा ही। नीलम पूर्ववत खामोश बैठी उसे घूरती रही। क्या बात है? अजय ने पूछा। तुम चुप क्यों हो? इसलिए कि तुम्हें अभी देर लगेगी, नीलम कड़वाहट भरे लहजे में बोली। अजय ने असमंजसता पूर्वक उसे देखा। क्या मतलब? करीब बीस मिनट पहले तुम्हारे लिए एक फोन कॉल आई थी। फंसी सी आवाज़ में जल्दी जल्दी कहा गया था, मैं मेघराज सक्सेना बोल रहा हूँ। मैं उसे टालने के लिए कहना चाहती थी कि तुम कहीं गए हो और देर रात गए लौटोगे, लेकिन इतना मौका ही नहीं मिला। क्यों? फोन डिस्कनेक्ट कर दिया गया था क्या? नहीं। अजय का चेहरा भावहीन था। तो फिर? नीलम अपेक्षाकृत सामान्य नज़र आने लगी थी। हो सकता है मेरा अनुमान गलत हो, वो हिचकिचाहट भरे लहजे में बोली, लेकिन मुझे लगता है उसे बीच में ही रोक दिया गया था। उसके बोलने के ढंग से मुझे यूँ लगा था, मानो वो कुछ और भी कहना चाहता था, लेकिन किसी व्यक्ति ने या फिर किसी और चीज़ ने उसे बीच में ही रोक दिया था। अजय की आँखें तनिक सिकुड़ गई थी। मेघराज सक्सेना, वो अपने बालों में हाथ फिराता हुआ बोला, कौन हो सकता है? ओ, याद आया, लेकिन समझ में नहीं आता। खैर वही होना चाहिए, क्योंकि और किसी मेघराज सक्सेना को मैं नहीं जानता। कौन है ये मेघराज सक्सेना? नीलम ने जानना चाहा। फोन पर उसकी आवाज़ और बोलने का लहजा बड़ा ही अजीब सा था। शायद ये आदमी वो नहीं है जिसके बारे में मैं सोच रहा हूँ, अजय सिर हिलाता हुआ अनिश्चित से स्वर में बोला, क्या तुमने नाम ठीक से सुना था? हाँ। ठीक है, थोड़ी देर इंतज़ार कर लेते हैं। लेकिन ये मेघराज सक्सेना है कौन? इससे पहले कि अजय जवाब देता, दरवाजे की ओर मुँह किए बैठी नीलम के कंठ से गोटी सी चीख निकल गई। अजय फ़ौरन पलटा और फिर स्तब्ध सा खड़ा रह गया। दरवाजे में एक आदमी खड़ा था। उसका जिस्म आगे की ओर झुका हुआ था। वो सर्च का नीला डबल ब्रेस्ट टेंट सूट पहने था, जो उसके बदन पर बहुत ज़्यादा तंग था।
उसने अपने हाथ कोट की जेबों में यूं ठूस रखे थे मानो इस तरह कोट को अपने उभरे हुए पेट पर और ज्यादा कसने का प्रयत्न कर रहा था। उसकी सांसें अव्यवस्थित थी। सफेद पड़ा चेहरा पीड़ा से विकृत था। आतंक से फटी पड़ रही आंखें सामने कहीं शून्य में अटकी सी प्रतीत होती थी। अजय तेजी से उसकी ओर लपका। तभी आगंतुक का जिस्म लहराया। उसने आगे आने के लिए कदम बढ़ाना चाहा, लेकिन इस प्रयास में वो बुरी तरह लड़खड़ाया और इससे पहले कि अजय उस तक पहुंच पाता, वो घुटनों के बल नीचे आ गिरा। फिर वो दाईं ओर लुढ़का और पीठ के बल फर्श पर फैल गया। उसके जबड़े भिजे हुए थे और उनके बीच से फंस फंस कर निकलती सांस के साथ मुंह के एक कोने से खून झाग की शक्ल में बाहर आ रहा था। सहसा उसकी पुतलियों में हरकत हुई। उसके होंठ फड़फड़ाए और मुंह से अटक अटक कर यूं शब्द बाहर आने लगे मानो उन्हीं के लिए अब तक उसने अपनी जिस्मानी और दिमागी ताकत को किसी प्रकार बचाए रखा था। वह न ही छी न सके स ब कुछ काली डायरी, उसने कहा। फिर उसकी गर्दन एक और लुढ़क गई और पुतलियां स्थिर हो गई। उसकी आंखों में जीवन ज्योति बुझ चुकी थी। किसी गौफटी की भांति पलके झपकाते खड़े अजय को एकाएक वास्तविकता का आभास हुआ और वो मृतक की लाश के ऊपर झुक गया। उसने नीले कोट के बटन खोल दिए। कोट के नीचे उसी रंग और कपड़े की बास्केट थी। वो इतनी तंग थी कि जिस्म के साथ चिपकी हुई सी लगती थी। उसके बटन खोलने के लिए अजय की उंगलियों को खासी मेहनत करनी पड़ी। अब तक खामोश बैठी नीलम हकलाती सी बोली, क्या कर रहे हो? अजय की निगाहें लाश की छाती पर केंद्रित थी। इसकी छाती में गोलियों के तीन सुराख बने हुए हैं, वो बोला। पता नहीं ये यहां तक कैसे पहुंच गया। मैं तो इसे चमत्कार ही कहूंगा। वो गहरी सांस लेकर खड़ा हुआ और दरवाजा बंद कर दिया। अजय, नीलम ने उत्तेजित स्वर में पूछा, क्या ये मेघराज सक्सेना है? वही आदमी जिसने फोन किया था? अजय ने गौर से मृतक को देखा। उसके मजबूत नजर आने वाले चेहरे पर झुर्रियां पड़ी हुई थी। लगता तो वही है, वो बोला, लेकिन मैं यकीनी तौर पर नहीं कह सकता। क्यों? मेघराज को मैंने करीब आठ साल से नहीं देखा था। अगर ये वही है तो मैं कहूंगा कि ये अरसा इस पर बड़ा मुश्किल गुजरा है। नीलम समझ चुकी थी कि शादी में जाने का प्रोग्राम खुद ब खुद कैंसिल हो गया था, लेकिन अब इसका जरा भी खेद उसे नहीं था। उसके अंदर का प्रेस रिपोर्टर धीरे धीरे सजग होने लगा था। ये सब कैसे हुआ हो सकता है अजय?
इसका कोई जवाब मेरे पास नहीं है। नीलम उठकर उसके पास आ खड़ी हुई। इसके लिए कुछ करते क्यों नहीं? क्या इसे यहीं पड़ा रहने दोगे? हाँ। क्यों? अजय के चेहरे पर विचारपूर्ण भाव थे। बेहतर होगा कि क्या और क्यों के चक्कर में पड़ने की बजाय तुम अपने फ्लैट में जाकर तैयार हो और शादी में चली जाओ। मैं तो जा नहीं सकता। शादी में तो मैं भी नहीं जाऊंगी, नीलम ने दृढ़ स्वर में कहा। फिर पूछा, इसके लिए डॉक्टर नहीं बुलाओगे क्या? अजय ने उसे हैरानी से देखा। क्या तुम समझती हो इसके लिए डॉक्टर की जरूरत है? नीलम ने मृत पड़े आदमी को गौर से देखा। ये ये मर चुका है क्या? हाँ, अब इसके लिए कोई डॉक्टर कुछ नहीं कर सकता। अब तुम क्या करना चाहते हो? इसने मरने से पहले अटक अटक कर कहा था, वे नहीं छीन सके काली डायरी। मैं जानना चाहता हूं कि इसके उन शब्दों का क्या अर्थ है। वे लोग कौन हैं? वे क्या नहीं छीन सके? काली डायरी का क्या चक्कर है? ये मुझसे क्यों मिलना चाहता था और इसे मेरे पास आते वक्त ही क्यों शूट किया गया? इसका हत्यारा अभी शहर में ही होगा। क्या पुलिस को इत्तला करना ठीक नहीं रहेगा? पुलिस को इत्तला देनी ही पड़ेगी, लेकिन अभी नहीं, अजय शांत स्वर में बोला। ये बिन बुलाई मुसीबत काम का मेरे गले पड़ गई है। इससे मैं अपने ढंग से निपटूंगा। पुलिस बुलाने से पहले मुझे कहानी गढ़नी पड़ेगी। एक ऐसी कहानी जिसे उन लोगों को सुनाया जाए तो वे उस पर यकीन कर ही लें। मेरा इसमें क्या रोल रहेगा? तुम्हें इन्वॉल्व करना मैं नहीं चाहता, लेकिन पुलिस को फौरन इत्तला ना देकर मैं तो खुद ही इन्वॉल्व हो चुकी हूं, कहकर नीलम ने पूछा, बताओ मुझे क्या करना है? अभी तुम आराम से बैठो, वक्त आने पर बता दूंगा। नीलम पुनः सोफा चेयर पर जा बैठी। अजय लाश के पास बैठकर उसकी जेबों की तलाशी लेने लगा। कोट की भीतरी जेबों और पैंट की जेबों से मिली चीजों को उसने कारपेट पर रख दिया। फिर एक एक करके बारीकी से उनकी जांच करने लगा। रेजगारी, की रिंग और ऐसी ही दूसरी मामूली चीजों को उसने वापस उन्हीं जेबों में रख दिया जिनसे वो निकाली थी। अंत में उसने चमड़े का घिसा हुआ बदरंग और पुराना पर्स उठाया। उसमें दो हजार दो हजार तीन सौ इक्कीस रुपयों के अलावा कुछ कागजात थे। रुपयों को वापस रखकर उसने कागजात को खोलकर उनका अध्ययन किया। फिर कागजात को उसी तरह पर्स में रखकर पर्स कोट की भीतरी दाईं जेब में रख दिया। क्या पता चला ये कौन है? नीलम ने पूछा।
अगर किसी ने मेघराज सक्सेना का पर्स इसकी जेब में नहीं रख दिया था तो ये मेघराज सक्सेना ही है, अजय ने जवाब दिया। लेकिन ये पता नहीं चला कि इसके कहने के मुताबिक वो क्या चीज़ थी जिसे वे लोग नहीं छीन सके। उसने पुनः मेघराज की लाश को गौर से देखा। उसके दोनों हाथ अभी भी कोट की जेबों में ठुसे हुए थे। अजय ने उसका दायां हाथ निकाला। हाथ खाली था। कोट की वो जेब भी खाली थी। लेकिन दूसरा हाथ बाहर निकालते ही अजय की आँखें चमक उठी। मुट्ठी की शक्ल में भीजे बाएँ हाथ में एक कागज़ दबा हुआ था। अजय ने एक एक करके उसकी उंगलियाँ सीधी करके मुट्ठी खोली और कागज़ निकाल लिया। वो वास्तव में तीन साइडों से बेतरतीबी से काटा कोई दो इंच चौड़ा और तीन इंच लंबा मुट्ठी में भींचा रहने की वजह से सिलवटे भरा कागज़ का एक टुकड़ा था। अजय ने सिलवटे दूर करके उस टुकड़े को गौर से देखा। हल्के पीले रंग के उस कागज़ पर छह अंकों की एक संख्या के नीचे चौड़ी लाइनों में लफ्जों के टुकड़ों की शक्ल में इबारत भी छपी हुई थी। लेकिन ना तो अजय को उस अधूरी इबारत का मतलब समझ आ सका और ना ये कि वो टुकड़ा वास्तव में किस पूरे कागज़ का हिस्सा था। ये क्या है अजय? नीलम ने उत्सुकता पूर्वक पूछा। पता नहीं, लेकिन मैं यकीनी तौर पर कह सकता हूँ कि ये वही चीज़ है जिसे वे मेघराज से नहीं छीन सके। अजय ने खड़े होकर वो कागज़ अपनी जेब में डाल लिया, फिर नीलम के पास पहुँचा। अब तुम ध्यान से अपना रोल समझ लो, मैं जा रहा हूँ। मेरे बाहर निकलते ही तुम पुलिस हेडक्वार्टर्स फ़ोन करोगी। अपने स्वर को उत्तेजित बनाते हुए तुमने कहना है कि अभी अभी एक आदमी यहाँ आया और दरवाजे में घुसते ही नीचे गिरकर मर गया। तुम नहीं जानती कि मैं कहाँ गया हूँ। लेकिन मुझसे पूछा जाएगा कि तुम्हारी गैर मौजूदगी में मैं तुम्हारे फ्लैट में क्या कर रही थी? हम दोनों ने शादी में जाना था। तुम मेरे लौटने का इंतज़ार कर रही थी, अजय लापरवाही से बोला। जब तुम इस इमारत में नहीं रहती थी, तब भी तुम्हें पता होता था कि मैं फ्लैट की स्पेयर चाबी कहाँ रखता हूँ। वैसे मैं समझता हूँ, पुलिस विभाग में अभी किसी को जानकारी नहीं है कि तुम इसी इमारत में रहती हो। ठीक है, मैं निपट लूँगी, नीलम ने कहा, लेकिन तुम जा कहाँ रहे हो? बाहर, अजय दरवाजे की ओर बढ़ा फिर रुक गया। मेघराज सक्सेना के फ़ोन के बारे में भी बता देना, लेकिन भूल से भी ऐसा कुछ मत कह बैठना जिससे किसी को जरा भी शक हो कि जब मेघराज आया तो मैं भी यहीं मौजूद था। नीलम ने सहमति सूचक सिर हिलाया। और कुछ? हाँ, तुम नहीं जानते कि मृतक कौन था या कहाँ से और क्यों आया था।
ठीक है, अजय मुस्कुराया। झूठ इस ढंग से बोलना कि सुनने वालों को सौ फ़ीसदी यकीन आ जाए। नीलम मुस्कुराई। फ़िक्र मत करो, ऐसा ही करूँगी। Wish you good luck. Ajay Pune जाने के लिए बड़ा ही था कि टेलीफोन की घंटी बजने लगी। वो फ़ौरन रुक गया। नीलम उठी और कोने में रखे टेलीफोन का रिसीवर उठा लिया। यस, वो माउथ पीस में बोली। फिर दूसरी ओर से जो कहा गया, उसे सुनकर माउथ पीस पर हाथ रखकर अजय की ओर देखा। वॉचमैन का फ़ोन है, तुमसे एक लड़की मिलने आई है। अजय ने सिर हिलाकर इंकार कर दिया। उससे कह दो, वो कहती है, उसे मेघराज सक्सेना ने भेजा है। अजय की आँखें सिकुड़ गई। तब तो उससे मिलना ही पड़ेगा। वॉचमैन से कहो कि पांच सात मिनट रोके रखने के बाद उसे तुम्हारे फ्लैट में भेज दे। उससे वही मिला जा सकता है। तुम्हारा फ्लैट लॉक्ड है क्या? नहीं। अजय के चेहरे पर गहन विचारपूर्ण भाव थे। उसने मन ही मन कुछ तय किया और मेघराज की लाश के पास जाकर उसके पर्स से दो हज़ार रुपए निकालकर बाकी रुपए वापस रख दिए। तुमने ये रुपए क्यों निकाल लिए? खर्च के लिए। आखिर इस बखेड़े से निपटने में खर्चा तो होगा ही। रुपए की ज़रूरत जीवित लोगों को होती है, किसी मुर्दे को नहीं, अजय ने लापरवाही से कहा। फिर गंभीरता पूर्वक बोला, मेरे जाते ही तुम वही सब करना जो मैंने कहा है, लेकिन लड़की का कोई ज़िक्र मत करना। अजय जल्दी से बाहर निकला, दरवाज़ा खुला छोड़कर कॉरिडोर से गुजरा और सीढ़ियों द्वारा पाँचवें खंड पर जा पहुँचा। नीलम के फ्लैट का दरवाज़ा खोलकर भीतर दाखिल हुआ, अपना कोट उतारकर सोफे पर डाल दिया। पश्चिम की ओर खुलने वाली खिड़की खोलते ही ढलते सूरज की किरणें कमरे को प्रकाशित करने लगी। किचन में जाकर रेफ्रिजरेटर से विस्की की बोतल निकालकर अजय ने एक ड्रिंक बनाया। गिलास सहित वापस लौटकर वो सोफे पर आ बैठा और एक सिगरेट सुलगा ली। मुश्किल से दो मिनट बाद दरवाजे पर हौले से दस्तक दी गई। अजय ने गिलास से तगड़ा घोट लिया और ऊँची आवाज़ में बोला, कम इन। दरवाज़ा खोलकर जो लड़की प्रकट हुई, वो जवान और खूबसूरत थी। गोरा रंग, औसत कद, पुष्ट सुडौल जिस्म और कंधों तक कटे स्याह काले बाल। वो लाइट ग्रे स्कर्ट ब्लाउज और कोट पहने थी। पैरों में ऊँची एड़ी के सफ़ेद सैंडल थे और बाएँ कंधे पर चमड़े का हैंड बैग झूल रहा था। वो हिचकिचाई सी दरवाजे में खड़ी थी। अजय ने अपना गिलास टेबल पर रख दिया। वो उठकर लड़की के पास पहुँचा। लड़की के होंठों पर हल्की मुस्कुराहट थी, लेकिन उसकी बड़ी बड़ी आँखों से भय झलक रहा था। आइए, अजय बोला। लड़की कमरे में आ गई। अजय दरवाज़ा बंद करके उसकी ओर पलटा। क्या आप मुझसे मिलना चाहती थी?
आगंतुका ने लंबी पलकें झपकाई। आ, आप मिस्टर अजय कुमार हैं? उसने पूछा। उसके स्वर में संदेह का हल्का सा पुट था। अजय मुस्कुराया। हाँ। थंडर के प्रेस रिपोर्टर? हाँ, आपको शक है क्या? आगंतुका परे हट गई। न, नहीं, वो ड्राइंग रूम में निगाहें दौड़ाती हुई बोली। फिर क्यों पूछ रही हो? आगंतुका तनिक मुस्कुराई। मैंने सोचा भी नहीं था, वो हिचकिचाती सी बोली, कि आप इस कदर जवान और हैंडसम होंगे। यानी मुझे देखकर निराशा हो रही है। आगंतुका ने जवाब नहीं दिया। बेडरूम के खुले दरवाजे से भीतर झांकती हुई वो खुली खिड़की के पास जा खड़ी हुई। अजय उसका आशय समझ गया। अगर आप समझती हैं यहाँ हम दोनों के अलावा कोई और भी है तो इसे दिमाग से निकाल दीजिए, उसने कहा। फिर झूठ का सहारा लेकर बोला, मेरी पत्नी बाहर गई हुई है, इस वक्त हम बिल्कुल अकेले हैं। आगंतुका धीरे धीरे पलटी। उसने अपनी हथेलियां खिड़की की चौखट पर टिका ली। सूरज की रोशनी में उसके काले चमकीले बाल और ज्यादा चमकने लगे थे। उसकी आंखें तनिक सिकुड़ गई थी और होंठ हल्की सी मुस्कुराहट की मुद्रा में खिंच गए थे। मैं नहीं जानती थी कि आप शादीशुदा हैं, इसीलिए तो मैंने जल्दी ही बता दिया, कहकर अजय टेबल के पास पहुंचा और अपना गिलास उठा लिया। क्या आप ड्रिंक लेंगी? आगंतुका के होंठों से मुस्कुराहट गायब हो गई। नो थैंक यू, वो बोली, मेरा नाम मोना मैसी है। अजय ने ड्रिंक सिप करते हुए उसे देखा। और तुम्हें मेघराज सक्सेना नामक आदमी ने भेजा है? उसने बेतलक तकल्लुफ होने की कोशिश करते हुए पूछा। मोना मैसी ने बड़ी अदा से अपनी लंबी पलकें झुका ली। हाँ, मेघराज सक्सेना नाम के एक आदमी को आठ एक साल पहले मैं जानता था, अजय उसे देखता हुआ बोला, और उस वक्त कोई अच्छा आदमी वो नहीं था। मैंने तो सोचा तक नहीं था कि तुम जैसी लड़की भी कोई वास्ता उससे रख सकती है। मोना पूर्ववत निगाहें नीचे किए खड़ी रही। मैं समझती हूँ, वो धीमी आवाज में बोली, वो वही आदमी होना चाहिए। उन दिनों वो प्राइवेट डिटेक्टिव हुआ करता था। अभी भी है। क्या उतना ही बदनाम और घटिया? मोना ने जवाब नहीं दिया। तुम मेरे पास किस लिए आई हो? अजय ने सीधा सवाल किया। सक्सेना ने ही आपके पास आने की सलाह दी थी। उसका कहना था कि विराटनगर में आपसे ज्यादा सही और भरोसेमंद मददगार और कोई दूसरा नहीं मिल सकता।
सक्सेना से तुम्हारी मुलाकात कब हुई थी? आज। कहा? इसी शहर में सुबह अचानक ही मिल गया था। तुम उसे कैसे जानती हो? मोना ने निगाहें उठाकर उसे देखा। मैं उसे कोई खास नहीं जानती। विशालगढ़ में ही दो तीन बार मुलाकात हुई थी, उसने कहा और हाथ मलती हुई तनिक सी आगे आ गई। मैं इस शहर में बिल्कुल अकेली हूँ। मेरा हर पल दहशत में गुजर रहा है। आपको मेरी बात सुननी होगी, मेरी मदद करनी होगी। अब मुझे सिर्फ़ आपका ही सहारा है। तुम्हारी बात मैं ज़रूर सुनूँगा, अजय उसे आश्वासन देता हुआ बोला, और गौर से सुनूँगा। उसने मोना की बाह पकड़ी और उसे एक कुर्सी के पास ले गया। आराम से बैठकर सुनाओ। मोना ने कुर्सी पर बैठकर अपनी एक टांग दूसरी टांग पर रख ली। शुरू हो जाओ, अजय उसके सामने बैठता हुआ बोला। मेरी बात सुनने में आपको अजीब लगेगी, लेकिन मेरी आपसे गुजारिश है कि पूरी बात सुने बगैर कोई नतीजा मत निकालना। मोना आगे झुककर याचना पूर्वक बोली, मैं एक अरसे से इस बात को अपने अंदर दबाए हुए हूँ, लेकिन अब और ज़्यादा घुटन बर्दाश्त नहीं कर सकती। उसने गहरी सांस ली। मेरी बदकिस्मती है कि मेरा अपना कोई नहीं है और इस खौफनाक मुसीबत से मैं अकेली नहीं निपट सकती। अजय ने प्लेयर्स गोल्ड लीफ का एक सिगरेट सुलगा लिया। तुम्हारी बातों से लगता है बड़ा ही दिलचस्प कोई किस्सा सुनाने वाली हो। मोना ने चौंक कर उसकी ओर देखा। किस्सा? हाँ। मोना के चेहरे पर विवशतापूर्ण भाव उत्पन्न हो गए। मैं कोई किस्सा सुनाने यहाँ नहीं आई हूँ, वो बोली। मैंने सुना है आपको खतरों से खेलने का शौक है और मुसीबत जदा औरतों की मदद करने से आप कभी इनकार नहीं करते। अजय मुस्कुराया, यानी तुम्हारी निगाहों में मैं मॉडर्न हातिम ताई हूँ। मोना ने जवाब नहीं दिया। अपनी गोद में रखे उसके हाथों में हल्का सा कंपन था और उसका स्कर्ट घुटनों से ऊपर खिसक गया था, लेकिन वो गौर से अजय को देख रही थी। इस तरफ़ उसका कोई ध्यान नहीं था। तुम जो भी सुनाना चाहती हो सुनाओ, अजय ने उसे टोका। कुछ भी सुनाने से पहले मैं आपसे एक वादा लेना चाहती हूँ। कैसा वादा? आप मेरी बातों को सिर्फ़ अपने तक ही रखेंगे। अजय ने अब उसे थोड़ा झटका देना मुसीब मुनासिब समझा। देखिए मिस, वो मुँह बनाता हुआ बोला, अगर मुझ पर एतबार नहीं है तो आप तशरीफ़ ले जा सकती हैं। मोना के चेहरे पर तनाव पैदा हो गया। उसने होंठ काटते हुए निगाहें झुका ली।
शायद मेरी बातें आपको बेवकूफाना लग रही हैं। वो अपना स्कर्ट घुटनों पर से नीचे खिसकाने के बाद तल्ख लहजे में बोली, लेकिन आप नहीं जानते कि कल मैंने खुदकुशी करने की भी कोशिश की थी। अचानक वो कांप गई सी प्रतीत हुई, क्योंकि मैं पूरी तरह ना उम्मीद हो चुकी थी। फिर मेरी मुलाकात सक्सेना से हुई। उसने मुझे आपके बारे में बताया और मैं एक बार फिर उम्मीद लगाने का पागलपन कर बैठी। इस तरह भूमिका बांधने से कुछ नहीं होने वाला, अजय शुष्क स्वर में बोला। तुम गोलमोल बातों में खाम खा वक्त जाया कर रही हो। बेहतर होगा कि सीधी और साफ बातें करो। मोना के चेहरे पर एक पल के लिए क्रोधपूर्ण भाव उत्पन्न हुए, फिर लुप्त हो गए। मेरे साथ परेशानी ये है कि सीधे और साफ ढंग से सोच ही नहीं पा रही हूँ। आप मुझे एक ड्रिंक देंगे क्या? हाँ श्योर। अजय उठकर किचन में पहुंचा। एक गिलास में विस्की का जाम बनाया और जाम सहित वापस ड्राइंग रूम में आ गया। गिलास मेज पर रखकर वो वापस अपनी कुर्सी पर बैठा ही था कि पीछे खुली खिड़की से पुलिस सायरन की हर पल तेजी से निकट आती जा रही आवाज सुनाई दी। अंत में इमारत के सामने आखिरी बार चीख कर सायरन शांत हो गया। ये फायर इंजन की आवाज थी क्या? मोना ने पूछा। उसकी होगी या फिर पुलिस सायरन की? अजय ने लापरवाही से कहा। फिर बोला, ड्रिंक लो। मोना ने गिलास उठाकर तगड़ा घूंट लिया। ड्रिंक बढ़िया है, वो बोली। अब वो राहत महसूस करती नजर आ रही थी। उसका बायां हाथ सोफा चेयर की बाजू पर रखा था। पुश्त से पेट सटाई आराम से कुर्सी में पसरी हुई थी। उसकी सुडोल टांगे सामने सीधी फैली हुई थी और स्कर्ट एक बार फिर खिसक कर घुटनों से ऊपर जा पहुंचा था। अजय ने नया सिगरेट सुलगा लिया और उसके बोलने का इंतजार करने लगा। आप बहुत अच्छे आदमी हैं, अचानक मोना बोली। यहाँ बैठकर मुझे बड़ा सुकून मिल रहा है। न जाने क्यों मुझे पूरा यकीन हो चला है कि अब मेरी तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी। मुझे तो ऐसा लगता है कि जो एक घूंट विस्की तुमने पी है वो तुम्हें चढ़ गई है। ऐसी कोई बात नहीं है। तो फिर वो क्यों नहीं सुनाती जो सुनाने आई हो? मैं वही कहना चाहती हूं, लेकिन समझ में नहीं आ रहा है कि शुरुआत कैसे करूं। मेघराज सक्सेना से शुरू हो जाओ, उसमें मेरी भी दिलचस्पी है, क्योंकि करीब आठ साल से मेरा कतई कोई संपर्क उससे नहीं रहा है। कहकर अजय ने पूछा, वो विराटनगर में क्या कर रहा है? पता नहीं, मैं बता चुकी हूं कि सक्सेना को ज्यादा अच्छी तरह नहीं जानती। अलबत्ता ये सही है कि उसे कुछ अरसे से जानती हूं, लेकिन यहाँ हमारी मुलाकात अचानक ही हो गई थी। फिर जब मैंने उसे अपनी समस्या बताई तो उसने कहा कि दुनिया में सिर्फ एक ही आदमी मेरी मदद कर सकता है और उस आदमी का नाम है अजय कुमार।
लेकिन मैं भी बिना असलियत को जाने कुछ नहीं कर सकता। जानती हूँ, मगर वो सब बता पाना भी इतना आसान नहीं है। क्यों? आपको मैं जैसी नज़र आती हूँ, असल में मैं वैसी नहीं हूँ। क्या मतलब? ऊपर से जितनी भोली दिखती हूँ, अंदर से उतनी ही ज़्यादा मक्कार हूँ। अजय मुस्कुराए बिना नहीं रह सका। तुम्हारी साफ़ कोई मुझे पसंद आई। अब ये भी बता दो कि किस किस्म की मक्कार हो? मोना गौर से उसे देख रही थी। वो पूर्णतया गंभीर थी। मेरी बात को मज़ाक मत समझिए, मैं सच कह रही हूँ, वो बोली। उसके स्वर में कड़वाहट का गहरा पुट था। मैं बहुत बुरी औरत हूँ। कुछ एक बड़े ही गलत और गंदे काम मैं कर चुकी हूँ, जिनकी वजह से अब मैं खतरनाक मुसीबत में फंस चुकी हूँ। अचानक उसके चेहरे की मांसपेशियाँ कस गई। विशालगढ़ में मैं एक डाइवोर्स रैकेट में डेकॉय गर्ल का काम करती थी। डाइवोर्स रैकेट कैसे चलता है, ये तो आप जानते ही होंगे, उसने पूछा। फिर जवाब का इंतज़ार किए बिना बोली, शुरू में मैं एक शो गर्ल थी, लेकिन उस काम से खास आमदनी मुझे नहीं हो पाती थी। मैं मुश्किल दौर से गुजर रही थी। उन्हीं दिनों एक पार्टी में मेरी मुलाकात एक वकील से हुई। वो वकील और मेघराज सक्सेना मिलकर डाइवोर्स रैकेट चला रहे थे। सक्सेना अपनी लेडीज़ क्लाइंट्स के लिए डाइवोर्स एविडेंस जुटाता था और वकील उन एविडेंस के आधार पर डाइवोर्स का सॉलिड केस बनाकर अदालत में पेश कर देता था। मैं भी उन दोनों के साथ धंधे में शामिल हो गई। इसमें कमीशन ऐसा होता था कि पति खुद ही साजिश करता था और अपने खिलाफ एडल्ट्री यानी व्यभिचार का इतना पुख्ता सबूत जिसे अदालत में भी झूठा साबित ना किया जा सके, तैयार करने में पूरा सहयोग करता था। लेकिन ज़्यादातर केसेस में पति एक ऐसा बेवकूफ़ शिकार होता था जिसकी पत्नी उससे ऊब चुकी होती थी और इसीलिए तलाक लेना चाहती थी ताकि बिना किसी रोक टोक के मन चाहे ढंग से ज़िंदगी गुजार सके और तलाक के साथ गुजर बसर के लिए हर महीने मुफ़्त में मोटी रकम उससे वसूलती रहे। उसने गिलास से तगड़ा घोंट लिया, फिर बोली, ऐसे शिकार को हलाल करने की ज़िम्मेदारी मुझ पर होती थी। मैं उसे पहले लुभाती, फिर बड़ी सफ़ाई से फंसाकर पहले ही से निश्चित किए गए ठिकाने पर ले जाती थी। वहाँ पहले से ही एक फोटोग्राफर छिपा रहता था। मैं शिकार को अपने साथ हम बिस्तर होने के लिए तैयार करती थी। फिर जैसे ही वो शुरू होने वाला होता, फ़ोटो खींच ली जाती थी और फिर पहले से ही तैयार उसकी पत्नी भी मौके पर पहुंचकर हमें रंगे हाथों पकड़ लेती थी। बेडरूम में ये नाटक करने के लिए मुझे हर बार खासी रकम बतौर कमीशन मिलती थी और अगर अदालत में गवाही देने की नौबत आती तो उसका पैसा अलग से मिलता था।
बस करो, अजय उसे टोकता हुआ बोला, पूरा खाका खींचने की ज़रूरत नहीं है। मैं जानता हूँ सक्सेना कितना गंदा और कमीना आदमी हुआ करता था। आगे बोलो क्या हुआ? करीब दो महीने पहले मुझे एक नए शिकार से मिलवाया गया। उस आदमी का नाम, खैर छोड़ो, लेकिन आपको हर बात की जानकारी होनी चाहिए। उसका नाम विजय मोहन है। वो इतना अच्छा आदमी है, पहली ही मुलाकात में मैं उससे बहुत ज़्यादा प्रभावित हो गई थी। मैं समझ नहीं सकी कि इतने अच्छे आदमी को कोई औरत तलाक क्यों देना चाहती थी। मेरी निगाहों में उसकी पत्नी पागल थी, जो एक अच्छे पति का जबरन अपने हाथ से गवा रही थी। मोना सीधी तनी बैठी थी और जल्दी जल्दी बोल रही थी। खैर हुआ ये कि विजय मोहन का शिकार करने के चक्कर में मैं खुद ही उसके शिकार हो गई, यानी मैं उसे दिल दे बैठी थी। कितनी अजीब बात है, मैं जो एक पेशेवर डिकॉय गर्ल थी, अपने ही एक शिकार की मोहब्बत में गिरफ़्तार हो गई। लेकिन ये बात उतनी अजीब नहीं है जितने की सुनने में लगती है। इससे भी बड़ी बात है कि विजय मोहन भी मुझे उतनी ही शिद्दत से प्यार करने लगा था, और यही बात मेरे लिए अब बड़ी खतरनाक मुसीबत बनकर रह गई। मुझे हरगिज ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन जो होना होता है होकर ही रहता है। वो तनिक रुकी और फिर बोली, विजय मोहन शादीशुदा है, लेकिन उसकी पत्नी एक ऐसी औरत है जो उस जैसे अच्छे आदमी की पत्नी बनने के काबिल नहीं है। विजय मोहन के पास सब कुछ है, सेहत, बिज़नेस, कोठी, कार, बैंक बैलेंस वगैरह। पता नहीं उसकी पत्नी को क्या चाहिए था। वो पुनः तनिक रुकने के बाद बोली, न जाने क्यों मैं इस खुशफहमी का शिकार हो गई कि मैं उसके लिए एक अच्छी पत्नी साबित हो सकती थी, लेकिन ये बात मैंने कभी ज़ाहिर नहीं की थी। मैंने उसके साथ भी वही किया जो अपने दूसरे शिकारों के साथ किया करती थी, अलबत्ता थोड़ी ढील देकर उसके मामले को लंबा ज़रूर खींच दिया था। खैर फिर वो एक रात मेरे अपार्टमेंट में आया और ठीक वक्त जब हम नग्न अवस्था में एक दूसरे की बाहों में थे, योजना के अनुसार फ़ोटो खींची और फिर सक्सेना और विजय मोहन की पत्नी ने वहाँ आकर रंगे हाथों पकड़ लिया। विजय मोहन की पत्नी ने काफ़ी हाई तोबा मचाई और अपने पति को खूब जलील किया, लेकिन विजय मोहन पूरी तरह शांत रहा। अंत में उसकी पत्नी धमकी देकर चली गई कि उसके साथ नहीं रहेगी, उससे तलाक ले लेगी। विजय मोहन इस घटना से परेशान तो हुआ, लेकिन मुझ पर जरा भी शक नहीं किया। उल्टा मुझे बदनामी से बचाने के लिए फिक्रमंद हो गया। वो नहीं चाहता था कि तलाक के झमेले में मुझ पर कीचड़ उछाला जाए। बदनामी, उसे मुझ पेशेवर औरत की बदनामी की फ़िक्र थी। वो मुझ पर कीचड़ नहीं उछाला जाने देना चाहता था, जबकि मैं अपने आप में गंदगी का एक बड़ा ढेर थी।
सोचकर हंसी आती थी, लेकिन मैं हंस नहीं सकी, क्योंकि मेरे मामले में वो पूरी तरह संजीदा था। उसने मुझसे वादा किया कि अपनी पत्नी से तलाक लेने के बाद मेरे साथ शादी कर लेगा। और तुमने यकीन कर लिया? अजय ने पूछा। बेशक यकीन ना करने की कोई वजह ही नहीं थी। यानी तुम भी शादी के लिए रजामंद हो गई थी क्या? हाँ, मैंने और क्या कहना था? क्या मैं उसे सच्चाई बता देती? वो मुझे दिलो जान से चाहता था, मुझ पर बड़ा भरोसा था उसे। उसके दिल को कोई ठेस पहुंचाने के बारे में मैं सोच भी नहीं सकती थी, इसलिए मैंने असलियत को छिपाए रखना ही बेहतर समझा। लेकिन तुम जानती थी कि तुम एक पेशेवर डेकॉय गर्ल हो, जो कुछ उसके साथ किया और भी बहुतों के साथ वैसा ही कर चुकी हो। फिर तुम्हें यह यकीन कैसे हो गया कि तुम्हारी असलियत उससे छिपी रह सकेगी? क्योंकि विजय मोहन आमतौर पर अपने तक ही सीमित रहने वाला आदमी है, उसका सोशल सर्कल भी खास नहीं है। अजय को उसकी दलील में दम नजर नहीं आया, लेकिन उसने बहस नहीं की। तुम्हारा कहने का मतलब है तुम्हें यकीन था कि उसे असलियत का पता नहीं चल सकेगा? हाँ। फिर क्या हुआ? मोना के कुछ कहने के लिए मुंह खोला, लेकिन अचानक उसके होंठ कांपे, गला रुंध गया और आंखों में आंसू छलक आए। अजय ने इत्मीनान से अपना गिलास खाली किया। ड्रिंक खत्म करो, वो बोला, तुम्हें एक और ड्रिंक की जरूरत है। मोना कई पल भीगी आंखों से उसे देखती रही, फिर आंसू पोंछकर अपना गिलास उठा लिया। अजय उठा और किचन से विस्की की बोतल और पानी ले आया। मोना ने खाली गिलास नीचे रखकर मुस्कुराने की कोशिश करते हुए उसे देखा। मैंने आपको सच्चाई बता दी है, उसने पूछा, बताइए आपकी क्या राय है? किस बारे में? ड्रिंक बनाते अजय ने पूछा। जिंदगी में खुशी का जो सुनहरा मौका मुझे मिला था, क्या उसे गवा देना चाहिए था? इसका फैसला करने वाला मैं कौन होता हूँ? अजय उसे ड्रिंक थमाता हुआ बोला। जिंदगी में सभी को अपनी बाजी खुद ही खेलनी पड़ती है और उन्हीं पत्तों से खेलनी पड़ती है जो बटने के बाद हाथ में आते हैं। लेकिन होशियार खिलाड़ी वो होते हैं जो कमजोर पत्तों से भी अच्छा खेलकर बाजी जीत लेते हैं, जबकि अनाड़ी लोग अच्छे पत्ते होने के बावजूद हार जाते हैं। उसने गोल मोल सा जवाब देकर अपना गिलास उठाया और कुर्सी की पुश्त से पीठ सटा ली। तुमने अपनी खौफनाक मुसीबत के बारे में कुछ नहीं बताया। क्या ऐसा कोई आदमी जिसे तुम्हारे डेकोई गर्ल होने की जानकारी है तुम्हें ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहा है? नहीं, हालात इससे भी कई गुना ज्यादा खराब हैं। कैसे? मैं पहले से ही शादीशुदा हूं।
अजय बुरी तरह चौंका और हैरानगी से उसे देखने लगा। तुम्हारी उम्र कितनी है? आपको कितनी लगती है? यही कोई बाईस एक साल। जी नहीं, मैं पूरे अट्ठाईस साल की हूँ। शादी को कितना अरसा हो गया? सात साल। मैंने इक्कीस साल की उम्र में शादी की थी। तुम्हारा पति कौन है और कहाँ है? उसका नाम पीटर डिसूजा है। वो बिल्कुल नकारा आदमी है। शादी के बाद ज़्यादा दिन उसके साथ मैं नहीं रह सकी थी। मुझे मुझे जल्दी ही पता चल गया कि वो एक जराइम पेशा आदमी है, इसलिए मैंने उसे छोड़ दिया और नाम बदलकर शो बिज़नेस में चली गई। शो बिज़नेस में क्या किया करती थी? कोरस सिंगर थी। पीटर ने तुम्हें वापस अपने पास बुलाने की कोशिश नहीं की क्या? नहीं, बरसों तक उसकी सूरत भी मुझे दिखाई नहीं दी। मैं करीब करीब भूल ही गई थी कि वो मेरा पति है, लेकिन जब विजय मोहन ने मुझसे वादा किया कि अपनी पत्नी से तलाक लेने के बाद मेरे साथ शादी कर लेगा, तब मुझे एहसास हुआ कि पीटर के बारे में भी ज़रूर कुछ कहना पड़ेगा। मैंने सक्सेना से उसका पता लगाने के लिए कहा। सक्सेना ने दो दिन बाद ही मुझे बताया कि पीटर जेल में था और किसी संगीन जुर्म के लिए लंबी सजा काट रहा था। मैंने एक वकील से सलाह ली तो पता चला कि इस आधार पर पीटर से मुझे जल्दी और आसानी से तलाक मिल सकता है। मैं विराट नगर आ गई ताकि मेरे तलाक लेने की बात छिपी रहे और विजय मोहन को इसका पता ना लग सके। ये तो तुमने ठीक किया, अजय धैर्य पूर्वक बोला, लेकिन मेरी समझ में अभी भी ये नहीं आया कि कल तुमने खुदकुशी करने की कोशिश क्यों की। पीटर की वजह से। अजय ने असमंजसता पूर्वक उसे देखा। क्या मतलब? वो इसी शहर में है। जेल में? नहीं, वो जेल से भाग आया था। उसे विजय मोहन और मेरे बारे में भी पता लग गया था और मेरा पीछा करता हुआ वो यहाँ आ पहुँचा। मैं यहाँ एक अपार्टमेंट में रह रही हूँ। पिछले हफ़्ते एक रात जब मैं वापस पहुँची तो वो अंदर बैठा मेरा इंतज़ार कर रहा था। तब से वो वही है। अजीब बात है, बरसों तक तो उसने तुम्हारी कोई खबर नहीं ली और अब अचानक जेल से भागकर सीधा तुम्हारे पास ही आ पहुँचा, अजय ने कहा। फिर ड्रिंक सिप करने के बाद पूछा, खैर, वो चाहता क्या है? मोना ने बेचैनी से कुर्सी में पहलू बदला। उसे पैसा चाहिए। वो जानता है कि विजय मोहन दौलतमंद आदमी है। तुमसे तलाक के बारे में क्या चाहता है?
उसने साफ इंकार कर दिया है, साथ ही धमकी दी है, अगर मैंने तलाक लेने की कोशिश की तो वो उसमें अड़चने डाल देगा और मेरा सारा कच्चा चिट्ठा विजय मोहन के सामने खोलकर रख देगा। ये उसका बे, महज बेवकूफाना स्टंट है। अगर वो जेल से भागा हुआ मुजरिम है तो ये स्टंट नहीं है, वो ऐसा ही करेगा। मोना उसकी बात काटती हुई बोली, वो बेहद कमीना और खतरनाक आदमी है, पैसे की खातिर कुछ भी कर सकता है। अगर उसने विजय मोहन को बता दिया कि मैं डेकॉय गर्ल थी और विजय मोहन की पत्नी ने तलाक लेने के लिए मुझे पैसे से खरीद कर मोहरे के तौर पर इस्तेमाल किया था, तो खुद विजय मोहन को भी असलियत भांपते देर नहीं लगेगी। उसका मुझ पर से तमाम विश्वास उठ जाएगा और वो कभी यकीन नहीं करेगा कि मैं सचमुच उसे प्यार करती हूँ। और इस तरह इत्तेफाक से जो एक मौका मुझे मिला है वो तो मेरे हाथ से ज्यादा ही रहेगा। साथ ही जब मेरे डेकॉय गर्ल होने की बात खुल जाएगी तो हो सकता है मेरे शिकारों में से कोई मुझे इस जुर्म में अंदर ही करवा दे। तुम अपने पति को पुलिस के हवाले कर दो, सारा किस्सा निपट जाएगा, अजय ने कहा। गुमनाम फोन करके बता दो कि जेल से भागकर एक मुजरिम अमुक जगह मौजूद है, पुलिस उसे जा दबोचेगी। नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकती। क्यों? मोना के चेहरे पर विवशतापूर्ण भाव उत्पन्न हो गए। वो मुझे बता चुका है कि उसने मेरी तमाम असलियत खत के रूप में लिखकर अपने एक दोस्त के पास रख छोड़ी है और उसके गिरफ्तार होते ही उसका वो दोस्त उस खत को विजय मोहन के पास पहुंचा देगा। वो कंपित स्वर में याचना पूर्वक बोली, मैं पूरी तरह उसके पंजे में हूँ, उसके खिलाफ कुछ भी मैं नहीं कर सकती। अजय को बोरियत महसूस होने लगी थी। इस बेतुके किस्से में कोई दिलचस्पी उसकी नहीं थी। वो मोना से मुलाकात के लिए सिर्फ इसलिए तैयार हो गया था कि उससे मिलने पर शायद ऐसी कोई बात सामने आ जाए जिससे मेघराज सक्सेना की हत्या की वजह के बारे में जानकारी हासिल हो सके, लेकिन ऐसा कुछ होने का कोई आसार उसे नजर नहीं आ रहा था। पीटर तुमसे क्या करने के लिए कहता है? उसने बेमन से पूछा। यही कि उससे तलाक लिए बगैर मैं विजय मोहन से शादी कर लूं। इस तरह तो तुम दोनों ही पीटर की मुट्ठी में आ जाओगे और जिंदगी भर वो जोंक की तरह तुम दोनों को चूसता रहेगा। यही तो वो चाहता है। अच्छा आदमी है, अजय बोला। ब्लैकमेलिंग का जाल फैलाने के लिए वो अपनी बीवी पर दूसरे आदमी से शादी करने के लिए दबाव डाल रहा है। फिर तनिक रुककर पूछा, तुम्हारी कहानी तो मैंने सुन ली, अब ये बताओ कि मुझसे क्या चाहती हो? तुम्हारे और सक्सेना के विचार से मैं इसमें क्या कर सकता हूँ?
मोना ने अपने गिलास से तगड़ा घूंट लेने के बाद होठों पर ज़ुबान फिराई। सक्सेना ने मुझे यकीन दिलाया था कि आप उससे हमेशा के लिए मुझे छुटकारा दिला सकते हैं। अजय ने भोहें चढ़ाकर उसे घूरा। क्या मतलब? उसे ठिकाने लगवा दीजिए। अजय का चेहरा गुस्से से तम, तमा गया। क्या? उसने गुर्राकर कहा, क्या मैं उसकी हत्या कर दूँ? तुम इसीलिए मेरे पास आई हो? मोना के चेहरे पर असमंजसता पूर्वक भाव उत्पन्न हो गए। ऐसा लगता था मानो अजय से ऐसे किसी जवाब की उम्मीद उसे नहीं थी। अजीब बात है, आप नाराज़ हो रहे हैं, वो बोली, जबकि सक्सेना ने तो कहा था कि आप आसानी से ऐसा कर सकते हैं। सक्सेना ने मेरे बारे में तुमसे जो कहा था, उसे जानने में मेरी कोई दिलचस्पी नहीं है। अजय उसकी बात काटता हुआ दो टोक स्वर में बोला, बेहतर होगा कि किसी पेशेवर हत्यारे को पकड़ो और उससे अपने पति की हत्या कर दो। ना तो मैं किसी पेशेवर हत्यारे को जानती हूँ और ना ही इस तरह बात बनेगी। अजय की निगाहें उसके चेहरे पर जमी थी। इसका मतलब है, वो बोला, तुम इस ढंग से अपने पति की हत्या करना चाहती हो कि उसकी हत्या हत्या ना समझी जा सके, यानी हत्या के बाद कानून तुम्हारे आड़े ना आए। मोना उसकी खोजपूर्ण निगाहों का सामना नहीं कर सकी। इसके अलावा और कोई चारा नहीं है, वो निगाहें चुराकर बोली, अगर ऐसा नहीं किया गया तो वो मुझे और विजय मोहन को बर्बाद कर देगा। बहुत खूब, अजय व्यंग्यात्मक स्वर में बोला, यानी तुम उस आदमी को, जो कानूनन तुम्हारा पति है, अपने रास्ते से सिर्फ़ इसलिए हटा देना चाहती हो, ताकि तुम एक दूसरे आदमी के साथ बंद कर ज़िंदगी भर उसकी दौलत पर ऐश कर सको। वाह, जवाब नहीं है तुम्हारा। मोना ने सिर उठाकर उसे घूरा। हाँ, मैं यही चाहती हूँ, वो तीव्र स्वर में बोली। साफ़ साफ़ बताओ, तुम ऐसा करोगे या नहीं? मुझे बताया गया है कि तुम खुराफाती किस्म के आदमी हो। कानून की मदद करने की आड़ में कानून तोड़ते रहना तुम्हारा मनपसंद शगल है। अजय ने मन ही मन कुछ सोचा, फिर मुस्कुरा दिया। मेरे बारे में तुम्हें इतनी जानकारी है तो ये भी जानती होगी कि हर काम में मैं अपना जाती फ़ायदा पहले सोचता हूँ। अब सवाल ये है कि जो काम तुम मुझसे कराना चाहती हो, उससे मुझे क्या हासिल होगा? तुम्हें पैसा मिलेगा, मोना उत्साहित स्वर में बोली। कितना? मोना ने अपना चमड़े का बड़ा सा बैग खोला। उसने हाथ डालकर पचास रुपए के नोटों की एक गड्डी बाहर निकाली। अभी मेरे पास सिर्फ़ पाँच हज़ार है, वो बोली। इन्हें तुम बतौर एडवांस रख सकते हो। बाद में विजय मोहन से लेकर और रकम तुम्हें दे दूँगी। बाद में कब? विजय मोहन से शादी करने के बाद। कुल कितना दोगी?
बीस हज़ार। अजय ने सिर हिलाकर इंकार कर दिया। फ़िलहाल ये पाँच हज़ार भी अपने पास ही रखो। मोना चकराई, क्यों? मुझे एडवांस नहीं चाहिए। अजय उठा और उसकी ओर से पीट करके खिड़की के पास जाकर खड़ा हुआ। सूरज छिपने के बाद शाम का धुंधला का फैलना आरंभ हो चुका था। कुछ देर उसी तरह खड़े रहने के बाद वो मोना की ओर पलटा तो उसे निराश भाव से अपनी ओर देखती पाया। अपना एड्रेस छोड़ जाओ, वो बोला, पहले मैं थोड़ी चेकिंग करूँगा। मोना की आँखें सिकुड़ गई। चेकिंग? हाँ ये बातें तुम्हारी समझ में नहीं आएँगी। मैं समझना भी नहीं चाहती। मुझे सिर्फ़ इतना बता दो कि मेरा काम हो जाएगा क्या? अभी ऐसा कोई वादा मैं नहीं कर सकता, लेकिन अपने ढंग से सोचने समझने के बाद जो कुछ मुझसे बन पड़ेगा ज़रूर करूँगा। मोना ने अपने फ्लैट का एड्रेस बता दिया। अजय पता नोट करने के बाद उसके पास पहुँचा। मैं नहीं चाहता कि तुम्हें यहाँ से जाते हुए कोई देखे। वो मोना की बाह पकड़कर उसे दरवाजे की ओर ले जाता हुआ बोला। सीढ़ियों द्वारा नीचे पहुंचकर पिछले दरवाजे से इमारत से बाहर निकल जाना। मोना ने प्रतिवाद नहीं किया। ठीक है, वो बोली। अजय ने उसकी बात छोड़कर दरवाज़ा खोल दिया। मोना बाहर निकलने की बजाय उसकी ओर पलट गई और अपने दोनों हाथ उसके कंधों पर रखकर खोजपूर्ण निगाहों से उसे देखा। मैं जानती हूँ, तुम मुझे निराश नहीं करोगे। वो सहज ढंग से बोली, मेरा काम ज़रूर करोगे। पंजों के बल उचक कर उसके होंठों पर चुंबन अंकित किया और फिर तेज़ी से पलटकर बाहर निकली और सीढ़ियों की ओर बढ़ गई। अजय धीरे धीरे वापस घूमा। मोना जा चुकी थी, लेकिन कमरे में इंटीमेट की गंध अभी भी बसी हुई थी। अजय बाथरूम में शीशे के सामने पहुँचा। होंठों पर लगा मोना की लिपस्टिक का दाग छुड़ाकर वापस कमरे में आ गया। वो चंद पल खड़ा सोचता रहा। फिर दोनों गिलास धोकर किचन में रखे और फिर बाहर निकलकर फ्लैट लॉक किया और कॉरिडोर के सिरे पर बनी सीढ़ियों की ओर बढ़ गया। वो सीढ़ियों द्वारा ग्राउंड फ्लोर पर पहुँचा और पिछले रास्ते से इमारत से बाहर आ गया। फिर पैंट की जेबों में हाथ ठूंसे इमारत के प्रवेश द्वार की ओर चल दिया। प्रवेश द्वार के सामने दो पुलिस जीप और एक एंबुलेंस मौजूद थी। अजय ने लापरवाही से उन पर निगाह डाली। फिर धीरे धीरे सीटी बजाता हुआ इमारत में दाखिल हो गया। वॉचमैन के कैबिन के सामने से गुजरते समय वॉचमैन ने इशारा करके उसका ध्यान आकर्षित करने की कोशिश की, लेकिन अजय उसकी ओर हाथ हिलाकर आगे बढ़ गया। ज्यों ही उसने लिफ्ट में कदम रखा, लिफ्टमैन आँखें फाड़ कर उसे देखने लगा। अजय बाबू, आप? वो हैरानगी भरे लहजे में बोला। अजय मुस्कुराया हाँ मैं ही हूँ, तुम्हें कोई और नज़र आ रहा हूँ? न, नहीं। तो फिर क्या बात है?
पुलिस आपको ढूंढ रही है। ये कोई नई बात नहीं है, अजय लापरवाही से बोला। चलो। लिफ्टमैन ने जंगला बंद करके चौथे खंड का बटन दबा दिया। लिफ्ट ऊपर जाने लगी। फोर्थ फ्लोर पर पहुंचकर अजय बाहर निकला और अपने फ्लैट की ओर बढ़ गया। दरवाजे पर बाहर दो वर्दीधारी पुलिसमैन खड़े थे। क्या बात है? अजय ने उन्हें घूरते हुए पूछा। तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? उनमें से एक पुलिसमैन अजय का परिचित था। मिस्टर अजय कुमार आ गए हैं, उसने खुले दरवाजे की ओर हाथ हिलाते हुए कहा। फिर धीमे स्वर में बोला, संभल कर जाना अजय, अंदर इंस्पेक्टर तिवारी हैं और वो बहुत गुस्से में है। अजय जवाब में उसे आंख मारकर भीतर दाखिल हुआ, लेकिन अंदर कदम रखते ही ठिठक कर रुक गया। वो मेघराज सक्सेना की लाश को, जो कि उसी तरह पड़ी हुई थी जैसे कि वो उसे छोड़कर गया था, यूं ताकने लगा मानो उसे अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा था कि सामने वाकई लाश ही पड़ी हुई थी। इंस्पेक्टर तिवारी को सरासर नजरअंदाज करके अजय नीलम की ओर बढ़ा, जिसके पास तिवारी के दो महातत, एक एसआई और एक हेड कांस्टेबल खड़े थे। ये सब क्या है नीलम? उसने उलझन भरे स्वर में पूछा। मेरे फ्लैट में ये लाश किसकी है? क्या तुमने इसे शूट किया है? आखिर ये सब है क्या? नीलम बेहद परेशान और बौखलाई हुई नजर आ रही थी। उसने बोलने के लिए मुंह खोला, लेकिन उसके होंठ काम कर रह गए और शब्द मुंह से बाहर नहीं आ सके। इंस्पेक्टर तिवारी अलग खड़ा था। वो ईमानदार और मेहनती पुलिस ऑफिसर था, लेकिन साथ ही बदमिजाज भी था और अजय के काम करने के खुराफाती ढंग की वजह से उसे कतई पसंद नहीं करता था। उसके जबड़े कसे हुए थे और आंखों में कठोरतापूर्ण भाव थे। इन तमाम सवालों के जवाब तुम ही दोगे अजय। अजय ने असमंजसपूर्वक पलकें झपकाई। मैं? हाँ तुम, तिवारी कड़े स्वर में बोला। अगर समझते हो कि हत्या करने के बाद थोड़ी देर के लिए गायब होकर पुलिस को गुमराह करने में कामयाब हो जाओगे तो ये तुम्हारी भूल है। इस दफा तुम मेरे हाथों से बच नहीं सकोगे। वन मिनट इंस्पेक्टर, अजय सामान्य स्वर में बोला। इंस्पेक्टर रविशंकर कहाँ है? आने ही वाला होगा, तिवारी ने बेमन से कहा। जब कॉल पहुंची वो अपने ऑफिस में नहीं था, उसके लिए मैसेज छोड़ दिया गया था। तो फिर आप यहाँ क्या कर रहे हैं? ये इलाका आपके अधिकार क्षेत्र में तो नहीं आता। रविशंकर के मौजूद ना होने की वजह से मुझे आना पड़ा था, लेकिन यहाँ पहुंचने के बाद पता चला कि असल में ये केस मेरा ही है। अजय की आंखें सिकुड़ गई। क्या मतलब? तिवारी ने मेघराज की ओर संकेत किया। मुझे इस आदमी की तलाश थी। अजय चकराया। आपको इस आदमी की तलाश थी? किस लिए?
इंटेलिजेंस ब्यूरो के लिए। अजय और ज़्यादा चकरा गया। साफ़ साफ़ बताइए तिवारी साहब, आखिर किस्सा क्या है? हमें इंटेलिजेंस ब्यूरो के director general mister P S Subramaniam का अर्जेंट टेलीग्राम मिला है कि इस आदमी को एक बेहद संगीन मामले की पूछताछ के लिए कस्टडी में ले लिया जाए, तिवारी ने कहा। उसके अधिकारपूर्ण स्वर में गर्व का पुट था। आईबी का एक स्पेशल ऑफिसर इससे पूछताछ करने के लिए दिल्ली से आ रहा है। अजय के चेहरे पर व्याप्त उलझन भरे भाव और ज़्यादा गहरे हो गए। उसने मेघराज की लाश को यूँ देखा, मानो उसे पहली बार देख रहा था। आप जानते थे कि ये आदमी यहाँ आकर मरने वाला था? उसने पूछा। नहीं, तिवारी ने जवाब दिया। नीलम के फ़ोन के जवाब में यहाँ पहुँचने पर इसकी लाश देखने के बाद ही हमें पता चला कि ये वही आदमी है। लेकिन ये है कौन? अजय ने अधीरता पूर्वक पूछा। यहाँ क्या मरने आया था और इसे किसने शूट किया था? मैं भी इन सवालों के जवाब जानना चाहता हूँ, तिवारी कड़वाहट भरे लहजे में बोला। हम नीलम से बार बार पूछ चुके हैं, लेकिन इसने अभी तक तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिए हैं। अजय ने गहरी सांस ली। ये क्या मुसीबत है नीलम? उसने पूछा। खुलासा तौर पर बताओ, ताकि पता चल सके कि इसमें मेरी अपनी पोजीशन क्या है। नीलम अभी भी सहमी सी नज़र आ रही थी। मैं सब कुछ बता चुकी हूँ अजय। वो अपने स्वर को सामान्य बनाए रखने की कोशिश करती हुई बोली, लेकिन ये लोग मुझ पर यकीन ही नहीं कर रहे। तभी इंस्पेक्टर रविशंकर दल बल सहित भीतर दाखिल हुआ। उसने लाश पर उचटती से निगाह डाली, फिर फिंगरप्रिंट्स वालों और फोटोग्राफर को आवश्यक निर्देश देने के बाद शेष व्यक्तियों को बारी बारी से देखने के बाद प्रश्नात्मक निगाहें अजय पर जा टिकी। सूचना मिलते ही मैं सीधा यहाँ चला आया, कहकर उसने पूछा, ये सब क्या है अजय? इस बारे में मैं उतना ही जानता हूँ जितना कि तुम जानते हो रवि, अजय ने जवाब दिया। मैं भी कुछ देर पहले ही यहाँ पहुँचा हूँ। फिर नीलम की ओर देखा, बताओ नीलम। मैं यहाँ बैठी तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी, नीलम ने कहा। अचानक दरवाज़ा खुला और इस आदमी, उसने लाश की ओर इशारा किया, ने भीतर कदम रखा। इसने अपने कोट को बुरी तरह जकड़ रखा था और इसकी हालत बहुत ही खस्ता नज़र आ रही थी। ऐसा लगता था जैसे कोई लाश अपने पैरों पर चलती हुई यहाँ आ पहुँची थी। फिर इसने अंदर आने के लिए जो ही कदम बढ़ाया, धड़ाम से फर्श पर आ गिरा। मैं उठकर इसके पास पहुँची। इसके कोट और बास्केट के बटन खोले तो छाती में बने सुराख और खून नज़र आ गई। मैं समझ गई कि ये मर चुका था। मैंने पुलिस हेडक्वार्टर्स फ़ोन करके इतला दे दी।
बस इतना ही काफ़ी है, अजय बोला, अब तुम आराम से बैठो। नीलम एक सोफा चेयर पर बैठ गई। अजय बाकी लोगों की ओर पलट गया। नीलम की काफ़ी बातें मौजूदा असलियत से कतई मेल नहीं खाती। तिवारी रविशंकर से कह रहा था, इस आदमी की छाती में तीन गोलियाँ लगी हैं और तीनों ही जख्म इतने खतरनाक हैं कि उनमें से कोई भी घातक हो सकता था। मैं नहीं मान सकता कि छाती में इस ढंग से तीन गोलियाँ खाने के बाद भी कोई आदमी अपने पैरों पर चलकर कहीं पहुँच सकता है। लेकिन ये आदमी इसी हालत में चलकर यहाँ पहुँचा था, अजय ने ठोस स्वर में कहा। तिवारी ने भोहे चढ़ाकर उसे घूरा। तुम इतने यकीन के साथ कैसे कह सकते हो? क्योंकि नीलम ने ऐसा कहा है, अजय बोला, और वो झूठ बोलने वाली लड़की नहीं है। ठहरो अजय, रविशंकर ने कहा। फिर तिवारी से पूछा, आपकी मृतक में क्या दिलचस्पी है? इंटेलिजेंस ब्यूरो को पूछताछ के लिए इस आदमी की ज़रूरत थी, तिवारी ने जवाब दिया। मैं इसे कस्टडी में लेने के लिए जाने ही वाला था कि ये यहाँ अजय के फ्लैट में मारा गया। अजय प्रतिवाद करने ही वाला था कि रविशंकर ने उसे रोक दिया और लाश के पास जाकर बारीकी से उसका मुआयना करने लगा। तीनों जख्म ज़्यादा से ज़्यादा बत्तीस कैलिबर की गोलियों से बने हैं, अंत में वो बोला, और तीनों में से हर एक जख्म घातक प्रतीत होता है। इस मामले में मेरी जाती राय भी यही है कि ऐसे जख्मों के बाद किसी आदमी का पचास कदम भी चल पाना नामुमकिन लगता है। सुन लिया तुमने? तिवारी ने अजय से कहा। फिर उसके जवाब का इंतज़ार किए बगैर बोला, मैं इस इमारत में काम करने वाले दोनों आदमियों से बातें कर चुका हूँ। जब मृतक ऊपर आया था तो ना तो वॉचमैन को और ना ही लिफ्ट मैन को उसके जिस्म पर किसी जख्म का कोई चिन्ह नज़र आया था। उन्हें नज़र आ भी नहीं सकता था, अजय बोला। क्यों? तिवारी ने पूछा। इसलिए कि मृतक के कोट पर ना तो कहीं खून लगा है और ना ही उसमें कोई सुराग दिखाई दे रहे हैं, अजय ने लापरवाही से कहा। फिर तनिक रुककर बोला, मैं ना तो इन मामलों का एक्सपर्ट हूँ और ना ही कोई डॉक्टर हूँ, लेकिन ऐसे दर्जनों केस मैंने पढ़े और सुने हैं कि आठ दस गोलियाँ लगने के बाद भी लोग घंटों तक नहीं मरे और सही वक्त पर सही डॉक्टरी उपचार मिलने के बाद बच भी गए हैं और फिर सालों तक ज़िंदा रहे हैं। आप लोग तो सिर्फ़ बत्तीस कैलिबर की गोलियों की बात कर रहे हैं, जबकि जंग के मोर्चे पर राइफल के थ्री नॉट थ्री की गोलियाँ खाकर भी लोग ज़िंदा बच जाते हैं।
फिर उनके इस तरह बच जाने को चमत्कार, उनकी खुशकिस्मती, उन्हें स्ट्रांग विल पावर वाले वगैरह कहा जाता है। इस केस में भी यकीनन ऐसा ही कुछ हुआ है। लाश की हालत से कम से कम इतना तो ज़ाहिर ही है कि ज़्यादा खून नहीं बहा है। बहुत मुमकिन है तीनों गोलियों ने इसकी छाती में घुसने के बाद जिस्म के उन नाजुक हिस्सों को कोई नुकसान नहीं पहुँचाया था, जिन्हें नुकसान पहुँचने से आदमी तुरंत या कुछ एक मिनटों में मर जाता है। खैर, असलियत जो भी है, लाश का पोस्टमार्टम होने के बाद सामने आ ही जाएगी। तब तक इस मामले में जल्दबाजी में कोई नतीजा निकाल बैठना ठीक नहीं होगा। तिवारी और रविशंकर एकाएक कोई जवाब नहीं दे सके। रविशंकर के चेहरे पर व्याप्त भावों से लगता था कि वो अजय की दलील से सहमत था, लेकिन तिवारी की हालत से स्पष्ट था कि अजय के इस दलील का ना तो उसके पास कोई जवाब था और ना ही वो स्वयं को इससे सहमत ज़ाहिर करना चाहता था। आप बताइए तिवारी साहब, अजय ने उसे टोका कि इस सबसे आप क्या साबित करने की कोशिश कर रहे हैं? मैं समझता हूँ, तिवारी ना खुशी भरे लहजे में बोला, तुम मृतक के बारे में काफ़ी कुछ जानते हो, लेकिन जानबूझकर बता नहीं रहे हो। क्यों? इस क्यों का जवाब भी तुम ही बेहतर जानते हो। आप भी कमाल करते हो, तिवारी साहब। आपके पहुँचने के बाद मैं यहाँ आया हूँ, फिर भी आप समझ रहे हैं कि मैं मृतक के बारे में जानता हूँ। पिछले करीब पौने घंटे के दौरान तुम कहाँ थे? अजय पल भर हिचकिचाया, फिर रविशंकर की ओर पलटकर पूछा, क्या मुझे एलिबाई की ज़रूरत है रवि? क्या तुम्हारे पास पिछले पौने घंटे की कोई एलिबाई है? रविशंकर ने पूछा। इसका जवाब मैं उस वक्त दूँगा जब आप लोग मुझ पर चार्ज लगाएँगे, अजय ने कहा। फिर कुर्ता हुआ सा बोला, मैंने और नीलम ने अपने एक कुलीग की शादी में जाना था। हमारा वो प्रोग्राम तो चौपट हो ही गया। अब आप मेहरबानी करके इस लाश को जल्दी से यहाँ उठवा दीजिए। ठहरो, तिवारी कड़े स्वर में बोला। अजय उसकी ओर पलट गया। फरमाइए, तुम्हें पहले लाश की शिनाख्त करनी होगी। अजय ने पलकें झपकाई। मुझे? हाँ तुम्हें। आपके विचार से मैं मृतक को जानता था क्या? तो क्या तुम नहीं जानते? अजय ने लाश को गौर से देखने का अभिनय किया। सॉरी, चंद क्षणों प्रांत वो सिर हिलाता हुआ बोला, मैं इसे नहीं जानता। तिवारी के होंठों पर कड़वी मुस्कुराहट तैर गई। मुझे तुमसे ऐसे ही जवाब की उम्मीद थी। क्या मतलब?
मतलब ये कि तुम झूठ बोल रहे हो। आप मुझ पर खाम का तोहमत लगा रहे हैं तिवारी साहब। तुम्हारे इनकार करने से असलियत नहीं बदल सकती अजय। कौन सी असलियत? यही कि तुम मृतक को अच्छी तरह जानते थे। वन मिनट, रविशंकर हस्तक्षेप करता हुआ बोला, आप दोनों की इस बहस से कोई फ़ायदा नहीं होगा। साफ़ साफ़ बताइए तिवारी साहब, ताकि मेरे पल्ले भी कुछ पड़ सके। तिवारी ने रविशंकर की ओर देखा। इस आदमी के अजय के फ्लैट में मारे जाने को क्या तुम महज इत्तेफाक समझ रहे हो? मैं कुछ नहीं समझ रहा, रविशंकर खींचता सा बोला। मुझे अभी तक ऐसा कोई सबूत नज़र नहीं आया है कि ये आदमी यही मारा गया था। फिर तनिक रुक कर पूछा, बस यही कहना था क्या आपने? नहीं, मैंने बहुत कुछ कहना है, तिवारी बोला। मसलन, मृतक ने यहाँ आने से कुछ देर पहले अजय को फ़ोन किया था। वो अजय को नहीं जानता था तो उसने इसे फ़ोन क्यों किया था? अजय ने आश्रय प्रदर्शन का सफल अभिनय किया। क्या मुझे फ़ोन किया था? हाँ। आपसे किसने कहा? नीलम ने। अजीब पहेली है, अजय बड़बड़ाया, फिर नीलम की ओर पलट गया। ये सब क्या है नीलम? इस आदमी के आने से करीब बीस मिनट पहले तुम्हारे लिए एक फ़ोन कॉल आई थी, नीलम ने कहा। फोनकर्ता ने अपना नाम मेघराज सक्सेना बताते हुए कहा था कि वो फ़ौरन तुमसे मिलना चाहता है। फिर इससे पहले कि मैं उससे कुछ पूछ पाती, उसने फ़ोन डिस्कनेक्ट करा दिया था। अजय के चेहरे पर विचारपूर्ण भाव उत्पन्न हो गए। मेघराज सक्सेना, वो एक उंगली से यूँ माथा ठक ठकाता हुआ बोला, मानो दिमाग के बंद दरवाजे पर दस्तक दे रहा था। फिर अचानक मानो उसे याद आ गया था। इस अंदाज में चौंकता सा बोला, हे भगवान, क्या ये वाकई मेघराज सक्सेना है? और तेज़ी से चलकर एक बार फिर लाश के ऊपर झुककर गौर से उसे देखने लगा। नाटक मत करो, तिवारी बोला, मैं तुम्हारे झांसे में आना वाला नहीं हूँ। मैं जानता हूँ तुम इसे अच्छी तरह जानते हो। मैं भी जानता हूँ कि आपके वहम को दूर कर पाना नामुमकिन है, अजय पलट कर बोला, इसीलिए इस बारे में कोई सफ़ाई मैं नहीं दूँगा। रविशंकर ने अजय को घूरा। ये मेघराज सक्सेना कौन था? उसने पूछा। कहाँ रहता था? क्या करता था? इस नाम के एक प्राइवेट डिटेक्टिव को मैं सरसरी तौर पर जानता था, अजय ने जवाब दिया। करीब आठ साल पहले विशालगढ़ में उससे मेरी मुलाकात हुई थी। बाद में मैंने सुना था कि वो अपने क्लाइंट्स को बेवकूफ़ बनाकर उन्हें खूब ठगा करता था।
ये नई बात नहीं है। प्राइवेट डिटेक्टिव आमतौर पर ऐसा ही करते हैं। रविशंकर ने लापरवाही से कहकर पूछा, फर्श पर पड़ी ये लाश क्या उसी मेघराज सक्सेना की है? मैं यकीनी तौर पर नहीं कह सकता, रवि, अजय हिचकिचाता सा बोला। करीब आठ साल के बाद आज मैं पहली बार इसे देख रहा हूँ और सरसरी तौर पर जानने वाले किसी आदमी के इतने अरसे बाद सही शिनाख्त कर पाना कम से कम मेरे लिए तो बहुत मुश्किल है। ये मेघराज सक्सेना की ही लाश है, तिवारी ने कहा। इसकी जेबों से प्राइवेट डिटेक्टिव का आइडेंटिटी कार्ड और जो दूसरे कागजात मिले हैं, उनसे इसकी शिनाख्त हो गई है। फिर अजय की ओर देखा, मैं जानना चाहता हूँ और आईबी वाले भी जानना चाहेंगे कि मेघराज सक्सेना आज शाम तुमसे मिलने के लिए क्यों इस कदर मरा जा रहा था कि इसी चक्कर में अपनी जान तक गवा बैठा। आपके इस सवाल का जवाब खुद मेघराज ही दे सकता था, अजय ने कहा, और वो बेचारा मर चुका है। मैं तुमसे पूछ रहा हूँ, तिवारी गुर्राकर बोला। अजय ने एक सोफा चेयर पर बैठकर सिगरेट सुलगा ली। सॉरी, मैं इस बारे में कुछ नहीं जानता। तभी फिंगरप्रिंट्स वालों ने अपना काम खत्म हो जाने की सूचना रविशंकर को दी। रविशंकर ने अपने मातहत एसआई को लाश उठाने का आदेश दिया। उन सब लोगों के चले जाने तथा लाश उठवा दी जाने के बाद रविशंकर और तिवारी अजय के सामने सोफे पर बैठ गए। तिवारी के चेहरे पर खिंच भरे भाव थे। ज़ाहिर था कि रविशंकर का अजय के प्रति नरमी रुख उसे कतई पसंद नहीं आ रहा था। मेघराज तुमसे किस लिए मिलना चाहता था? उसने अजय को घूरते हुए पूछा। कह तो चुका हूँ, अजय शुष्क स्वर में बोला, मैं इस बारे में कुछ नहीं जानता। तुम सब कुछ जानते हो, मगर जानबूझकर अनजान बन रहे हो। अब तुम ही फैसला करो रवि, अजय ने कहा। अगर कोई ऐसा आदमी जिसकी मैंने आठ साल से ना तो सूरत देखी और ना ही जिसके बारे में और कोई खबर मुझे मिली, अचानक मुझसे मिलने के लिए बेकरार हो गया था तो इसमें मेरा क्या कसूर है? और मुझसे मिलने के लिए आते वक्त रास्ते में उसे किसी ने शूट कर दिया और फिर मेरे घर में कदम रखते ही उसने दम तोड़ दिया तो इसमें मैं क्या कर सकता था? लेकिन क्यों? तिवारी ने पूछा। मेरा मतलब है अगर असल में ऐसा ही था, जैसा कि तुम बता रहे हो तो फिर उसे तुम्हारे पास पहुँचने क्यों नहीं दिया गया? वो कौन था जिसने उसे तुम तक पहुँचने से रोकने की कामयाब कोशिश की और उस कौन के लिए ऐसी कोशिश करना क्यों ज़रूरी था? इस क्यों और कौन के बारे में मैं कुछ नहीं जानता, लेकिन पता लगाना ज़रूर चाहता हूँ। तुम झूठ बोल रहे हो, तिवारी गुर्राकर बोला, जानबूझकर खुद को अनजान ज़ाहिर कर रहे हो।
अजय को तिवारी की इस बेकार की जिद पर गुस्सा आने लगा था। अगर मैं झूठ बोल रहा हूं तो आप ही बता दीजिए कि सच क्या है। सच्चाई ये है कि तुम मेघराज के साथ मिलकर कोई तगड़ा चक्कर चला रहे थे। कैसा चक्कर? ये अभी मैं नहीं जानता, लेकिन जल्दी ही पता लगा लूंगा। आप कुछ पता नहीं लगा पाएंगे और इसलिए नहीं लगा पाएंगे क्योंकि ऐसा कोई चक्कर था ही नहीं, अजय ने कहा। फिर तिवारी को नजरअंदाज करके रविशंकर से बोला, असलियत क्या है मैं बता चुका हूं रवि, और अब मैं पता लगाना चाहता हूं कि मेघराज क्यों मुझसे मिलना चाहता था और उसे क्यों और किसने मुझ तक पहुंचने से पहले रास्ते में ही ठिकाने लगा दिया। जाती तौर पर मैं इसे अपनी तौहीन समझता हूं कि मुझसे मिलने आने वाले किसी आदमी को रास्ते में ही खत्म कर दिया जाए। रविशंकर ने प्रश्नात्मक निगाहों से उसे घूरा। तुम मुझसे क्या चाहते हो? क्या फिलहाल इस बात को प्रेस से छुपाकर रखा जा सकता है? अजय हिचकिचाता सा बोला। रविशंकर के चेहरे पर असमंजसतापूर्ण भाव पैदा हो गए। अजीब बात है, खुद एक प्रेस रिपोर्टर होते हुए तुम प्रेस से इस बात को छिपाने की सलाह मुझे दे रहे हो? हाँ, अपने तौर पर मैं भी पता लगाना चाहता हूं। मुझे डर है कि इस बात का प्रचार हो जाने से मेरा काम मुश्किल हो जाएगा। तुम क्या पता लगाना चाहते हो? मेघराज की हत्या की वजह क्या थी और उसका हत्यारा कौन था? और इस बात के खुलने से इस काम में क्या दिक्कत आएगी? दरअसल मेघराज के हत्यारे को मैं इस भ्रम में डालना चाहता हूं कि मेघराज जब यहां पहुंचा तो वो न सिर्फ जिंदा था बल्कि उसने मरने से पहले मुझे कुछ बताया भी था, ताकि हत्यारा खुद या उसका कोई साथी तुम्हारे पास ये जानने के लिए आए कि मरने से पहले मेघराज ने तुमसे क्या कहा था। हाँ, अजय ने कहा, मैं जानता हूं ऐसा करना खतरनाक है, लेकिन इसके अलावा और कोई आसान तरीका नहीं है। मैं देखूंगा कि इस बारे में क्या कुछ किया जा सकता है। अब कुछ नहीं किया जा सकता, तिवारी उसकी बात काटकर बोला। क्यों? अजय ने जानना चाहा। इसलिए नहीं कि ये कांड तुम जैसे तीस मार्का के फ्लैट में हुआ है, तिवारी ने व्यंग्य भरे स्वर में कहा, बल्कि इसलिए कि जब मैं यहाँ आया था तो एक लोकल पेपर का, जो कि शाम को निकलता है, रिपोर्टर मेरे साथ था और तुम्हारे आने से पहले ही वो इस मामले की फर्स्ट हैंड जानकारी लेकर चला गया था। अब तक तो ये समाचार मुख्य पृष्ठ पर छप भी चुका होगा। आपकी फोटो और सुर्खियों में आपके नाम के साथ, अजय ने करवाहट भरे लहजे में कहा। आपका भी जवाब नहीं है तिवारी साहब, और पांच सात साल में आप रिटायर हो जाएंगे, लेकिन सस्ती पब्लिसिटी पाने का कोई मौका अभी भी आप नहीं छोड़ते। बको मत, तिवारी खालिस पुलिसिया लहजे में बोला। पुलिस के कामों में खामी निकालते रहना और हर हालत में हमें ही कसूरवार ठहराना तुम प्रेस वालों की आदत बन चुकी है।
और आपने मुझसे खुंदक खाते रहने की वजह से खामखा मुझ पर चढ़ दौड़ने की अपनी आदत बना ली है। जरा सा मौका पाते ही आप मुझे नीचा दिखाने की कोशिश कर बैठते हैं। जिस मामले में मैं इन्वॉल्व होता हूँ, आईने की तरह साफ होने के बावजूद आपको ढेरों नुक्स उसमें नजर आने लगते हैं। बेकार की बातें मत करो, तिवारी क्रोधित स्वर में बोला। इस बार जिस मामले में तुम फंसे हो वो सिर्फ स्थानीय पुलिस का मामला नहीं है, आईबी का भी बड़ा पूरा दखल उसमें है। आजकल आतंकवाद, ड्रग स्मगलिंग, पाकिस्तान पाकिस्तान द्वारा स्पाइंग, चीन द्वारा घुसपैठ वगैरह की बड़े पैमाने पर जो घटनाएं हो रही हैं उनसे तुम भी बखूबी वाकिफ हो। जाहिर है तुम्हारा दोस्त मेघराज ऐसे ही किसी चक्कर में था, इसलिए आईबी उसमें दिलचस्पी ले रही है। बेहतर होगा कि उसके बारे में जो तुम जानते हो हमें बता दो। यानी आप आईबी वालों को भी मेरे पीछे लगाना चाहते हैं, अजय क्षुब्ध स्वर में बोला। अगर ऐसा है तो मैं खुद उनसे बात कर लूंगा। जब वे लोग आपके पास आए तो उन्हें साथ लेकर यहां आ जाना। फिर तनिक रुककर कहा, और अब अगर आप कोई और चार्ज लगाकर मुझे हिरासत में लेना चाहते हो तो ठीक है, वरना मेहरबानी कर यहां से तशरीफ ले जाइए। तिवारी का चेहरा गुस्से से तमतमा गया था। वो आग्नेय नेत्रों से अजय को घूर रहा था। तिवारी साहब, ये आईबी का क्या किस्सा है? रविशंकर ने पूछा। उसके स्वर में असमंजसता का पुट था। हमें इंटेलिजेंट ब्यूरो के डायरेक्टर जनरल मी P A mister P A Subramaniam का अर्जेंट टेलीग्राम मिला है। तिवारी अपने गुस्से पर काबू पाने की कोशिश करता हुआ सा बेमन से बोला। उन्हें मेघराज सक्सेना की किसी बेहद संगीन मामले में पूछताछ के लिए जरूरत थी और हमें आदेश दिया गया था कि उसे ढूंढकर अपनी कस्टडी में ले लिया जाए। आईबी का एक स्पेशल ऑफिसर इसी सिलसिले में दिल्ली से आ रहा है। रविशंकर की आंखें सिकुड़ गई। ऐसे किसी टेलीग्राम की जानकारी मुझे तो है नहीं, वो हिचकिचाता सा बोला। तिवारी ने यूं उसे देखा मानो कोई बड़ी ही बेवकूफाना बात उसने कह दी थी। पुलिस हेडक्वार्टर किसी देहात की पुलिस चौकी नहीं है कि वहां होने वाली हर एक बात की जानकारी तुम्हें हो ही। बात बिल्कुल सही थी। रविशंकर को मानना पड़ा कि पुलिस हेडक्वार्टर्स में होने वाली प्रत्येक गतिविधि का हर एक ऑफिसर को पता चलना नामुमकिन था। आमतौर पर प्रत्येक बात संबंधित अधिकारी तक ही सीमित रहती थी, विशेषतया ऐसे मामले जिनमें आईबीसी, आईबी, सीबीआई, सीआईडी वगैरह का दखल होता है, उनमें तो अत्यंत गोपनीयता बरती जाती है। अगर ऐसी बात है तो स्थिति वास्तव में गंभीर है, वो विचार पूर्वक बोला।
बात कैसी है या स्थिति कितनी गंभीर है, मैं नहीं जानता रवि। अजय ठोस स्वर में बोला, मैं सिर्फ़ इतना जानता हूँ कि आठ साल पहले विशालगढ़ में मेघराज सक्सेना से मेरी मुलाकात हुई थी। उसके बाद मैंने उसे तभी देखा था जब वो यहाँ मरा पड़ा था। आठ साल के इस वक्फे में उससे मिलना तो दूर रहा, मैंने उसके बारे में सुना तक नहीं था। अलबत्ता आज मेरी गैर मौजूदगी में बकौल नीलम उसका फ़ोन ज़रूर आया था। वो मुझसे मिलना चाहता था, लेकिन वो क्यों मुझसे मिलना चाहता था या कौन उसे मुझसे नहीं मिलने देना चाहता था, इस बारे में मैं कतई कुछ नहीं जानता। रविशंकर उसे गौर से देख रहा था। क्या तुमने वाकई सच्चाई बयान की है? उसने पूछा। हाँ, अजय ने बेहिचक जवाब दिया। जानबूझकर कुछ भी नहीं छिपाया है ना? नहीं। अच्छी तरह याद कर लो, शायद कुछ बताना भूल गए हो। मैं यकीनी तौर पर कहता हूं कि जितना जानता था सब बता दिया है। देखो अजय, इस मामले में तुम्हारा जरा भी चालाकी करना तुम्हें बहुत महँगा पड़ेगा, रविशंकर नसीहत देने जैसे अंदाज में गंभीरता पूर्वक बोला, क्योंकि ये मामला सही मायने में स्थानीय पुलिस का ना होकर इंटेलिजेंस ब्यूरो का है। सलाह देने के लिए बहुत धन्यवाद रवि, अजय ने कहा, लेकिन मैं अच्छी तरह जानता हूं कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है जिसकी वजह से मुझे पछताना पड़े। फिर तिवारी की ओर देखता हुआ बोला, और अगर किसी तरह की झूठी तोहमत लगाकर मुझे फंसाने की कोशिश की गई तो उससे भी मैं निपट लूँगा। तुमने इस बारे में जो बताया है, रविशंकर ने पूछा, उसमें कुछ और जोड़ना चाहते हो क्या? नहीं। श्योर? Quite sure. Ravishankar गहरी सांस लेकर खड़ा हो गया। आइए तिवारी साहब, वो बोला, यहाँ रहकर वक्त जाया करने में कोई अक्लमंदी नहीं है। तिवारी ने आखिरी दफा जलती निगाहों से अजय को घूरा, फिर बेमन से उठा और रविशंकर के साथ बाहर निकल गया। अजय दरवाजा बंद करके नीलम की ओर पलटा। नीलम परेशान और सहमी सी बैठी थी। तुम बड़ी भारी गलती कर रहे हो अजय, वो आशंकित स्वर में बोली। कैसे? इसलिए कि यह स्थानीय पुलिस का मामला ना होकर इंटेलिजेंस ब्यूरो का है, अजय हंसा। मैं बड़ी गलत घड़ी में पैदा हुआ था, इसलिए गलती करते रहने की लाइलाज बीमारी है मुझे, उसने कहा। आओ हम बेडरूम में चलते हैं। नीलम हड़बड़ा गई। क्या? किस लिए? अजय मुस्कुराया। मैं विशालगढ़ फोन करना चाहता हूं, उसने कहा। फिर शरारती लहजे में बोला, घबराओ मत, कोई ऐसा वैसा इरादा मेरा नहीं है।
अगर कोई और होता तो इतनी बात पर नीलम ने बुरी तरह भड़क जाना था, लेकिन बिन बुलाए मेहमान की तरह आ पहुँची। लाश और मृतक में आईबी की दिलचस्पी ने उसे हिलाकर रख दिया था। ऊपर से अजय के इस गंभीर मामले में भी खुराफाती व्यवहार से उसे लग रहा था कि कोई भारी अनिष्ट होने वाला था, इसलिए वो कड़ी निगाहों से उसे घूरती हुई खड़ी हो गई। दोनों बेडरूम में पहुँचे। अजय विराटनगर और विशालगढ़ के बीच एसटीडी सुविधा का लाभ उठाते हुए फोन पर थंडर के स्थानीय संवाददाता हरीश भार्गव का नंबर डायल करने लगा। करीब आठ मिनट की कोशिश के बाद संबंध स्थापित होने पर हरीश का स्वर लाइन पर उभरा। हेलो हरीश, अजय अपना परिचय देने के बाद बोला, तुम्हें दो तीन काम सौंप रहा हूँ, जितना जल्दी हो सके ये काम तुम्हें करने हैं। Yes, I mean top priority. कागज पेंसिल उठाओ और नोट कर लो। नंबर वन, मेघराज सक्सेना। ये आदमी विशालगढ़ में घटिया किस्म का जासूस हुआ करता था। आजकल किसी काम से विराटनगर आया हुआ है। तुमने पता लगाना है वो किस काम से यहाँ आया है, उसका यहाँ पता क्या है, इसके अलावा और भी कोई खास बात जो पता लग सके। नंबर दो, पीटर डिसूजा नाम के एक आदमी के बारे में पता लगाओ। वो जराइम पेशा बताया जाता है। किसी संगीन जुर्म में लंबी सजा काट रहा था, लेकिन कुछ दिन पहले जेल से भाग आया था। मैं जानना चाहता हूँ आजकल पीटर डिसूजा कहाँ है? क्या वो शादीशुदा है? अगर हाँ तो उसकी शादी कब, कहाँ और किससे हुई थी? हुलिये समेत उसकी पत्नी के बारे में जितनी ज्यादा हो सके जानकारी तुम्हें हासिल करनी है। नंबर तीन, विजय मोहन। ये दौलतमंद आदमी बताया जाता है। उसका अपनी पत्नी से तलाक का मामला अदालत में पेंडिंग पड़ा है। इस आदमी के बारे में अधिकतम जानकारी के साथ तलाक संबंधी तथ्यों की मालूमात तुम्हें हासिल करनी है। खास तौर पर यह कि क्या तलाक के इस मामले में कोई दूसरी औरत भी इन्वॉल्व है? अगर है तो वो कौन है, कहाँ है? उस दूसरी औरत के बारे में अधिकतम जानकारी। विजय मोहन के लव लाइफ के बारे में भी पता लगाना, चाहे वो अफवाहें क्यों ही क्यों ना हो। बस फिलहाल इतना ही है। हाँ, मैं जानता हूं काफी लंबा ऑर्डर है। वो हंसा, लेकिन मैं ये भी जानता हूं कि तुम नौजवान मेहनती और अपने काम में होशियार हो। जैसे जैसे पाता बातें पता लगती रहे, मुझे मेरे घर के फोन पर सूचित करते रहना। अगर मेरे फोन पर जवाब ना मिले तो इमारत के वॉचमैन को नोट करा देना। दोनों फोन नंबर तुम्हें पता है। गुड, फौरन शुरू हो जाओ। Good luck. Ajay ने संबंध विच्छेद कर दिया। वो मुस्कुराता हुआ नीलम की ओर पलटा। नीलम के चेहरे पर परेशानी के भाव थे और आंखों में दर्जनों सवाल झांक रहे थे। अभी मुझसे कुछ नहीं पूछना, अजय बोला। इस मामले में आईबी वालों का दखल है, लिहाजा उन लोगों के मुकाबले में जल्दी और ज्यादा जानकारी हासिल करना मेरे लिए बेहद जरूरी है।
लेकिन ये सब है क्या? नीलम ने उलझन भरे स्वर में पूछा। मेरी समझ में कुछ भी नहीं आ रहा है। समझ तो मेरे भी अभी तक कुछ नहीं आया है। अचानक अजय की मुस्कुराहट गायब हो गई। उसने जेब में हाथ डालकर कागज़ का वो टुकड़ा बाहर निकाला, जो मृतक मेघराज सक्सेना की मुट्ठी से बाहर निकाला था। मुड़े तोड़े उस कागज़ को सीधा करके उसने बेड साइड टेबल पर फैला दिया। फ़िलहाल तो यही एक क्लू लगता है, वो बोला, इसे देखो और समझने की कोशिश करो। दोनों झुककर गौर से उसे देखने लगे। दोनों साइडों और नीचे की तरफ़ से बेतरतीब से फटे हुए पीले रंग के उस कागज़ पर छह अंकों की एक संख्या के नीचे चौड़ी लाइनों में अधूरे लफ्जों की शक्ल में एक अधूरी इबारत भी छपी हुई थी। छपी हुई इबारत के बीच में घसीट सी लिखावट में कुछ लिखा था, लेकिन संख्या के अलावा सही ढंग से कुछ नहीं पढ़ा जा रहा था और जो लफ्ज पढ़े भी जा रहे थे, उनका कोई मतलब पल्ले नहीं पड़ रहा था। समझ में नहीं आता कि ये टुकड़ा किस पूरे कागज़ का हिस्सा है, नीलम सिर हिलाती हुई बोली। काश ये इस ढंग से फटा और बुरी तरह मुड़ा तुड़ा नहीं होता। वो तनी खिचखिचाई, फिर बोली, लेकिन इस सब के बावजूद ना जाने क्यों ऐसा लगता है, ये कोई परिचित सी चीज़ है। अजय उसकी बातें सुन नहीं रहा था। उसका पूरा ध्यान कागज़ के उस टुकड़े पर केंद्रित था। सहसा उसकी आँखें चमक उठी। समझ गया, वो उत्तेजित स्वर में बोला। नीलम ने उत्सुकता पूर्वक उसे देखा। क्या? यही कि ये क्या चीज़ है? क्या है? नीलम के स्वर में आतुरता का गहन पुट था। अजय मुस्कुराया। ऐसी एक चीज़ के लफड़े में चंद महीने पहले भी मैं पढ़ चुका हूँ और मुझे अफसोस है कि इसे पहचानने में इतनी देर क्यों लगा दी। कैसा लफड़ा? साफ़ साफ़ क्यों नहीं बताते? नीलम भी झल्लाकर बोली, आखिर ये चीज़ क्या है? ये तीन तरफ़ से फटी हुई रेलवे क्लॉक रूम में सामान जमा कराने की रसीद है, अजय ने जवाब दिया। ले, लेकिन इस टुकड़े से ये पता नहीं चल सकता कि ये किसने कब और क्या सामान जमा कराया था, क्योंकि इन डिटेल्स को दर्शाने वाले इस टुकड़े के बाकी हिस्से गायब हैं। लेकिन मृतक मेघराज सक्सेना मरते दम तक भी क्यों इसे छाती से लगाए हुए था? इस क्यों का तो कोई जवाब मेरे पास नहीं है। अलबत्ता ये तय है कि इस मामले में इस टुकड़े की भारी अहमियत है। अजय ने अपने पोर्टेबल टाइपराइटर को एक तरफ़ से उठाकर उसके नीचे बिछे रबड़ मैट के नीचे कागज़ का टुकड़ा रखकर टाइपराइटर पूरे सही ढंग से रख दिया। अब क्या करना है? नीलम ने जानना चाहा। हरीश की ओर से कोई जवाब ना मिलने तक कुछ नहीं किया जा सकता, अजय ने कहा। शादी में जाने का प्रोग्राम तो कैंसिल हो ही गया। नहा धोकर बाहर चलते हैं, किसी रेस्टोरेंट में डिनर लेंगे। ठीक है, मैं ऊपर अपने फ्लैट में जाकर तैयार होती हूँ।
मैं भी साथ चल रहा हूँ। कहा? तुम्हारे फ्लैट में। नीलम ने उसे घूरा। किस लिए? वहीं तैयार होऊँगा, अजय बोला। इस वक्त मुझे यहाँ बड़ी घुटन महसूस हो रही है। मैं फ़ौरन इस माहौल से अलग हो जाना चाहता हूँ और कुछ घंटों के लिए दूर ही रहना चाहता हूँ। नीलम ने संदेहपूर्वक उसे घूरा। कोई शरारती इरादा तो नहीं है? नहीं, अजय बड़ी शराफत से बोला, बिल्कुल नहीं। नीलम कई पल उसे पूर्ववत निगाहों से देखती रही। अंत में उसने सहमति सूचक सिर हिला दिया। ठीक है, अपने कपड़े निकालो और चलो। नीलम अजय सहित सात पांचवें खंड पर पहुँची। अपने फ्लैट में दाखिल होते ही उसकी आँखें सिकुड़ गई और ज़ोर ज़ोर से नाक से यूँ सांस लेने लगी। मानो कुछ सूंघने की कोशिश कर रही थी। अचानक वो अजय की ओर पलट गई। सेंट की खुशबू है, इंटीमेट की, वो बोली। इस सारे चक्कर में उस लड़की को तो मैं भूल ही गई थी, जिससे तुम उस वक्त मुलाकात कर रहे थे, जब इंस्पेक्टर तिवारी मुझे झूठी साबित करने की कोशिश कर रहा था। अजय ने हाथ में थमे अपने कपड़े, जिन्हें स्नान के पश्चात बदलने के लिए साथ लाया था, सोफे पर रखकर उसकी ओर देखा। क्या जानना चाहती हो तुम उस लड़की के बारे में? कैसी थी वो? क्या बहुत ज़्यादा खूबसूरत? अजय के होंठों पर शरारत भरी मुस्कान खेल गई। नहीं, वो निहायत ही बदसूरत थी। आँखों में कीचड़ भरा था, नाक बह रही थी और पसीना इतना बदबूदार था कि इंटीमेट में स्नान करके आई लगती होने के बावजूद पसीने की बू से पीछा वो नहीं छुड़ा पा रही थी। सहसा उसका स्वर अरुचिपूर्ण हो गया। जितनी देर वो यहाँ रही, मतली सी आती रही। बेकार की बातें मत करो, मैं जानती हूँ तुम मुझे टालने की कोशिश कर रहे हो, नीलम ने कहा, लेकिन तुम्हारी ये कोशिश कामयाब नहीं होगी, क्योंकि मैं भी असलियत जाने बिना तुम्हारी जान छोड़ने वाली नहीं हूँ। मैंने बता तो दिया वो कैसी थी, अजय लापरवाही से बोला। नीलम उसके पास जा पहुँची और उसकी बात थाम ली। उस बकवास को छोड़ो, साफ़ साफ़ बताओ वो क्या चाहती थी? क्या वो मेघराज सक्सेना के बारे में कुछ जानती थी? तुम ये सब क्यों जानना चाहती हो? इसलिए कि इस बखेड़े में मैं भी तुम्हारे साथ फंसी हुई हूँ। अजय ने नोट किया कि उसके स्वर में गंभीरता का पुट था। अच्छा तो फिर सुनो, वो बोला। वो जवान और खूबसूरत थी। गोरा रंग, औसत कद, पुष्ट सुडोल जिस्म, बड़ी बड़ी कंटीली आँखें और कंधों तक कटे स्याह काले बाल। कुल मिलाकर मुद्दा ये है कि वो एक ऐसी लड़की थी जिसे देखकर किसी भी जवान आदमी की न सिर्फ़ धड़कनें बढ़ सकती थी, बल्कि ईमान भी खराब हो सकता था। लेकिन तुम तो जानती हो कि मैं ऐसी लड़कियों से बचकर ही रहता हूँ, इसलिए मैंने पूरे दौर में अपने पास भी उसे फटकने नहीं दिया था।
I am serious Ajay, Neelam उसकी बात काटकर बोली। असल बात बताओ, वो चाहती क्या थी? अजय ने कोट उतारकर अपनी टाई खोली, फिर कमीज उतारकर सोफे पर डाल दी। तुम्हें सुनकर यकीन नहीं आएगा, वो बोला। वो अपने पति की हत्या कराना चाहती है। नीलम बुरी तरह चौंकी। क्या अपने पति की हत्या कराना चाहती है? हाँ। नीलम अविश्वास पूर्वक उसे देख रही थी। क्या वो पहली मुलाकात में ही तुम पर इस बुरी तरह मर मिटी थी कि अपने पति को रास्ते से हटाने का फैसला कर बैठी? किसी पर मर मिटने वाली वो नहीं है। फिर छोड़ो इस किस्से को, अजय लापरवाही से बोला। तुमने जो पूछा था मैंने बता दिया और अपने शेविंग के सामान सहित उसकी बगल से गुजरकर बेडरूम से होता हुआ बाथरूम में जा घुसा। नीलम बेडरूम में पहुंची। कपड़े उतारकर उसने गाउन पहना और ड्रेसिंग टेबल के सामने बैठकर अपने बाल संवारने लगी। बाथरूम से अजय के गुनगुनाने की धीमी आवाज आ रही थी। ठीक है, मैंने तुम्हारी बात पर यकीन कर लिया है अजय, नीलम ऊंची आवाज में बोली। लेकिन ये तो बताओ, अपने पति की हत्या वो कराना क्यों चाहती थी? ये बात तुम्हारी समझ में नहीं आएगी। बाथरूम के बंद दरवाजे के पीछे से अजय का स्वर उभरा। क्यों? इसलिए कि अभी तुम्हारी शादी नहीं हुई है। इस बात का मेरी शादी से क्या ताल्लुक है? नीलम ने खिंचकर पूछा। शादी के बाद औरतें अपने पतियों से कितनी जल्दी और किस हद तक ऊब जाती हैं, इसका पता शादी करने के बाद ही तुम्हें चलेगा। नीलम के चेहरे से खींच भरे भाव गायब हो गए। शादी के जिक्र ने उसे रोमांचित सा कर दिया था। मेरा शादी करने का कोई विचार नहीं है, वो बात को खींचती हुई बोली। झूठ मत बोलो, ये क्यों नहीं कहती कि जिससे शादी करना चाहती हो वो तुम्हें कतई पसंद नहीं करता? क्या तुम्हें पता है मैं किससे शादी करना चाहती हूँ? कौन है? नीलम ने उत्साहित स्वर में पूछा। ये मैं तुम्हें नहीं बताऊंगा। क्यों? इसलिए कि तुम नाराज हो जाओगी और तुम्हें नाराज करना मैं नहीं चाहता। अगर मैं वादा करूं कि नाराज नहीं होंगी तो? मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि उस प्रिंस चार्मिंग का नाम ए से शुरू होकर आर पर खत्म होता है। नीलम का मन मयूर खुशी से नाच उठा। वो जानती थी कि इससे अजय का आशय अपने ही नाम से था। ये तो कोई बात नहीं हुई, साफ साफ बताओ ना। इससे ज्यादा साफ मैं नहीं बता सकता। इतना तो बता सकते हो कि क्या उस प्रिंस चार्मिंग को जानते हो?
अच्छी तरह। तब तो तुम्हें यह भी पता होता कि वो मुझे क्यों पसंद नहीं करता। उसका कहना है कि तुम घमंडी, नखरीली और झगड़ालू किस्म की लड़की हो। ये झूठ है। तुम खामखा मुझ पर तोहमत लगा रहे हो। मैं कुछ नहीं लगा रहा। मैंने तुम्हें प्रिंस चार्मिंग का विचार बताया है। नीलम खिल खिलाकर हंस दी। अगर ऐसी बात है तो अपने उस प्रिंस चार्मिंग से कह देना कि मुझे भी वो कतई पसंद नहीं है। जरूर कह दूंगा, लेकिन साथ ही ये कहूंगा कि ये बात तुमने दिल से नहीं कही है। कह देना, नीलम बोली। अब उस लड़की के बारे में तो बताओ। तुमने विशालगढ़ से फोन पर जो जानकारी हासिल करने के लिए कहा है, क्या उससे भी उस लड़की का कोई ताल्लुक है? इस बारे में बाद में बताऊंगा, अब मुझे नहाने दो। अब तक क्या कर रहे थे तुम? शेविंग। फिर बाथरूम के बंद दरवाजे के पीछे से शॉवर गिरने की आवाज आने लगी। नीलम ने अपना मेकअप दुरुस्त करके वार्डरोब से अपने कपड़े निकाल लिए। फिर वो पलटकर ड्राइंग रूम में सोफे पर रखे अजय के कपड़े उठा लाने के लिए बढ़ी, लेकिन अचानक वो बुरी तरह चौंकी और उसके पैर जमीन से चिपक कर रह गए। बेडरूम और ड्राइंग रूम के बीच वाले दरवाजे में एक आदमी हाथ में रिवॉल्वर थामे खड़ा था। नीलम आंखें फैलाए उस आदमी को देखे जा रही थी। सहसा बाथरूम के बंद दरवाजे के पीछे से अजय का स्वर उभरा, मैं जानता हूं तुम बोर हो रही हो, लेकिन तुम्हें और ज्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। मैं बस दो चार मिनट में ही बाहर आने वाला हूं। गनमैन की निगाहें बाथरूम की तरफ घूम गई। उसने नीलम पर रिवॉल्वर तानते हुए सिर हिलाकर अपनी वहां मौजूदगी को जाहिर ना करने का संकेत दे दिया। नीलम उसका आशय समझ गई। न, नहीं अजय, मां, मुझे कोई जल्दी नहीं है, वो हकलाती सी बोली। तुम इत्मीनान से स्नान करो। रिवॉल्वरधारी ने संतुष्टि पूर्वक सिर हिला दिया। उस चेहरे की रंगत पीली थी, होंठ पतले और नयन नक्श साधारण। वो बेल्ट वाला कोट और वर्स्टेड की ग्रे पैंट पहने था। उस पर सिलवटें पड़ी थी और कहीं कहीं मैल भी नजर आ रहा था। तुम तो हमेशा जल्दबाजी मचाया करती हो, बाथरूम से अजय का संदेहपूर्ण स्वर उभरा। फिर आज अचानक इत्मीनान की बातें कैसे करने लगी? ब बेकार की बातें मत करो, नीलम झिड़की देने की कोशिश करती हुई बोली। तुम आराम से अच्छी तरह नहाकर निकलो। मैं ड्राइंग रूम में तुम्हारे लिए ड्रिंक तैयार करके रखूंगी। रिवॉल्वरधारी नीलम को बेडरूम से बाहर आने का संकेत करता हुआ दरवाजे के पीछे हट गया।
ये ठीक था कि रिवॉल्वरधारी के अचानक इस तरह सिर पर आ खड़े होने ने नीलम को बौखला दिया था, लेकिन पेशे से पत्रकार और कई साल से अजय के निकट संपर्क में रहने के कारण हौसले की कमी भी उसमें नहीं थी। वो स्वयं को काफ़ी हद तक संयत कर चुकी थी और ये भी समझ चुकी थी कि फ्लैट का प्रवेश द्वार लॉक ना होने की वजह से रिवॉल्वरधारी चुपचाप अंदर घुसा चला आया था। प्रत्यक्षतः सहमी सी नज़र आ रही नीलम रिवॉल्वरधारी का आदेश पालन करने के अंदाज में बाहर निकली और फिर अचानक उस पर छलांग लगाकर रिवॉल्वर छीनने की कोशिश करने लगी। उसकी इस सर्वथा अप्रत्याशित हरकत से एक संक्षिप्त पल के लिए रिवॉल्वरधारी तनक चकराया, लेकिन फिर तुरंत ही संभल कर उसने अपना रिवॉल्वर वाला हाथ छुड़ाया और नीलम को परे धकेल दिया। क्या कर रही हो नीलम? अजय ने बाथरूम में से पुकारा। मेरे लिए ड्रिंक बनाते बनाते खुद ही तो उसे नहीं पी गई हो। नीलम के सामने मौजूद रिवॉल्वरधारी के होंठ गुर्राहटपूर्ण मुद्रा में खिंच गए थे और उसकी निगाहें मौन चेतावनी दे रही थी। इस बीच वहाँ भारी बदन के अन्य आदमी की मौजूदगी का आभास भी नीलम पा चुकी थी। वो उसी की ओर बढ़ रहा था। नीलम जबरन ज़ोर से हँसी और ऊँची आवाज़ में बोली, मेरी पेट मुड़ते ही जैसे तुम दूसरी लड़कियों में दिलचस्पी लेने लगते हो, उसी तरह समझ लो कि मैं भी अपने दोस्तों को एंटरटेन कर रही हूँ, क्योंकि मैं जानती हूँ तुम जल्दी बाहर नहीं आओगे। बाथरूम से अजय द्वारा कह कहा लगाए जाने की आवाज़ सुनाई दी। ठीक है, लेकिन होशियार रहना, ऐसा ना हो कि रंगे हाथों पकड़ी जाओ। अब तक नीलम के पीछे आ पहुँचे। ठिगने ने अचानक एक हाथ से उसका मुँह भींचकर उसे ऊपर उठाया और कोने में एक आराम कुर्सी के पास ले गया। नीलम प्रतिरोध कर रही थी, लेकिन ठिगना ज़ोर से उसका मुँह दबोचे रहा। रिवॉल्वरधारी अपनी रिवॉल्वर जेब में रखकर दूसरी जेब से एडेसिव टेप का रोल निकालकर उसे खोलता हुआ उसके पास जा पहुँचा। नीलम ने चीखना चाहा, लेकिन उससे पहले ही उसके मुँह पर मजबूती से टेप चिपकाकर उसे कुर्सी पे धकेल दिया गया। इसके बावजूद वो बराबर प्रतिरोध कर रही थी, मगर जल्दी ही उन दोनों आदमियों ने उसकी बाहें कुर्सी से बाजुओं के साथ और टकने कुर्सी के दो पायों के साथ बाँध दिए। तभी बाथरूम का दरवाज़ा खुला और अजय ने पुकारा, नीलम, मेरे अंडरवेयर बनियान उठा दो। उन दोनों आदमियों ने फ़ौरन एक दूसरे की ओर देखा और वे दबे पांव तेज़ी से बेडरूम के दरवाजे की ओर बढ़ गए। कुर्सी में बंधी पड़ी असहाय नीलम विवशता पूर्वक उन्हें देखती रही। नीलम की ओर से कोई जवाब ना पाकर अजय ने फिर पुकारा, मज़ाक मत करो नीलम, मैं तौलियाँ बांधे खड़ा हूँ और शरीफ आदमी होने की वजह से इस रूप में तुम्हारे सामने नहीं आना चाहता। लाओ, अंडरवियर बनियान दे दो।
वे दोनों आदमी दरवाजे के दोनों ओर जा खड़े हुए थे। रिवॉल्वरधारी ने पुनः अपना अड़तीस कैलिबर का रिवॉल्वर निकाल लिया था और उसके साथी ठिगने के हाथ में रबड़ का एक छोटा सा सोंटा प्रकट हो चुका था। मन ही मन अपनी विवशता पर खिंचती नीलम के सामने चुपचाप देखते रहने के अलावा अन्य कोई चारा नहीं था। अजय के कदमों की आहट बेडरूम में सुनाई दी। फिर उसका गुर्राहटपूर्ण स्वर उभरा, ये क्या मज़ाक है? आखिर तुम जवाब क्यों नहीं दे रही हो? नीलम की ओर से फिर भी कोई जवाब ना पाकर भारी कदमों से चलता हुआ वो बीच वाले दरवाजे में आ पहुँचा। रिवॉल्वरधारी ने फ़ौरन अपनी अड़तीस कैलिबर का रिवॉल्वर उसके नंगे पेट में गड़ा दिया। अजय हैरान सा खड़ा रह गया। अगले ही क्षण ठिगने ने सोटे का नपा तुला वार उसकी कनपटी पर कर दिया। अजय का जिस्म लहराया, उसके घुटने मुड़े और वो घुटनों के बल नीचे गिर गया। फिर उसने अपने दोनों हाथ नीचे टिका दिए। दोनों आदमी पीछे हटकर उसके औंधे मुँह फर्श पर फैलने का इंतज़ार करने लगे। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। घुटनों और हाथों के बल पर खुद को संभाले, अजय गर्दन लटकाए उसी स्थिति में रहा। कनपटी पर हुए आकस्मिक वार ने उसके दिमाग को बुरी तरह झनझना दिया था। उसे आँखों के समक्ष अनगिनत सितारे चमकते प्रतीत हो रहे थे। इसके बावजूद उसके होश अभी कायम थे। वो अपनी उखड़ी सांसों पर काबू पाने की कोशिश कर रहा था। कुछ देर उसी तरह रहने के बाद उसने धीरे धीरे उठना शुरू किया। इच्छा शक्ति के सहारे अपनी समस्त शारीरिक शक्ति को एकत्रित करते हुए उसने फर्श से उठने की कोशिश की। रिवॉल्वरधारी के चेहरे पर अविश्वासपूर्ण भाव थे। वो बड़ी गौर से अजय को उठने की कोशिश करते देख रहा था। ये काफ़ी सख्त जान लगता है, अंत में वो बोला, इस पर एक बार और कर दो जय। जय यानी ठिगना आगे झुका और अजय की ठोड़ी पर सोटे से वार कर दिया। इस दफा इस दफ़ा अजय कुछ नहीं कर सका। वो औंधे मुँह आगे गिरा और उसी तरह पड़ा रहा। अजय पूरी तरह बेहोश नहीं था। बची कुची चेतना को लुप्त ना होने देने के लिए उसे भारी मानसिक संघर्ष करना पड़ रहा था। अगर वो दृढ़ इच्छा शक्ति वाला आदमी नहीं होता तो उसने पहले वार में ही पूरी तरह होश गवा बैठना था। बेडरूम के दरवाजे में कदम रखते ही कनपटी पर सोटे का वार किए जाने से पहले वो कुर्सी में बंधी बैठी असहाय नीलम को देख चुका था। फिर नीलम की हिफाजत का विचार उस पर हावी होकर रह गया था। ये नीलम की सुरक्षा प्रति उसकी अत्यधिक चिंता ही था, जिसने उसकी चेतना पूर्णतया लुप्त नहीं होने दी थी। आँखें बंद किए निश्चल पड़ा, अजय क्षण क्षण स्वयं को नीम बेहोशी की हालत से उबरता महसूस कर रहा था। धीरे धीरे उसका मस्तिष्क सक्रिय होता जा रहा था।
अंत में वो क्षण भी आ गया था जब उसने स्वयं को काफ़ी हद तक सही ढंग से सोचता पाया। सोटे के प्रथम प्रहार से पहले दोनों आदमियों को वो बस एक निगाह देख पाया था, लेकिन उतने से ही वो समझ गया था कि वे दोनों अपरिचित बदमाश थे और ज़्यादा संभावना इस बात की थी कि वे स्थानीय नहीं थे। वे पेशेवर और अपने काम में तजुर्बेकार लगे थे। इन दोनों बातों ने मिलकर अजय को मेघराज सक्सेना की याद दिला दी थी। हालाँकि अपने विचारों को व्यवस्थित वो नहीं कर पाया था, फिर भी लगभग यकीनी तौर पर कह सकता था कि उन दोनों आदमियों के आगमन का मेघराज सक्सेना से कोई रिश्ता ज़रूर था। सहसा अजय ने स्वयं को बुरी तरह झिंझोड़ा जाता महसूस किया, लेकिन वो अपने जिस्म को ढीला छोड़े उसी तरह औंधा पड़ा रहा। उसे अपना जबड़ा टूट गया महसूस हो रहा था, लेकिन वो जानता था कि असल में ऐसा नहीं था। जबड़े में तेज दर्द की वजह से ही उसे ऐसा लग रहा था। उसे अपना सिर भी दर्द से फटा जा रहा महसूस हो रहा था, लेकिन इसकी भी खास फ़िक्र उसे नहीं थी। अपने सर की मजबूती पर बड़ा पूरा भरोसा उसे था। उसका सर इससे भी तगड़े पहाड़ बहुत बार झेल चुका था। पाँच सात बार झिंझोड़ने के बाद उसे उसी तरह औंधा पड़ा छोड़कर वे पीछे हट गए। चुपचाप पड़े अजय को उनकी आवाज़ें और फर्नीचर खिसकाने की आहटें सुनाई देती रही। ज़ाहिर था, उन लोगों को किसी चीज़ की तलाश थी, लेकिन किस चीज़ की? मौजूदा हालात में इसका एक ही संभावित जवाब था। वो चीज़ कागज़ का वही टुकड़ा हो सकती थी, जो उसने मृतक मेघराज सक्सेना की मुट्ठी से निकाला था। अपने इस विचार से तो अजय काफ़ी हद तक संतुष्ट था, लेकिन वो समझ नहीं पा रहा था कि कागज़ के उस टुकड़े को वे लोग फ्लैट में तलाश करने की बजाय यहाँ क्यों खोज रहे थे। फ़िलहाल उस बात का जवाब ना तो उसके पास था और ना ही मिलने की उम्मीद थी। इसलिए इस बारे में दिमाग खपाने की बजाय उसने सोचा कि वो कागज़ उन लोगों को यहाँ नहीं मिलेगा। तब क्या होगा? इसका सीधा सा जवाब था कि उस सूरत में वे जबरन उसका मुँह खुलवाएँगे। अजय को चुपचाप पड़ा रहकर बेहोशी का नाटक करते हुए इंतज़ार करते रहने में समझदारी दिखाई थी। इसका बड़ा फ़ायदा ये भी था कि इस तरह अपनी शारीरिक शक्ति को वो पुनः संचित कर सकता था। वो उसी तरह निश्चल पड़ा, प्रतीक्षा करता रहा। काफ़ी देर बाद एक आश्चर्यजनक रूप से स्पष्ट और बारीक स्वर उसके कानों में पड़ा। यहाँ तलाशी के चक्कर में और ज़्यादा वक्त जाया करने में कोई फ़ायदा नहीं है। तुमने इस पर कितना तगड़ा वार किया था, जय? अजय ने जूते की नोक से अपनी पसलियों को टोहोका लगाया जाता महसूस किया।
मेरा ख्याल है दूसरा वार ज्यादा तगड़ा साबित हुआ, एक भारी स्वर में कहा गया। वैसे इसके बारे में यहाँ कहा जाता है कि आमने सामने मुकाबला करने की अपेक्षा इससे इसी ढंग से निपटना ज्यादा आसान है। इस वक्त तो इसकी हालत किसी मुर्दे जैसी है। जूते की नोक का जो दबाव अजय की पसलियों में पड़ रहा था, उसे एक पल के लिए उसने हट गया महसूस किया। फिर फौरन ही एक भारी ठोकर पड़ी। पीड़ा की एक तेज लहर अजय के समस्त शरीर से होकर गुजर गई, लेकिन अजय ने अपने जिस्म में कोई हरकत नहीं होने दी जिससे जरा भी आभास हो कि उसे ठोकर का दर्द महसूस हुआ था। इसे होश में लाकर हमें इसका मुंह खुलवाना पड़ेगा, बारीक आवाज में कहा गया। अखबार में छपा है कि सक्सेना जब अजय के फ्लैट में पहुंचा तो वो जिंदा था। हाँ, भारी आवाज में चटखारा सा लगने के बाद कहा गया। और अखबार के मुताबिक पुलिस इसके अलावा किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सकी कि सक्सेना की हत्या अजय या इसकी सहेली ने की हो सकती है। है ना मजेदार मजेदार बात रघु? पुलिस को यही सोचने दो। लेकिन अगर सक्सेना वाकई जिंदा ही अजय के पास पहुंच गया था और उसने अजय को सब कुछ बता दिया था, तब भी इस बात का कोई जिक्र अखबार में नहीं है कि पुलिस को मेघराज के पास कागज का कोई टुकड़ा मिला था। इसका सीधा सा मतलब है कि अजय ने पुलिस को बुलाने से पहले ही कागज का वो टुकड़ा कहीं छुपा दिया था और ये अजय ने सिर्फ उसी सूरत में करना था जबकि उसे इस बात की जानकारी रही हो कि सक्सेना उस कागज को क्यों लिए फिर रहा था। अब उसका मस्तिष्क पूर्णतया सक्रिय हो गया और वो गौर से सुनने लगा, इस उम्मीद में कि मेघराज सक्सेना की मौत के रहस्य के बारे में शायद कोई और क्लू हाथ लग जाए। लेकिन भारी आवाज वाले यानी जय ने वार्तालाप का विषय ही बदल दिया। इस लड़की के बारे में क्या ख्याल है रघु? उसने पूछा। उसके उत्सुक स्वर में वासना का पुट था। लड़की का मुंह खुलवाने में असली मजा आएगा। इसने गाउन के नीचे कुछ भी नहीं पहना हुआ है। लड़की को हाथ भी मत लगाना, रघु गुर्राया। ये जिस तरह मुंह बंद किए बैठी है उसी हालत में ठीक है। क्यों, क्या खराबी है इसमें? जवान है, खूबसूरत है। तुम पर हमेशा यही भूत सवार रहता है, रघु बोला। लेकिन तुम नहीं जानते कि औरतें बेवकूफ होती हैं। अगर हमने इसके मुंह से टेप हटा दिया तो ये गला फाड़ कर चीखना शुरू कर देगी। तुम ठीक कहते हो, जय ने निराश स्वर में कहा। फिर कुछ इस ढंग से बोला मानो आखिरी कोशिश करना चाहता था, लेकिन इस लड़की से खींचतान में मजा बहुत आएगा। हम मजे करने यहां नहीं आए हैं। आओ इस गधे को होश में लाते हैं ताकि इसका मुंह खुलवाया जा सके। ये समझदार आदमी है, इसलिए कोई गड़बड़ नहीं करेगा। ये जानता है अगर ऐसा कुछ किया तो हम इसकी बंधी बैठी छोकरी की इज्जत उतारना शुरू कर देंगे।
आइडिया सचमुच जोरदार है, जय बड़े ही जोश के साथ बोला। इसे होश में लाते हैं, फिर जब ये अपनी छोकरी के साथ जबरदस्ती करते देखेगा तो खुद ही अपना रिकॉर्ड चालू कर देगा। उन दोनों ने औंधे पड़े अजय को पीठ के बल उलट दिया। अजय आंखें बंद किए बेहोशी का अभिनय करता रहा। उसने शराब और लहसुन की मिली जुली गंध अपने नथुनों में प्रवेश करती अनुभव की। फिर अपने चेहरे के पास जय की संदिग्ध स्वर में बड़बड़ाहट सुनाई थी। इसकी छुट्टी तो नहीं हो गई रघु? वार करते वक्त कभी कभी अपनी ताकत का खुद मुझे ही पता नहीं चलता है। बको मत, रघु तीव्र स्वर में बोला, अभी इसकी सांस चल रही है। फिर वे दोनों अलग हटकर दबी जबान में बातें करने लगे। अजय उनके अगले कदम के बारे में सोच रहा था। उनकी बातों से साबित हो चुका था कि नीलम से पूछताछ करने का रिस्क वो नहीं ले सकते थे। इसका मतलब था जब तक वे उसे बेहोश समझ रहे थे तब तक संभवतया नीलम से कोई छेड़छाड़ उन्होंने नहीं करनी थी। लेकिन एक बार उसकी आंखें खुलवाते ही उन्होंने दरिंदगी पर उतर आना था। अजय को अपनी बगल में हल्की सी आहट सुनाई दी। फिर सर्वथा अप्रत्याशित रूप से ठंडा पानी उसके चेहरे पर फेंक दिया गया। वो मारा, रघु विजयी स्वर में बोला, मैंने इस पर पानी का असर होते देखा है। ये जानबूझकर नाटक कर रहा है। अब मैं इसका नाटक खत्म कर दूंगा। अजय ने माचिस की तीली जलाई जाने की आवाज सुनी। फिर अपनी बाईं पलक के पास तपिश महसूस की। तपिश असहनीय रूप से नजदीक थी। उसे अपनी भवें झुलसती सी प्रतीत हुई। उसने जोर से अपने सिर को झटका दिया और आंखें खोलकर उठ बैठा। रघु ने पीछे हटकर अपना अड़तीस कैलिबर का रिवॉल्वर निकाल लिया था। उसकी आंखों में निर्दयतापूर्ण चमक थी। वो साफ पेशेवर हत्यारा नजर आ रहा था। उसने सर्द निगाहों से अजय को घूरा। मैं इसे इस्तेमाल करना नहीं चाहता, वो रिवॉल्वर हिलाता हुआ बोला, लेकिन अगर तुमने मजबूर किया तो इस्तेमाल करने का अफसोस भी मुझे नहीं होगा। अजय ने उसे नजरअंदाज करके गर्दन घुमाकर नीलम की ओर देखा। नीलम स्वयं को बंधन मुक्त करने के लिए संघर्ष बंद कर चुकी थी। उसकी बड़ी बड़ी स्याह आंखों में उत्साहपूर्ण चमक थी। ड्रेसिंग गाउन अस्त व्यस्त हो जाने के कारण घुटनों से ऊपर तक गोरी सुडोल टांगे नजर आ रही थी। वो चिंतित तो थी, लेकिन भयभीत बिल्कुल नहीं लग रही थी। अजय ने उसकी ओर से निगाहें घुमा ली। उसके बगल में खड़े जय के हिंसक चेहरे पर कुटिलतापूर्ण मुस्कुराहट थी। हाथ में पकड़े रबड़ के सोटे को वो यूं हिला रहा था मानो इस तरह अपनी मौजूदगी का एहसास कराते रहना चाहता था। रघु भी पास ही खड़ा था। उसके हाथ में थमी अड़तीस बोर की रिवॉल्वर सीधी अजय की ओर तनी हुई थी।
ठीक है दोस्तों, अजय बोला, इस वक्त बाजी तुम्हारे हाथ में है, बोलो क्या चाहते हो? रघु के होंठों पर मुस्कुराहट तैर गई। मैं तो समझा था तुम्हारा सर जय के सोटे का निशाना बनने के अलावा और काम नहीं कर सकता, लेकिन अब देख रहा हूं कि तुम्हारी खोपड़ी में दिमाग नाम की चीज भी है और उसे इस्तेमाल भी तुम कर सकते हो। तारीफ के लिए शुक्रिया, मतलब की बात करो, क्या चाहते हो? हमें वही चीज चाहिए जो शाम आज मेघराज सक्सेना ने तुम्हें दी थी। अजय ने अपने दर्द करते सर को धीरे से हिलाया और हौले से अपने जबड़े को छुआ जहां गोमड़ सा उभर आया था। मेरा सर दर्द से फटा जा रहा है, वो कराहता सा बोला, और मेरा दिमाग सही ढंग से काम नहीं कर रहा है। क्या तुम मुझे एक ड्रिंक दे सकते हो? विस्की की बोतल किचन में फ्रिज में रखी है, तुम लोग भी अपने लिए ड्रिंक बना लो। किचन से विस्की की बोतल और एक गिलास ले आओ जय, रघु ने कहा। जय ने किसी मोर की भांति पलकें झपकाई। एक गिलास? हाँ, सिर्फ अजय को ही ड्रिंक देना है, तुम्हें एक बूंद भी नहीं मिलेगी। क्यों? इसलिए कि अजय के बारे में सुना है कि ये बेहद चालाक है, रघु कड़े स्वर में बोला, और हम और कोई गलती करना नहीं चाहते। जय बेमन से किचन में चला गया। रघु अजय के सामने एक कुर्सी पर बैठ गया। रिवॉल्वर वाला हाथ उसने सावधानी पूर्वक अपने घुटने पर रख लिया। उसकी निगाहें बराबर अजय पर जमी थी और रिवॉल्वर का रुख भी सीधा उसकी ओर था। जय विस्की की करीब तीन चौथाई भरी बोतल और एक खाली गिलास लिए वापस लौटा। रघु के संकेत पर उसने एक तगड़ा पैक गिलास में डालकर बोतल सेंटर टेबल पर रख दी और गिलास अजय को थमा दिया। अजय ने एक ही बार में खाली करके गिलास उसे वापस लौटा दिया। नीट विस्की अजय के हलक से लेकर पेट तक को जलती चली गई। रोकने की कोशिश करने के बावजूद उसे खांसी आ गई थी। अजय ने अपने घुटने मोड़ लिए और घुटनों और पंजों के बल पर वो तनिक आगे की ओर झुककर बैठ गया। मेहरबानी करके अब एक सिगरेट भी पिला दो। हम लोग बुरे आदमी नहीं हैं और हम नहीं चाहते कि तुम भी कोई चालाकी करके खुद को खाम का मुसीबत में डालने की कोशिश करो, रघु बोला। जय, एक सिगरेट जलाकर दे दो इसे। जय ने सिगरेट सुलगाकर दे दिया। अजय सिगरेट का गहरा कश लेकर ढेर सारा धुआं उगलने के बाद बोला, तुम लोगों को पहले तो कभी विराटनगर में मैंने नहीं देखा। ठीक कह रहे हो। क्या तुम यकीनी तौर पर कह सकते हो कि जबरन यहां आकर और इस तरह जबरदस्ती करके कोई गलती तुम नहीं कर रहे हो? अजय ने पूछा।
हम कोई गलती नहीं कर रहे हैं रिपोर्टर साहब, लेकिन अगर तुमने आज शाम सक्सेना द्वारा दी गई चीज हमें नहीं सौंपी तो तुम बड़ी भारी गलती करोगे। अजय ने असमंजसता पूर्वक सिर हिलाया। मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि तुम कह क्या रहे हो। सब कुछ समझते हुए भी तुम खुद को अनजान जाहिर कर रहे हो और मुझे तुम्हारी अक्ल पर तरस आ रहा है। क्या बकते हो? सक्सेना ने मुझे कुछ नहीं दिया। जब मेरे फ्लैट पहुंचा तो वो मर चुका था। तुम्हारी इस दूसरी बात पर तुमसे बहस हम नहीं करेंगे। अगर तुम सच कह रहे हो तो जाहिर है कि पुलिस के पहुंचने से पहले वो चीज मेघराज की लाश से तुमने हत्या ली थी। अजय ने पुनः सिर हिलाकर इनकार कर दिया। तुम लोग खामखा मुझसे सर मार रहे हो। वो बात को घुमाने की कोशिश करता हुआ बोला, मेरी समझ में तो ये भी नहीं आ रहा कि तुम इस फ्लैट में कैसे आ पहुंचे, जबकि सक्सेना यहां ना आकर नीचे मेरे फ्लैट में आया था और उसने आते ही दम तोड़ दिया था। अखबार में छपी खबर के मुताबिक तुम्हारी कुलीग और सहेली नीलम कपूर, जो सक्सेना की मौत के वक्त भी तुम्हारे फ्लैट में मौजूद थी, इस फ्लैट में रहती है। जब हम तुम्हारे फ्लैट को ताला लगा पाया तो हम समझ गए कि तुम यहीं होगे, क्योंकि पुलिस द्वारा तुम्हें गिरफ्तार किए जाने की खबर अखबार में नहीं छपी है। तुम्हारी बातों से लगता है तुमने अखबार बड़े ध्यान से पढ़ा है, फिर भी शायद तुम पढ़ना भूल गए कि मेरे फ्लैट में मेरे पहुंचने से पहले ही पुलिस पहुंच गई थी। हमें झांसा देने की कोशिश मत करो, रघु कड़े स्वर में बोला। पुलिस को सक्सेना के पर्स से सिर्फ तीन सौ इक्कीस रुपए मिले थे, जबकि हम जानते हैं उसके पास करीब ढाई हजार रुपए थे। जाहिर है जिसने वो बाकी रकम निकाली थी उसी ने कोई और चीज भी निकाल ली थी, लेकिन रकम से कोई मतलब हमें नहीं है, हमें सिर्फ वो चीज ही चाहिए। तौलिया लपेटे फर्श पर आगे की ओर झुका बैठा अजय प्रकट रूप में पूर्णतया असहाय नजर आ रहा था, लेकिन नीट विस्की के तेजी से हुए प्रभाव के कारण स्वयं को काफी हद तक स्वस्थ अनुभव करने लगा था और मन ही मन वो अचानक पैदा हो गई इस स्थिति से यथासंभव फायदा उठाते हुए इससे छुटकारा पाने की तरकीब सोचने में व्यस्त था। उसकी निगाहें रघु पर जमी थी और वो यकीनी तौर पर कह सकता था कि रघु उसकी ओर से जरा भी गाफिल नहीं था। कौन सी चीज? उसने पूछा। मेघराज सक्सेना के पास आखिर ऐसी क्या चीज थी जिसे पाने के लिए तुम लोग इस बुरी तरह मरे जा रहे हो? तुम अच्छी तरह जानते हो, जय ताव खाकर बोला, कि हमें उसके हिस्से का।
शट अप, रघु उसकी बात काटकर गुर्राता हुआ बोला। अगर वो अजय के पास है तो ये जानता है कि हमें किस चीज की तलाश है। अगर वो चीज इसके पास नहीं है तो उसके बारे में इसे बताना ठीक नहीं है। मेरी सलाह मानो, अजय बोला, इस मामले में पुलिस की मदद लो। उन्हीं लोगों ने मेघराज की तलाशी ली थी और उसकी चीजें उन्हीं के पास है। लेकिन अखबार में पुलिस को उस चीज के मिलने के बारे में कुछ नहीं छपा है जिसकी हमें तलाश है। अजय हंसा। अखबार में छपी खबरों में कितनी सच्चाई होती है ये तो हम अखबार वाले ही जानते हैं। रघु ने बोहे छड़ाकर उसे घूरा। क्या मतलब? अखबारों में उतना ही छपता है जितना कि छपवाया जाता है, खास तौर पर पुलिस केसेस के बारे में। मसलन तुम कहते हो कि सक्सेना के पास करीब ढाई हजार रुपए थे, जबकि अखबार के मुताबिक उसके पास सिर्फ तीन सौ इक्कीस रुपए पुलिस को मिले थे। अब अगर तुम्हारी बात सही है तो जाहिर है कि तलाशी लेने वाले पुलिसमैन ने हाथ की सफाई दिखा दी थी। हो सकता है ऐसा ही हुआ हो, जय बीच में अपनी टांग अड़ाता हुआ बोला। लेकिन पुलिस को यह कैसे पता चलना था कि वो चीज। बको मत, रघु पुनः गुर्राकर बोला, हम यहाँ बहस करने नहीं आए हैं। फिर उसने अजय से कहा, हो सकता है तुम पुलिस से पहले सक्सेना से नहीं मिले थे और हो सकता है इस बात की जानकारी भी तुम्हें नहीं है कि हमें किस चीज की तलाश है। वो पूर्ववत रिवॉल्वर ताने धीरे धीरे उठकर खड़ा हो गया, लेकिन यकीनी तौर पर जाने बिना यहां से जाने वाले हम नहीं हैं। उसने अपने साथी को संबोधित किया, तुम अजय के पीछे खड़े हो जाओ। अगर ये कोई हरकत करता है या चीखता है तो इसकी खोपड़ी पर सोटा जमा देना, लेकिन हाथ जरा हल्का रखना। मैं नहीं चाहता कि इस दवा भी ये बेहोश हो जाए। मैं चाहता हूं इसकी आंखें खुली रहे ताकि ये अपने सामने होने वाला नजारा देख सके। जय बड़े ही कुत्सित भाव से मुस्कुराया और टांगे चौड़ी करके अजय के पीछे सतर्कता पूर्वक खड़ा हो गया। रघु सीधे हुए कदमों से चलकर नीलम की कुर्सी के पीछे जा खड़ा हुआ। अजय ने भी धीरे धीरे गर्दन घुमाई और उसे देखने लगा। नीलम आंखें फैलाए अपलक अजय को देख रही थी। वो मौन निवेदन करती प्रतीत होती थी कि उसकी फिक्र करने के चक्कर में अजय कोई खतरा मोल ना ले। लड़की वाकई जोरदार है, रघु उसका गाल थपथपाकर बोला और अंग्रेजी के अक्षर वी के आकार के उसके गाउन के ऊपरी हिस्से को हाथ से थोड़ा और फैला दिया। एक मामूली अखबारची ने इतना बढ़िया माल अपने अकेले लिए रख छोड़ा है, रघु ने धीमे मगर खौफनाक स्वर में कहना जारी रखा। इसे हम जैसे अपने दोस्तों के साथ मिल बांटकर क्यों नहीं खाता? बेवकूफ, लगता है अब तो तुम्हें ये करना ही पड़ेगा। मैं और जय तो ऐसी चीज के लिए तरसते रहते हैं। इतना शानदार माल रोज रोज हमें नसीब नहीं होता।
असहाय बैठी नीलम अपमान के इस कड़वे घूंट को पीती रही। आगे की ओर झुके निश्चल बैठे अजय के दिमाग में गुस्से की भयानक लहरें रह रहकर गुजरने लगी। उसके चेहरे की मांसपेशियां पत्थर की तरह सख्त हो गई थी। माथे पर पसीना फूट निकला था। उसका रोम रोम गुस्से से कांप रहा था और आंखों से चिंगारियां सी निकल रही थी। अपने पीछे खड़े जय की तेज हो चली सांसों का स्पष्ट आभास वो पा रहा था। ऐसा लगता था सामने मानो मौजूद नजारे ने उसके होश उड़ाकर रख दिए थे। नीलम पूर्ववत अपलक अजय को देखे जा रही थी। मूक रुदन करती हुई उसकी आंखों में अभी भी ऐसे भाव थे मानो वो कहना चाहती थी कि वे लोग उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे, इसलिए उसकी खातिर अजय को खुद में खतरे में ना डाले। अजय का ध्यान रखना जय, रघु तीव्र स्वर में बोला, ये और ज्यादा बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। फिर अजय से पूछा, मैं ठीक कह रहा हूँ कह रहा हूं ना? क्या ख्याल है, तुम अपनी जुबान खोलते हो या मैं लड़की की गाउन बेल्ट खोल दूं? सोच लो। गाउन की बेल्ट खोलते ही जो खास चीज नजर आएगी उसे देखते ही जय बेकाबू हो जाएगा और इस मामले से ये पूरा वैशी है। अजय और ज्यादा बर्दाश्त नहीं कर सका। अंजाम की परवाह किए बगैर वो उसी मुद्रा में तेजी से घूमा और अपने पीछे खड़े जय को, जिसका समूचा ध्यान नीलम पर केंद्रित था और जो नीलम के खूबसूरत जिस्म को पाने के ख्यालों में खोया हुआ था, संभलने का मौका दिए बगैर उसके पेट में पूरी ताकत से सर दे मारा। जय उलटकर पीछे जा गिरा और उसके हाथ से सोटा छूट गया। अजय फौरन उठा और रघु की ओर झपटा। रघु नीलम की कुर्सी से पीछे हट गया। रिवॉल्वर को पूर्ववत ताने वो हाफता सा बोला, ऐसा मत करो बेवकूफ, मैं तुम्हें शूट कर दूंगा। अजय के होंठ गुर्राहटपूर्ण मुद्रा में खिंच गए और आंखों में खून उतर आया था। वो खौफनाक दरिंदा सा नजर आ रहा था। उस पर मानो पागलपन सवार था। रघु की चेतावनी से बेपरवाह वो आगे बढ़ा। तुम्हें मुझको शूट करना ही पड़ेगा रघु, इसके अलावा और कोई चारा नहीं है। वो बहुत ही धीरे धीरे रघु के रिवॉल्वर पर निगाहें जमाए आगे बढ़ता रहा। रघु और पीछे हट गया। रुक जाओ, वो हाफता सा बोला, आगे मत आओ। लेकिन अजय ने उसी तरह आगे बढ़ना जारी रखा। उसने किसी वैशी की भांति क्या कहा लगाया, तुम्हें ट्रिगर खींचना ही पड़ेगा रघु, मैं तुम्हें इसके लिए मजबूर कर दूंगा। फिर फायर की आवाज सुनकर पुलिस यहां आ पहुंचेगी और तुम्हारा खेल खत्म हो जाएगा। रघु एक कदम और पीछे हट गया। तब तक अजय सेंटर टेबल के पास पहुंच चुका था। अचानक उसे रघु को नर्वस भाव से पीछे देखते पाया। साथ ही वो अपने पीछे आहट का आभास पा किया।
मेज पर रखी विस्की की बोतल उठाकर वो तुरंत पीछे घूम गया। जय उठकर खड़ा हो चुका था और उसकी ओर ही बढ़ रहा था। अजय ने पूरी ताकत से बोतल उसके सिर पर खींच मारी। जय झुकाई देकर खुद को बचा किया। हवा में तैरती हुई बोतल खिड़की से टकराई और कांच के पल्ले को तोड़कर गुजरती हुई बाहर निकल गई। अजय के हाथ से बोतल छूटते ही रघु ने उस पर छलांग लगा दी और अपनी भारी रिवॉल्वर से उसके सर पर प्रहार कर दिया। अजय उसके प्रहार से तो एक और उछलकर खुद को बचा किया, लेकिन इस बीच जय उसके पास आ पहुंचा था। उसने अपना सोटा घुमाकर वार किया। सोटा अजय के दाएं कान पर पड़ा। उसके कान की लब फट गई और खून टपकने लगा। कान पर हुए वार ने कुछ एक पल के लिए उसका दिमाग भी सुन कर दिया था। वो बुरी तरह लड़खड़ाया और संभलने की कोशिश करने के बावजूद घुटनों के बल नीचे आ गिरा। तभी रघु ने उसके चेहरे पर ठोकर जमा दी। वो पेट के बल फर्श पर लुढ़क गया, लेकिन उसके होश कायम थे। वो धीरे धीरे उठ बैठा और होंठों पर जीभ फिराकर हांफने की कोशिश करता हुआ बोला, तुम लोग बेकार अपना वक्त जाया कर रहे हो। इससे कई गुना ज्यादा मार मैं बर्दाश्त कर सकता हूं। रघु ने गहरी सांस ली। ओके, वो बोला, इसे मार खाते रहना पसंद है जय, तुम इसकी ख्वाहिश पूरी करते रहो, लेकिन हाथ हल्का ही रखना। ये चाहता है कि हम मार मार कर इसे बेहोश कर दें, ताकि जब हम इसकी सहेली को रेप करें तो वो नजारा इसे अपनी आंखों से ना देखना पड़े। लेकिन हम इसकी आंखों के सामने ही इस लड़की के साथ वो सब कुछ करेंगे। तुम इसकी खोपड़ी पर वार करो, मगर ध्यान रहे कि ये बेहोश ना होने पाए। जय ने सोटे का हल्का सा वार कर दिया। अजय बैठा नहीं रह सका। वो औंधे मुंह फर्श पर फैल गया। उसकी सांसें अव्यवस्थित थी और वो पीड़ा से होंठ काट रहा था। चंद क्षण उसी तरह पड़े रहने के बाद उसने उठना शुरू कर दिया। तभी फ्लैट के बाहर कॉरिडोर में भागते कदमों की आहट सुनाई दी। फिर प्रवेश द्वार पर जोरदार हाथ पड़ा और डोर नॉब को खड़खड़ाया गया और फिर एक अधिकारपूर्ण ठोस स्वर उभरा, दरवाजा खोलो वरना तोड़ दिया जाएगा। लगता है पुलिस आ गई, लेकिन कैसे? रघु ने कहा। पल भर वो असमंजस में पड़ा रहा, फिर व्याकुलता पूर्वक बोला, आओ जय, फायर एस्केप के रास्ते निकल चलो। वे दोनों आनन फानन में दौड़कर किचन में पहुंचे और फिर फायर एस्केप की सीढ़ियां उतरते चले गए। प्रवेश द्वार पर बराबर जोर जोर से दस्तक दी जा रही थी। अजय बड़ी मुश्किल से उठकर खड़ा हुआ, लड़खड़ाता सा चलकर प्रवेश द्वार पर पहुंचा। उसने दरवाजा खोला और दीवार के साथ पीठ लगाकर हांफने लगा।
दो बावर्दी पुलिसमैन इमारत के वॉचमैन सहित भीतर दाखिल हुए। उनमें से एक एसआई था और दूसरा कांस्टेबल। वे दोनों ही रविशंकर के मातहत और अजय के परिचित थे। अजय किचन की ओर इशारा करके फंसी सी आवाज़ में बोला, वे अभी उधर से भागे हैं। दोनों पुलिस वाले किचन में पहुँचे और फिर तेज़ी से फायर एस्केप की सीढ़ियों पर नीचे दौड़ गए। वॉचमैन हैरानी से मुँह बाएँ बार बार अजय और कुर्सी में बंधी बैठी नीलम को देख रहा था। अजय ने गहरी सांस ली। तुम लोग कैसे आ पहुँचे रामलाल? उसने मुस्कुराने की कोशिश करते हुए पूछा। बस इत्तेफाक ही समझिए अजय बाबू, अधेड़ वॉचमैन ने शिष्ट स्वर में कहा। वे दोनों पुलिस वाले आपके फ्लैट में हुए हादसे के बारे में इमारत में रहने वाले दूसरे लोगों से पूछताछ करके बाहर निकल रहे थे कि शराब की एक बोतल ठीक उनके पास जाकर गिरी। उन्होंने ऊपर देखा तो यहाँ की खिड़की के पल्ले का कांच टूटा दिखाई दे गया। उन्होंने मुझे बुलाकर पूछा तो मैंने बता दिया कि वो खिड़की नीलम मेम साहब के फ्लैट की है और उसका कांच अभी टूटा है। बस वे समझ गए कि बोतल यहीं से फेंकी गई थी और मुझे साथ लेकर ऊपर दौड़े चले आए। फिर तनिक हिचकिचाते हुए पूछा, आप दोनों की ये हालत कैसे हुई? कौन थे वो लोग? सही वक्त पर पहुँचने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद रामलाल, अजय ने उसके सवालों को गोल करते हुए पूछ, पूछा। क्या दो बदमाश नज़र आने वाले आदमियों ने तुमसे मेरे बारे में कुछ पूछा था? जी नहीं, मैं बराबर अपने कैबिन में मौजूद रहा हूँ। पुलिस के अलावा किसी अजनबी को मैंने इमारत में दाखिल होते नहीं देखा। वे लोग पिछले दरवाजे से चुपचाप सीढ़ियों द्वारा आ गए होंगे। ऐसा ही लगता है। अजय दीवार से हटकर नीलम के पास पहुँचा। पहले उसका गाउन ठीक किया, फिर उसके सामने बैठकर सावधानी पूर्वक मुँह से टेप छुड़ाया और फिर रामलाल की सहायता से उसे बंधन मुक्त कर दिया। नीलम ने हंसने की कोशिश की मगर कामयाब नहीं हो सकी। टेप उखाड़ी जाने की वजह से उसके होंठ तनिक सूज गए थे और उनमें दुखन भी थी। ओ अजय, वो अधीर स्वर में बोली, मुझे लग रहा था कि बिना हिले डुले एक ही पोजीशन में बैठे बैठे मर जाऊँगी। मेरे ज़िंदा रहते तुम नहीं मर सकती थी, अजय कराहता सा बोला। फिर रामलाल की ओर देखा, वक्त पर आ पहुँचने के लिए एक बार फिर बहुत बहुत शुक्रिया दोस्त। मेरे विचार से अब तुम्हें कैबिन में लौट जाना चाहिए। रामलाल जल्दी से बाहर निकल गया। उसके जाते ही नीलम ने अजय को खींचकर उसका सर अपनी गोद में रख लिया और बड़े पहरा प्यार से सहलाने लगी। घुटनों के बल फर्श पर बैठे अजय की बाहें स्वयंमेव ही अनिला नीलम की पीठ के इर्द गिर्द कस गई। फ्लैट में खामोशी छा गई। बोलना चाहकर भी वो कुछ नहीं बोल सके। मानो उस खामोशी में उन्हें बेहद सुकून मिल रहा था।
दोनों देर तक उसी अवस्था में बैठे रहे। अंत में अजय ने उसकी पीठ से अपनी बाहें अलग करके अपना सिर ऊपर उठाया। मेरे कान से बहते खून से तुम्हारा गाउन खराब हो रहा है नीलम, वो बोला। नीलम ने उसके खस्ता हाल चेहरे को अपने नरम हाथों में थाम लिया। कई पल असीमित स्नेह पूर्वक उसे निहारती रही। फिर अचानक नीचे झुकी ओ ओ अजय कहकर उसे बेतहाशा चूमने लगी। अजय ने प्रतिरोध किया, दर्द और दुखन की दुहाई दी, लेकिन नीलम ने तब तक नहीं छोड़ा जब तक कि खुद ही थककर हाफने नहीं लगी। अजय धीरे से उठा और एक कुर्सी पर पसर गया। उसका सर फटा जा रहा था। कनपटी और जबड़े पर गुमड़ उभर आए थे। कान से अभी तक खून रिस रहा था और शरीर का अणु अणु दर्द करता महसूस हो रहा था। तुम्हारे ऊपर सचमुच बहुत बुरी गुजरी है, नीलम ने फंसी सी आवाज में कहा, और ये सब मेरी वजह से हुआ है। फिर अचानक उसके होंठ कांपे और भावावेश में आंखें भर आई। Don't be silly, Ajay प्यार से झिड़की देकर बोला। तुम भी एक प्रेस रिपोर्टर हो, उस नजरिए से सोचो तो पता चलेगा कि हमें बड़ी अहम जानकारी हासिल हो गई है। उन लोगों के आने से पहले तक हम सोच रहे थे कि कागज के उस टुकड़े का क्या सचमुच कोई महत्व है, लेकिन अब ये साबित हो चुका है कि कागज का वो टुकड़ा यानी रेलवे क्लॉक रूम रसीद का वो फटा हुआ हिस्सा वास्तव में बेहद महत्वपूर्ण है। नीलम ने हाथ के पृष्ठ भाग से अपनी आंखें पोंछी। क्या इस जानकारी को किसी आसान तरीके से हासिल नहीं किया जा सकता था? अजय का चेहरा कठोर हो गया। तुम तो जानती हो, आसान तरीके भी मेरे लिए मुश्किल ही बन जाते हैं, वो कटुता से भरे स्वर में बोला। मारपीट मेरे लिए नई बात नहीं है। दर्जनों मर्तबा मेरी तगड़ी धुनाई की जा चुकी है, लेकिन एक बार भी ऐसा नहीं हुआ कि धुनाई करने वालों को उसकी कीमत नहीं चुकानी पड़ी हो। तुम समझती हो वो दोनों बच जाएंगे क्या? नहीं, उन्हें भी इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी और ब्याज समेत चुकानी पड़ेगी। जानती हूं, नीलम ने कहा, लेकिन ये झमेला अब तक के सभी झमेलों से बिल्कुल अलग, पेचीदा और बेहद खतरनाक है। कैसे? इसमें तुम पुलिस और खौफनाक बदमाशों के साथ साथ इंटेलिजेंस ब्यूरो जैसे सरकारी संगठन से भी मुकाबला ले रहे हो। अगर आईबी वाले सक्सेना के पीछे पड़े हुए थे तो तुम नहीं समझते कि इसकी वजह वही कागज का टुकड़ा है। और कम से कम इस दफा तुम्हें अपनी खुराफाती आदत छोड़कर उन सब के साथ सहयोग करना चाहिए।
क्या तुम चाहती हो कि अपना बड़ा हुआ कदम पीछे हटा लूं? अजय ने पूछा। और जो कुछ हम दोनों के साथ हुआ है उसे भुला दूं? नीलम ने देखा उसके चेहरे पर दृढ़ निश्चय के भाव थे। वो तनिक खिचखिचाई, फिर ठोस स्वर में बोली, नहीं। अजय मुस्कुराया, शाबाश, अब तुम यहां से उठो और होंठों से टेप के निशान छुड़ाकर अपनी सूरत ठीक करो। मैं बाथरूम जाकर पहले एस्प्रिन की कम से कम तीन गोलियां निकलूंगा, फिर सोचूंगा कि अपने इस चौखटे का हुलिया सुधारने के लिए क्या कुछ किया जा सकता है। अजय एक बार फिर स्नान करने और फ्लैट में उपलब्ध उपचार लेने के पश्चात कपड़े पहन रहा था। पहले के मुकाबले काफी बेहतर होने के बावजूद उसकी हालत अभी तक खस्ता थी। नीलम अपने होंठ साफ करने के लिए बाथरूम में गई हुई थी। अचानक टेलीफोन की घंटी बजने लगी। नीलम के फ्लैट में टेलीफोन की वो सुविधा वास्तव में अजय के फोन से ही अस्थायी रूप से ली गई एक्सटेंशन लाइन थी। अजय ने बेड के एक सिरे पर बैठकर रिसीवर उठा लिया। हेलो, वो माउथ पीस में बोला। जवाब में इंस्पेक्टर रविशंकर का स्वर सुनाई दिया। तुम्हारे लिए एक खबर है अजय। क्या? मेघराज सक्सेना की हत्या के बारे में कुछ जानकारी मिली है। अगर उस जान, जानकारी से मैं शक के दायरे से बाहर हो जाता हूं, अजय गुर्राता सा बोला, तो इंस्पेक्टर तिवारी तुमसे भी नाराज हो जाएगा। वो साफ एक ही बात कहेगा कि मेरा दोस्त होने के नाते तुम मुझे बचाने की कोशिश कर रहे हो। इंस्पेक्टर तिवारी के जिद्दी मिजाज और आनन फानन में नतीजा निकाल बैठने की आदत से तुम बखूबी वाकिफ हो, इसलिए उस बारे में शिकायत करना फिजूल है। खैर, इस बात को छोड़कर मेरी सुनो। हमें दो ऐसे व्यक्ति मिले हैं जिन्हें सक्सेना को शूट किए जाने की वारदात के गवाह का दर्जा दिया जा सकता है। अजय चकराया। गवाह का दर्जा? हाँ, पूरी बात सुन लो, खुद ही समझ जाओगे, रविशंकर ने कहा। एक आदमी और एक औरत कार से बीच सड़क पर शहर की ओर आ रहे थे। उस वक्त करीब चार बजे थे। उनके बगल से एक कार तेजी से गुजरी और उनके आगे जा रही एक अन्य कार को ओवरटेक करके उसे साइड में रुकने पर मजबूर कर दिया। पहली कार से दो आदमी नीचे उतरे और उस कार की ओर दौड़ पड़े जिसे उन्होंने रोका था। वो आदमी और औरत उनके पास से धीमी रफ्तार से गुजर गए। उन्हें लगा कि उन दोनों कार वालों के बीच कोई झगड़ा हो रहा था। उन्होंने उस कार का नंबर जिससे वे दोनों आदमी कूदे थे तो मन ही मन याद कर लिया, लेकिन उस स्थान पर रुके नहीं। दरअसल किसी भी तरह के लफड़े में वे लोग नहीं पड़ना चाहते थे, क्योंकि वो औरत शादीशुदा है, लेकिन उस वक्त जिस आदमी के साथ थी वो आदमी उसका पति ना होकर दोस्त है और दोनों ही इज्जतदार और जिम्मेदार शहरी हैं।
जिस कार को रोका गया था, अजय ने पूछा, क्या उसमें मेघराज सक्सेना था? उस कार में सिर्फ एक ही आदमी था और उसका जो हुलिया उन्होंने बताया है वो मृतक मेघराज पर पूरी तरह फिट बैठता था, रविशंकर ने जवाब दिया। जब वे उस स्थान से सौ एक गज आगे आ गए तो उन्हें अपने पीछे दो तीन फायरों की आवाजें सुनाई दी थी। वे यकीनी तौर पर नहीं कह सकते कि वे फायरों की ही आवाजें थी या किसी कार के इंजन की बैक फायरिंग की आवाजें थी। किसी कार के इंजन की बैक फायरिंग की आवाजें भी वो हो सकती थी। चंद मिनटों उपरांत मेघराज अपनी कार में उनकी बगल से गुजरा। स्टीयरिंग व्हील पर झुका था और बड़ी ही तूफानी रफ्तार से कार ड्राइव कर रहा था। तब उन्हें यकीन हो गया कि वे आवाजें गोलियां चलने की ना होकर बैक फायरिंग की ही थी। इसलिए उन्होंने उस घटना की पुलिस को इत्तला देना जरूरी नहीं समझा। लेकिन जब एक लोकल पेपर के सिटी एडिशन में उन्होंने सक्सेना की मौत का समाचार पढ़ा तो उन्हें एहसास हुआ कि वो, वो आवाजें बैक फायरिंग की ना होकर वास्तव में गोलियां चलने की थी और वे अनजाने में ही शूटिंग की एक वारदात के गवाह बन गए थे। इत्तेफाक से वो आदमी मेरा परिचित है, इसलिए उस औरत को साथ लेकर वो मेरे पास आया और सारा किस्सा सुना दिया। जाहिर है कि वे खुद को इससे दूर रखना चाहते हैं, इसलिए किसी भी हालत में बतौर गवाह उन्हें पेश नहीं किया जा सकता। उन्होंने उन दोनों आदमियों के हुलिये नहीं बताए क्या? वे सिर्फ इतना ही बता सके कि उनमें से एक भारी बदन का ठिगना था और दूसरा औसत कद बुत वाला था। अजय ने रविशंकर को तो नहीं बताया, लेकिन वो यकीनी तौर पर कह सकता था कि वे दोनों आदमी वही थे जिन्होंने उसकी धुनाई की थी। कार का जो नंबर उस जोड़े ने बताया था, उसने पूछा, क्या उसे चेक करवाया तुमने? हाँ, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। क्यों? वो कार एक रेंटल एजेंसी की थी और करीब पौने चार बजे उसकी चोरी चले जाने की रिपोर्ट लिखाई गई थी। थोड़ी देर पहले मेहता स्ट्रीट से वो कार बरामद भी हो गई थी। उसमें कोई फिंगरप्रिंट्स नहीं मिले हैं। ऐसा लगता है सक्सेना को शूट करने के लिए ही कार चुराई गई थी और काम खत्म करने के बाद उसे वहां छोड़ दिया गया था। कार चोरी जाने की रिपोर्ट किसने लिखाई थी? जिसने उसे किराए पर लिया था। कौन है वो? मकबूल हसन, बीच रोड पर स्थित मुगल रेस्टोरेंट का हेड वेटर। कार चुराई कहां से गई थी? उसी रेस्टोरेंट के सामने से।
जानकारी देने के लिए बहुत शुक्रिया रवि, अजय ने कहा। फिर तनिक हिचकिचाते हुए पूछा, तुम्हारे असिस्टेंट एसआई गोविंद और कांस्टेबल बलजीत ने कुछ देर पहले नीलम के फ्लैट में आने के बारे में तुम्हें रिपोर्ट नहीं दी क्या? अभी तक तो नहीं दी, क्या कोई खास बात है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। अजय सूखे होंठों पर ज़्यादा खिंचाव ना पड़ने देने की कोशिश करता हुआ बोला, आपसी झगड़ा था। अपने मातहतों की रिपोर्ट पर ध्यान मत देना और भगवान के लिए किसी प्रेस वाले को तो इसकी हवा भी मत लगने देना। लेकिन बात क्या है? रविशंकर ने पूछा। उसके स्वर में खिंच का पुट था। तुम इतनी लंबी चौड़ी भूमिका क्यों बाँध रहे हो? दरअसल नीलम के फ्लैट में बातों ही बातों में हम दोनों में गर्मा गर्मी हो गई थी। अजय झूठ का सहारा लेकर असलियत छिपाता हुआ बोला, बात इतनी बड़ी कि वो गुस्से में बेकाबू हो गई और किचन से कई प्लेट प्याले उठाकर मुझ पर खींच मारे। उसे शांत करने के लिए मजबूरन मुझे उसको कुर्सी से बाँध देना पड़ा, लेकिन उससे पहले वो मुझ पर विस्की की बोतल फेंक चुकी थी। मैं तो बच गया, मगर बोतल खिड़की का कांच तोड़ती हुई बाहर निकल गई। ठीक उसी वक्त तुम्हारे वो दोनों माथत इस इमारत से बाहर निकले और बोतल उनके पास गिरकर टूट गई। वे दोनों इमारत के चौकीदार को साथ लिए दौड़ते हुए ऊपर आ गए, क्योंकि ये मेरा और नीलम का जाती मामला था और उन्हें इस बारे में बताना मैं नहीं चाहता था। इसलिए मैंने उन्हें टालने की गरज से कह दिया कि फ्लैट में दो बदमाश घुस आए थे और वे फायर एस्केप के रास्ते कुछ सेकंड पहले ही भागे थे। तुम्हारे मातहत भी उसी रास्ते से उन्हें पकड़ने के लिए दौड़ गए, लेकिन देर तक खोजने के बाद भी जब कोई नहीं मिला तो उन्हें शक हुआ और चेक करने के लिए वापस आ गए। उनके बार बार पूछने पर भी मैं अपनी बदमाशों वाली कहानी से ही चिपका रहा। लेकिन असलियत क्या थी, ये दोस्त होने के नाते मैंने तुम्हें बता दी है। अब तुम भी मेहरबानी करके इसे अपने तक सीमित रखना। वो पुनः हंसा, वरना मेरा काम का मज़ाक बन जाएगा। लाइन पर क्षणिक मौन के बाद रविशंकर की गहरी सांस लेने की आवाज़ सुनाई थी। ये एक और लंत रानी है, फिर भी अगर तुम चाहते हो तो मैं उस रिपोर्ट को दबा दूँगा। तुम्हारे कहने के ढंग से लगता है कि तुम्हें मेरी बात पर यकीन नहीं आया है, अजय शिकायती लहजे में बोला। तुम नहीं जानते कि गुस्से में चीज़ें उठाकर फेंकना नीलम की खास आदत है। गुस्सा आने पर वो बिल्कुल भूखी शेरनी की तरह हो जाती है। बको मत, दूसरी ओर से कहकर रविशंकर ने संबंध विच्छेद कर दिया। अजय ने रिसीवर यथास्थान रखकर गर्दन घुमाई तो नीलम को अपनी ओर घूरते पाया। वो बाथरूम के दरवाजे में दूसरा गाउन पहने दोनों हाथ कूल्हों पर रखे खड़ी थी। उसका चेहरा कठोर था और आँखों में क्रोधपूर्ण भाव झलक रहे थे। किससे बातें कर रहे थे? उसने पूछा।
इंस्पेक्टर रविशंकर से, अजय ने जवाब दिया। वो समझ गया कि नीलम उसकी आखिरी बात सुन चुकी थी। क्या उसे ही बता रहे थे कि गुस्सा आने पर मैं बिल्कुल भूखी शेरनी हो जाती हूँ? नीलम उसे सफ़ाई देने का मौका दिए बगैर बरस पड़ी। हाँ, दरअसल उन बदमाशों के बारे में उसे बताना मैं नहीं चाहता था, क्योंकि उनके बारे में बताने का सीधा मतलब था मेघराज सक्सेना के बारे में पूरी दास्तान सुनाना और फिर रविशंकर का कोप का भाजन बनना। उसे टालने के लिए ही मुझे ये कहानी करनी पड़ी कि गुस्से में आपे से बाहर होकर तुम मुझ पर चीज़ें फेंक रही थी। अजय का ये तर्क वजनदार था, इसलिए इस पर बहस तो उसने नहीं की, मगर उसकी मुद्रा क्रोधपूर्ण ही बनी रही। तुम और कोई कहानी नहीं गढ़ सकते थे क्या? उसने पूछा। उससे क्या होना था? होना था तुम्हारा सर, नीलम झल्लाकर बोली। क्या मतलब? तुम्हारे भेजे में एक बार भी ये बात नहीं आई कि जब रविशंकर तुम्हारे थोबड़े की हालत देखेगा तो वो मेरे बारे में क्या सोचेगा? इससे भी तुम्हारे बारे में उसकी राय नहीं बदलेगी क्या? क्या मतलब? वो तुम्हें वही समझेगा जो कि अब तक समझता रहा है, यानी एक अच्छी ईमानदार मेहनती और खुश मिजाज लड़की। मस्का लगा रहे हो? अजय ने गहरी सांस ली। नहीं, मैं हकीकत बयान कर रहा हूँ नीलम। वो उसकी आँखों में झांकता हुआ स्पष्ट स्वर में बोला, क्योंकि मेरी कहानी पर उसे रत्ती भर भी विश्वास नहीं आया है। नीलम ने पल भर के लिए संदेहपूर्वक उसे घूरा। फिर जब यकीन हो गया कि अजय झूठ नहीं बोल रहा था तो उसका गुस्सा फ़ौरन गायब हो गया और वो मुस्कुरा दी। ओ I am sorry Ajay. Ajay bed से उठकर खड़ा हो गया। अब तुम फटाफट तैयार हो जाओ, हमने डिनर के लिए बाहर जाना है। क्या? नीलम चौंक कर बोली, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है ना? क्यों, क्या हुआ? तुम इस हालत में बाहर जाओगे? हाँ। और मुझे साथ लेकर जाओगे? हाँ। और बाहर भी लोगों को यही बताओगे कि तुम्हारे चेहरे की जो गत बनी हुई है, वो मैंने ही बनाई है। अजय मुस्कुराया, मेरे चेहरे को ऐसा कुछ नहीं हुआ जो पहले कभी नहीं हुआ हो। लोगों को मेरे चेहरे को इस हालत में देखने की आदत पड़ चुकी है और अब मैं किसी से नहीं कहूँगा कि मेरी इस हालत के लिए तुम जिम्मेदार हो। यानी तुम डिनर के लिए बाहर ज़रूर जाओगे। हाँ, अजय टाई की नॉट दुरुस्त करने के बाद कोट पहनता हुआ बोला। नीलम आँखें सिकोड़े विचार पूर्वक उसे देख रही थी। बाय द वे, जाना कहाँ है? उसने पूछा। मुगल रेस्टोरेंट। वही क्यों? इसलिए कि मुगलई खाना खाना चाहता हूँ। लेकिन मैंने तो चाइनीज़ खाना है।
तो फिर किसी रोज खा लेना, आज मुगलई खा लो। नीलम मुस्कुराई। ठीक है, वो लापरवाही से बोली, लेकिन किसी और रेस्टोरेंट में चलेंगे। अजय ने प्रश्नात्मक निगाहों से उसे देखा। क्यों? बस यूं ही, आज वहां जाने का मूड नहीं है। लेकिन मैं वहीं जाना चाहता हूं। क्या कोई खास वजह है? हाँ। यानी तुम फिर किसी फेर में हो। तुम तैयार होकर नीचे आओ, अजय उसके सवाल को नजरअंदाज करता हुआ बोला। तब तक मैं कर्नल साहब से उनकी कार मांगता हूं। कर्नल साहब, वो कौन है? Retired colonel Kuldeep Singh, first floor पर पांच नंबर फ्लैट में रहते हैं, बहुत अच्छे दोस्त हैं। कार मांगने की क्या जरूरत है, अपनी मोटरसाइकिल पर ही चलो। नहीं, तुम्हें डिनर के लिए ले जा रहा हूं तो जरा ठाट से जाना चाहता हूं। नीलम की मुस्कुराहट गहरी हो गई। ये क्यों नहीं कहते कि उन दोनों बदमाशों ने तुम्हारी जो हालत की है उसकी वजह से मोटरसाइकिल पर धक्के खाना तुम्हारे बस की बात नहीं रही है। तुम समझ रही हो तो मुझसे क्यों पूछना चाहती हो? मत बताओ, लेकिन ये तो बता दो मुगल रेस्टोरेंट जाने की क्या वजह है? वहीं पहुंचने पर बता दूंगा। अचानक नीलम के चेहरे पर ऐसे भाव उत्पन्न हो गए मानो एकाएक कोई बड़ी ही अहम बात उसे याद आ गई थी। अजय, वो एकाएक गंभीर स्वर में बोली, मैं एक और भी बात पूछना चाहती हूँ। क्या? मुझे वो खौफनाक नजारा अभी तक याद है जब रघु नाम का वो बदमाश तुम पर रिवॉल्वर ताने बार बार तुम्हें शूट करने की धमकी दे रहा था, लेकिन जब तुम उसकी ओर बढ़े तो वो शूट करने की बजाय पीछे हटता चला गया। उसने फायर क्यों नहीं किया? इसलिए कि वो मुझे सिर्फ डराना चाहता था, शूट करना नहीं, अजय ने जवाब दिया। वो जानता था कि फायर की आवाज सुनकर लोग वहां आ पहुंचेंगे और उनका खेल खत्म हो जाएगा। दूसरे, मुझे शूट करने से कोई फायदा भी उसे नहीं होना था, क्योंकि उस सूरत में मैंने बात करने के काबिल नहीं रहना था, जबकि उसका इकलौता मकसद मेघराज के उस कागज के टुकड़े के बारे में सच कबूलवाना था। आई सी। अब तुम तैयार होकर जल्दी नीचे आ जाओ, मैं चल रहा हूं, अजय ने कहा और फ्लैट से बाहर निकल गया। मुगल रेस्टोरेंट शहर के शानदार रेस्टोरेंट में से एक था। उसका मालिक उस्मान अली निहायत शरीफ और मिलनसार आदमी था। उसकी उम्र करीब साठ साल थी, लेकिन अपनी सेहत और चुस्ती फुर्ती की वजह से देखने में वो पचास बावन से ज्यादा का नहीं लगता था। बंटवारे के समय उसकी उम्र कोई बीस एक साल थी। अपने परिवार और रिश्तेदारों के साथ वो भी पाकिस्तान चला गया था।
उसने शादी की और एक छोटा सा रेस्टोरेंट खोलकर वहीं बस गया। उसका पारिवारिक जीवन सुखी था और धंधा भी अच्छा जम गया था, लेकिन वो खुद सुखी नहीं था। उसे उस शहर से प्यार था जहां वो पैदा हुआ, पला और बड़ा था। उन दोस्तों की याद उसे सताती थी जिनके साथ बचपन गुजारा, स्कूल में पढ़ा और खेला था। आठ दस साल पाकिस्तान के खूबसूरत शहर लाहौर में रहने के बावजूद वो खुद को वहां के माहौल में एडजस्ट नहीं कर पाया। तो एक रोज उसने अपनी पत्नी से सलाह की। पत्नी को भी कोई खास लगाव लाहौर या पाकिस्तान से नहीं था। वो भारत में आकर बसने के लिए तैयार हो गई। बच्चे इतने छोटे थे कि पाकिस्तान या भारत की समझ उन्हें नहीं थी। उस्मान अली ने भाग दौड़ शुरू कर दी। अपनी हैसियत के मुताबिक सिफारिशें लगवाई। विराटनगर में अपने दोस्तों, परिचितों वगैरह से उसका पत्र व्यवहार बराबर चलता रहता था। उन्होंने उसके पास आकर बसने की इच्छा का न सिर्फ स्वागत किया, बल्कि इस मामले में मदद करने का भी पूरा आश्वासन दे दिया। तमाम कोशिशों का नतीजा ये हुआ कि एक रोज लाहौर को आखिरी सलाम करके वो परिवार सहित विराटनगर आ गया। फिर भाग्यवश भारत की नागरिकता भी उसे मिल गई और मुगल रेस्टोरेंट, जिसे उसने एक ढाबे के रूप में शुरू किया था, उसकी मेहनत, लगन और ईमानदारी की वजह से दिन रात तरक्की करता हुआ उस मुकाम तक जा पहुंचा कि उसकी गिनती शहर के शानदार रेस्टोरेंट में होने लगी। कुछ मिला, कुल मिलाकर उस्मान अली सुखी था, लेकिन बंटवारे के बाद जो आठ दस साल उसने पाकिस्तान में घुटन, तनाव, बेचैनी और बेमन से गुजारे थे, वो उसके लिए हालांकि मुसीबत तो कभी नहीं बने, लेकिन परेशानी और बेचैनी का वायस जरूर बन जाते थे। मसलन पैंसठ और इकहत्तर के भारत पाक युद्धों के दौरान उसने साफ महसूस किया, उसके हम प्याला और हम निवाला हिंदू उसे कट से गए थे। कुछ तंग दिमाग और कट्टर लोग तो भारत के प्रति उसकी वफादारी और ईमानदारी पर शक करने लगे थे। अफसोस की बात तो ये थी कि वे खुद भ्रष्ट, बेईमान, रिश्वतखोर, काला बाजारिये, जमाखोर और मौका परस्त थे। इसके बावजूद सिर्फ हिंदू होने के नाते वे खुद को बड़े फख्र के साथ देशभक्त कहते थे। उस्मान अली की नीयत पर मजहबी दंगों के दौरान भी शक किया जाता था। अपने जाती फायदे के लिए दंगे कराते थे तो दोनों फिरकों के कुछ एक खुदगर्ज और पेशेवर लोग, और प्रश्न चिन्ह लगता था बेचारे उस्मान अली की नीयत पर। ये उस वक्त भी होता था जब पाकिस्तान द्वारा एम्प्योनेज की कोई घटना सामने आती थी। ये सब देख सुनकर उस्मान अली को शुरू में बहुत तकलीफ हुई थी। वो अंदर ही अंदर घुटता रहता था, लेकिन जब दंगे फसाद वगैरह आए दिन की बातें होने लगी तो उसने भी ये सब बर्दाश्त करने की आदत डाल ली, क्योंकि इसके सिवा कोई चारा उसके पास नहीं था।
उस्मान अली से दोस्ताना ताल्लुक होने की वजह से उसके बारे में इन तमाम बातों की जानकारी अजय को भी थी। कर्नल कुलदीप सिंह की कार पार्किंग लॉट में पार्क कर अजय नीलम सहित रेस्टोरेंट में दाखिल हुआ। डाइनिंग रूम में प्रवेश करते ही उनका सामना ऊंचे कद और भारी कंधों वाले जिस आदमी से हुआ, उसकी बेदाग वर्दी से जाहिर था कि वो वहां हेड वेटर था। गेहुए रंग वाले उस आदमी का भारी चेहरा सख्त था और बड़ी बड़ी आंखों में कठोरतापूर्ण चमक थी। उसके डील डॉल और चेहरे मोहरे को देखते हुए हेडक्वार्टर की वो वर्दी उस पर मिसफिट लग रही थी। टेबल फॉर टू सर, उसने पूछा। उसका स्वर तो शिष्ट और नम्र था, लेकिन सर झुकाने का कोई उपक्रम उसने नहीं किया। अजय ने धीरे से सिर हिलाकर सहमति दे दी। This way sir, head waiter पलटकर चल दिया। डाइनिंग हॉल में लगभग आधी मेजें खाली पड़ी होने से स्पष्ट था कि उस्मान अली का धंधा बढ़िया नहीं चल रहा था। तुम यहाँ नए आए हो क्या? अजय ने नीलम सहित हेड वेटर का अनुकरण करते हुए पूछा। यस सर, हेड वेटर ने जवाब दिया, थोड़ा ही अरसा हुआ है। उन्हें साथ लिए वो दीवार के पास वाली एक मेज के पास पहुंचा। ये टेबल ठीक रहेगी सर? हाँ, अजय ने जवाब दिया। हेड वेटर ने मेज के नीचे से दोनों कुर्सियां बाहर रखी और वेटर को आने का संकेत करके चला गया। अजय और नीलम बैठ गए। लगभग फौरन एक वेटर आ पहुंचा। अजय ने मेन्यू देखकर नीलम की सलाह से ऑर्डर दे दिया। वेटर चला गया। नीलम अजय की ओर झुक गई। अब तो बता दो, उसने धीमे स्वर में पूछा, आज रात यहां क्यों आए हो? मैं एक नजर उस हेड वेटर को देखना चाहता था, अजय बोला। नीलम ने कनकियों से दूर खड़े हेड वेटर की ओर देखा, फिर पूछा, क्यों? इसकी असल वजह तो अभी मैं भी नहीं जानता। क्या मतलब? जवाब में अजय ने रविशंकर से टेलीफोन पर हुई बातचीत के बारे में संक्षेप में उसे बता दिया। पुलिस को गुमराह करने का ये बड़ा ही पुराना तरीका है, अंत में वो बोला। कार के चोरी जाने की रिपोर्ट उस वक्त लिखाई जाती है जबकि उसे जुर्म के लिए इस्तेमाल किया जा रहा होता है। अपराधी भी जानते हैं कि ये तरीका बड़ा ही पुराना हो चुका है, फिर भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। अनाड़ी लोग तो समझते हैं कि वो ऐसा करके होशियारी का सबूत दे रहे हैं, जबकि तजुर्बेकार और पेशेवर मुजरिम इस तरीके को मजबूरी में भी इस्तेमाल में लाते हैं, तभी लाते हैं जबकि कोई और चारा उनके पास नहीं रहता। फिर सिगरेट सुलगाने के बाद अजय बोला, अभी तक सिर्फ यही एक एंगल सामने आया है और इसके दम पर फिलहाल कोई दावा करना मैं नहीं चाहता। नीलम कुछ नहीं बोली। अजय भी खामोश बैठा सिगरेट फूंकता हुआ डिनर सर्व किए जाने का इंतजार करता रहा।
सिगरेट खत्म करने के बाद अजय ने उसका अवशेष एस्ट्रे में कुचलने के लिए हाथ बढ़ाया तो अनायास ही उसकी निगाहें प्रवेश द्वार की ओर उठ गई। उसने देखा हेड वेटर के पीछे मोना मैसी चली आ रही थी। हेड वेटर उसे सामने वाली दीवार के पास एक ऐसी मेज की ओर ले जा रहा था, जहाँ सिर्फ़ दो ही व्यक्ति बैठ सकते थे। मोना अकेली थी और उसने अभी भी वही पोशाक पहनी हुई थी जो वो उस वक्त पहने थी, जब नीलम के फ्लैट में अजय से मिलने आई थी। चौंकना मत, अजय धीरे से बोला, इंटीमेट की दुकान आ पहुँची है। नीलम ने अनजाने में ही नाक से ज़ोर से सांस खींची। अगले ही क्षण उसकी आँखें फैल गई और वो कनकियों से उधर ही देखने लगी, जिधर अजय देख रहा था। मोना मेज पर बैठ चुकी थी। अजय ने अपनी कुर्सी इस ढंग से घुमा ली कि मोना की ओर उसकी पीठ हो गई। ये तो बहुत खूबसूरत है, नीलम फंसी सी आवाज़ में बोली। हाँ, अजय बोला, और शायद इसलिए अपने पति से ऊब गई है। नहीं अजय, मैं नहीं मानती। तुम यकीन के साथ कह सकते हो कि ये वही है? ये सौ फ़ीसदी वही है। लेकिन देखने में तो उस तरह की ये बिल्कुल नहीं लगती, जैसी तुम इसे बता रहे हो। ये ज़रूरी तो नहीं कि जो जैसा हो देखने में भी वैसा ही नज़र आए। आमतौर पर खूबसूरत औरतें। नीलम ने मुँह बिसोड़ दिया। तुम जानते थे कि यह डिनर के लिए यहाँ आएगी। नहीं, झूठ मत बोलो, तुम्हें पता था, इसीलिए यहाँ आए हो ना। अगर मुझे पता होता तो मैंने अकेले आना था, तुम्हें साथ लेकर नहीं। यानी इसे यहाँ देखकर तुम्हें ताज्जुब हो रहा है। नहीं, इसका यहाँ आना कोई अजीब बात नहीं है, क्योंकि इसका फ्लैट यहाँ से दूर नहीं है और इस पूरे इलाके में इससे बढ़िया रेस्टोरेंट दूसरा नहीं है। तभी वेटर आया और डिनर सर्व करके लौट गया। अजय और नीलम ने खाना आरंभ कर दिया। मुश्किल से दो मिनट बाद ही एक आदमी उनके पास आ खड़ा हुआ। औसत कद और खुले गेहूँ रंग वाले उस आदमी की सेहत बढ़िया थी। बाल खिचड़ी और लिबास शानदार। वो उस्मान अली था, मुगल रेस्टोरेंट का मालिक। उसके हमेशा मुस्कुराते रहने वाले चेहरे पर चिंता की स्पष्ट छाप थी और उसकी आँखों में कुछ ऐसे भाव थे जैसे किसी बच्चे की आँखों में उस वक्त पैदा हो जाते हैं, जब माँ बाप द्वारा उसे अकारण ही सजा दे दी जाती है। हेलो अजय, वो जबरन मुस्कुराता हुआ बोला, कैसे हो? अजय खुलकर मुस्कुराया, मज़े में हूँ, वो बोला, अपनी सुनाओ, आजकल धंधा बढ़िया नहीं चल रहा लगता है।
धंधे में ये सब तो चलता ही रहता है अजय, उस्मान अली ने कहा। डिनर के बाद क्या तुम मेरे ऑफिस में आ सकते हो? जरूर, क्या कोई खास बात है? मैं अकेले में तुमसे बातें करना चाहता हूं। ओह सॉरी, अजय ने कहा। फिर नीलम से उसका परिचय कराने के बाद बोला, अगर अकेले से तुम्हारा इशारा नीलम की ओर है तो। नहीं नहीं, उस्मान अली जल्दी से उसकी बात काटता हुआ बोला, तुम मेरे ऑफिस में ही आ जाना, मैं एक बड़े ही अहम मसले पर तुमसे मशवरा करना चाहता हूं। ठीक है। ये आदमी बहुत ज्यादा परेशान लगता है, नीलम ने कहा, और इसे तुम्हारी मदद की सख्त जरूरत है। क्यों नहीं, इस सारे शहर में मैं अकेला ही तो हातिम ताई का वंशज हूं, अजय ने लापरवाही से कहा और खाने में मशगूल हो गया। डिनर समाप्त होने के पश्चात, तुम जरा गर्दन घुमाकर उस लड़की को देखो, अजय सिगरेट सुलगाने के बाद मोना मैसी की ओर इशारा करता हुआ नीलम से बोला, मैं उस्मान अली से मिलने जा रहा हूं, लेकिन मैं नहीं चाहता कि ये मुझे उसके ऑफिस में जाते हुए देखे। नीलम मोना मैसी की दिशा में देखने के बाद बोली, वो इत्मीनान से बैठी खाना खा रही है, खाने के अलावा और किसी तरफ उसका कोई ध्यान नहीं है। उसकी खुराक भी काफी तगड़ी लगती है। जिस बेफिक्री से वो खाने में मसरूफ है, उसे देखकर नहीं लगता कि वो अपने पति की हत्या करने के लिए मरी जा रही है। अजय मुस्कुराया। टेंशन में होने पर भी भूख ज्यादा लगती है। दिमागी तनाव से राहत पाने और अपने अंदर मुनासिब हौसला जुटाने के लिए वो ज्यादा खा रही है। खैर तुम यहीं ठहरो, मैं उस्मान अली से मिलकर आता हूँ, मुझे ज्यादा देर नहीं लगेगी। वो मोना की ओर पीठ किए ही उठा और उसी तरह मेजों के बीच से गुजरता हुआ चला गया। अजय उस्मान अली के ऑफिस में पहुंचा। उस्मान अली अपने डेस्क के पीछे मौजूद था। अजय को देखते ही वो उठकर खड़ा हो गया। बैठो दोस्त, वो डेस्क के सम्मुख पड़ी कुर्सियों की ओर संकेत करता हुआ आत्मीयता पूर्वक बोला। अजय एक कुर्सी खींचकर बैठ गया। उस्मान अली डेस्क के पीछे से निकला। दबे पांव चलता हुआ दरवाजे पर पहुंचा। थोड़ा सा दरवाजा खोलकर बाहर झांका। दरवाजा पुनः बंद करके सिटकनी चढ़ा दी और वापस अपनी कुर्सी पर आ बैठा। उसके चेहरे पर पसीने की बूंदें झलक आई थी। जेब से रुमाल निकालकर वो नर्वस भाव से चेहरा साफ करने लगा। उसे इस कदर एहतियात बरतता देखकर अजय की आंखें सिकुड़ गई थी। क्या बात है उस्मान अली, उसने पूछा। बहुत ज्यादा परेशान और सहमे हुए लग रहे हो। उस्मान अली के जिस्म में सिहरन सी दौड़ गई। मैं बड़ी भारी मुसीबत में हूं अजय, वो फंसी सी आवाज में बोला। तुम्हारी वो मुसीबत मकबूल हसन की वजह से तो नहीं है? अजय ने लापरवाही से पूछा।
उस्मान अली बुरी तरह चौंका। उसकी आंखों में भय झलकने लगा और माथे पर एक बार फिर पसीना फूट निकला। क्या मकबूल हसन के बारे में तुम जानते हो? सिर्फ यही कि वो यहां नया आया है और और उसकी शक्ल सूरत मुझे पसंद नहीं आई है। तो फिर इस वक्त उसका नाम तुमने कैसे ले लिया? वो मैंने यूं ही तुक्का मार दिया था। क्या उसने तुम्हें ऑफिस में मेरे पास आते देखा था? उस्मान अली ने बहुत ही धीमे स्वर में पूछा। पता नहीं, मैंने ध्यान नहीं दिया, लेकिन अगर देखा भी था तो भी क्या फर्क पड़ता है? आखिरकार वो है तो तुम्हारा हेड वेटर ही। तुम मुझसे क्यों डर रहे हो? हालात बहुत नाजुक हैं अजय। किसके लिए? मेरे लिए। कैसे? मकबूल हसन सिर्फ हेड वेटर ही नहीं है। तो फिर क्या है? क्या अलादीन के चिराग का जिन? वो पाकिस्तान के इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट का एक आला अफसर है। उस्मान अली निहायत संजीदगी के साथ बड़े ही राजदराना लहजे में बोला, और इस्लामाबाद से आया है। अजय का चेहरा एकदम कठोर हो गया। पाकिस्तान के इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट के अफसर की यहां भारत में कोई कीमत नहीं है, उसने कहा। फिर अचानक उसके स्वर में कड़ापन आ गया। कहीं ऐसा तो नहीं है कि तुम पाकिस्तान के साथ भी वफादारी निभाने की कोशिश कर रहे हो? अगर वाकई ऐसा है तो तुम बेहद खतरनाक और बेवकूफाना हरकत कर रहे हो। तुम गलत समझ रहे हो अजय, उस्मान अली कराहता सा बोला। मुझे पाकिस्तान या वहां के अफसरों से कुछ भी लेना देना नहीं है। मैं तन मन धन से भारत का नागरिक हूं और यहीं का बना रहना चाहता हूं। खुलासा तौर पर बताओ कि किस्सा क्या है, लेकिन एक बात पहले सुन लो, तुम्हारी किसी भी तरह की मदद करने का कोई वादा मैं नहीं कर रहा हूं। मुल्क के अंदरूनी हालात से तुम भी बखूबी वाकिफ हो और ये भी अच्छी तरह जानते हो कि पंजाब में जो हो रहा है और कश्मीर में जो तोड़फोड़ और घुसपैठ की वारदातें होती हैं और आए दिन जो स्मगल ड्रग्स पकड़े जाते हैं, उन सब के पीछे किसका हाथ है। अगर तुम्हारा इनमें से किसी से भी जरा भी वास्ता हुआ तो तुम्हें कोई नहीं बचा सकेगा। ये सब मैं अच्छी तरह समझता हूं अजय, और तुम खुद भी जानते हो कि किसी भी तरह के नाजायज धंधे से कभी कोई मेरा वास्ता नहीं रहा है। मैं यहाँ सुख चैन से रह रहा हूँ, लेकिन मेरी गुज़श्ता जिंदगी का आठ दस साल का वो वक्फा जो मैंने बंटवारे के बाद पाकिस्तान में गुजारा था, लगता है मर्दे दम तक मुझे परेशान करता रहेगा।
परेशानियां तो आती जाती रहती हैं, लेकिन तुम यहीं पैदा हुए और पले बड़े हो। उन आठ दस साल के अलावा तुम्हारी तमाम जिंदगी यहाँ गुजरी है, इसलिए तुम पर सिर्फ इसी देश का हक है और इसी के साथ वफादारी तुम्हारा सबसे अहम फर्ज है। अगर तुम मुझे कोई जानकारी देते हो और मैं समझता हूं कि उसका पुलिस को पता चलना चाहिए, तो मैं सीधा उन्हीं लोगों के पास चला जाऊंगा। अब तुम शुरू हो जाओ। मकबूल हसन तीन दिन पहले मेरे पास आया था। उस्मान अली एक बार फिर अपने चेहरे से पसीना पोंछकर बोला। उसने मुझे बताया कि इस्लामाबाद से आया वो पाकिस्तानी इंटेलिजेंस विभाग का एक बड़ा अफसर है। उसका असली नाम कुछ और है, लेकिन मकबूल हसन के रूप में यहाँ आने में उसके तमाम कागजात सही हैं। खैर, उसका कहना था कि मैं उसे कुछ दिन के लिए अपने रेस्टोरेंट में नौकरी दे दूं ताकि उसकी असलियत छुपी रहे और जिस काम से वो आया है उसे आसानी से निपटा सके। बदले में मुझे खासी रकम देने का भी वादा उसने किया, लेकिन मैंने उसकी मदद करने से साफ इंकार कर दिया और कहा कि एक सच्चा भारतीय नागरिक हूं और वही बना रहूंगा। उसके बार बार कहने पर भी जब मैं इंकार ही करता रहा तो उसने मुझे धमकियां दी कि पाकिस्तान इंटेलिजेंस की निगाहें बहुत तेज है। पाकिस्तान में रह रहे मेरे नजदीकी रिश्तेदारों की जानकारी भी उन लोगों को है। अगर मैंने मकबूल हसन की मदद नहीं की तो उन सबको चुन चुन कर ऊपर पहुंचा दिया जाएगा। ऐसी किसी बात की तो कल्पना तक मैंने नहीं की थी। इस बात ने सचमुच मेरे छक्के छुड़ा दिए। वहां की फौजी हुकूमत में सब कुछ किया जा सकता है। यानी तुमने उसकी धमकियों से डरकर उसकी बात मान ली? उस्मान अली ने असहाय भाव से उसकी ओर देखा। और क्या करता? उसने विवशता पूर्वक पूछा। अपने करीब पचास रिश्तेदारों को क्या मौत के मुंह में झोंक देता? हाँ, अजय गुर्राकर बोला, अगर तुम्हारे अंदर समझ और हौसला नाम की कोई भी चीज होती तो तुमने उसकी बात मानने से इनकार कर देना था, और जिस तरह तुम अब बता रहे हो इसी तरह उसी वक्त मुझे बुला लिया होता या पुलिस को इत्तला कर देते जब मकबूल हसन तुम्हारे पास आया था और उसने तुम्हें धमकियां दी थी। उसने कड़ी निगाहों से उस्मान अली को घूरा। जहां तक पाकिस्तान में रह रहे तुम्हारे रिश्तेदारों का सवाल है, उन्हें अपनी तकदीर के भरोसे रहना होगा। अपने चंद एक रिश्तेदारों की भलाई की खातिर पूरे मुल्क के साथ गद्दारी तुम नहीं कर सकते। अगर तुम सच्चे भारतीय नागरिक होते तो तुमने एक पल के लिए भी हिचकिचाहट में पड़े बगैर मकबूल हसन को ठोकरें लगवाकर बाहर फिकवा देना था।
उसने ज़ोर से डेस्क पर हाथ मारा। मैं हमेशा तुम्हें एक शरीफ, ईमानदार और वफादार नागरिक समझता रहा हूँ, उस्मान अली। जब जब लोगों ने तुम्हें शक की निगाहों से देखा, मुझे तुमसे ही हमदर्दी रही। और तुम हो कि आराम से यहाँ बैठे मेरे सामने कबूल कर रहे हो कि असल में तुम एक गद्दार हो। उस्मान अली का चेहरा पीला पड़ गया था। वो लड़खड़ाता हुआ सा उठकर खड़ा हो गया। तुम जितना चाहो मुझे जलील कर सकते हो अजय, वो मरी सी आवाज़ में बोला। लेकिन असलियत ये है, तीन दिन से जब से मकबूल हसन आया है, जो मुझ पर गुजर रही है, मेरा दिल ही जानता है। मेरी रातों की नींद हराम हो गई है। मेरा एक एक पल खुद पर गुस्से और नफरत के खौफनाक दौर से गुजरता रहा है। जो कुछ मैं कर रहा हूँ, उस पर इतना ज़्यादा अफसोस मुझे है कि दम घुटता सा महसूस होता है। अजय ने देखा, उसके चेहरे पर आत्मग्लानि के भाव स्पष्ट दृष्टि गोचर हो रहे थे, जो अपने आप में इस बात के पुख्ता सबूत थे कि उसे अपने किए पर सचमुच अफसोस था। अगर ऐसी बात है तो तुमने अब तक पुलिस को इत्तला क्यों नहीं दी? उसने पूछा। मैं जज्बात और खुद खुदगर्जी में इस बुरी तरह जकड़ कर रह गया था कि समझ में नहीं आ रहा था क्या करूँ। तो क्या अब तुम्हारी वो जकड़न टूट गई है? अजय ने उपहास पूर्वक पूछा। नहीं। तो फिर अचानक तुमने ये सब मुझे बताने का फैसला क्यों कर लिया? तुम मेरे दोस्त हो, तुम पर मुझे पूरा भरोसा है, उस्मान अली बेचारगी से बोला। रेस्टोरेंट के बाहर तुम्हें कार से उतरता देखकर अचानक मुझे सूझा कि इस मामले में तुमसे बेहतर और सही सलाह कोई और मुझे नहीं दे सकता। मैंने तुम्हें बता दिया है, अब जो भी फैसला तुम करोगे वही मुझे मंजूर है। वो पुनः अपनी कुर्सी में धस गया और हाथों से अपना चेहरा ढक लिया। अजय देर तक गौर से उसे देखता रहा। तुम जानते हो? अंत में उसने पूछा, मकबूल हसन किस फेर में है? नहीं, अलबत्ता कुछ लोग उससे यहाँ मिलने ज़रूर आते हैं। क्या तुमने उनकी बातें सुनी हैं? नहीं। अजय ने प्लेयर्स गोल्ड गोल्ड लीफ का पैकेट निकालकर एक सिगरेट सुलगा ली। इस सब के लिए मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा दोष तुम्हें नहीं दिया जा सकता, वो विचार पूर्वक बोला। तुम्हारी जगह जो भी होता इस स्थिति में शायद ऐसा ही करता, लेकिन मूल समस्या पर कोई फ़र्क इससे नहीं पड़ता। हालात बेहद नाजुक और पेचीदा है, और जहाँ तक मैं समझता हूँ, अकेले मकबूल हसन पर हाथ डालने में समझदारी नहीं है। उसे उसके तमाम साथियों समेत ही पकड़ना ठीक रहेगा, ताकि उनके जो भी इरादे हैं उन्हें एक ही साथ नाकाम किया जा सके, और ये काम हमें जल्दी और इस ढंग से करना होगा कि उन लोगों को पता नहीं चल सके तुमने उनके खिलाफ मुखबिरी की है। उस्मान अली ने अपने चेहरे से हाथ अलग कर दिए। अब वो काफ़ी हद तक सामान्य नज़र आ रहा था।
अपनी परवाह मुझे नहीं है अजय, वो ठोस स्वर में बोला। जज्बात की वजह से जो दहशत और बुजदिली मुझ पर हावी हो गई थी, उससे अब मैं निजात पा चुका हूँ। तुम जो भी कहोगे मैं करने के लिए तैयार हूँ। बेकार की बातें मत करो, अजय उससे झिड़क कर बोला। खामखा जोश में आना बेवकूफी है। अगर तुम्हें इन्वॉल्व किए बगैर ही इस बघेड़े को समेटा जा सकता है तो तुम क्यों अपनी गर्दन जबरन जबरन इसमें फंसाना चाहते हो? मकबूल हसन की अभी तक यहाँ मौजूदगी से जाहिर है कि उसका जो भी मिशन है वो पूरा नहीं हुआ है, यानी अभी कोई अहित वो नहीं कर पाया है, और उससे पहले ही तुमने सब कुछ बताकर अपनी नेक नियति का सबूत दे दिया है। लेकिन मैं ऐसा नहीं समझता अजय। मैंने ये सब बताकर अपने दिल का बोझ हल्का किया है और जो एहसास गुनाह मुझे दिन रात सता रहा था उसे कम करने की कोशिश की है। इस मकबूल हसन के बारे में तुम क्या जानते हो? अजय ने उसकी बात पर ध्यान ना देते हुए पूछा। मसलन क्या वही टॉप मैन है? लगता तो ऐसा ही है, लेकिन मैं यकीनी तौर पर नहीं कह सकता। उससे काफी लोग मिलने आते हैं, वो कौन है? मेरा मतलब है, क्या वो काफी बड़े गिरोह का सरगना है? ऐसा तो नहीं लगता, क्योंकि ज्यादा लोगों को यहाँ आते मैंने नहीं देखा। जिन लोगों को तुमने देखा है, क्या वो भी पाकिस्तानी है? नहीं, वो सौ फीसदी भारतीय है और देखने में पेशेवर बदमाश लगते हैं। अजय के चेहरे पर व्याप्त विचारपूर्ण भाव गहरे हो गए। उसने बड़ी बारीकी से रघु और जय यानी उन दोनों बदमाशों का हुलिया बयान किया जिन्होंने नीलम के फ्लैट में घुसकर उसकी ठुकाई की थी। फिर पूछा, इन दोनों आदमियों को यहाँ देखा है क्या तुमने मकबूल हसन से मिलते हुए? हाँ, उस्मान अली उत्तेजित स्वर में बोला, उन्हें तो मैंने अक्सर देखा है। अजय मुस्कुराया, ठीक है, अब तुम फिक्र मत करो, मैं पूरे गिरोह से निपट लूंगा, वो निश्चयात्मक स्वर में बोला, और इस बात को दिमाग से निकाल दो कि तुमने कोई गद्दारी की है। असलियत ये है कि उन लोगों को यहाँ ठिकाना बनाने देकर तुमने अनजाने में ही मुल्क के साथ बड़ी भारी वफादारी कर चुके हो। तुम उन लोगों पर नजर तो जरूर रखो, लेकिन जाहिरा तौर पर पूरी तरह लापरवाह और ऐसे बने रहो कि दिल से उनका साथ दे रहे हो, और जब तक कोई बहुत ही ज्यादा खास बात सामने ना आए, मुझे या किसी और को कांटेक्ट करने की कतई कोशिश मत करना। वो उठकर खड़ा हो गया। समझ गए ना? हाँ, उस्मान अली पहली बार राहत महसूस करता हुआ बोला। अजय उसे आश्वस्त करने के बाद पलटा और दरवाजा खोलकर बाहर आ गया।
लेकिन डाइनिंग हॉल में पहुंचते ही उसे चकराकर रह जाना पड़ा। नीलम वहां नहीं थी। डाइनिंग हॉल में ही रहने की ताकीद की जाने के बाद अचानक नीलम का गायब हो जाना अपने आप में हैरानी की बात थी। चारों ओर निगाहें दौड़ाते अजय ने नोट किया कि मोना मैसी भी वहां नजर नहीं आ रही थी। अजय सोच ही रहा था कि नीलम कहाँ गई हो सकती थी। तभी हेड वेटर मकबूल हसन उसके पास आ पहुंचा और तय किया हुआ डिनर का बिल उसकी ओर बढ़ा दिया। आपके साथ आई मैडम ने ये आपको देने के लिए कहा था सर, उसने शिष्ट स्वर में कहा। अजय ने बिल खोलकर देखा। उसके पीछे घसीट से लिखावट में लिखा था, रघु ना, रघु नामक वो आदमी यहाँ आया था। उसने मैडम इंटीमेट से बातें की, फिर वे दोनों बाहर चले गए। मैं टैक्सी से उनका पीछा करने जा रही हूँ। एन। मैसेज काफी जल्दी में लिखा गया था और हैंडराइटिंग नीलम की ही थी। मैडम को गए कितनी देर हो गई? अजय ने पूछा। करीब पांच मिनट सर। अजय ने बिल अपनी जेब के हवाले करके पर्स से सौ रुपए का एक नोट निकालकर हेड वेटर को दे दिया। कीप द चेंज कहकर वो तेजी से बाहर आ गया। रेस्टोरेंट के बाहर नीलम या मोना मैसी में से किसी का भी कोई चिन्ह उसे नजर नहीं आया। जाहिर था कि वे दोनों जा चुकी थी। अजय ने मोना मैसी का एड्रेस मन ही मन दोहराया और पार्किंग लॉट में खड़ी कार निकालकर उधर ही रवाना हो गया। मुश्किल से पांच सात मिनट बाद वो एक पुरानी सी दो मंजिला इमारत के सम्मुख कार पार्क करके नीचे उतरा। प्रवेश द्वार से गुजरकर सीढ़ियों द्वारा ऊपर पहुंचा। मोना के फ्लैट का दरवाजा बंद था। नीचे बनी झिर्री से ना तो रोशनी बाहर आ रही थी और ना ही अंदर किसी की मौजूदगी का कोई आभास मिल रहा था। दस्तक के जवाब में भी अंदर खामोशी छाई रही। अजय ने डोर नॉब घुमाने की कोशिश की तो पता चला कि दरवाजा लॉक था। अजय ने अपनी पैंट की जेबें थपथपाई तो जानकर तसल्ली हुई कि आमतौर पर उसके पास मौजूद रहने वाला चाबियों का गुच्छा जेब में ही था। उसने गुच्छा निकालकर एक एक करके चाबियां की होल में ट्राई करनी शुरू कर दी। पांचवी चाबी ने ताला खोल दिया। वो दरवाजा खोलकर भीतर दाखिल हुआ। दरवाजा पुनः बंद करके बगल में दीवार पर लगा लाइट स्विच ऑन कर दिया। जल्दी ही उसे पता लग गया कि दो कमरों के उस फ्लैट में सचमुच कोई मौजूद नहीं था। बेडरूम में अलमारी के अंदर जनाना पोशाकों के अलावा एक जोड़ा मैला मर्दाना लिबास भी मौजूद था। किचन में सिंक में जूठे प्लेट प्याले पड़े थे। अजय को अपनी दिलचस्पी की कोई चीज वहां नजर नहीं आई। वो वापस बाहरी कमरे में आ गया। लाइट ऑफ करके उसने डोर नॉब की ओर हाथ बढ़ाया ही था कि बाहर किसी के आकर रुकने के कदमों की आहट सुनाई दी। अजय तुरंत दबे पांव पीछे हटकर बीच वाले दरवाजे में आ गया। प्रवेश द्वार के की होल में चाबी घुमाने की आवाज सुनाई दी। फिर दरवाजा खुला और एक आदमी भीतर दाखिल हुआ।
आगंतुक ने दीवार पर टटोल कर लाइट स्विच ऑन करके दरवाज़ा पुनः बंद कर दिया। तभी अजय बोल पड़ा, हेलो। आगंतुक बुरी तरह चौंका और तुरंत फिरकने की भांति अजय की ओर घूम गया। वो ठिगने कद का मज़बूत कसरती जिस्म वाला आदमी था। उसका रंग सांवला था और स्याह काले बाल माथे पर फैले हुए थे। अजय को घूरता हुआ वो तनिक झुका और पीछे हटकर अपना दायां हाथ कोट की भीतरी जेब के पास ले गया। कौन हो तुम? उसने पूछा। उसकी भारी आवाज़ में हल्का सा कंपन था। और यहाँ क्या कर रहे हो? अजय जानबूझकर हंस पड़ा। यही सवाल मैं तुमसे पूछने वाला था। मैं ये भी जानना चाहता हूँ कि मोना के फ्लैट की चाबी तुम्हारे पास कहाँ से और कैसे आई? अजय भांप चुका था कि आगंतुक मोना का पति और जेल से भागा हुआ कैदी पीटर डिसूजा था। उसकी निगाहें बराबर पीटर पर जमी थी। पीटर के चेहरे पर पहले अविश्वास, फिर भय और फिर हैरानगी भरे भाव उत्पन्न हुए। अंत में वो तनिक राहत महसूस करता प्रतीत हुआ। शायद इसलिए कि अजय के शब्दों से उसे ऐसा कोई आभास नहीं मिला था कि उसे जेल से भागे हुए कैदी के रूप में पहचान लिया गया था। वो सीधा खड़ा हुआ और अपने हाथ में थमी चाबी को यूँ देखा मानो उसे वहाँ पाकर ताज्जुब हो रहा था। बात यह है, अजय सामान्य स्वर में बोला, मेरा ख्याल था कि इस फ्लैट की एक्स्ट्रा चाबी सिर्फ़ मुझ अकेले के ही पास है। मैं नहीं जानता था कि मोना ने थोक के भाव में चाबियाँ बांट रखी हैं। उसने मुँह बिसूरा, लानत है, मोना जैसी औरतों को कोई कभी नहीं समझ सकता। एक साथ कई कई यार पालेंगी और बड़ी बड़ी कस्में खाकर हर किसी को यकीन दिलाएँगी कि सिर्फ़ उस अकेले से ही सच्ची मोहब्बत है। मैं ठीक कह रहा हूँ ना? पीटर डिसूजा की आँखों में व्याप्त भय और निराशा के भाव छूटने लगे थे। उसने अजय की बात को हाथों हाथ लपक लिया। हाँ हाँ वो बोला, बिल्कुल ठीक कह रहे हो दोस्त, तुम वाकई मज़ेदार आदमी हो। मैं भी यही समझता था कि एक्स्ट्रा चाबी सिर्फ़ मेरे ही पास है। वाह, कितना खूबसूरत मज़ाक है। हम दोनों ही बेवकूफ़ बन गए। ऐसा ही लगता है, अजय ने कहा। फिर जेब से पैकेट निकालकर उसे सिगरेट ऑफ़र की और फिर उसकी और अपनी सिगरेटें सुलगाने के बाद बात बनाता हुआ बोला, मैं यहाँ पहुँचते ही सीधा उससे मिलने चला आया, लेकिन अब देख रहा हूँ कि मेरी गैर मौजूदगी के दौरान वो अकेली नहीं रही थी। इसके लिए मुझे दोष मत देना दोस्त, पीटर सफ़ाई देने वाले अंदाज में बोला। मैं नहीं जानता था कि किसी और का हक मार रहा हूँ। तुमसे कोई शिकायत मुझे नहीं है, अजय दोस्ताना लहजे में बोला। मेरी निगाहों में वो आदमी बेवकूफ़ होता है जो इस बात पर खुंदक खाए कि कोई छोकरी उसे छोड़कर किसी दूसरे के पहलू में क्यों चली गई। मैं तो इस उसूल पर चलता हूँ, तू नहीं और सही, और नहीं और सही, छोकरियों की कमी तो नहीं है।
बजा फरमाते हो, मैं खुद भी इसी असूल का कायल हूँ, पीटर तनिक उतावले स्वर में बोला। आखिरकार छोकरियां सब होती तो एक ही जैसी हैं, बस उनके अंदाज का ही तो फर्क होता है। क्या तुम जानते हो मोना गई कहाँ है? अजय ने वार्तालाप का विषय बदलते हुए लापरवाही से पूछा। नहीं, क्यों पूछ रहे हो? इसलिए कि अगर वो इस वक्त यहाँ आ गई और हम दोनों को इंतजार करते पाया तो उसे शर्मिंदा होना पड़ेगा। मोना ऐसी नहीं है, पीटर चटखारा सा लेकर बोला। वो इसका फैसला हम दोनों पर छोड़ देगी कि हम में से कौन यहाँ ठहरना चाहता है, और अगर हम दोनों भी ठहर जाएं तो भी उसे ऐतराज नहीं होगा। ऐसी नौबत आने पर तुम क्या करोगे? कुछ नहीं, इस वक्त वो तुम पर ज्यादा मेहरबान लगती है, इसलिए कबाब में हड्डी मैं नहीं बनूंगा। नहीं, मुझे ना तो तुम्हारी यहाँ मौजूदगी से कोई परहेज होगा और ना ही तुम्हारी खातिर यहाँ से चले जाने से। पीटर बड़ी ही दरिया दिली से बोला, तुम वाकई बहुत अच्छे आदमी हो। मुझे अफसोस है कि तुम्हें यहाँ पाकर शुरू में मैं गलत आदमी समझ बैठा था। अजय हंसा, उसके लिए भी तुम्हें दोष नहीं दे सकता। तुम्हारी जगह मैं होता तो मुझे भी ऐसी ही गलतफहमी होनी थी, उसने कहा। फिर दरवाजे की ओर बढ़ता हुआ बोला, खैर मोना से इस बारे में कुछ मत कहना, मैं दोबारा नहीं आऊंगा। वो दरवाजा खोलकर बाहर आ गया। सीढ़ियां उतरते समय वो सोच रहा था कि ये अपने आप में किसी चमत्कार से कम नहीं था कि उस फरार कैदी ने उसे देखते ही गोली नहीं मार दी। इमारत से निकलकर वो अपनी कार में सवार हुआ और अपने फ्लैट की ओर ड्राइव करने लगा। संभवतया उसके पहुंचने तक नीलम भी लौट आएगी, उसने मन ही मन कहा, और वो रेस्टोरेंट से यूं चले जाने को लेकर नीलम को तगड़ी फटकार लगाएगा। वो तेज रफ्तार से कार ड्राइव कर रहा था। उसकी आंखें सड़क पर लगी थी, हाथ स्टीयरिंग व्हील पर रखे थे, लेकिन मस्तिष्क में विचारों का भूचाल सा आ रहा था। रघु और मोना का आपस में क्या रिश्ता था? उनके उस रिश्ते का मकबूल हसन और मेघराज सक्सेना से क्या ताल्लुक था? वो जानता था कि मेघराज सक्सेना बतौर प्राइवेट डिटेक्टिव घटिया काम ही करता था, जैसे कि डाइवोर्स रैकेट में वो मोना के साथ काम करता रहा था। लेकिन ये बात उसके गले से नीचे नहीं उतर पा रही थी कि मेघराज एम्पॉयनेस जैसे काम में भी इन्वॉल्व रहा हो सकता था। दूसरी ओर ये बात भी समझ में आने वाली नहीं थी कि मेघराज जैसे घटिया और अपने पेशे में बदनाम आदमी का इंटेलिजेंस ब्यूरो से किसी तरह का कोई संबंध रहा हो सकता था।
काफी सोचने के बाद भी अजय किसी निष्कर्ष पर नहीं पहुंच सका। उसे लगा कि मेघराज से हासिल हुए रेलवे क्लॉक रूम की रसीद के टुकड़े के बारे में जानकारी हासिल किए बगैर किसी सही नतीजे पर नहीं पहुंचा जा सकता। अलबत्ता वो यकीनी तौर पर कह सकता था, मेघराज से रेलवे क्लॉक रूम रसीद का टुकड़ा छीनने के लिए रघु और जय को मकबूल हसन ने ही भेजा था और उन दोनों के बीच रोड पर मेघराज को रोक तो लिया था, लेकिन किसी कारणवश रसीद का टुकड़ा उससे नहीं छीन पाई। फिर शायद अजय के फ्लैट तक उन दोनों ने मेघराज का पीछा किया था, इस उम्मीद में कि मेघराज किसी भी क्षण दम तोड़ देगा। लेकिन मेघराज ने अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति के सहारे चमत्कार दिखाया और मरने से पहले अपनी मंजिल पर पहुंचने में कामयाब हो गया। इसी सोच विचार में उलझा वो पार्क स्ट्रीट पर स्थित उस सात मंजिला इमारत के सम्मुख आ पहुंचा, जिसके चौथे खंड पर उसका फ्लैट था। उसने इन तमाम विचारों को अपने दिमाग से परे झटक दिया। मौजूदा हालात में सबसे अहम बात थी नीलम की महफूजियत। अजय कार पार्क करके इमारत में दाखिल हुआ। अपने कैबिन में मौजूद वॉचमैन रामलाल ने पूछने पर बताया कि नीलम को वापस लौटते उसने नहीं देखा था। फिर उसने कुछ ही देर पहले आया एक रिटर्न टेलीफोन मैसेज अजय को थमा दिया। मैसेज विशालगढ़ से थंडर के स्थानीय संवाददाता हरीश भार्गव द्वारा भेजा गया था। अजय ने पढ़ा, प्राप्त जानकारी के मुताबिक मेघराज सक्सेना इन दिनों विराट नगर में है और मेघदूत होटल में अवनीश गोयल के नाम से ठहरा हुआ है। मैसेज जेब में ठूस कर अजय लिफ्ट द्वारा चौथे खंड पर पहुंचा। अपने फ्लैट में पहुंचकर उसने होटल मेघदूत का नंबर डायल करके अपने दोस्त असिस्टेंट मैनेजर अनिल गोस्वामी से संबंध स्थापित किया। उसके जरिए पूछताछ करने पर पता चला कि अवनीश गोयल रूम नंबर 416 में ठहरा हुआ था, लेकिन टेलीफोन ऑपरेटर द्वारा उसके कमरे का नंबर डायल करने पर दूसरी ओर से कोई जवाब नहीं मिलने से जाहिर था कि वो अपने कमरे में नहीं था। अजय ने अनिल गोस्वामी को धन्यवाद देकर संबंध विच्छेद कर दिया। वो कुछ देर विचार पूर्वक चहलकदमी करता रहा, फिर जेब से मुगल रेस्टोरेंट का डिनर का बिल निकाला और फिर उसके पीछे लिखे नीलम के मैसेज को कई पल गौर से देखता रहा। अंत में उसने अपनी टेलीफोन बुक निकालकर जगदीश राज का नंबर ढूंढा। Jagdish Raj fingerprints records department का इंचार्ज था। इंस्पेक्टर रविशंकर की वजह से अजय के साथ भी उसके दोस्ताना ताल्लुकात थे।
जगदीश राज से संबंध स्थापित करके औपचारिक बातों के पश्चात वो बोला, मैं तुम्हारे पास एक रेस्टोरेंट का बिल भेज रहा हूँ। उस पर कम से कम तीन व्यक्तियों के फिंगरप्रिंट्स मिलेंगे। मेरे, मेरे कुलीग नीलम कपूर के और एक अन्य आदमी के। मेरे और नीलम कपूर के फिंगरप्रिंट्स तुम्हारी फाइलों में भी होंगे। उन्हें तो भूल जाना। मेरी दिलचस्पी उस तीसरे आदमी के फिंगरप्रिंट्स में है। अगर तुम्हारे पास उनका कोई रिकॉर्ड है तो उस आदमी के बारे में पूरी जानकारी मुझे चाहिए। तुम हमेशा अड़ंगे वाले काम ही बताते हो यार, दूसरी ओर से कहा गया। अजय हंसा, मैं हूँ ही अड़ंगेबाज, उसने कहा, और अपना और वॉचमैन कैबिन का फ़ोन नंबर बताकर संबंध विच्छेद कर दिया। रेस्टोरेंट के बिल को एक लिफाफे में बंद करके उस पर जगदीश राज का पता लिख दिया। अपने फ्लैट से निकलकर प्रवेश द्वार लॉक करके वो नीचे वॉचमैन कैबिन के सम्मुख पहुँचा। लिफाफा रामलाल को सौंप कर हिदायत दी कि अपने बेटे के हाथ वो उसे फ़ौरन लिफाफे पर लिखे पते पर पहुंचवा दे। साथ ही सौ रुपए का एक नोट भी उसे दे दिया। रामलाल ने वादा किया कि वो अभी बेटे को जगाकर भेज देगा। फिर उत्सुकता पूर्वक पूछा, नीलम मेम साहब के फ्लैट में उस वक्त उन दोनों पुलिस वालों को ले जाकर मैंने गलत तो नहीं किया, अजय बाबू? नहीं रामलाल, मैं तुम्हारा शुक्रगुजार हूँ कि तुमने सही वक्त पर पहुंचकर मेरी जान बचा ली। दरअसल आज शाम आपके फ्लैट में हुई उस आदमी की मौत ने मुझे कुछ ज़्यादा ही सतर्क कर दिया था। ओ, याद आया, उस आदमी की मौत को लेकर तुमने मुझे भी खासी परेशानी में डाल दिया था। रामलाल ने असमंजसता पूर्वक उसे देखा। कैसे अजय बाबू? इंस्पेक्टर तिवारी से ये कहकर कि जब तुमने उस आदमी को कैबिन के सामने गुजरकर ऊपर जाते देखा तो वो जख्मी नहीं था। मैं कसम खाकर कहता हूँ अजय बाबू कि मैंने गलत नहीं कहा था। जब उसने यहाँ रुककर आपके फ्लैट का नंबर पूछा था तो वो जख्मी नज़र नहीं आया था। अलबत्ता वो आगे की ओर झुका हुआ था। अपने हाथ उसने यूँ कोट की जेबों में ठूसे हुए थे, मानो इस तरह खुद को संभाले हुए था। देखने में वो बीमार सा तो लगता था, लेकिन ऐसा कतई नहीं लगता था कि वो मरने वाला था। अगर आप मुझे बता देते कि उसके बारे में पुलिस को कुछ और बताना था तो यकीन मानिए मैं वैसा ही करता। मुझे पूरा यकीन है कि तुमने वैसा ही करना था, कहकर अजय ने पूछा, तुमने पुलिस को ये तो नहीं बताया कि उस वक्त मैं अपने फ्लैट में था? जी नहीं, इतनी समझ तो मुझे है। उन लोगों ने मुझसे पूछा कि मैंने आखिरी दफ़ा आपको कब देखा था, लेकिन मैंने ऐसा ज़ाहिर किया मानो मुझे याद नहीं आ रहा था कि आपको कब देखा था।
और उस लड़की के बारे में भी उन्हें नहीं बताया जिसको तुमने नीलम के फ्लैट में भेजा था? जी नहीं, आप तो जानते हैं कि आपके मामलात के बारे में मैं किसी को नहीं बताता। मुझे इस इमारत में काम करते इतना अरसा हो गया है कि मैं अच्छी तरह जान गया हूँ कि किस वक्त मुंह बंद रखना जरूरी होता है। अजय ने उसकी काबिलियत की तारीफ करते हुए धन्यवाद दिया और लिफाफा फौरन डिलीवर कराने की एक बार और हिदायत देकर बाहर निकल गया। वो अपनी कार में सवार होकर इमारत के गेट से गुजरा और तेजी से ड्राइव करने लगा। वो मेघदूत होटल पहुंचा। कार पार्क करके वो लॉबी में दाखिल हुआ और लिफ्ट द्वारा ऊपर पहुंचकर रूम नंबर 416 के सम्मुख जा पहुंचा। दरवाजा थोड़ा सा खुला और कमरे में अंधेरा पाकर वो तनिक खिचखिचाया। उसने हौले से दस्तक दी, लेकिन जवाब में खामोशी छाई रही। दरवाजा थोड़ा और खोलकर उसने बांह अंदर घुसेड़ी और दीवार पर टटोलकर लाइट स्विच ऑन कर दिया। कमरे में रोशनी हो गई। उसने स्वयं को आड़ में रखते हुए दरवाजा पूरा खोल दिया। सतर्कता पूर्वक भीतर दाखिल होकर दरवाजा पुनः बंद कर दिया। कमरा खाली पड़ा था। वो बारीकी से कमरे का निरीक्षण करने लगा। कहीं कोई असामान्य बात नजर नहीं आई। प्रत्यक्षतः ऐसा लगता था वहां कई रोज से कोई आदमी ठहरा हुआ था और वो जल्दी ही वापस लौटने के इरादे से बाहर चला गया था। बाथरूम में टॉयलेट का सामान व्यवस्थित ढंग से रखा था। बिस्तर पर एक अखबार पड़ा था और एक कोने में वीआईपी का खुला सूटकेस रखा था। अजय की निगाहें अखबार पर जम गई। चार तहों में मुड़ा वो अखबार पिछले इतवार का विशालगढ़ टाइम्स था। वो आठवें पेज पर मुड़ा हुआ था और इस पेज का एक हिस्सा गायब था। काटकर अलग किया गया वो हिस्सा दो कॉलम चौड़ा और करीब आठ इंच लंबा था। अजय ने अखबार उठाकर गौर से उसे देखा, इस उम्मीद में कि शायद ऐसा कोई क्लू मिल जाए जिससे काटकर अलग किए गए उस हिस्से पर छपे समाचार के बारे में जानकारी हासिल हो सके। लेकिन उस गायब हिस्से पर छपे समाचार के बारे में कुछ पता उसे नहीं चल सका। उसने अखबार वापस बिस्तर पर रखा ही था कि प्रवेश द्वार की ओर से हल्की सी आहट सुनाई दी। उसने धीरे धीरे उधर दी उधर की तरफ गर्दन घुमा दी। थोड़े से खुले दरवाजे में एक रिवॉल्वर की नाल दिखाई दी, फिर पूरी बाह नजर आई। अंत में साफ सुथरा काला सूट और काला फेल्ट हैट पहने एक आदमी ने अंदर प्रवेश किया। वो स्थिर निगाहों से अजय को देख रहा था। खुश मिजाज से प्रतीत होने वाले उस आदमी का चेहरा कठोर नजर आ रहा था। हाथ में मजबूती से रिवॉल्वर थामे वो अजय की ओर बढ़ा।
हैंड्स अप, उसने आदेश दिया। चेहरे पर व्याप्त कठोरता के बावजूद उसका स्वर नर्म था। अजय ने हाथ ऊपर उठा दिए। अब इसी तरह धीरे धीरे दीवार की तरफ घूमो, आगंतुक ने दूसरा आदेश दिया, और दोनों हाथ दीवार पर टिकाकर खड़े हो जाओ। आदेश पालन करने के बाद अजय बोला, मैं नहीं जानता कि तुम कौन हो, लेकिन मेरा विचार है अगर तुम मुझे बातें करने का मौका दो तो हम एक दूसरे को बेहतर ढंग से समझ सकते हैं। तुम जितनी चाहे बातें कर सकते हो, पीछे खड़ा आगंतुक बोला, लेकिन हिलना मत, इसी पोजीशन में खड़े रहना। इस पोजीशन में बातें मैं नहीं कर सकता, अजय शिकायती लहजे में बोला, खास तौर पर उस सूरत में जबकि मेरे सर पर कोई रिवॉल्वर ताने खड़ा हो। तभी उसके बाईं ओर रखे टेलीफोन उपकरण की घंटी बजने लगी। उसने गर्दन घुमाई और आगंतुक को आगे आकर रिसीवर उठाते देखा। उस वक्त वो अजय से मुश्किल से दो फुट दूर था। उसकी सर्द निगाहें बराबर अजय पर जमी थी और उसके दाएं हाथ में मजबूती से कसे रिवॉल्वर का रुख भी सीधा अजय की ओर था। हेलो, उसने माउथ पीस में कहा। फिर पल भर सुनने के बाद तीव्र स्वर में बोला, परेशनाथ बोल रहा हूं। मैं कॉरिडोर में सीढ़ियों के पास रहकर मेघराज के कमरे को वॉच कर रहा था। मैंने अभी अभी एक आदमी को उसके कमरे की तलाशी लेते पकड़ा है। मैं चाहता हूं तुम एक आदमी भेज दो। ठीक तभी अप्रत्याशित रूप से अजय ने स्वयं को बाईं ओर घुटनों के बल नीचे गिराया, साथ ही रिवॉल्वरधारी के कूल्हे पर कंधे पर से प्रहार कर दिया। रिवॉल्वरधारी बुरी तरह लड़खड़ाया, उसके हाथ से रिसीवर छूट गया और गोली चल गई। लेकिन इससे पहले कि वो संभलता या दूसरा फायर कर पाता, अजय का हाथ उसके रिवॉल्वर वाले हाथ पर इस बुरी तरह कस चुका था कि वो ट्रिगर नहीं खींच सकता था। नतीजतन कूल्हे पर हुए अगले प्रहार ने उसे करवट के बल नीचे गिरा दिया। अजय ने तुरंत अपने बाएं हाथ का वज्र समान घूंसा उसकी कनपटी पर जमा दिया। रिवॉल्वर से परेशनाथ की पकड़ छूट गई और वो बेहोश होकर फर्श पर फैल गया। अजय रिवॉल्वर सहित उठकर खड़ा हो गया। उसने रिसीवर उठाया और परेशनाथ के लहजे की नकल करने की भरसक कोशिश करता हुआ बोला, हेलो। जवाब में लाइन पर जो स्वर उभरा उसने अजय को बुरी तरह चौंका दिया। वो इंस्पेक्टर तिवारी का स्वर था। क्या हो रहा है वहां? सब ठीक तो है? हाँ, अजय ने संक्षिप्त उत्तर दिया। लेकिन मुझे तो फायर और मारपीट की सी आवाजें सुनाई दी थी, तिवारी ने कहा। उसका लहजा ऐसा था मानो इन बातों की कोई परवाह उसे नहीं थी। खैर छोड़ो, ये बताओ कि मेघराज के कमरे में किसी आदमी को पकड़ने के बारे में तुम क्या कह रहे थे?
आपके आदमी ने गलत आदमी पर हाथ डाल दिया था, तिवारी साहब। अजय अपने सामान्य स्वर में अरुचिपूर्वक बोला, आपके घामड़ मातहतों को अब तक तो मुझे जाना जाना चाहिए था। वो फर्श पर बेहोश पड़ा है और उसकी अड़तीस बोर की पुलिस स्पेशल रिवॉल्वर मेरे पास है। मेरा आदमी? दूसरी ओर से तिवारी का आतंकित स्वर सुनाई दिया। ओ गॉड, तुम अजय बोल रहे हो? क्या तुमने परेशनाथ से हाथापाई करके उसे बेहोश कर दिया है? हाँ, वो अचानक मेरे सिर पर आ चढ़ा और कुछ भी कहने का मौका दिए बगैर मुझ पर रिवॉल्वर तान दी। बेवकूफ, तिवारी लगभग चिल्लाता सा बोला, अब तुमने खुद को बुरी तरह फंसा दिया है। वो मेरा आदमी नहीं है। वो मिस्टर परेशनाथ दिल्ली से आया आईबी का स्पेशल ऑफिसर और आईबी के किसी ऑन ड्यूटी ऑफिसर के साथ मारपीट करके तुम बच नहीं सकते। जो होना था हो गया, अजय ने क्षुब्ध स्वर में कहा। अब इस बात को दोहराने से कोई फ़ायदा नहीं और रिसीवर क्रेडिल पर पटक दिया। परेशनाथ पूर्ववत बेहोश पड़ा था। अजय कई पल विचार पूर्वक उसे देखता रहा। फिर उसकी निगाह अपने हाथ के थमे रिवॉल्वर पर पड़ी। उसने रिवॉल्वर से गोलियाँ निकालकर खाली रिवॉल्वर बिस्तर पर फेंक दिया और कोने में रखे मेघराज सक्सेना के सूटकेस की ओर बढ़ गया। तभी भारी कदमों की आहट कमरे के बाहर आकर रुकी। अजय तुरंत सतर्कतापूर्वक दरवाजे की दिशा में पलट गया। लेकिन जो आदमी प्रकट हुआ, उसके चिंतित चेहरे पर निगाह पड़ते ही वो मुस्कुराने पर विवश हो गया। आगंतुक उसका दोस्त और होटल का असिस्टेंट मैनेजर अनिल गोस्वामी था। हेलो अनिल, अजय बोला, आओ अंदर आ जाओ। अनिल गोस्वामी ने उसे घूरा, फिर फंसी सी आवाज़ में बोला, मैंने फायर की आवाज़ सुनी थी। वो फायर की ही आवाज़ थी, अजय ने लापरवाही से कहा। फिर बेहोश पड़े परेशनाथ की ओर संकेत करके बोला, इस आदमी ने मुझ पर गोली चलाई थी, इसलिए मुझे इसको ठंडा करना पड़ा। और फिर मेघराज का सूटकेस उठाकर उसमें मौजूद तमाम चीज़ें फर्श पर उलट दी। मेरे इन चीज़ों की तलाशी ले चुकने के बाद तुम इस आदमी पर ठंडा पानी डालकर उसे होश में ला सकते हो। अनिल गोस्वामी कुछ नहीं बोला। उसकी निगाहें बेहोश परेशनाथ पर जमी थी और उसके चेहरे पर व्याप्त चिंतापूर्ण भाव और ज़्यादा गहरे हो गए थे। तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था अजय, अनिल गोस्वामी बड़े ही कठिन स्वर में बोला। अजय मेघराज सक्सेना के सूटकेस से निकली चीज़ों का बारीकी से मुआयना कर रहा था। कैसा नहीं करना चाहिए था? उसने पूछा।
वही जो तुमने किया है, इस आदमी पर वार करके इसे बेहोश कर दिया। जानते हो ये कौन है? नहीं। अनिल गोस्वामी आगे बढ़कर बेहोश परेशनाथ के ऊपर झुक गया। ये इंटेलिजेंस ब्यूरो का अफसर है और दिल्ली से आया है। तो? तो ये कि ये लोग तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। अजय उसकी ओर से पीठ किए मेघराज के सामान की तलाशी ले रहा था, लेकिन उसमें रोजमर्रा के इस्तेमाल की चीजों के अलावा ऐसा कुछ नहीं था जिसे अहमियत दी जा सके। क्या कर लेंगे वो मेरा? उसने पूछा। इस सवाल का जवाब तुम मुझसे ज्यादा अच्छी तरह से जानते हो। तुम स्थानीय पुलिस वालों को बेवकूफ बना सकते हो, इन लोगों को नहीं। अजय उठकर खड़ा हो गया। अच्छा, अनजान मत बनो, अनिल गोस्वामी उसकी ओर पलटकर बोला। कुछ ही देर में ये होश में आ जाएगा, फिर इसके एक इशारे पर तमाम पुलिस फोर्स तुम पर चढ़ दौड़ेगी। जो होगा भुगता जाएगा। क्या तुमने यही करने के लिए मुझसे अविनाश गोयल के कमरे के बारे में फोन पर पूछताछ की थी? नहीं। फिर ये किस्सा क्या है? ये तो मैं भी नहीं जानता दोस्त, अजय निराश स्वर में बोला। फिर तनिक रुक कर पूछा, तुम इस बारे में क्या जानते हो अनिल? मुझसे इंस्पेक्टर तिवारी ने फोन पर कहा था कि इस कमरे में ठहरे कस्टमर अविनाश गोयल में इंटेलिजेंस ब्यूरो की दिलचस्पी है और उनका एक अफसर उसके कमरे को चेक करने आ रहा है। बस इसके अलावा मैं कुछ नहीं जानता। अविनाश गोयल, उसके बारे में क्या जानते हो? कस्टमर से सीधा संपर्क मेरा नहीं रहता है। तुम्हारा फोन आने के बाद ही मैंने रिसेप्शन और रूम सर्विस से उसके बारे में पूछा था। उन्होंने बताया कि गोयल दो रोज पहले विशालगढ़ से आकर यहाँ ठहरा है और उसका ज्यादातर वक्त होटल से बाहर ही गुजरता है। बस? हाँ बस, कहकर अनिल ने तनिक गुस्से से पूछा, अब तुम भी तो कुछ बताओ। अविनाश गोयल को आखिरी दफा यहाँ कब देखा गया था? अजय ने उसकी बात को नजरअंदाज करते हुए पूछा। आज तीसरे पहर करीब चार बजे तक वो यहीं था। क्या इसी कमरे में? हाँ, मैंने खुद उसे यहां देखा था। अजय चकराया। तुमने? हाँ, अनिल ठोस स्वर में बोला, मैंने। तुम यकीनी तौर पर कह सकते हो कि करीब चार बजे ही देखा था? हाँ, लेकिन चार बजे तो आम तौर पर तुम अपने ऑफिस में होते हो, उस वक्त यहां क्या कर रहे थे?
वही जो उस वक्त कर रहा था जब मैंने फायर की आवाज़ सुनी थी, यानी रूटीन चेकिंग। ड्यूटी पर आने के बाद और जाने से पहले आमतौर पर पर मैं पूरे होटल का एक चक्कर लगाया करता हूँ। उस वक्त भी यहीं से गुजर रहा था। मुझे इस कमरे के अंदर से एक आदमी के किसी औरत से झगड़ने की आवाज़ें सुनाई थी। मैं जानता हूँ, कस्टमर्स बीच पर से पेशेवर लड़कियों को अपने कमरे में ले आते हैं। उनमें से बहुत सी लड़कियाँ तो ऐसी हैं जिन्हें दरबान और सिक्योरिटी वाले पहचानते हैं और उन्हें अंदर घुसने ही नहीं देते। लेकिन शहर की तमाम पेशेवर लड़कियों तो को तो वो नहीं जानते। खैर, ऐसी स्थिति में जब तक वे कोई ऐसी हरकत नहीं करते जिससे किसी और को कोई परेशानी हो तो हम लोग भी नजरअंदाज कर जाते हैं। मगर इस कमरे से, क्योंकि उस वक्त ऊँची आवाज़ें आ रही थी, इसलिए मुझे दस्तक देनी पड़ी। और जब गोयल ने दरवाज़ा खोला तो मैंने अपना परिचय देकर कहा कि वे कमरे में शोर ना करें, इससे दूसरे लोग डिस्टर्ब होते हैं। उसने सॉरी कहकर दरवाज़ा पुनः बंद कर दिया। फिर करीब सवा चार बजे मैं नीचे लॉबी में खड़ा था तो मैंने उसे तेज़ी से बाहर जाते देखा था। अकेले? हाँ। वो औरत कहाँ गई जिससे कमरे में उसका झगड़ा हो रहा था? पता नहीं, मैंने उसे नहीं देखा। क्या उस वक्त भी नहीं जब तुमने कमरे का दरवाज़ा खुलवा कर गोयल को शोर करने के लिए मना किया था? नहीं, मैं कमरे में घुसा ही नहीं था। वैसे मेरा अनुमान है अगर वो कोई पेशेवर औरत थी तो नई औरत रही होगी जिसे हमारा स्टाफ नहीं पहचानता, वरना वो अंदर आ ही नहीं सकती थी। सहसा अजय को हल्की सी कराहट की आवाज़ सुनाई थी तो उसने परेशनाथ की ओर देखा। उसके होश में आ रहा होने के चिन्ह दिखाई देने लगे थे। मैं जा रहा हूँ अनिल, वो दरवाजे की ओर बढ़ता हुआ जल्दी जल्दी बोला। मेरे चले जाने के बाद इसके मुँह पर एक गिलास ठंडा पानी डाल देना। और सुनो, तुमने यहाँ मुझे नहीं देखा है। फायर की आवाज़ सुनने के बाद जब तुम यहाँ पहुँचे, मैं यहाँ से जा चुका था। तुम इस बारे में कतई कुछ नहीं जानते। अचानक वो यूँ ठिठका, मानो एकाएक कोई ज़रूरी बात याद आ गई थी। लेकिन सबसे पहले एक काम और करो, अपने टेलीफोन ऑपरेटर को फ़ोन करके कह दो कि तुम्हारा एक दोस्त उससे कुछ मालूमात हासिल करने आ रहा है, वो पूरा सहयोग करे। अनिल ने गहरी सांस ली। तुम न सिर्फ़ मेरी नौकरी छुड़वाओगे, वो कराहता सा बोला, बल्कि अपने साथ अंदर भी करवाओगे।
फिक्र मत करो, ऐसा कुछ नहीं होगा, अजय ने मुस्कुराकर कहा और तेजी से बाहर निकल गया। कॉरिडोर में लिफ्ट की ओर जाने के लिए ज्यों ही वो मोड़ पर घूमने वाला था, तभी उसी खंड पर आकर रुकी लिफ्ट से निकलता इंस्पेक्टर तिवारी उसे दिखाई दे गया। वो फौरन वापस पलटा और दबे पांव तेजी से सीढ़ियों की ओर दौड़ पड़ा और फिर एक बार में दो दो सीढ़ियां फलांगता हुआ तेजी से नीचे दौड़ गया। लॉबी में पहुंचकर वो सीधा होटल के टेलीफोन एक्सचेंज वाले कमरे में जा घुसा। वहां मौजूद ऑपरेटर पहले तो चौंकी, फिर उसके चेहरे पर हैरानगी और नाखुशी भरे भाव उत्पन्न हो गए। मुझे आपके असिस्टेंट मैनेजर अनिल गोस्वामी ने भेजा है। उसे कुछ भी कहने का मौका दिए बगैर अजय आकर्षक ढंग से मुस्कुराता हुआ बोला, मिस्टर गोस्वामी मेरे दोस्त हैं। अचानक वो खामोश हो गया। उसने देखा ऑपरेटर हेडफोन्स लगाए बैठी थी और उस स्थिति में उसकी बातें वो नहीं सुन सकती थी। ऑपरेटर ने भी शायद उसकी परेशानी भांप ली थी। उसने हेडफोन्स उतारकर प्रश्नात्मक निगाहों से उसे देखा। फरमाइए। अजय ने अपनी बात दोहराने के बाद पूछा, कुछ देर पहले गोस्वामी ने आपको फोन किया था ना? हाँ, मेरा नाम अजय कुमार है। वो फोन मेरे ही बारे में था। ऑपरेटर फौरन सामान्य नजर आने लगी। कहिए, उसने मुस्कुराते हुए पूछा, मैं आपके लिए क्या कर सकती हूँ? आप होटल में ठहरे कस्टमर्स का टेलीफोन कॉल्स का रिकॉर्ड रखती है ना? अजय ने पूछा। जी हाँ, लेकिन सिर्फ आउटगोइंग कॉल्स का। मुझे रूम नंबर 416 से लगभग चार बजे की गई फोन कॉल्स के बारे में जानकारी चाहिए। ऑपरेटर ने पास ही रखा एक रजिस्टर अपनी ओर खींच लिया। रूम नंबर 416 से वो उसमें दर्ज एक एंट्री पर हाथ में पकड़ा बॉल पेन फिराती हुई बोली, तीन बजकर सत्तावन मिनट पर एक लोकल कॉल की गई थी और आपने वो नंबर नोट किया हुआ है? अजय ने उसे टोक कर पूछा, जिस पर फोन किया गया था। श्योर, ऑपरेटर ने नंबर बता दिया। वो अजय के फ्लैट का फोन नंबर था। दूसरी कॉल चार बजकर पांच मिनट पर की गई थी, ऑपरेटर ने कहा। फिर अचानक उसके चेहरे पर शर्मिंदगी भरे भाव उत्पन्न हो गए। सॉरी, दूसरी कॉल का नंबर इसमें नहीं है। लगता है किसी और कॉल के चक्कर में नोट करना मैं भूल गई थी। अजय को ऑपरेटर की इस लापरवाही पर गुस्सा तो आया, लेकिन वो जब्त कर गया, क्योंकि गुस्से का इजहार करने से भी कोई फायदा होने वाला नहीं था। आप बता तो सकती हैं? उसने पूछा। रूम नंबर 416 से दूसरी कॉल किसने की थी? किसी आदमी ने या औरत ने?
वो औरत की आवाज थी। ये बात मुझे इसलिए याद है क्योंकि रूम नंबर 416 सिंगल बेड वाला रूम है और उसमें मेरी जानकारी के मुताबिक कोई आदमी ठहरा हुआ है, इसलिए औरत की आवाज सुनकर मुझे थोड़ा अजीब लगा। Thanks a lot madam, मेरे लिए इतना ही काफी है, कहकर अजय पलटा और बाहर आ गया। लॉबी में सावधानी पूर्वक निगाहें दौड़ाकर तसल्ली करने के बाद कि वहां कोई पुलिसमैन नहीं था, होटल से निकलकर वो अपनी कार में सवार हुआ और गेट से गुजरकर सड़क पर आते ही तेज रफ्तार से ड्राइव करने लगा। वो पार्क स्ट्रीट पहुंचा। इमारत के बाहर कार पार्क करके भीतर दाखिल हुआ। वो वॉचमैन कैबिन के सम्मुख रुका। आपके लिए एक और टेलीफोन मैसेज आया है अजय बाबू, रामलाल ने कहा और राइटिंग पैड से ले अलग करके एक कागज उसकी ओर बढ़ा दिया। अजय ने कागज लेते हुए पूछा, क्या नीलम आ गई? नहीं। क्या उसका फोन आया था? नहीं, कहकर रामलाल ने चिंतित स्वर में पूछा, क्या कोई गड़बड़ है अजय बाबू? अजय ने सोचा नीलम के फ्लैट में रहकर ही उसका इंतजार करना बेहतर होगा। ऐसा ही लगता है। अजय पीछे हटकर हाथ में पकड़े कागज पर निगाहें दौड़ाने लगा। विशालगढ़ से हरीश भार्गव ने मैसेज भेजा था। पीटर डिसूजा पिछले हफ्ते जेल से भागा एक फरार मुलजिम है। उस पर दस लाख की डकैती का केस चल रहा था। ये रकम उसने मेघराज सक्सेना से लूटी थी। सक्सेना भल्ला एंड पुरी एसोसिएट्स का नामक विशालगढ़ की एक फर्म के लिए काम करता है। ये फर्म प्रॉपर्टी डीलिंग का धंधा करती है। पीटर ने मोना ब्रिगेंजा से शादी की थी। मोना की उम्र करीब तीस वर्ष थी। वो काफी खूबसूरत है और अपनी उम्र के मुकाबले में देखने में ज्यादा जवान लगती है। मैं पता लगाने की कोशिश कर रहा हूं कि वो आजकल कहाँ है और क्या कर रही है। अजय ने कागज मोड़कर जेब में रख लिया। इस मैसेज ने उसे चकराकर रख दिया था। लिफ्ट में सवार होकर ऊपर आते समय वो इसी के बारे में सोच रहा था। मेघराज सक्सेना प्रॉपर्टी डीलिंग का धंधा करने वाली फर्म के लिए काम करता था और उस डकैती में इन्वॉल्व था जिसका केस पीटर डिसूजा पर चल रहा था, लेकिन मोना ने इसका कोई जिक्र उससे नहीं किया था। शायद वो बताना भूल गई थी या इस बात की जानकारी ही उसे नहीं थी, या फिर हो सकता है उसने कोई अहमियत इसे नहीं दी थी। मुमकिन था कि इसकी कोई अहमियत ना भी हो, लेकिन इससे मेघराज और पीटर के बीच लिंक जरूर जाहिर होता था।
और शायद इसी वजह से मेघराज ने मोना को सलाह दी थी कि वो कैसे अपने पति से छुटकारा पा सकती थी। अजय की जानकारी के मुताबिक मेघराज बड़ा ही कमीना, काइया और घात किस्म का आदमी था। अगर उसे डकैती की वजह से वाकई पीटर से खुंदक थी तो इसमें ताज्जुब की कोई बात नहीं थी कि वो उस फरार मुलजिम से इस तरह अपना हिसाब चुकाना चाहता था। लेकिन इसमें सवाल पैदा होता था कि अगर वास्तव में ऐसा था तो खुद मेघराज ने इस काम को क्यों नहीं अंजाम दे दिया था? प्राइवेट डिटेक्टिव होने के नाते वो आसानी से इस काम को कर सकता था। पीटर फरार मुलजिम था। मेघराज उसे शूट करके आसानी से साबित कर सकता था कि वो पीटर को पुलिस के हवाले करना चाहता था, लेकिन पीटर मारामारी पर उतर, उतर आया, लिहाजा उसे शूट करना पड़ा और शूटिंग में पीटर मारा गया। इसमें पुलिस और प्रेस दोनों ने ही उसकी तारीफ करनी थी और इस तरह अच्छी खासी शोहरत उसे हासिल हो जानी थी। लेकिन हो सकता है शोहरत कमाना मेघराज नहीं चाहता था, इसलिए उसने मोना को उसके पास भेज दिया था। लिफ्ट पांचवें खंड पर रुक चुकी थी। अजय बाहर निकलकर कॉरिडोर में नीलम के फ्लैट की ओर बढ़ गया। उसने अपने पास मौजूद स्पेयर चाबी निकालकर की होल में फंसाई ही थी कि मोड़ पर विपरीत दिशा से दौड़कर आते कदमों की आहट उसे सुनाई थी। उसने उधर ही गर्दन घुमा दी। सामने से मोना मैसी भागी चली आ रही थी। उसने आते ही अजय की दोनों बाहें कसकर थाम ली। उसका सफेद पड़ा चेहरा तनावपूर्ण था। सहमी आंखों में याचनापूर्ण भाव थे। वो स्वयं को उससे सटाती हुई हकलाती सी बोली, मम, मैं बहुत देर से तुम्हारा इंतजार कर रही हूँ। खुदा बाप का लाख लाख शुक्र है कि आखिर तुम आ ही पहुंचे। अजय ने अपनी बाहें छुड़ाकर दरवाजा खोला और उसे भीतर धकेल दिया। फिर स्वयं भी अंदर आया और लाइट ऑन करके दरवाजा पुनः बंद कर दिया। उसका चेहरा पूर्णतया भावविहीन था। मोना उसके सामने खड़ी थी। वो अभी भी वही पोशाक पहने थी, लेकिन अब परेशान और भयभीत नजर आ रही थी। उसके भरे भरे होंठ खिंचे हुए थे और जबड़ों में कसाव था। मैं डर के मारे मरी जा रही हूँ, वो फंसी सी आवाज में बोली। अजय ने गौर से उसे देखा। उसकी सुंदरता और आकर्षण सचमुच भय के आवरण में सिमट गई सी प्रतीत होती थी। चमड़े के बड़े से हैंडबैग को नर्वस भाव से कसकर अपने हाथ में थामे वो यूं उसे देख रही थी मानो जानना चाहती थी कि उसकी हालत पर उसे तरस आ रहा था या नहीं। बैठो, वो बोला, मैं तुम्हारे लिए कुछ लाता हूं। अजय किचन में गया और विस्की की नई बोतल और दो गिलास लेकर वापस लौटा। उसने देखा मोना एक कुर्सी में घुसी सी बैठी थी। उसके दोनों हाथ कुर्सी के बाजुओं पर कसे थे और वो अपने सूखे होंठों पर जुबान फिरा रही थी।
तुम्हें मेरी मदद करनी ही होगी अजय, वो बोली। तुम्हारे अलावा और कोई सहारा मेरा नहीं है। मैं जानती हूँ मेघराज को तुम पर बड़ा पूरा भरोसा था। अजय हंसा। उसने दोनों गिलासों में नीट विस्की डाली और एक उसे थमा दिया। मोना गिलास हाथ में लिए आतंकित निगाहों से उसे देख रही थी। लेकिन मेघराज सक्सेना तो मर चुका है, अजय बोला। जानती हूँ, मैं अखबार पढ़ते ही जान गई थी। अचानक मोना ने अपने होंठ भींच लिए। अजय उसके ऊपर झुक गया। क्या जान गई थी तुम? मोना ने पूर्ववत होंठ भींचे। उससे निगाहें चुराते हुए धीरे धीरे से सिर हिला दिया। अजय ने अपना गिलास मेज पर रखकर उसके दोनों कंधे थामे और अंगूठों से उन पर दबाव डालने लगा। क्या जान गई थी तुम? उसने तीव्र स्वर में पूछा। मोना ने आह सी भरते हुए अपने होंठों पर जीभ फिराकर उसे घूरा। अपने हाथ हटाओ, वो ऊंची आवाज में बोली, मेरे कंधों में दर्द हो रहा है। अजय ने हाथ हटाने की बजाय कंधों पर अंगूठों का दबाव और ज्यादा बढ़ा दिया। क्या जान गई थी तुम? उसने पुनः अपना सवाल दोहरा दिया। मम मैं मैं जान गई थी कि पीटर ने पता लगा लिया है कि मेघराज और मैं किस चक्कर में है। मोना सिहरती सी बोली, मैं ये जान गई थी कि उसका अगला शिकार मैं ही होंगी। तुम समझती हो मेघराज की हत्या पीटर डिसूजा ने की थी क्या? तो क्या तुम ऐसा नहीं समझते? अजय ने जवाब नहीं दिया। उसके कंधे छोड़कर वो सीधा खड़ा हो गया। ये पीटर का ही काम था, मोना ने कहा। उसके अलावा और किसने ऐसा करना था? अजय ने पीछे हटकर अपना गिलास उठा लिया। ड्रिंक खत्म करो, वो बोला। मोना ने अपने गिलास से हल्का सा घूंट लिया। वो भयभीत निगाहों से उसे देख रही थी। तुम्हें डर है? अजय ने संक्षिप्त मौन के बाद पूछा। अपने पति की हिट लिस्ट में अगला नंबर तुम्हारा है? मुझे पूरा यकीन है, अगर उसे पता लग गया, कहकर अचानक मोना खामोश हो गई। कि तुम और मेघराज उसे ठिकाने लगाने की योजना बना रहे थे। अजय उसका वाक्य पूरा करने के बाद बोला, हाँ, इस बात में वजन है, क्योंकि कुछ लोग इन मामलों में बड़े अजीब होते हैं। उसने विस्की का घूंट लेकर गिलास मेज पर रख दिया। फिर कुर्सी में पसर कर सिगरेट सुलगाने के पश्चात पूछा, तुम किस फेर में हो? इसका पता पीटर कैसे लगा सकता है? पता नहीं, ये बात मेरी समझ से परे है, लेकिन हो सकता है इस शहर में उसके दोस्तों, अंडरवर्ल्ड कॉन्टैक्ट्स, मुमकिन है मेघराज इस बारे में किसी से जिक्र कर बैठा हो। हम्म अजय ने गहरा कश लेकर धुआं छोड़ने के बाद पूछा, मुगल रेस्टोरेंट से जाने के बाद तुम कहाँ गई थी? मोना ने इतनी जोर से अपना गिलास मेज पर रखा कि उससे विस्की छलक गई। कक क्या?
आज रात डिनर के बाद तुम कहाँ गई थी? तो वो तुम्हारा ही आदमी था, अजय चकराया। कौन? जो मुझे रेस्टोरेंट में मिला था और जिसने कहा था कि तुम मुझसे मिलना चाहते हो। खुलासा तौर पर बताओ, तुम क्या कहना चाहती हो? मैं रेस्टोरेंट में अपना डिनर लगभग खत्म कर चुकी थी कि एक आदमी मेरे पास आया। पल भर हिचकिचाने के बाद मोना ने कहना शुरू किया, मैंने पहले कभी उसे नहीं देखा था, लेकिन उसने बताया कि वो तुम्हारे लिए काम करता है। तुम फौरन मुझसे मिलना चाहते हो और तुम्ही ने मुझे लिवा लाने के लिए उसे मेरे पास भेजा था। मैं उसके साथ रेस्टोरेंट से बाहर आ गई। बाहर उसकी कार खड़ी थी। हम उसमें सवार हो गए। वो कार ड्राइव करने लगा। वो इस बात की बड़ी एहतियात बरत रहा था कि कोई हमारा पीछा ना करने पाए। जब एक टैक्सी हमारे पीछे लग गई तो वो परेशान और गुस्से में नजर आने लगा था। वो काफी देर तक कार को पिछली सड़कों पर घुमाता रहा और मेरे पूछने पर सिर्फ इतना बताया कि टैक्सी में जो भी हमारे पीछे लगा हुआ था उससे वो पीछा छुड़ाना चाहता था। न जाने क्यों मुझे उसका व्यवहार बड़ा ही अजीब लगा। मुझे शक होना शुरू हो गया कि क्या वो वाकई तुम्हारा आदमी था, और फिर मुझे डर लगने लगा। अंत में जब उसने एक सुनसान सड़क पर कार रोकी, तब तक मुझ पर दहशत बुरी तरह हावी हो चुकी थी। कार रुकते ही करीब 200 गज पीछे टैक्सी भी रुक चुकी थी। वो नीचे उतरा और मुझे चुपचाप कार में ही रहकर इंतजार करने के लिए कहकर वो टैक्सी की ओर बढ़ गया। तब तक मुझे पूरा यकीन हो चला था कि जरूर कोई भारी गड़बड़ थी। उसके रंग ढंग बदमाशों जैसे थे। उसके जाते ही मैं चुपचाप कार से निकली और अंधाधुंध भाग खड़ी हुई। मेरी किस्मत अच्छी थी कि जल्दी ही एक खाली जाती टैक्सी मुझे मिल गई और मैं सीधी यहाँ आ पहुंची और कॉरिडोर में मोड़ पर खड़ी तुम्हारे दरवाजे पर निगाहें जमाए तुम्हारा इंतजार करती रही। अपना कथन समाप्त करके उसने आंखें फैलाकर अजय को देखा। क्या उस आदमी को तुम्ही ने भेजा था मुझे लिवा लाने के लिए? मोना की कहानी काफी हद तक सही लगती थी। सबसे बड़ी बात यह थी कि वो नीलम द्वारा छोड़े गए मैसेज से मेल खाती थी। तुमने ये नहीं देखा कि तुम्हारे पीछे टैक्सी में कौन था? अजय ने पूछा। नहीं, और ना ही ये कि कार से उतरने के बाद उस आदमी ने क्या किया। नहीं, असलियत ये है कि उस आदमी के रंग ढंग देखकर न जाने क्यों मैं इस कदर डर गई थी कि पीछे देखने की हिम्मत ही नहीं हुई। मोना सिहरती हुई सी बोली, क्या वो तुम्हारा आदमी था?
उसका हुलिया बताओ। मोना ने जो हुलिया बयान किया, वो रघु पर काफ़ी हद तक फिट बैठता था। अजय ने विचार पूर्वक अपनी कनपटी सहलाई, फिर बड़े ही अप्रत्याशित ढंग से पूछा, मकबूल हसन के बारे में क्या कहती हो? प्रत्युत्तर में मोना के चेहरे पर जो हैरानगी भरे भाव पैदा हुए, उससे ज़ाहिर था कि इस नाम के किसी आदमी को वो नहीं जानती थी। किसके बारे में? उसने असमंजसता पूर्वक पूछा। किसी के भी नहीं, अजय मन्नी मन खींचता सा बोला। मैं पता नहीं क्या कह गया था और उठकर कमरे में चहलकदमी करने लगा। मोना कुर्सी की पुश्त से पीठ सटाई खामोश बैठी रही। उसके टाइट स्कर्ट का निचला भाग खिसक कर घुटनों से खासा ऊपर पहुँच गया था। लेकिन या तो इस तरफ़ उसका ध्यान ही नहीं था, और अगर था तो इसकी परवाह करती मालूम वो नहीं पड़ रही थी। उसने बड़े इत्मीनान से अपना गिलास खाली किया। अजय रुका और पुनः उसके गिलास में विस्की डालकर गौर से उसे देखते हुए पूछा, तुम यहाँ क्यों आई हो? मोना की आँखें सिकुड़ गई। ये जानने के लिए कि क्या उस आदमी के ज़रिए तुमने मुझे बुलवाया था? वो बोली, और पीटर से बचने के लिए तुम्हारी मदद हासिल करने। मैंने तुम्हें नहीं बुलवाया था। लेकिन तुम जानते तो थे कि मैं उस वक्त मुगल रेस्टोरेंट में थी, मोना उलझन भरे स्वर में बोली। ऐसी बातों की जानकारी रखना मेरे पेशे का हिस्सा है, अजय बोला। आज रात तुम्हारी पीटर से मुलाकात हुई थी क्या? मोना कांप गई। नहीं, मेघराज की हत्या के बारे में पढ़ने के बाद मैं अपने फ्लैट पर लौटने की हिम्मत नहीं कर सकी। तुम इतने यकीनी तौर पर कैसे कहती हो कि मेघराज की हत्या पीटर डिसूजा ने ही की थी? अजय ने पूछा, जबकि उसकी हत्या के मामले में पुलिस ने मुझे फंसाने की कोशिश की थी। हालाँकि अखबार मैंने नहीं पढ़ा है, लेकिन मैं समझता हूँ अखबार में भी यही छपा होगा। मैं जानती हूँ उसकी हत्या तुमने नहीं की हो सकती, मोना विश्वास पूर्वक बोली। जब ये सब हो रहा था उस वक्त तुम इसी फ्लैट में मेरे पास मौजूद थे। अचानक उसके चेहरे पर उलझन भरे भाव पैदा हो गए। अखबार के मुताबिक मेघराज की मृत्यु नीचे वाले फ्लैट में हुई थी, लेकिन अखबार में इस फ्लैट का पता छपा है। लगता है अखबार वालों ने तुम्हारे फ्लैट की बजाय इस फ्लैट का नंबर छाप दिया था, जिसमें तुम्हारी पत्नी रहती है। लेकिन अगर तुम शादीशुदा हो तो तुम्हारी पत्नी अलग फ्लैट में क्यों रहती है? अजय ने इस बारे में कोई सफ़ाई नहीं दी कि वो शादीशुदा नहीं था और नीलम उसकी पत्नी ना होकर कुलीग और अच्छी दोस्त ही थी।
ऐसा हम महज दिखावे के तौर पर करते हैं ताकि दोनों फ्लैट हमारे कब्जे में रह सकें, क्योंकि किसी भी महानगर में हम जैसे आम लोगों के लिए दो तो क्या एक फ्लैट भी मिलना मुश्किल होता है। वो गोलमाल जवाब देकर बोला, और जहां तक अखबार वालों का सवाल है, प्रेस रिपोर्टर होने के नाते मैं जानता हूं कि वे लोग पता वगैरह छापने में गलतियां करते ही रहते हैं। अखबार में छपे समाचार से लगता है कि तुम्हें मेघराज की मृत्यु के समय की एलिबाई की जरूरत पड़ सकती है, मोना ने कहा। अगर ऐसी नौबत आती है तो मैं बता दूंगी कि तुम उस वक्त कहाँ थे। शुक्रिया। उसके स्वर में चुनौती का सा आभास पाकर अजय बोला, मैं याद रखूंगा। ठीक उसी क्षण बेडरूम में टेलीफोन की घंटी की आवाज गूंज गई। दोनों बुरी तरह चौंक गए। अजय को फौरन नीलम याद आ गई। वो कॉल उसी की हो सकती थी। नीलम रिसीवर उठाकर आतुर स्वर में बोला, अजय स्पीकिंग। जवाब में जो भारी स्वर लाइन पर उभरा, उसे सुनकर अजय के सूजे हुए चेहरे पर व्याप्त आतुरतापूर्ण भाव तुरंत गायब हो गए। रविशंकर बोल रहा हूं अजय, दूसरी ओर से कहा गया। इस दफा जिस मुसीबत में तुमने खुद को फंसा लिया है, उससे निकलने में तुम्हारी कोई मदद मैं नहीं कर सकता। बात क्या है रवि? मेरे ऑफिस में एक आईबी का ऑफिसर मौजूद है। परेश नाथ? हाँ, उसका जबड़ा सूजा हुआ है और वो उससे मिलने के लिए मरा जा रहा है जिसने उसके साथ ये हरकत की है। सुनो रवि, मुझे कुछ मत सुनाओ। इंटेलिजेंस ब्यूरो के ऑफिसर ऑन ड्यूटी पर हाथ उठाकर तुमने अपनी बला ली है। तुम्हें सालों तक जेल में सड़ना पड़ सकता है। अजय ने गहरी सांस ली। ठीक है, वो क्या चाहता है मैं उससे माफी मांगूं? माफी में कोई दिलचस्पी उसकी नहीं लगती। तो क्या वो मुझे सूली पर चढ़ाएगा? वो तुमसे मेघराज सक्सेना के बारे में बातें करना चाहता है। मुझे कोई ऐतराज नहीं है। ठीक है, हम लोग तुम्हारे पास आ रहे हैं। शुक्रिया रवि। वो रिसीवर यथास्थान रखकर वापस ड्राइंग रूम में आ गया। उसकी आंखों में कठोरतापूर्ण चमक थी। खड़ी हो जाओ, वो कुर्सी में पसरी मोना से बोला। मोना धीरे धीरे उठकर खड़ी हो गई। उसकी गर्दन झुकी हुई थी। वो अजय से निगाहें नहीं मिला रही थी। अजय की मदद हासिल करने के लिए अपने तौर पर पूरी कोशिश वो कर चुकी थी और जान गई थी कि उसकी कोशिश कामयाब नहीं हो सकी थी। यहाँ कुछ पुलिस ऑफिसर आने वाले हैं, अजय जल्दी जल्दी बोला। तुम बेडरूम में जाकर छुप जाओ, पलंग के नीचे या अलमारी में, लेकिन जरा भी आहट नहीं हो। मैं नहीं चाहता कि तुम्हारी यहाँ मौजूदगी के बारे में उनमें से कोई शक भी कर सके। उन लोगों के चले जाने के बाद मैं तुमसे बातें करूंगा। लगता है उनसे बातें करने के बाद तुमसे भी काफी पूछताछ करनी पड़ेगी।
अजय एक तरफ हट गया। मोना एक पल के लिए हिचकिचाई, फिर अपना हैंडबैग उठाकर उसके बगल से गुजरी और फिर गर्दन घुमाकर उसने कुछ कहने के लिए मुंह खोला, लेकिन अजय के कठोर चेहरे पर निगाह पड़ते ही उसने अपने होंठ भींच लिए और बेडरूम में जाकर दरवाजा बंद कर लिया। मोना ने मुगल रेस्टोरेंट से अपने जाने और बात की जो बातें सुनाई थी उन पर गौर करते हुए अजय के चेहरे पर विचारपूर्ण भाव उत्पन्न हो गए। मोटे तौर पर उन बातों से एक ही नतीजा निकलता था, नीलम किसी भारी मुसीबत में फंस गई लगती थी। हालांकि वो यकीनी तौर पर नहीं कह सकता था कि उसका वो नतीजा सही था, क्योंकि इस बात की निश्चित जानकारी उसे नहीं थी कि रघु और मोना का टैक्सी में पीछा करने वाली नीलम ही थी। लेकिन तमाम बातों को मद्देनजर रखते हुए सिर्फ ये अनुमान तर्कसंगत प्रतीत होता था। अगर उस टैक्सी में वाकई नीलम ही थी तो भी ऐसा कोई ठोस सबूत सामने नहीं आया था कि कार से उतरकर जब रघु पीछा करने वाले का पता लगाने चला गया था तो नीलम उसके हाथ पड़ ही गई थी, क्योंकि बकौल मोना वो नहीं जानती थी कि उसके भाग आने के बाद क्या हुआ था। नीलम खतरे में थी। इसका इकलौता स्पष्ट संकेत यही था कि वो ना तो वापस लौटी थी और ना ही उसने फोन किया था। उसका सीधा सा मतलब था कि इनमें से कोई भी काम कर सक पाने की हालत में वो नहीं थी और इससे एक ही निष्कर्ष पर पहुंचा जा सकता था। सुनसान सड़क पर रघु ने नीलम को पकड़ लिया था। नीलम की टैक्सी का ड्राइवर भी शायद उन लोगों से मिला हुआ था। मोना ने जिस ढंग से वाकया बयान किया था उससे जाहिर था कि टैक्सी ड्राइवर ने जरा भी एहतियात पीछा करने में नहीं बरती थी। इससे लगता था कि उसकी भी मिली भगत रही होगी। आमतौर पर किसी भी तजुर्बेकार और समझदार ड्राइवर से ये अपेक्षा नहीं की जा सकती कि जिस पार्टी का पीछा वो कर रहा है उसके रुकने के बाद उसके पीछे ही वो भी रुक जाएगा, और वो भी सुनसान सड़क पर। उस सबसे एक ही तर्कपूर्ण नतीजा निकला था। नीलम उस गिरोह के हाथों में थी जो मेघराज सक्सेना के रेलवे क्लॉक रूम रसीद के टुकड़े को हासिल करना चाहता था। अजय के दिमाग में ये नतीजा इस ढंग से गड़कर रह गया कि चाहकर भी इसे अपने दिमाग से वो नहीं निकाल पाया। अजय को अचानक वो नजारा याद आ गया जब कुर्सी पर बंधी बैठी नीलम का गाउन रघु हटा रहा था। उस वक्त उसकी आंखों में वासना की भूख थी। वो घड़ी तो टल गई थी, लेकिन अब जबकि नीलम पूरी तरह उसके कब्जे में थी।
अजय के समस्त शरीर से गुस्से की ज़बरदस्त लहर गुजर गई। उसके हाथ मुट्ठियों की शक्ल में भिंच गए और वो ज़ोर से उन्हें कुर्सी के बाजुओं पर पटकने लगा। अगर नीलम वाकई रघु और जय के कब्जे में थी तो भगवान ही उसकी रक्षा कर सकता था। अजय को यह सोचकर खुद पर ताव आने लगा कि मेघराज की लाश से मिले कागज़ के उस टुकड़े को उसने बदमाशों को देने से क्यों इनकार कर दिया था। बदमाशों को पूरा यकीन था कि कागज़ का वो टुकड़ा उसी के पास था और इस बात का स्पष्ट संकेत भी उन्होंने दिया था कि उसे वे लोग हासिल करके ही रहेंगे। वो ही क्यों कागज़ के उस टुकड़े से चिपका हुआ था? अगर उसने वो उनको दे दिया होता। नहीं, अचानक उसके कंठ से गुर्राहटपूर्ण आवाज़ निकली। उसे झुका पाना नामुमकिन था। उसने गिलास खाली करके फ्रेश ड्रिंक बना लिया। नहीं, वो कभी नहीं झुकेगा। वो अजय कुमार था। पेशे से प्रेस रिपोर्टर, शौक से जासूस और फितरत से खुराफाती। उसके पास ना तो सूझबूझ की कमी थी और ना ही हौसले की। इतना सख्त जन भी वो था कि उससे टकराने वालों को हमेशा मुँह की खानी पड़ी थी। हालात चाहे कितने भी खतरनाक रहे, वो ना तो कभी घबराया था और ना ही निराश हुआ था। इसलिए आखिर में हमेशा बाजी उसी के हाथ रही थी। ये ठीक था कि नीलम की सलामती के लिए वो फिक्रमंद था, लेकिन नीलम भी कोई बच्ची या अनाड़ी नहीं थी। वो प्रेस रिपोर्टर थी, हौसले की कमी भी उसमें नहीं थी। इस किस्म के हालात का तजुर्बा उसे था। वो अपनी हिफाजत खुद कर सकती थी। अगर उन लोगों के कब्जे में नीलम थी तो उसके पास भी उनकी वो चीज़ थी जिसे हासिल करने के लिए वो मरे जा रहे थे। इस लिहाज से तो बाजी बराबर थी। लेकिन अपनी जगह ये बात भी सही थी कि उसने नीलम को एक ऐसे कागज़ के टुकड़े की खातिर दाव पर लगा दिया था, जिसकी अहमियत दूसरों के लिए चाहे जो भी हो, उसके अपने या नीलम के लिए कुछ नहीं थी। इतना ही नहीं, कागज़ के उस टुकड़े की खातिर वो न सिर्फ़ स्थानीय पुलिस बल्कि आईबी तक से भी पंगा ले बैठा था। हर जगह उसने बुरी तरह अपनी गर्दन फंसा दी थी। वजह थी उसका खुराफाती दिमाग, जिसके कारण उसे उस कागज़ से किसी बड़े ही मोटे चक्कर की बू आ रही थी। और दूसरे, उसे ये बात कतई पसंद नहीं आई थी कि उससे मिलने के लिए आ रहे किसी आदमी को रास्ते में ही शूट कर दिया जाए। इसे वो अपनी तौहीन समझ रहा था। जहाँ तक मेघराज की मौत का सवाल था, उससे कोई फ़र्क उसे नहीं पड़ा था। ये ठीक था कि आठ साल पहले मेघराज उसके परिचितों में से एक था, लेकिन उसका दोस्त वो कभी नहीं रहा था। इसलिए उससे किसी किस्म की हमदर्दी या उसकी मौत पर अफसोस उसे नहीं था। अलबत्ता इस बात का अफसोस उसे ज़रूर था कि उस दो टके के घटिया आदमी की वजह से नीलम मुसीबत में जा फंसी थी।
अजय ने अपना ड्रिंक खत्म किया और इन विचारों को अपने दिमाग से झटकने की कोशिश में कुर्सी से उठकर चहलकदमी करने लगा। बेडरूम के बंद दरवाजे के सामने पहुंचकर वो रुका। उसने गौर से सुनने की कोशिश की, फिर अचानक दरवाजा खोल दिया, ये देखने के लिए कि उसकी हिदायतों पर अमल करते हुए मोना ने खुद को सही ढंग से छुपा लिया है या नहीं। अंदर अंधेरा था। लाइट ऑन करते ही उसे बिस्तर पर कंबल के नीचे एक मानवाकृति विपरीत दिशा में करवट लिए फैली दिखाई दी। उसके जबड़े भिंच गए। लंबे लंबे डग भरता हुआ वो पलंग के पास पहुंचा। तुम्हारी इस हरकत का मतलब जान सकता हूं? उसने क्रोधित स्वर में पूछा। मोना ने धीरे से करवट बदली और मादक निगाहों से उसे देखा। मुझे यही आइडिया जोरदार लगा, वो चहकती हुई बोली। मैं करवट लिए इस ढंग से कंबल ताने रहूंगी कि सिर्फ बाल ही नजर आएंगे। तुम उन लोगों से कह सकते हो कि तुम्हारी बीवी के सर में दर्द है, इसलिए वो चुपचाप बिस्तर में पड़ी है। अगर वे शरीफ आदमी होंगे तो पलंग से दूर ही रहेंगे। वैसे मेरा ख्याल है बेडरूम के अंदर वे लोग नहीं आएंगे। क्यों? पलंग के पायते वाले सिर के पास खड़े अजय ने देखा। मोना ने अपने कपड़े लापरवाही से कुर्सी की पुश्त पर डाल दिए थे और उसके सैंडल पलंग के नीचे रखे थे। अजय क्रोधपूर्वक नजरों से उसे घूर रहा था। तुम्हारा ये आइडिया निहायत बेहुदा है, वो कड़े स्वर में बोला। अगर मेरे पास वक्त होता तो मैं बिस्तर से खींचकर तुम्हारी नंगी दुम पर ठोक कर मारकर तुम्हें बाहर निकाल देता। मोना मुस्कुराई। मैं नंगी नहीं हूं, लो देखो, उसने कहा और अपने जिस्म के ऊपर भाग से कंबल नीचे खिसका दिया। वो नीलम का एक पारदर्शी रेशमी नाइट गाउन पहने थी। अजय को और ज्यादा ताव आ गया। मेरा विचार था कि इस हालत में तुम मुझे ज्यादा पसंद करोगे, मोना आमंत्रण पूर्वक बोली। तुम चाहते थे ना कि पीटर से छुटकारा दिलाने में तुम्हारी मदद पाने की वजह पेश करूं? वजह की शक्ल में मैं खुद तुम्हारे सामने बिछी हुई हूं। आओ। शट अप, अजय गुर्राकर बोला। मैंने तुमसे बिस्तर में घुसने के लिए नहीं बल्कि पलंग के नीचे छुपने के लिए कहा था। लेकिन मैं यहां ज्यादा आराम से हूं, मोना ने कहा। फिर अपनी सुडोल गोरी बाहें उठाकर अंगड़ाई लेने का अभिनय करते हुए पूछा, क्या मैं तुम्हें जरा भी पसंद नहीं हूं? जी चाहता है तुम्हारा गला दबा दूं, अजय भिन्नाकर बोला। क्या तुम्हारे भेजे में यह बात नहीं आती कि अगर उन्होंने इस हालत में तुम्हें यहां देख लिया तो?
तभी प्रवेश द्वार पर बाहर से दस्तक दी जाने की आवाज़ सुनकर अजय को खामोश हो जाना पड़ा। उसने आग्नेय नेत्रों से मोना को घूरते हुए चेतावनी दी। कंबल को ठीक से तान कर चुपचाप पड़ी रहना। वो लपक कर बाहर निकला और बेडरूम का दरवाज़ा मजबूती से बंद करके प्रवेश की ओर बढ़ गया। दरवाज़ा खोलते हुए वो जबरन मुस्कुराकर बोला, आओ रवि। लेकिन दरवाजे से जो आदमी भीतर दाखिल हुआ, उसे पहचानते ही अजय की मुस्कुराहट गायब हो गई। आगंतुक पीटर डिसूजा था। वो दाएँ हाथ में पिस्तौल ताने था। उसके होंठ गुर्राहटपूर्ण मुद्रा में खींचे हुए थे। पीटर ने पलकें झपकाते हुए अजय को देखा। फिर उसके चेहरे पर अविश्वासपूर्ण भाव उत्पन्न हो गए। मानो उसे अजय के यहाँ मिलने की कतई उम्मीद नहीं थी। तो ये तुम ही हो, वह बड़बड़ाता सा बोला। उस वक्त तुमने मोना के बारे में जो कहा था, वो सब झूठ था। असलियत ये थी कि तुम इस तरह अपनी वहाँ मौजूदगी की असल वजह को छुपाना चाहते थे। उसने पिस्तौल की नाक से अजय को टोहोका लगाया था। हाथ ऊपर करके धीरे धीरे पीछे घूमो, मैं तुम्हारी तलाशी लेना चाहता हूँ। अजय आदेश पालन के लिए विवश था। वो अपने हाथ ऊपर उठाकर उसकी ओर पीट करके खड़ा हो गया। पीटर जेब थपथपाकर उसकी तलाशी लेने लगा। मोना के बारे में मैंने झूठ बोला था। अजय ने उसे बातों में उलझाने के इरादे से पूछा, इससे क्या मतलब है तुम्हारा? यही कि मोना के फ्लैट में तुम इरादतन उससे मिलने गए थे। मुझे समझ जाना चाहिए था कि तुम वही अखबारची हो। ठीक है, मेरी तसल्ली हो गई। तुम्हारे पास कोई हथियार नहीं है। अब तुम चुपचाप इसी तरह आगे बढ़ो। खबरदार, कोई चालाकी मत करना, वरना मैं बेहिचक शूट कर दूँगा। अजय ने पुनः आदेश पालन किया। पीटर एड़ी का ठोकर से दरवाज़ा बंद करके उसके पीछे बढ़ गया। कमरे के बीच में पहुंचकर अजय उसकी ओर पलट कर मुस्कुराया। मैं मानता हूँ, वो बोला, मोना के बारे में मैंने झूठ बोला था, लेकिन इससे फ़र्क क्या पड़ता है? जब तुम वहाँ मेरे सर पर आ चढ़े थे तो कोई कहानी तो मैंने गढ़नी ही थी। क्या तुम्हें जलन हो रही है मुझसे? इसे छोड़ो, ये बताओ मेघराज का हिस्सा कहाँ रखा है? अजय उसका आशय समझ गया, लेकिन जानबूझकर अनजान बनते हुए पूछा, मेघराज का हिस्सा किस चीज़ का? मुझे चक्कर देने की कोशिश मत करो, मैं जानता हूँ वो तुम्हारे पास ही है। मैं ये भी जानता हूँ मुश्किल से पंद्रह मिनट पहले तक वो यहीं इसी कमरे में था, वो अभी यहीं होना चाहिए।
अजय को उसकी पंद्रह मिनट वाली बात बड़ी अजीब लगी, लेकिन इस बारे में ज्यादा कुछ वो नहीं सोच सका। अचानक बेडरूम की दिशा से सरसराहट से सुनकर वो और पीटर उधर ही देखने पर विवश हो गए थे। पीटर के चेहरे पर हैरानगी भरे भाव थे और वो मुंह बाएं ताक रहा था। बेडरूम के खुले दरवाजे में मात्र एक पारदर्शी गाउन पहने मोना खड़ी थी। उसके बाल बिखरे हुए थे, दाईं बां साइड से सटी नीचे लटक रही थी। हाथ गाउन के कपड़े में कुछ इस ढंग से लिपटा हुआ था कि नजर नहीं आ रहा था। मुट्ठी की शक्ल में भिजा उसका बायां हाथ मुंह से सटा हुआ था। चेहरा कागज की भांति सफेद था और आंखें आतंक से फटी जा रही थी। पीटर, वो फंसी सी आवाज में बोली। अजय समझ नहीं पा रहा था। अपनी पत्नी की वहां सर्वथा अनपेक्षित मौजूदगी से पीटर ज्यादा हैरान था या फिर पीटर के अचानक आ पहुंचने से मोना ज्यादा भयभीत थी। मेरी बात सुनो, वो बोला। लेकिन मोना और पीटर में से किसी ने भी उसकी तरफ ध्यान नहीं दिया। दोनों अपलक एक दूसरे को ही देखते जा रहे थे। सहसा पीटर का चेहरा गुस्से से तमतमा गया। आंखों से नफरत की चिंगारियां सी छूटने लगी। इसका मतलब वो झूठ नहीं था। वो एक एक शब्द पर जोर देता हुआ बोला, मनगढ़ंत कहानी नहीं थी। और मोना की ओर बढ़ा। उसका दायां हाथ नीचे लटका हुआ और उसमें थमी पिस्तौल का रुख फर्श की ओर था। मोना का शरीर अचानक एकदम सीधा तन गया। गाउन की ओर से निकलकर उसका दायां हाथ ऊपर उठा। उसमें दबी छोटी सी रिवॉल्वर से एक शोला निकला और फायल की हल्की सी आवाज कमरे में घुटकर रह गई। रिवॉल्वर से निकली छोटी सी गोली सीधी पीटर के खुले मुंह में जा घुसी। वो झटका सा खाता नजर आया और उसने मुंह बंद करने की कोशिश करनी चाहिए, लेकिन कामयाब नहीं हो सका। अलबत्ता इस प्रयास में उसके चेहरे पर पीड़ा मिश्रित निरा, निराशा के गहन भाव उत्पन्न हो गए थे। तभी मोना ने दूसरा फायर कर दिया। पीटर के माथे पर लाल धब्बा सा प्रकट हुआ। वो खड़ा नहीं रह सका। उसका जिस्म एक बार आगे पीछे लहराया, फिर नीचे गिरकर फैल गया। माथे में बने सुराख से खून की तेज धार से फूट पड़ी थी। इस बीच मोना तीसरी बार भी ट्रिगर खींच चुकी थी, लेकिन रिवॉल्वर से गोली निकलने की बजाय हैमर खाली सिलेंडर से टकराकर रह गया। अब तक स्तब्ध से खड़े अजय की चेतना को जोरदार झटका सा लगा। वो एक ही छलांग में मोना के सर पर जा पहुंचा और छोटी सी बैरल को पकड़कर रिवॉल्वर उसके हाथ से खींच लिया। मोना ने जरा भी प्रतिरोध नहीं किया। वो अभी तक सीधी तनी खड़ी थी। वो अपलक शून्य कहीं तख्ती सी प्रतीत हो रही थी। उसकी आंखें किसी नींद में चलने वाले व्यक्ति की भांति फैली हुई थी। अजय ने रिवॉल्वर फर्श पर फेंक कर उसे जोर से बेडरूम में धकेल दिया, फिर पलटकर पीटर की ओर देखा।
नीचे पड़ा फरार मुलजिम मर चुका था। पिस्तौल अभी भी उसके हाथ में थमी हुई थी और उसकी मुर्दा आंखों से निराशा और नफरत के मिले जुले भाव झांकते से प्रतीत हो रहे थे। मोना दौड़ती हुई बेडरूम से निकली और अजय से लिपट गई। अजय ने उसे बलपूर्वक स्वयं से अलग किया तो वो जोर से सिसकने लगी। मुझे ये करना पड़ा। हे भगवान, वो मर गया ना? ऐसा करना जरूरी था, वरना उसने हम दोनों को मार डालना था। अजय ने उसके कंधे पकड़कर जोर से उसे झिंझोड़ा, फिर उसके गाल पर एक जोरदार तमाचा जड़ दिया। मोना का प्रलाप तुरंत रुक गया। उसकी आंखें सिकुड़ गई और वो किसी भयभीत जानवर की भांति अजय को देखने लगी। होश में आओ, अजय दांत पीसता हुआ बोला, पुलिस किसी भी क्षण यहां पहुंच सकती है। इसे यहां से हटाने का वक्त हमारे पास नहीं है। आने दो पुलिस को, मुझे कोई परवाह नहीं है। मैं साफ कह दूंगी कि इसे मैंने शूट किया था, सेल्फ डिफेंस में। वे खुद भी देख सकते हैं कि ये एक हथियार बंद है। तुमने भी इसे पिस्तौल लिए मेरी ओर आते देखा था। तुम कसम खाकर कह सकते हो कि ये हम दोनों की जान लेने वाला था। बहुत खूब, wonderful, good idea, self defence, Ajay कड़वाहट भरे लहजे में बोला। कल के अखबारों में मुख्य पृष्ठ पर मोटी मोटी सुर्खियों में छपा होगा, रंगे हाथों पकड़ी जाने पर बदकार पत्नी ने अपने पति को मार डाला। तुम सिर्फ नाइट गाउन में हो, भगवान के लिए तुम चुपचाप अंदर ही क्यों नहीं पड़ी रही थी? मैंने पीटर की आवाज पहचान ली थी। मैं समझ गई कि वो मेरा पीछा करता हुआ यहां तक आ पहुंचा था। मैं तुम्हें बचाने की कोशिश कर रही थी, मोना ने कहा। वो कांप रही थी। वो पुनः अजय का सहारा लेकर उससे सट गई। तुम फिक्र मत करो, मैं पुलिस को बता दूंगी। तुम उन्हें कुछ नहीं बताओगी, अजय कुपित स्वर में बोला। जो बताना है मैं खुद बता दूंगा, तुम अंदर छुपे ही रहना। वो उसे धकेल कर वापस बेडरूम में ले गया और दरवाजे के पास दीवार में बनी कपड़ों की अलमारी के सामने ले जाकर बोला, अंदर खड़ी हो जाओ और दरवाजा बंद कर लो। तुम्हें अपने सिर पर इल्जाम लेने की जरूरत नहीं है, मोना प्रतिवाद करती हुई जोर से बोली। मैं कबूल कर लूंगी कि। तभी प्रवेश द्वार पर दस्तक दी जाने की आवाज सुनाई दी। शट अप, अजय धीमे मगर कड़े स्वर में बोला और अलमारी खोलकर मोना को अंदर लटकते कपड़ों में बीच धकेल दिया। अलमारी धीरे से बंद करके वो बाहर निकला और बेडरूम का दरवाजा भी बंद कर दिया।
प्रवेश द्वार पर दोबारा अपेक्षाकृत जोर से दस्तक दी गई। अजय नीचे झुका और फर्श पर पड़े 22 कैलिबर के रिवॉल्वर को ट्रिगर गार्ड से पकड़कर उठा लिया। फिर ट्रिगर गार्ड के सहारे उसे लापरवाही से उंगली में लटकाकर प्रवेश द्वार पर पहुंचा। दरवाजा खोलकर वो एक और हट गया। इंस्पेक्टर रविशंकर और परेश परेशनाथ भीतर दाखिल हुए। रविशंकर की निगाह पीटर की लाश पर पड़ी और वो ठिठक कर रुक गया। रविशंकर ने गौर से लाश को देखा, फिर अजय की ओर पलट गया। देख रहा हूं, अपने मुलाकाती से तुमने हमेशा के लिए छुटकारा पा लिया है। हाँ, अजय बड़ी नाखुशी के साथ बोला, और लाश उठवाने के लिए तुम सही वक्त पर पहुंचे हो। रविशंकर ने उसे घूरा, फिर परेश नाथ की ओर देखा। मेरा ख्याल है आप दोनों पहले भी मिल चुके हैं। जवाब में परेश नाथ ने अजय की ओर सहमति सूचक सिर हिला दिया। उसके जबड़े पर जहां अजय ने घूंसा मारा था, खासी सूजन नजर आ रही थी। इसके बावजूद उसके चेहरे पर योग्यता मिश्रित अधिकारपूर्ण भाव यथावत परिलक्षित हो रहे थे। लाश को देखकर उस पर सिर्फ इतनी प्रतिक्रिया हुई नजर आ रही थी कि उसकी आंखें विचारपूर्ण ढंग से सिकुड़ गई थी। क्या इस कांड ने तुम्हारी मुसीबतों में और ज्यादा इजाफा नहीं कर दिया है, अजय? रविशंकर ने पूछा। इससे पहले कि अजय जवाब में कुछ कहता, बाहर कॉरिडोर में दौड़कर आते कदमों की आहट सुनाई दी। फिर खुले दरवाजे से विमल भीतर आ गया। थंडर में ट्रेनी रिपोर्टर नौजवान विमल अजय का असिस्टेंट था। खुश मिजाज और होशियार विमल में वो तमाम खूबियां थी जो एक कामयाब रिपोर्टर में होनी जरूरी होती हैं। वो अजय की बेहद इज्जत करता था। अजय के खुराफाती बखेड़ों में भी कई बार वो उसके साथ रहा था। हालांकि अजय हमेशा अपने बखेड़ों से उसे दूर ही रखने की कोशिश किया करता था। विमल की जिद या और कोई चारा ना होने पर ही उसकी मदद वो लेता था। पिछले दो दिनों से विमल अपने किसी पर्सनल काम से बाहर गया हुआ था। मैं मुश्किल से आधा घंटा पहले वापस लौटा हूं बॉस, वो आदतन अजय को बॉस कहकर संबोधित करता हुआ बोला। शाम को निकलने वाले एक लोकल पेपर में आपके फ्लैट में हुई वारदात के बारे में पढ़ा तो सीधा दौड़ा चला आया। अचानक उसकी निगाह फर्श पर पड़ी और वो खामोश हो गया। फिर अजय को गौर से देखने के बाद चिंतित स्वर में बोला, एक और लाश और आपके हाथ में छोटी सी रिवॉल्वर, ये सब क्या है बॉस? अजय ने जवाब नहीं दिया। मोना की छोटी सी रिवॉल्वर ट्रिगर गार्ड से अभी तक उसकी उंगली में लटकी हुई थी। रविशंकर लाश के पास जाकर उसका मुआयना करने के बाद अजय से मुखातिब हुआ। मुझे उम्मीद है इस लाश के बारे में कोई दूसरी ऐसी कहानी तुम नहीं सुनाओगे कि ये आदमी भी लड़खड़ाता हुआ भीतर आया और नीचे गिरकर दम तोड़ दिया।
नहीं रवि, हमेशा की तरह मैं तुम्हें सच्चाई ही बताऊंगा, अजय गंभीरता पूर्वक बोला। ये वो रिवॉल्वर है जिससे ये मारा गया था। मैं समझता हूं उस वक्त तुम भी इस इमारत में ही होंगे और फायरों की आवाज भी तुमने सुनी होगी। इसने मुझे इसके लिए मजबूर कर दिया था। तुम्हारे आने तक मैंने इसे टालने की कोशिश भी की थी, लेकिन इसके हाथ में मौजूद उस पिस्तौल से तुम समझ सकते हो कि अपनी जान बचाने के लिए मजबूरन मुझे इसकी जान लेनी पड़ी। रविशंकर गहरी सांस लेकर लाश से पीछे हट गया। उसने हाथ बढ़ाकर अजय से छोटी सी रिवॉल्वर ले ली। दो इंच लंबी बैरल वाली उस रिवॉल्वर को बैरल से ही पकड़े वो विचार पूर्वक देख रहा था। ये बाईस कैलिबर की है अजय, वो उलझन भरे स्वर में बोला। तुम्हें कहां से मिली? इतने छोटे बोर की रिवॉल्वर हमारे देश में तो कभी बनी नहीं। विदेशों में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद ही ये बननी बंद हो गई थी। ये नीलम की है, अजय बड़ी सफाई से झूठ का सहारा लेकर बोला। बकौल नीलम, उसके खानदान में उसकी परदादी के जमाने से ये मौजूद है। खैर, ये चाहे जितनी पुरानी हो, आज मेरी जान तो इसने बचा ही दी। अगर ये रिवॉल्वर यहाँ मौजूद नहीं होती तो इस वक्त यहाँ फर्श पर मेरी लाश पड़ी मिलनी थी तुम्हें। रविशंकर ने बड़ी एहतियात से रिवॉल्वर को रुमाल में लपेटकर, ताकि उस पर मौजूद उंगलियों के निशान मिटने ना पाए, जेब में डाल लिया। अजय हंसा। तुमने रंगे हाथों मुझे पकड़ा है रवि, मैं इनकार नहीं करूंगा कि इसे मैंने शूट किया था। एक ही दिन में ये दूसरा कांड है, रविशंकर बोला। खैर अब तुम शुरू हो जाओ। एक ही दिन में दूसरा कांड से क्या मतलब है तुम्हारा? अजय ने तीव्र स्वर में पूछा। तुम अच्छी तरह जानते हो कि मेरे फ्लैट में पहुंचते ही मेघराज सक्सेना ने दम तोड़ दिया था। रविशंकर एक कुर्सी में बैठ गया। अगर यही हालत रही, वो अजय के प्रति वाद की ओर ध्यान न देकर बोला, तो एक एम्बुलेंस को सिर्फ इस काम पर छोड़ना पड़ेगा कि वो तुम्हारे और नीलम के फ्लैटों से लाशें लेकर मोर्ग में पहुंचाती रहे। फिर अचानक पूछा, नीलम नजर नहीं आ रही, कहाँ है वो? पता नहीं, अजय ने जवाब दिया। तो फिर तुम यहां उसके फ्लैट में क्या कर रहे हो? उसका इंतजार। और तुम्हें नहीं मालूम कि वो कहाँ गई है? नहीं, मैंने तुम्हें फोन पर बताया था कि उसका मेरे साथ झगड़ा हो गया था, बस उसके बाद से वो न जाने कहाँ चली गई है। रविशंकर ने बहस नहीं की, लेकिन उसके चेहरे पर व्याप्त भावों से जाहिर था कि अजय की बात पर यकीन उसे नहीं आया था।
अजय मन ही मन हैरान था कि भड़कने और उसे धमकी देने की बजाय रविशंकर उसके साथ इतनी नरमी से क्यों पेश आ रहा था। उसने परेशनाथ की ओर देखा। वो अपनी दोनों बाहों को परस्पर छाती पर बांधे उसी तरह खड़ा था। उसकी आंखों में अजीब सी ऐसी चमक थी मानो वो सामने मौजूद हकीकत से बहुत दूर कहीं दूसरे ही विचारों में खोया हुआ था। फ्लैट में दाखिल होने के बाद वो ना तो अपनी जगह से हिला था और ना ही कुछ बोला था। मिस्टर परेशनाथ, अजय बोला, मेघराज के होटल के कमरे में जो हुआ उसके लिए मैं शर्मिंदा हूं। अगर आपने मुझे पहले ही अपना परिचय दे दिया होता तो। मैं समझता हूं तुम जल्दी ही होश में आ जाने वाले आदमी हो अजय, परेशनाथ शांत स्वर में बेतकल्लुफी से बोला। मैं उस वक्त को भुला चुका हूं, तुमसे कोई शिकायत मुझे नहीं है। कमाल है, अजय जानबूझकर तारीफी लहजे में बोला। मैं नहीं जानता था कि आप इतने अच्छे आदमी हैं। फिर रविशंकर की बगल में बैठते हुए पूछा, क्या बाकी रात इसी तरह काली करनी है? इससे पहले कि हम कोई और बात शुरू करें, तुम इस आदमी की मौत के बारे में बताओ, रविशंकर बोला, ताकि मैं तय कर सकूं कि तुम्हारे खिलाफ क्या चार्जेस बनते हैं। चार्जेस? अजय गुर्राता हुआ सा बोला, अगर जेल से भागा हुआ कोई फरार मुलजिम किसी के घर में जबरन घुसकर उस पर पिस्तौल तान देता है तो क्या उस मकान मालिक को अपना बचाव करने का भी अधिकार नहीं है? रविशंकर ने भौहें चढ़ाई। फरार मुलजिम? हाँ, इस आदमी का नाम पीटर डिसूजा था, अजय लाश की ओर संकेत करता हुआ बोला। ये हाल ही में विशालगढ़ जेल से भागा था। इसके बारे में इससे ज्यादा कुछ मैं नहीं जानता। उसके लहजे में कड़वाहट आ गई। ये जबरदस्ती यहां घुस आया और मुझ पर उस किसी चीज को देने के लिए दबाव डालने लगा जिसके बारे में यह समझने लगता था कि मैंने आज मेघराज सक्सेना से ली थी। जब मैंने इससे कहा कि ना तो मेघराज की कोई चीज मेरे पास है और ना ही ऐसी किसी चीज के बारे में मैं कुछ जानता हूं, तो इसने पिस्तौल निकाल ली और मुझे धमकी देने लगा। उसने कनखियों से परेशनाथ की ओर देखा, लेकिन मेरी किस्मत अच्छी थी कि मैं बच गया और इसे अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। ये आदमी फरार मुलजिम था क्या? तुमने पहले ही क्यों नहीं बता दिया? रविशंकर ने कहा। मैं समझता हूं उसकी मौत के लिए तुम्हें जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता। परेशनाथ ने उन दोनों की ओर देखा। मैं अजय की इस बात की पुष्टि करता हूं, वो बोला। शांत होने के बावजूद उसके स्वर में अधिकार का पुट था। ये आदमी पीटर डिसूजा ही था और मुझे उम्मीद थी कि जब हम मेघराज का यहाँ पता लगा लेंगे उसके बाद ही ये विराटनगर पहुंचेगा।
वो आगे बढ़ा और लाश के पास जाकर घुटनों के बल बैठ गया। उसने पीटर के कोट के बटन खोले और सिले सिलेवार उसकी तमाम जेबों की तलाशी लेने लगा। शेष तीनों आदमी खामोशी से उसे देखते रहे। परेशनाथ ने जितनी बारीकी और जिस ढंग से तलाशी ली, उससे अजय और रविशंकर को मानना पड़ा कि वो इस काम में माहिर था। परेशनाथ ने लाश को पेट के बल उलट दिया और ये काम उसने यूं किया था मानो आदमी की लाश की बजाय किसी पुतले को उलट रहा था। फिर वो बड़ी बारीकी के साथ कोट के अस्तर का निरीक्षण करने लगा। उसने लाश के इंच इंच भाग को अच्छी तरह टटोला। उसकी पैंट के पेट के इर्द गिर्द कसे हिस्से के भीतरी भाग को चेक किया। अंत में उसने लाश के जूते उतारकर उनके भीतरी भाग और तले की भी जांच की। तलाशी का काम बारीकी से खत्म करने के बाद उसने गर्दन घुमाई, भौहें सिकोड़कर अजय को देखा और बड़े ही चिंतित स्वर में पूछा, हम लोगों के यहाँ आने से पहले क्या तुमने इसकी जेब से कोई चीज निकाली थी? अजय को ताव आ गया। आप लोगों ने मुझे समझ क्या रखा है? उसने पूछा। पहले मुझ पर मेघराज के पास से कुछ चुराने का इल्जाम लगाया गया और अब वही इल्जाम पीटर के बारे में लगाया जा रहा है। मैं पूछता हूँ, आखिर क्या चीज गुम हो गई है? परेशनाथ उठकर खड़ा हो गया। अजय के सवाल का जवाब ना देकर उसके बगल में बैठे विमल की ओर संकेत करके रविशंकर से पूछा, ये साहब कौन है? रविशंकर उसका आशय समझ गया। उसका परिचय कराने के बाद बोला, आप जो कहना चाहते हैं शौक से कह सकते हैं। परेशनाथ ने खोजपूर्ण निगाहों से विमल को घूरा, चंद पल कुछ सोचा, फिर हिचकिचाता सा बोला, अजय इस मामले में शुरू से ही इन्वॉल्व रहा है, इसलिए इसके सामने और इससे बातें करना तो मजबूरी है, लेकिन मामले की नजाकत को ध्यान में रखते हुए सीक्रेसी बेहद जरूरी है, लिहाजा किसी और को आप विमल पर पूरी तरह भरोसा कर सकते हैं, रविशंकर आश्वासन देता हुआ बोला। विमल एक अच्छा आदमी और येलो जर्नलिज्म से दूर एक जिम्मेदार रिपोर्टर है। ठीक है इंस्पेक्टर, परेशनाथ संक्षिप्त मौन के बाद अनिच्छापूर्वक बोला, अगर आप कहते हैं तो मान लेता हूं। वो उन तीनों के सामने बैठ गया और जेब से एक लंबा सा पतला सिगार निकाल लिया। ये एक बड़ी लंबी और पेचीदा कहानी है और इसमें अभी भी कई मुद्दे ऐसे हैं जिनके बारे में ज्यादा जानकारी मुझे नहीं है। उसे सिगार सुलगाने के लिए रुकता देखकर रविशंकर ने चारों ओर निगाहें दौड़ाई, फिर उठकर खड़ा हो गया और बेडरूम की ओर बढ़ता हुआ बोला, टेलीफोन अंदर है ना अजय?
अजय मन ही मन बुरी तरह चौंका, लेकिन प्रगट में स्वयं को सामान्य बनाए रखने की कोशिश करते हुए भारी आवाज में बोला, हाँ। और फिर उस स्थिति की कल्पना करने लगा जो रविशंकर द्वारा अंदर मोना को देखने के बाद उत्पन्न होनी थी। उसने बेचैनी से पहलू बदलते हुए आंखें बंद कर बेडरूम का दरवाजा खुलने और लाइट स्विच ऑन हो जाने की आवाजें सुनी और फिर किसी भी क्षण रविशंकर द्वारा पुकारे जाने का व्याकुलता पूर्वक इंतजार करने लगा। लेकिन रविशंकर द्वारा पुकारे जाने की बजाय टेलीफोन का डायल घूमने की आवाज सुनकर उसे ताज्जुब हुआ। उसने आंखें खोली और उठकर खड़ा हो गया। वो बेडरूम में पहुंचा। आशा के विपरीत मोना को पलंग पर ना पाकर उसने राहत की गहरी सांस ली। कपड़ों की अलमारी के मुश्किल से इंच भर खुले दरवाजे से जाहिर था कि इस बार उसकी हिदायत पर अमल करते हुए मोना ने छुपे रहना ही बेहतर समझा था। रविशंकर ने पीटर की लाश उठवाने के लिए एम्बुलेंस भिजवाने का आदेश देकर संबंध विच्छेद कर दिया। दोनों बेडरूम से बाहर आ गए। अजय ने इस दफा दरवाजा बंद नहीं किया। दोनों पुनः कुर्सियों पर बैठ गए। परेशनाथ ने सिगार का गहरा कश लेकर ढेर सारा धुआं उगला। इन दिनों हमारे मुल्क की अंदरूनी हालत आप लोगों से छिपी हुई नहीं है। वो बारी बारी से उन तीनों पर निगाहें डालने के बाद बोला, विभिन्न प्रांतों में बढ़ते जा रहे आतंकवाद, बड़े पैमाने पर हो रही ड्रग स्मगलिंग वगैरह की वारदातों के अलावा पड़ोसी देशों द्वारा स्पाइंग की भी घटनाएं सामने आई हैं। पाकिस्तान और उसके हिमायती अमेरिका द्वारा हमारे देश को हर लिहाज से कमजोर बनाने की हर मुमकिन कोशिश की जा रही है। इंटेलिजेंस ब्यूरो के लिए ये बड़ी भारी चुनौती है। हम डटकर इसका मुकाबला कर रहे हैं और कई स्पाई चक्रों को नष्ट करने और यहाँ मौजूद विदेशी एजेंटों का पता लगाने का हमारा मिशन काफी हद तक कामयाब रहा है। उसका स्वर शांत एवं प्रभावपूर्ण था। ये सब मैं सिर्फ इसलिए बता रहा हूं ताकि आप लोग मौजूदा हालात को, जिसमें मेघराज सक्सेना और पीटर डिसूजा इन्वॉल्व थे, सही ढंग से समझ सकें और मामले की नजाकत को समझते हुए इस बात का अंदाजा लगा सकें कि अगर मैं कामयाब नहीं होता हूं तो देश का कितना भारी अहित हो सकता है। परेशनाथ उन तीनों से परे दीवार को ताक रहा था और उसके चेहरे पर व्याप्त भावों से जाहिर था कि वो गहरी सोच में डूबा हुआ था। उसने सिगार का कश लिया, फिर सिगार के सुलगते हुए सिरे को देखता हुआ बोला, करीब दो महीने पहले दिल्ली में हमारे एक उच्चाधिकारी के ऑफिस से उसका ब्रीफकेस चोरी चला गया था। चोरी इतने चमत्कारिक तरीके से की गई थी कि चोर की गंध मिलना तो दूर रहा, ये तक समझ में नहीं आ सका कि चोरी ठीक किस वक्त और किस ढंग से की गई थी।
उस ब्रीफ केस में जो चीज थी, उसकी अहमियत को मद्देनजर रखते हुए इस मामले को गोपनीय रखना निहायत जरूरी था। यहाँ तक कि हमारे विभाग में भी चंद एक बड़े अफसरों के अलावा किसी को भी इसकी जानकारी नहीं है। उस ब्रीफ केस में क्या था? अजय ने पूछा। काले रंग की एक बड़ी सी टेबल डायरी। अजय बुरी तरह चौंका। मेघराज सक्सेना ने भी मरने से पहले काली डायरी का जिक्र किया था। हालांकि उसकी मौत के साथ ही घटना चक्र तेजी से घूमने लगा था और इस सिलसिले में अब तक और तो बहुत कुछ हो चुका था, लेकिन काली डायरी का दोबारा कोई जिक्र सामने नहीं आया था, इसलिए अजय का चौंक उठना स्वाभाविक ही था। काली डायरी स्वयं को सामान्य बनाए रखने का भरसक प्रयत्न करते हुए पूछा, उसमें ऐसी क्या खास बात थी? परेशनाथ ने गौर से उसे देखा। सॉरी, इस बारे में ज्यादा जानकारी मुझे नहीं है, वो विचार पूर्वक बोला। फिर भी जितना मैं जानता हूँ मोटे तौर पर आप लोगों को बता सकता हूँ। परेशनाथ बोला, उस डायरी में उन तमाम विदेशी एजेंटों के नाम पते थे जो हमारी जानकारी में हमारे देश में मौजूद है। साथ ही हमारे अपने उन एजेंटों के नाम पते उसमें थे जो उन विदेशी एजेंटों की गतिविधियों पर निगाहें रखे हुए थे। और इन सबसे महत्वपूर्ण है उस डायरी में हमारी उस प्लान की तमाम डिटेल्स जो हमने विदेशी एजेंटों का सफाया करने के लिए बनाई थी और जिसे हम बड़े पैमाने पर एक साथ अमली जामा पहनाने वाले थे। अजय, विमल और रविशंकर ने गौर से एक एक लफ्ज सुना था और उनके चेहरों पर मौजूद भावों से जाहिर था कि समस्या की गंभीरता का बड़ा पूरा एहसास उन्हें हो गया था। दिन रात की कड़ी मेहनत, भाग दौड़ और गहरी छानबीन करने के बाद आखिरकार हम पता लगाने में कामयाब हो गए कि ब्रीफकेस चुराने का काम दो आदमियों ने अंजाम दिया था। परेशनाथ तनिक रुककर बोला, उनमें से एक था विशालगढ़ का प्राइवेट डिटेक्टिव मेघराज सक्सेना और दूसरा आदमी पीटर डिसूजा नाम का एक मामूली गैंगस्टर। ये दोनों ही आदमी गद्दार थे जिन्होंने पैसे की खातिर अपने देश की आंतरिक सुरक्षा को बेचने का घिनौना काम किया था। नफरत और गुस्से के कारण उसके स्वर में हल्का सा कंपन आ गया था। वो मानो अपने मनोभावों पर काबू नहीं कर पा रहा था। इस अंदाज में उसका एक हाथ मुट्ठी की शक्ल में भिंज गया था। चंद एक पल मौन रहने का पश्चात मौन रहने के पश्चात उसने पुनः शांत स्वर में कहना आरंभ किया, हम यकीनी तौर पर जानते हैं उनसे ब्रीफकेस चोरी कराने और चोरी की तमाम योजना बनाने वाला कोई विदेशी एजेंट था।
इस बात की जानकारी भी हमें है कि ब्रीफकेस चुराने के बाद मेघराज और पीटर ने किसी गुप्त स्थान पर एक तीसरे व्यक्ति से मुलाकात की थी। तीसरा व्यक्ति कौन था, इसका पता तो अभी हम नहीं लगा पाए हैं। अलबत्ता हमें लगभग पूरा यकीन है कि मेघराज और पीटर से वादा किया गया था कि ब्रीफकेस के बदले में उन्हें मोटी रकम दी जाएगी। वो रुका और अपना बुझा सिगार सुलगाने के बाद बोला, लेकिन पेमेंट के मामले में किसी वजह से गड़बड़ हो गई। कैसी गड़बड़? विमल ने उत्सुकता पूर्वक पूछा। प्रत्यक्षतः ऐसा लगता है कि विदेशी एजेंट तुरंत पेमेंट का इंतजाम नहीं कर पाया, परेशनाथ ने कहा, और इस बात ने मेघराज और पीटर को बड़ी भारी दुविधा में डाल दिया। वे बिना पैसे लिए न तो ब्रीफकेस देना चाहते थे और ना ही उस ब्रीफकेस को ज्यादा देर अपने कब्जे में रख सकते थे, इस डर से कि कहीं उनकी चोरी ना खुल जाए। बहरहाल जो भी हुआ, उन तीनों की बातचीत की डिटेल्स तो हमारे पास नहीं है, लेकिन हम ये निश्चित रूप से जानते हैं कि उन तीनों के बीच एक समझौता हुआ था। समझौता? विमल ने बड़ी दिलचस्पी के साथ पूछा। हाँ, और एक ऐसा समझौता जिसके तहत योजना बनाई गई, एक ऐसी योजना जिससे स्पष्ट संकेत मिलता है कि उन तीनों को एक दूसरे पर कतई विश्वास नहीं था, यानी उनमें से कोई भी इसके लिए तैयार नहीं था कि पेमेंट का इंतजाम होने तक उस कीमती मगर खतरनाक ब्रीफ केस को किसी एक के पास छोड़ दिया जाए। कहकर परेशनाथ रुका और बारी बारी से उन तीनों पर निगाह डाली। अजय कुर्सी में पसरा सिगरेट के गहरे कश ले रहा था। उसकी आंखें विचारपूर्ण ढंग से सिकुड़ी हुई थी। रविशंकर इत्मीनान से बैठा था। विमल आगे की ओर झुका बैठा न सिर्फ दिलचस्पी से सुन रहा था, बल्कि बहुत ज्यादा प्रभावित भी नजर आ रहा था। समझौते के तहत बनी योजना पर अमल किया गया, परेशनाथ ने पुनः कहना आरंभ किया। ब्रीफकेस को किसी सूटकेस या ट्रंक में लॉक किया गया या फिर उसे उसी तरह रहने दिया गया, इस बारे में तो सही जानकारी हमें नहीं है, लेकिन अपनी विभागीय छानबीन के आधार पर हमने जो नतीजा निकाला है वो अपनी जगह ठोस है। मेघराज, पीटर और उस तीसरे अज्ञात व्यक्ति ने वो ब्रीफकेस दूर किसी शहर में पहुंचा दिया और उनके बीच तय हुआ कि वे तीनों एक पूर्व निर्धारित तारीख को मिलेंगे और रकम लेकर बदले में ब्रीफकेस उस अज्ञात व्यक्ति को सौंप कर अपने अपने रास्ते चले जाएंगे। उसने सिगार का गहरा कश लिया और ढेर सारा धुआं छोड़ने के बाद बोला, ब्रीफकेस को उन लोगों ने रेलवे क्लॉक रूम में जमा करा दिया था और क्लॉक रूम की रसीद को तीन टुकड़ों में फाड़कर तीनों ने उसका एक एक टुकड़ा ले लिया था।
इस तरह उन तीनों को तसल्ली हो गई कि ब्रीफकेस उन तीनों के ही कब्जे में रहेगा। उनमें से कोई भी एक बाकी दो के साथ दगाबाजी नहीं कर सकेगा, क्योंकि क्लॉक रूम रसीद के तीनों टुकड़े एक साथ मिलने पर ही रसीद पूरी होनी थी और रसीद के बिना ब्रीफकेस को हासिल नहीं किया जा सकता था। उसके होंठ कटुतापूर्ण मुस्कुराहट की मुद्रा में खिंच गए। अब तो आप लोगों की समझ में भी ये सिलसिला आना शुरू हो गया होगा, उसने पूछा, जिसमें आज तक दो आदमियों की जानें जा चुकी हैं। तीनों ने सिर हिलाकर सहमति दे दी। लेकिन एक बात मेरी समझ में नहीं आ रही है, मिस्टर परेशनाथ, अजय बोला। क्या? आपने बताया है कि काली डायरी दो महीने पहले चुराई गई थी, अजय विचार पूर्वक बोला, और जहां तक मैं समझता हूं, इस किस्म के कामों में वक्त को सबसे ज्यादा अहमियत दी जाती है। तुम कहना क्या चाहते हो कि उन लोगों ने इतना इंतजार करने की बजाय इस काम को जल्दी ही क्यों नहीं निपटा दिया? परेशनाथ ने उसकी बात काटते हुए कहा। हाँ, मेघराज और पीटर ने जल्दी ही मिलकर क्लॉक रूम से ब्रीफकेस निकालकर उसके बदले में रकम क्यों नहीं वसूल ली? इसकी सबसे बड़ी वजह है कि उन गद्दारों की किस्मत दगा दे गई। नतीजतन उनकी काफी हद तक फुल प्रूफ योजना खटाई में पड़ गई। हुआ यह कि ब्रीफकेस चुराने के दो दिन बाद ही पीटर विशालगढ़ में एक आदमी को लूटने के अपराध में पकड़ा गया। पुलिस ने उस पर चार्ज लगाकर उसे अदालत में पेश कर दिया। वो पेशेवर बदमाश था और उसके खिलाफ तगड़ा केस बना था, इसलिए उसकी जमानत नहीं हो सकी और उसे जेल भेज दिया गया। अब क्योंकि रसीद का तीसरा हिस्सा उसके पास था, इसलिए मेघराज और वो विदेशी एजेंट मिलकर भी उसके बिना ब्रीफकेस हासिल नहीं कर सकते थे। मैं समझता हूं, रविशंकर बोला, पीटर को मेघराज पर भी इतना भरोसा नहीं रहा होगा कि अपने हिस्से की रसीद का टुकड़ा वो मेघराज को दे देता और उससे कहता कि जेल से छूटकर आने तक उसके हिस्से की रकम वो अपने पास ही रखे। मैं पहले ही बता चुका हूं कि उन तीनों को एक दूसरे पर कतई विश्वास नहीं था, परेशनाथ ने कहा। जब से हमें पता चला है कि ब्रीफकेस चुराने वाले मेघराज और पीटर थे, हम बराबर मेघराज को वॉच करते रहे हैं और हमारी जानकारी के मुताबिक मेघराज का जेल में बंद अंडर ट्रायल पीटर से भी कोई संपर्क नहीं रहा। गोपनीयता को महत्व देते हुए हमने बहुत ही धीरे धीरे सबूत इकट्ठा किए हैं और पिछले चंद दिनों में ही इस तमाम सिलसिले की सही तस्वीर हमारे सामने आनी शुरू हुई है। तभी मेघराज विराट नगर आ पहुंचा और यहां उसने।
छद्म नाम से डेरा डाल दिया। अजय यूं बोला, मानो स्वयं से ही बातें कर रहा था और पीटर भी फौरन जेल से भागकर सीधा यहीं आ पहुंचा। इसका मतलब है कि वो ब्रीफकेस जिसमें काली डायरी थी यहां पहुंचाया गया था। ऐसा ही लगता है। हालांकि इस बात का कोई सबूत हमारे सामने नहीं है, सिवाय इसके कि अगर ब्रीफकेस यहां नहीं है तो वे दोनों यहीं क्यों पहुंचे, परेशनाथ ने कहा। फिर उसके लहजे में थोड़ी तलखी आ गई। ये ठीक है कि हमारे आदमी बराबर मेघराज के पीछे लगे हुए थे, लेकिन वो विशालगढ़ में उन्हें डॉच देकर गायब हो गया था और कल तक उसका कोई सुराग हमें नहीं मिल सका था। अब तो ऐसा भी लगता है कि पीटर को जेल से भगाने की योजना उस विदेशी एजेंट ने ही बनाई थी और उसमें पैसा भी उसी ने लगाया था, ताकि वो अपनी ओर से पूरी कोशिश करके उन दोनों से एक साथ यहाँ मिल सके और इस तरह उनके हिस्से के रसीद के टुकड़े उसे मिल जाएं। पीटर को जेल से भागने में जेल के जिस वार्डन ने मदद की थी उसे मोटी रिश्वत दी गई थी, लेकिन विशालगढ़ पुलिस से बचने और यहाँ तक पहुंचने के लिए भी पीटर को मदद दरकार थी और उसकी वो मदद उसी विदेशी एजेंट ने की होगी। सहसा बाहर कॉरिडोर में कदमों की आहट सुनाई दी। फिर प्रवेश द्वार पर दस्तक दी गई। अजय ने उठकर दरवाजा खोला। चार बावर्दी पुलिसमैन भीतर दाखिल हुए। आगंतुक रविशंकर के मातहत थे। उनमें एक एसआई था, एक हेड कांस्टेबल और दो कांस्टेबलों ने स्ट्रेचर उठाया हुआ था। रविशंकर एसआई को एक कोने में ले गया। कुछ देर धीमी आवाज में उसे समझाता रहा, फिर लाश उठाने का आदेश दे दिया। उनके चले जाने के बाद वो वापस अपनी कुर्सी पर आ बैठा। बातचीत फिर वहीं से शुरू हो गई जहां उन लोगों के आने की वजह से रुक गई थी। ये मानते हुए कि तमाम तथ्य और अनुमान सही है, अजय ने पूछा, मेघराज की हत्या के बारे में आपका क्या विचार है? परेशनाथ ने असमंजसता पूर्वक उसे देखा। मेरा विचार? क्या मतलब? क्या आप समझते हैं कि मुझसे मिलने के लिए आते मेघराज को रास्ते में किसी ऐसे व्यक्ति द्वारा शूट किया गया था जो उससे उसके हिस्से का रसीद का टुकड़ा हासिल करना चाहता था? यानी क्या उसकी हत्या की वजह वही रसीद का टुकड़ा था? परेशनाथ ने उसे घूरा। क्या मेघराज को तुम्हारे पास आते समय रास्ते में शूट किया गया था? अजय जरा भी विचलित नहीं हुआ। हाँ, उसने स्पष्ट उत्तर दिया। लेकिन इस बारे में जो कहानी तुमने सुनाई थी?
सच्चाई पर इंस्पेक्टर तिवारी को शक है। उसे अगर खुद भगवान भी आकर अब मेरे पक्ष में गवाही दे तो भी इंस्पेक्टर तिवारी मुझ पर शक करता रहेगा, अजय ने तीव्र स्वर में कहा। फिर रविशंकर से बोला, इस बारे में तुम्हारे पास जो रिपोर्ट है, उसकी जानकारी इन्हें दो रवि। रविशंकर फ़ोन पर जो रिपोर्ट अजय को दे चुका था, वही उसने परेशनाथ के सामने दोहरा दी। मैंने उस जोड़े से बारीकी से पूछताछ की। अंत में वो बोला, और मैं नहीं समझता कि इसमें शक की कोई खास गुंजाइश है कि मेघराज पर असली हमला रास्ते में ही किया गया था। खास तौर पर उस सूरत में जबकि मेघराज की लाश का पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर ने भी पुष्टि कर दी कि उन गोलियों के लगे होने के बावजूद मेघराज ज़िंदा रहा हो सकता था। ज़ाहिर है हमलावर जो चीज़ उससे हासिल करना चाहते थे, वो उन्हें मिल गई होगी। विमल हस्तक्षेप करता बोला, क्योंकि मेघराज की लाश से तो किसी रसीद का कोई टुकड़ा बरामद नहीं हुआ, या फिर हुआ था? नहीं, रविशंकर ने जवाब दिया। तब तो मेघराज को शूट करने वाला कम से कम पीटर तो नहीं हो सकता, अजय जल्दी से बोला, क्योंकि आज रात यहाँ आते ही पीटर ने मुझसे कहा था कि वो चीज़ उसके हवाले कर दूँ, जो मैंने मेघराज से उड़ाई थी। उस चीज़ के बारे में तो उसने कुछ नहीं बताया था। उसने परेशनाथ की ओर देखा, लेकिन आपकी कहानी से साफ़ ज़ाहिर है कि वो क्या चाहता था। परेशनाथ ने गहरी सांस ली, लेकिन अब पीटर मर चुका है और उसके हिस्से का रसीद का टुकड़ा गायब है, वो बोला। और मेघराज और पीटर की हत्याओं के लिए कोई तीसरा व्यक्ति जिम्मेदार था। तो ज़ाहिर है कि उन दोनों के हिस्सों के रसीद के टुकड़े भी अभी उसी के हाथ लग चुके हैं। इसका सीधा सा मतलब है, मैं अपने मिशन में नाकामयाब हो चुका हूँ और दुश्मन अपनी योजना में पूरी तरह कामयाब हो गया। एक ऐसी योजना जो हमारे देश की आंतरिक सुरक्षा के लिए बेहद खतरनाक साबित होकर आम जनता के जानो माल को बड़ा भारी नुकसान पहुँचा सकती है। निहायत संजीदगी के साथ शांत स्वर में कही गई इन बातों से तीनों श्रोता प्रभावित हुए बगैर नहीं रह सके। रविशंकर और विमल ने तो कुछ नहीं कहा, लेकिन परेशनाथ को विचार पूर्वक देखते अजय ने उत्सुकता पूर्वक पूछा, आपकी इस बात का क्या मतलब है कि मेघराज और पीटर दोनों की हत्याओं के लिए कोई तीसरा व्यक्ति जिम्मेदार हो सकता है? इसमें समझ में न आने वाली क्या बात है?
यही कि आप जानते हैं पीटर की जान मैंने ली थी और मेघराज की हत्या से कोई ताल्लुक मेरा नहीं था। फिर उन दोनों की हत्याओं के लिए आप एक ही व्यक्ति को जिम्मेदार कैसे ठहरा सकते हैं? परेशनाथ ने चुनौती भरी निगाहों से उसे घूरा और उसके सवाल को नजरअंदाज करके पूछा, तुम आज रात मेघराज के कमरे की तलाशी क्यों ले रहे थे? क्योंकि प्रेस रिपोर्टर होने के नाते छानबीन करके असलियत पता लगाना मेरे पेशे का एक अहम हिस्सा है। साफ साफ बताओ, तुम वहां गए किस लिए थे? मैं जानना चाहता था कि मेघराज किस फेर में था। अजय ने स्पष्ट स्वर में जवाब दिया, उसने शूट किए जाने से पहले मुझे फोन किया था। वो मुझसे मिलने के लिए इस कदर बेताब था कि तीन गोलियां लगी होने के बावजूद दम तोड़ने से पहले किसी प्रकार मेरे फ्लैट में पहुंच ही गया था। इन हालात में मेरे लिए जानना जरूरी हो गया था कि वो चाहता क्या था। तुम्हें उसके होटल और होटल में कमरे का नंबर कैसे पता चला? परेशनाथ ने पूछा। अचानक उसके स्वर में कड़वापन आ गया था। और तुम्हें यह भी कैसे पता चला कि वो मेघराज सक्सेना की बजाय अविनाश गोयल नाम इस्तेमाल कर रहा था? अजय ने अपने कंधे झटकाए। मैं एक प्रतिष्ठित समाचार पत्र का प्रेस रिपोर्टर हूं, वो लापरवाही से बोला। मुझे इस बात के लिए मजबूर आप नहीं कर सकते कि जानकारी हासिल करने के अपने तरीकों और सोर्सेस के बारे में आपको बताऊं। तुम्हें मजबूर मैं नहीं कर रहा हूं, फिर भी इस सवाल का जवाब तुम्हें देना ही पड़ेगा, वरना हम तुम्हारी नेक नियति पर शक करने के लिए मजबूर हो जाएंगे। अजय ने भौहें चढ़ाकर उसे घूरा। क्या मतलब? सीधी सी बात है, इंस्पेक्टर तिवारी को सुनाई गई तुम्हारी कहानी झूठ है, परेशनाथ पूर्ववत स्वर में बोला। असलियत यह है कि मरने से पहले मेघराज ने तुम्हें जरूर कुछ बताया था, और ये भी कि पुलिस के पहुंचने से पहले उसकी तलाशी भी तुमने ली थी। अजय ने रविशंकर की ओर देखा। इन्हें बताओ रवि कि मैं पुलिस के पहुंचने के बाद अपने फ्लैट में पहुंचा था। हाँ, रविशंकर सहमति पूर्वक सिर हिलाकर बोला। मेघराज के बारे में पुलिस को नीलम ने फोन किया था। अजय उस वक्त अपने फ्लैट में नहीं था। परेशनाथ ने प्रश्नात्मक निगाहों से पहले रविशंकर और फिर अजय को देखा। ये नाम मैं पहले भी सुन चुका हूं। नीलम कौन है? वो मेरी कुलीग, फ्रेंड और पड़ोसन है, अजय ने उत्तर दिया, और इसी फ्लैट में रहती है।
इस वक्त वो कहाँ है? कहीं चली गई है। कहाँ? पता नहीं, मुझे बताकर नहीं गई। आई सी। परेशनाथ उसके चेहरे पर निगाहें जमाए बोला, बकौल तुम्हारे, जिस वक्त मेघराज तुम्हारे फ्लैट में पहुंचा, नीलम वहां अकेली थी और अब जबकि उसके फ्लैट में एक आदमी की हत्या हो गई है और इस सारे मामले ने एक नया मोड़ ले लिया है, तो वो तुम्हें यहां छोड़कर खुद गायब हो गई। इसका मतलब तुम समझते हो? अजय को ताव आने लगा था। यानी आप नीलम पर शक कर रहे हैं? क्या तुम नहीं जानते कि इस मामले में तुम्हारी और नीलम की गतिविधियां संदिग्ध रही हैं? नहीं, अजय ने साफ इंकार कर दिया। अगर तुम्हारी इस बात को सच मान लिया जाए कि जब मेघराज तुम्हारे फ्लैट में पहुंचा उस वक्त नीलम वहां अकेली थी, परेशनाथ ने उसके इंकार को नजरअंदाज करते हुए कहा, तो मेघराज ने जरूर उसे कुछ बताया होगा। फिर नीलम ने उसकी लाश की तलाशी लेकर वो चीज निकाल ली हो सकती है। अगर ऐसा हुआ होता तो नीलम ने ये बात छिपानी नहीं थी, अजय तीव्र स्वर में बोला। उसने मेघराज द्वारा बताई गई बात और उससे मिली चीज के बारे में मुझे जरूर बता देना था। तुम्हारे बारे में जितनी जानकारी मुझे मिली है, परेशनाथ अधीरता पूर्वक बोला, उसके मुताबिक तुम खुराफाती किस्म के आदमी हो। अपनी अखबारी नौकरी की खातिर या अपने जाती फायदे के लिए आमतौर पर जासूसी में टांग घुसेड़ना तुम्हारी आदत है। तुम्हारा काम करने का ढंग अजीब होता है, क्योंकि मतलब की खातिर तुम बेहिचक गैर कानूनी तरीके इस्तेमाल कर बैठते हो और पुलिस को नीचा दिखाने का कोई मौका छोड़ना तुम नहीं चाहते। इसलिए मैं समझता हूँ तुम्हारे बारे में इन तमाम बातों की जानकारी रखने वाला कोई भी व्यक्ति आसानी से और पूरे यकीन की हद तक यकीन कर सकता है कि तुमने या तुम्हारे कहने पर तुम्हारी कोलीग नीलम ने एक ऐसे आदमी से जिसने तुम्हारे फ्लैट में पहुंचने के बाद दम तोड़ दिया था, बहुत ज्यादा कीमती कोई चीज लेकर छिपा ली हो सकती है। अजय का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। अपनी जुबान को लगाम दो परेशनाथ, गुर्राकर अजय बोला। ऐसी बातें सुनने का आदी मैं नहीं हूं। ये सब किसी और ने कहा होता तो मैंने अब तक उसका मुंह तोड़ डालना था। परेशनाथ जरा भी विचलित नहीं हुआ। मैं इंटेलिजेंस ब्यूरो का स्पेशल ऑफिसर हूं। तुम्हारी इन धमकियों का कोई असर मुझ पर पड़ने वाला नहीं है और खुद तुम्हें भी अपनी इस बेवकूफाना कोशिश से कुछ हासिल नहीं होगा। तुम्हारी बेहतरी इसी में है कि हमारे साथ सहयोग करो। बताओ नीलम कहाँ है? मैं उससे पूछताछ करना चाहता हूँ।
उपदेश के लिए शुक्रिया, अजय सपाट स्वर में बोला, लेकिन मैं बता चुका हूं, मैं नहीं जानता कि नीलम कहाँ है। अगर तुम उससे पूछताछ करने के इतने ही तलबगार हो तो जाओ और खुद ही उसे ढूंढ लो। मेरी समझ में नहीं आता कि अब तुम नीलम के पीछे क्यों पड़ गए हो। वो तनिक रुका, फिर परेशनाथ को जवाब देता ना पाकर पूछा, तुम मुझ पर ये इल्जाम क्यों नहीं लगाते? पिक्की पीटर की जान लेने के बाद मैंने ही उसकी तलाशी भी ली थी। हो सकता है रेलवे क्लॉक रूम की उस रसीद के दोनों टुकड़े मेरे ही पास हों। मैं भी यही कहने वाला था, परेशनाथ बोला। तुम्हारे बारे में जो जानकारी मुझे मिली है उसके आधार पर तुमसे यही उपेक्षा की जा सकती है। ये तुम नहीं बोल रहे हो, बल्कि इंस्पेक्टर तिवारी ने मेरे खिलाफ जो जहर तुम्हारे कानों में भरा है उसका असर बोल रहा है। वो एक लंबे अरसे से मुझे नीचा दिखाने की हर मुमकिन कोशिश कर रहा है, लेकिन ना तो उसे इसमें कामयाबी मिली है और ना ही कभी मिलेगी। पेशे से तुम प्रेस रिपोर्टर जरूर हो, लेकिन काम प्राइवेट जासूसों की तरह करते हो। मगर मेघराज सक्सेना भी एक प्राइवेट जासूस था और वो पैसे की खातिर बेहिचक अपनी सरकार और अपने मुल्क से गद्दारी कर बैठा था। तुम मुझ पर भी वही करने का इल्जाम लगा रहे हो क्या? मैं तुम पर कोई इल्जाम नहीं लगा रहा, लेकिन साथ ही ये भी सही है कि तुम पर पूरी तरह यकीन मैं नहीं कर रहा हूं। अजय और ज्यादा बर्दाश्त नहीं कर सका। वो परेशनाथ पर हाथ उठाने के लिए उठने ही वाला था कि उसके बगल में बैठा विमल स्थिति को भांप गया। उसने फौरन अजय की बांह पकड़ ली। शांत हो जाइए बॉस, वो बोला। मिस्टर परेशनाथ एक जिम्मेदार ऑफिसर हैं और अपने फर्ज को अंजाम दे रहे हैं और इनका काम निहायत मुश्किल, पेचीदा और नाजुक है। ये भारी दिमागी तनाव के दौर से गुजर रहे हैं। इस मामले पर हर पहलू से गौर करने के लिए इन्हें दोष नहीं दिया जा सकता। इनकी जगह आप होते तो आपने भी यही करना था। विमल के इस सर्वथा अप्रत्याशित व्यवहार ने अजय को चकरा दिया। ये पहला मौका था कि उसने अजय को कोई कदम उठाने से रोकने की इस ढंग से कोशिश की थी, वरना वो हमेशा आंख मीचकर अजय का अनुकरण करता रहता था। अजय को समझते देर नहीं लगी कि वो परेशनाथ से बेहद प्रभावित था और इस मामले को उतनी ही अहमियत दे रहा था जितनी कि परेशनाथ दे रहा था। मिस्टर परेशनाथ, आप अजय को गलत समझ रहे हैं, रविशंकर हस्तक्षेप करता हुआ गंभीर स्वर में बोला। मैं मानता हूं इसके बारे में जो कुछ आपने सुना है वो कमोबेश सही है। ये ठीक है कि अजय खुराफाती मिजाज वाला है, सख्त जान है, किसी हद तक जिद्दी भी है और वक्ती तौर पर अक्सर कानून को भी हाथ में लेता रहा है, लेकिन कानून को खिलौना इसने कभी नहीं समझा।
ये भी कानून का उतना ही बड़ा हिमायती है जितने कि हम लोग हैं। मैं इसे बरसों से जानता हूँ। ये हर लिहाज से एक जिम्मेदार शहरी, ईमानदार रिपोर्टर है। मेघराज जैसे घटिया आदमी के साथ इसका मुकाबला करके इसके साथ ज्यादती कर रहे हैं। इसने किसी किस्म के लालच या जाती फायदे की खातिर कोई गलत काम कभी नहीं किया है। और फिर जिस मामले की तोहमत आप इस पर लगा रहे हैं, वो अपने आप में डायनामाइट से कम नहीं है। इसे जानने वाले इसके बारे में और चाहे जो भी कहें, लेकिन देशद्रोही कहना तो दरकिनार रहा। इस पर मुल्क के साथ गद्दारी करने का शक तक करने की बेवकूफी कोई नहीं करेगा। मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि अगर ये ऐसी कोई बात जानता है जिससे दुश्मनों के हाथों में पड़ने से पहले काली डायरी वापस मिलने में मदद मिल सकती है, तो उस बात को ये हमें जरूर बता देगा। उसने अजय की ओर देखा। मैं ठीक कह रहा हूं ना अजय? हाँ, अजय ने बेहिचक जवाब दिया। सुन लिया मिस्टर परेशनाथ? रविशंकर ने पूछा। अब तो आप संतुष्ट हैं ना? होना ही पड़ेगा, परेशनाथ ने फंसी सी आवाज में कहा। रविशंकर खड़ा हो गया। परेशनाथ ने भी उसका अनुकरण किया। मैं तुम दोनों पर पूरा भरोसा कर रहा हूं, वो अजय और विमल से बोला, कि इन बातों को सिर्फ अपने तक ही रखोगे। अजय ने सिर हिलाकर सहमति दे दी। जब तक आप नहीं कहेंगे, विमल प्रभावित स्वर में बोला, एक लफ्ज भी बाहर नहीं जाएगा मिस्टर परेशनाथ। रविशंकर और परेशनाथ के चले जाने के बाद फ्लैट में देर तक खामोशी छाई रही। अजय गहरे सोच विचार में फंसा प्रतीत होता था। विमल उत्सुकता पूर्वक उसे देख रहा था। सारा दिन बड़ा भारी गुजरा है विमल, अंत में अजय ने उबासी लेकर अपने बालों में हाथ फिराते हुए कहा। चंद ही घंटों में दो लाशों की वजह से हुए पचड़े ने बुरी तरह थका दिया है। अब मैं सोना चाहता हूँ। वो पुनः उबासी लेता हुआ खड़ा हो गया। बॉस, विमल ने कहा। अजय ने उसकी ओर देखा। हाँ, वे लोग जा चुके हैं। तो आप नीलम से कहिए कि वो बाहर आ जाए। बाहर आ जाए? हाँ, मेरी समझ में नहीं आ रहा है आपने उन लोगों से ये क्यों कहा कि आप नहीं जानते कि नीलम कहाँ है? क्योंकि यही असलियत है। विमल ने हैरानगी से उसे देखा। क्या आप वाकई नहीं जानते कि नीलम कहाँ है? हाँ, विमल के चेहरे पर व्याप्त हैरानगी भरे भावों का स्थान असमंजसता ने ले लिया। अजीब बात है, फिर भी आप सोने जा रहे हैं, यानी आपको नीलम की कोई चिंता नहीं है। अजय ने गहरी सांस ली। मुझे उसकी बड़ी पूरी चिंता है और सोने के लिए जाने वाली बात मैंने सिर्फ तुम्हें टालने के लिए कही थी।
मुझे टालने के लिए? हाँ, लेकिन क्यों? इसलिए कि तुम्हें इस बखेड़े में फंसाना मैं नहीं चाहता। क्या आपको मुझ पर भरोसा नहीं रहा, बॉस? ऐसी बात नहीं है विमल, तुम मेरे दोस्त और सच्चे हमदर्द हो। आड़े वक्त हमेशा तुमने मेरा साथ दिया है। तो फिर इस मामले में मुझे आप दूर क्यों रख रहे हैं? इसलिए कि ये निहायत पेचीदा, खतरनाक और अब तक के सभी मामलों से बिल्कुल अलग है। इतना अंदाजा तो अब तक लगा चुका हूं, बॉस, विमल व्याकुलता पूर्वक बोला। मिस्टर परेशनाथ के कहने के मुताबिक काली डायरी इतनी महत्वपूर्ण है कि अगर वो दुश्मन के हाथ पड़ गई तो हमारे देश का बड़ा भारी अहित हो सकता है। संक्षिप्त मौन के बाद वो हिचकिचाता सा बोला, और इसलिए इस मामले में आपका रवैया मुझे अजीब लग रहा है। अजय ने स्थिर निगाहों से उसे घूरा। तुम कहना क्या चाहते हो? बस यही कि आपने जिस ढंग से नीलम को मिस्टर परेशनाथ की पूछताछ से बचाने के लिए झूठ बोला था, वो मुझे कतई पसंद नहीं आया है। विमल ने उसी स्वर में जवाब दिया, मुझे ये सोचकर शर्म आ रही है कि आप मुझसे भी बराबर कुछ छिपाए चले जा रहे हैं। कुल मिलाकर मुद्दा यह है, तुम समझते हो कि मैंने नीलम को बेडरूम में छिपा रखा है? Yes boss. तो फिर असलियत जानने के लिए तैयार हो जाओ। अजय पलटकर बेडरूम में जा पहुंचा। उसने एक झटके के साथ अलमारी का दरवाजा खोल दिया। बाहर आ जाओ मोना, उसने कहा और एक और हट गया ताकि नीलम का रेशमी गाउन पहने बाहर निकलती मोना विमल को दिखाई दे सके। मोना पर निगाह पड़ते ही विमल बुरी तरह चौंक कर तनिक पीछे हट गया। हैरानगी से आंखें फैलाए वो यूं ताके जा रहा था मानो सामने मौजूद नजारे पर यकीन नहीं कर पा रहा था। उसने कुछ कहने के लिए मुंह खोला, लेकिन शब्द मुंह से बाहर नहीं आ सके। प्रत्यक्षतः उसकी वहां मौजूदगी से बेखबर मोना अलमारी से बाहर आते ही अजय से लिपट कर सिसकने लगी। ओ अजय, ममा मैं डर के मारे मरी जा रही हूँ। कका क्या हुआ? सब ठीक हो गया ना? उन लोगों को यकीन आ गया था तुम्हारी बातों पर पीटर के बारे में। अजय ने उसे वापस पीछे अलमारी की ओर धकेल दिया। इसे उतारो, वो पारदर्शी गाउन की ओर संकेत करता हुआ कड़े स्वर में बोला, और ढंग का कोई कपड़ा पहन लो। अजय आदेश देकर बाहर ड्राइंग रूम में आ गया। विमल दूसरी ओर मुंह किए खड़ा था। दरवाजा बंद किए जाने और अजय के कदमों की आवाज सुनकर भी वो उसी तरह खड़ा रहा। अजय उसके पास पहुंचा। अब तो तुम्हारी तसल्ली हो गई ना? विमल ने ना तो जवाब दिया और ना ही उसकी ओर देखा। उसकी आंखें सिकुड़ी हुई थी और चेहरे पर विचारपूर्ण भाव थे।
अजय ने उसके कंधे पर हाथ मारा। तुम खामोश क्यों हो? विमल ने पलटकर उलझन भरी निगाहों से उसे देखा, लेकिन बोला कुछ नहीं। तुम कुछ बोलते क्यों नहीं? अजय ने पूछा। मुझे जो कहना, विमल सिर हिलाता हुआ बोला, वो आपको अच्छा नहीं लगेगा बॉस। मेरी परवाह मत करो, तुम्हें जो कहना है कह डालो। अजय खिंचता सा बोला, मैं निहायत घटिया और गिरा हुआ आदमी हूँ, इतना बेशर्म और कमीना हूँ कि एक औरत को नीलम के बेडरूम में छिपा रखा है। यही कहना चाहते हो ना? ये सब कहने की गुस्ताखी मैं नहीं कर सकता बॉस, विमल हिचकिचाता सा बोला। ये आपका जाती मामला है। उसने गहरी सांस ली। खैर छोड़िए इन सब बातों को, मैं चलता हूँ। मैंने यहाँ रुककर गलती की। मुझे इंस्पेक्टर रविशंकर और मिस्टर परेशनाथ के साथ ही चले जाना चाहिए था। वो दरवाजे की ओर बढ़ा। अजय ने उसके कंधे पकड़े। नहीं विमल, वो दांत पीसता हुआ बोला, तुम इस तरह नहीं जा सकते। मैं तुम्हारी गलतफहमी दूर करके ही रहूंगा। विमल ने पलकें झपकाई। गलतफहमी? हाँ, अब मैं तुम्हें पूरी कहानी सुनाऊंगा। उसने जबरन विमल को खींचकर एक कुर्सी में धकेल दिया और सिलसिलेवार अब तक सारा घटनाक्रम मेघराज से मिली रसीद को छोड़कर अजय ने विमल को सुना दिया। परंतु अजय ने साफ नोट किया कि विमल को उसकी बातों पर विश्वास नहीं आया था। तभी प्रवेश द्वार पर दस्तक दी गई। अजय ने आगे बढ़कर दरवाजा खोला। करीब बीस वर्षीय एक लड़के ने भीतर प्रवेश किया। मिस्टर अजय कुमार कौन है? उसने शिष्ट स्वर में पूछा। मैं हूं, अजय बोला। लड़के ने अपनी जीन्स की जेब से निकालकर एक सादा लिफाफा उसकी ओर बढ़ा दिया। अजय उस लड़के और प्रवेश द्वार के बीच में खड़ा हो गया। उसने लिफाफे का एक सिरा फाड़कर अंदर से तय किया हुआ कागज निकालकर खोला। उस पर सिर्फ एक मैसेज टाइप किया हुआ था, ना तो किसी को संबोधित किया हुआ था, ना ही नीचे किसी के दस्तखत थे। मैसेज था, तुम्हारी सहेली हमारे कब्जे में है। उसने बताया है कि तुम्हें मेघराज सक्सेना के पास से कागज का एक टुकड़ा मिल गया था। अगर तुम कागज का वो टुकड़ा हमें सौंप दोगे तो हम तुम्हारी सहेली को सही सलामत वापस लौटा देंगे। खबरदार, अगर उसे जिंदा देखना चाहते हो तो कोई चालाकी मत करना। शर्त मंजूर हो तो थंडर के मॉर्निंग एडिशन के व्यक्तिगत विज्ञापन के कॉलम में ये विज्ञापन दे दो। ओके? एके, फिर तुम हमसे दोबारा संपर्क करेंगे।
मैसेज पढ़ते ही अजय की खोपड़ी घूम गई थी, लेकिन उसने अपना चेहरा भावहीन बनाए रखा। उसने मैसेज लाने वाले लड़के की बांह पकड़कर उसे झिंझोड़ा। ये तुम्हें कहां से मिला? लड़का सहम गया। मेहता रोड पर एक आदमी ने मुझे रोककर यह लिफाफा दिया था, साथ ही सौ रुपए का नोट देकर कहा कि इस पते पर पहुंचा दूं। क्या उस आदमी का हुलिया बता सकते हो? ममा, मैं उसे ठीक से नहीं देख सका। वो अंधेरे में एक पेड़ की आड़ में था। जब मैं वहां से गुजरा तो उसने आवाज देकर मुझे बुला लिया था। अजय को वो सच बोलता नजर आया। उसकी बात छोड़कर अजय ने उसे जाने का संकेत कर दिया। लड़का चला गया। अजय ने दरवाजा पुनः बंद कर टाइप किया हुआ धमकी भरा मैसेज लापरवाही से हाथ में थामे वो दरवाजे पर निगाहें जमाई यूं अपलक देख रहा था, मानो दरवाजे के पार देखने की कोशिश कर रहा था। अब तक तटस्थ दर्शक की भांति देखता विमल उसके पास पहुंचा और उसकी उंगलियों में दबा कागज खींच लिया। अजय ने प्रतिरोध नहीं किया। वो पूर्ववत बंद दरवाजे को ताकता रहा। विमल ने मैसेज पढ़ने के बाद पहले अविश्वासपूर्वक अजय को घूरा, फिर उसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। कागज को मुट्ठी में भींचकर वो तीव्र स्वर में बोला, मुझे आपसे ऐसी उम्मीद नहीं थी। अजय ने गर्दन घुमाकर यूं उसकी ओर देखा मानो किसी नितांत अपरिचित व्यक्ति को देख रहा था। अब भी आप कोई सफाई देना चाहते हैं क्या? विमल ने पूछा। अजय ने जवाब नहीं दिया। अब साबित हो गया कि आप शुरू से ही झूठ बोलते रहे हैं, विमल बोला। मेघराज सक्सेना के हिस्से का रसीद का टुकड़ा आपके पास है। अजय ने सहमति सूचक सिर हिला दिया। हाँ, वो बोला, मेरे पास ही है। विमल टांगे चौड़ा कर उसके सामने खड़ा हो गया। इस बारे में आपसे कोई और बात अब नहीं करना चाहता, वो कड़वाहट भरे लहजे में बोला। इस मैसेज ने सारी असलियत बता दी है। मेरे रास्ते से हट जाइए, अब मैं एक पल भी और यहां नहीं रुकूंगा। अजय ने भौहें चढ़ाकर उसे घूरा। अक्ल से काम लो विमल, बचपना मत करो। बचपना? आप इसे बचपना कहते हैं? तो और ये क्या है? असलियत को समझे बिना तुम बेकार गलत नतीजे निकालते चले जा रहे हो। मैं जो समझना चाहता था समझ चुका हूं, अब कुछ और मुझे नहीं समझना। आपके झूठ सुन सुनकर मैं ऊब चुका हूं, मुझे जाने दीजिए। अजय दरवाजे के सामने से नहीं हटा। अगर तुम नहीं सुनना चाहते तो जबरन तुम्हें कुछ मैं नहीं सुनाऊंगा। तो फिर मेरे रास्ते से हट जाइए, मैं जाना चाहता हूं। कहा? मिस्टर परेशनाथ के पास। अजय को उससे इस जवाब की उम्मीद नहीं थी। तुम ये नोट पढ़ चुके हो ना? उसने कठिन स्वर में पूछा।
इसका मतलब समझते हो क्या? हाँ, इससे ज़ाहिर है कि नीलम उन लोगों के कब्जे में है। फिर भी तुम ऐसा कह रहे हो? हाँ। क्यों? इसलिए कि आपके पास जो रसीद का टुकड़ा है, वो हज़ारों गुना ज़्यादा महत्वपूर्ण है और विदेशी एजेंट उसे लेना चाहते हैं। मैं मानता हूँ जो चीज़ उन्हें चाहिए वो मेरे पास है, लेकिन साथ ही ये भी सही है कि मेरे पास वही इकलौता तुरुप का पत्ता है। क्या मतलब? सीधी सी बात है, जब तक वो चीज़ मेरे पास है, नीलम तभी तक महफूज रहेगी, अजय ने कहा। अगर तुमने परेशनाथ को बता दिया और वो चीज़ मजबूरन मुझे देनी पड़ी और शेष वाक्य जानबूझकर अधूरा छोड़ दिया। आप भूल रहे हैं कि नीलम एक खुददार लड़की है, उसे अपने मुल्क से भी बेहद प्यार है। मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, उसकी जान की जो कीमत आप चुकाना चाहते हैं, उस कीमत पर वो ज़िंदा नहीं रहना चाहेगी। अगर आपने उन एजेंटों के साथ सौदा कर लिया तो यकीन मानिए कि नीलम हमेशा के लिए आपसे नफरत करने लगेगी। मुझे सिर्फ़ नीलम की ही फ़िक्र नहीं है, अजय उसकी बात काटता हुआ बोला, अपनी फ़िक्र भी है। Now stop it, let me go, get out of my way. Ajay और ज़्यादा मजबूती के साथ दरवाजे के सामने अड़ गया। तो क्या तुम अपना इरादा नहीं बदलोगे? नहीं, मैं आपके मुँह से इतने झूठ सुन चुका हूँ कि अब आपके एक लफ्ज पर भी यकीन मैं नहीं करूँगा। मैं मिस्टर परेशनाथ के पास जा रहा हूँ। अजय ने बड़े ही निराश भाव से देखा। उसे विमल की जिद और सोचने के ढंग पर तरस आ रहा था और ये सोचकर तकलीफ़ भी महसूस हो रही थी कि विमल ने उसे ऐसा कदम उठाने पर मजबूर कर दिया था, जो कि वो उठाना नहीं चाहता था। मुझे अफसोस है विमल, वो गहरी सांस लेकर अलग हटता हुआ बोला, अगर तुम मेरी बात नहीं सुनोगे। मुझे कुछ नहीं सुनना है, कहकर विमल दरवाजे की ओर बढ़ गया। लेकिन ज्यों ही वो अजय की बगल से गुजरा, अजय ने दाएँ हाथ का नपा तुला घूसा उसकी कनपटी पर जमा दिया। विमल बुरी तरह लड़खड़ाया और इससे पहले कि वो संभलने की कोशिश करता, उसके घुटने मुड़े और वो त्योराकर नीचे गिर पड़ा। अजय ने उसे बाहों का सहारा लेकर धीरे से फर्श पर लिटा दिया। उसकी चेतना लुप्त हो चुकी थी। अजय कई पल खड़ा बेहोश पड़े विमल को घूरता रहा। फिर मन ही मन कुछ तय करके उसे उठाया और बेडरूम में ले जाकर पलंग पर डाल दिया। किचन से एक रस्सी लाकर उसने विमल के हाथ पैर मजबूती से पलंग के साथ बाँध दिए। बाथरूम से टेप का रोल लाकर एक टुकड़ा अलग किया और उसके मुँह पर चिपका दिया।
बेमन से ये सब करने के बाद उसने थंडर का नंबर डायल किया और विज्ञापन विभाग के इंचार्ज से संबंध स्थापित करने के बाद मॉर्निंग एडिशन के व्यक्तिगत विज्ञापन के कॉलम में छपने के लिए एक विज्ञापन दे दिया। ओके, प्लस टेन थाउज़ेंड एक के। उसने बेहोश पड़े पलंग पर बंधे विपन पर बेचारगी और हमदर्दी भरी निगाह डाली और बाहरी कमरे में आ गया। वहाँ मौजूद मोना की ओर देखे बगैर उसने एक सिगरेट सुलगा ली। मोना ने कुछ कहना चाहा तो उसने हाथ उठाकर उसे चुप करा दिया। तुम्ही ने मुझे इस बखेड़े में फंसाया है, वो कपित स्वर में बोला। अब तुम अपना मुँह बंद रखो। मैं अपने ही ढंग से इससे निकलने का कोई तरीका सोचना चाहता हूँ। और एक कुर्सी में पसर गया। मोना ने खामोशी इख्तियार कर ली। अजय चुपचाप बैठा सिगरेट फूकता रहा। एक एक करके तीन सिगरेट फूकने के बाद उसने विशालगढ़ से हरीश भार्गव द्वारा भेजा गया दूसरा टेलीफोन मैसेज जेब से निकाला। उसने पुनः उसे पढ़ा और परेश नाथ द्वारा सुनाई गई कहानी को मद्देनजर रखते हुए उस पर गौर करने लगा। जल्दी ही एक फर्क उसकी पकड़ में आ गया। परेश नाथ ने अपनी बातचीत में इस बात पर कोई ज़िक्र नहीं किया था कि दिन दहाड़े डकैती के जिस इल्ज़ाम में पीटर डिसूजा पर केस चल रहा था, वो बतौर मुलजिम जेल में था। उस डकैती का शिकार कोई और ना होकर मेघराज सक्सेना था। परेशनाथ द्वारा ये ना बताए जाने की जाहिरा तौर पर दो ही वजह हो सकती थी। या तो इसकी जानकारी ही उसे नहीं थी, या फिर इसे कोई खास अहमियत उसने देना मुनासिब नहीं समझा था। लेकिन अजय को ये बात बेहद अहम लगी। वजह साफ़ थी। अगर मेघराज और पीटर ने डकैती से सिर्फ़ दो ही रोज पहले महत्वपूर्ण और गोपनीय काली डायरी को चुराने का काम साथ मिलकर अंजाम दिया था तो फिर पीटर इतनी जल्दी अपने पार्टनर का इतना बड़ा दुश्मन कैसे बन गया कि उसे दिन दहाड़े लूटने की कोशिश कर बैठा? अजय को इसका एक ही तर्कपूर्ण जवाब सोच सका। पीटर मेघराज का दुश्मन नहीं बना था। दोनों आदमियों के बीच पार्टनरशिप बराबर कायम थी और वो डकैती उसी पार्टनरशिप के तहत बनाई गई योजना का नतीजा थी। जुर्म की दुनिया में कोई नई बात ये नहीं थी। आए दिन ऐसा होता रहता था। बैंक से मोटी नकद रकम लाने वाला किसी बड़ी कंपनी का धूर्त मुलाजिम पहले ही अपने किसी परिचित पेशेवर अपराधी से मिलकर सब कुछ तय कर लेता था। फिर दिखावे के तौर पर डकैती का नाटक होता और वो रकम आसानी से लूट ली जाती थी। बाद में उस मुलाजिम और नकली लुटेरे के बीच वो रकम बढ़ जाती थी। हालाँकि ऐसी मिली भगत आमतौर पर पूरी तरह कामयाब नहीं होती थी। खास तौर पर मोटी रकम के मामले में, जैसा कि इस केस में था।
देर सवेर असलियत खुल ही जाया करती थी, क्योंकि पुलिस उस मुलाजिम से कड़ी पूछताछ करती थी और शक हो जाने पर या तो जबरन उससे असलियत कुबलवा लेती थी या फिर बड़ी बारीकी से उसकी गतिविधियों को वॉच किया जाता था और ठोस बात सामने आते ही उसे दबोच लिया जाता था। अगर मुलाजिम इतना चालाक और मक्कार होता कि पुलिस द्वारा की गई पूछताछ और निगरानी के बावजूद बच निकलता था तो इस किस्म की मिली भगत कामयाब भी हो जाती है, लेकिन ऐसा कभी कभार ही होता है। मगर ये डकैती तो एकदम से बैकफायर कर गई थी। डकैती की रकम के साथ गायब होने की बजाय पीटर पकड़ा गया और उस पर केस चलने लगा था। लेकिन इस सिलसिले में कई ऐसे सवाल थे जिनका जवाब अजय के पास नहीं था। क्या पीटर से रकम भी बरामद हो गई थी? क्या मेघराज सक्सेना ने आइडेंटिफिकेशन परेड के दौरान पीटर की शिनाख्त की थी और उसके खिलाफ बयान दिया था? अजय यकीनी तौर पर कह सकता था कि इन सवालों के जवाब मिलते ही और भी बहुत से सवालों के जवाब मिल जाने थे। वो विभिन्न पहलुओं से इस बारे में सोचने की कोशिश कर रहा था कि टेलीफोन की घंटी की आवाज ने उसका विचार प्रवाह छिन्न भिन्न कर दिया। वो उठकर बेडरूम में पहुंचा। हेलो, वो रिसीवर उठाकर बोला। जवाब में वॉचमैन रामलाल की आवाज लाइन पर उभरी। अजय बाबू, विशालगढ़ से हरीश भार्गव ने अभी अभी एक टेलीफोन मैसेज दिया है। तुमने उसे बताया नहीं कि मैं यही हूं? अजय ने पूछा। वो मुझसे ही बातें कर ले। बताया था, लेकिन उन्होंने कह दिया कि वो बहुत जल्दी में है और मुझे ही मैसेज नोट करा दिया। क्या आपके पास भिजवा दूं? ठीक है, मैसेज भिजवा दो, कहकर उसने संबंध विच्छेद कर दिया। मुश्किल से डेढ़ मिनट बाद प्रवेश द्वार पर दस्तक की आवाज सुनकर उसने दरवाजा खोला। बाहर रामलाल का जवान बेटा मौजूद था। उसने अजय को नमस्ते की और चार तह में मुड़ा एक कागज उसे देकर वापस लौट गया। अजय ने दरवाजा पुनः बंद करके कागज सीधा किया। मैसेज था, विजय मोहन दौलतमंद आदमी है, उसका तलाक का केस अदालत में चल रहा है। उसकी पत्नी व्यभिचार के आधार पर उससे तलाक लेना चाहती है। उसने दावा किया है कि उसके पति के मोना ब्रिगेंजा नामक एक औरत से नाजायज ताल्लुकात हैं। विजय मोहन और मोना ब्रिगेंजा को खुलेआम साथ साथ देखा गया है। उन दोनों की तस्वीर और डिटेल्स इतवार के विशालगढ़ टाइम्स में छपी है। वो तस्वीर शनिवार रात को यहाँ न्यू हेवन क्लब में खींची गई थी।
अजय ने उस कागज़ को पहले वाले मैसेज के साथ जेब में रख लिया। वो वापस अपनी कुर्सी पर जा बैठा और सिगरेट सुलगा लिया। मोना ने गौर से उसे देखा, फिर पाँव पटक कर बोली, सुनो, मैं और ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकती। अजय ने तनिक हैरानगी ज़ाहिर करते हुए उसे देखा। क्या? उसने पूछा। मैं जानना चाहती हूँ, आखिर ये सब क्या हो रहा है? इस वक्त तो कुछ नहीं हो रहा। मैं उसकी बात कर रही हूँ जो अब तक हुआ है। उसमें तुम्हारी क्या दिलचस्पी है? मोना ने रोष पूर्वक उसे घूरा। क्या मैं तुम्हें हाड़ मांस की बजाय पत्थर की बनी नज़र आती हूँ? उसने पूछा। मैं उत्सुकता के मारे मरी जा रही हूँ और तुम हो कि कुछ बता ही नहीं रहे। आखिर क्यों? इसलिए कि तुम्हारी दिलचस्पी जिस काम में थी वो खत्म हो चुका है। क्या मतलब? तुम पीटर डिसूजा को ठिकाने लगवाना चाहती थी, वो मर चुका है, और तुम क्या जानना चाहती हो? मैं इस मिस्ट्री के बारे में सब कुछ जानना चाहती हूँ। कौन सी मिस्ट्री? यही कि वो लोग कौन थे जो उस वक्त यहाँ आए थे जब मैं अलमारी में छिपी हुई थी। और और वो आदमी कौन है जिसे तुम बेहोश करके बेडरूम में डाल आई हो? क्या तुम नहीं जानती? मैं कुछ नहीं जानती, मोना पुनः पाँव पटकती हुई बोली। तुम दोनों मेरे साथ ऐसा व्यवहार कर रहे थे जैसे मैं गूँगी बहरी हूँ या फिर पत्थर की कोई बुत। जब तुम अलमारी में बंद थी उस वक्त यहाँ हो रही बातें तुमने नहीं सुनी थी क्या? मुझे सिर्फ़ धीमी आवाज़ें सुनाई दे रही थी, बातें मेरे पल्ले नहीं पड़ सकी। मोना ने लापरवाही से कहने के बाद पूछा, उस कागज़ में क्या लिखा हुआ था जो वो लड़का तुम्हें दे गया था? और अंदर बेहोश पड़ा तुम्हारा दोस्त उसे पढ़ने के बाद किसी हद तक आपे से बाहर क्यों हो गया था? और मेघराज के हिस्से की रसीद के टुकड़े से क्या मतलब था उसका? कैसी रसीद थी वो? और ये काली diary का क्या किस्सा है? अजय कुर्सी की पुश्त से पीठ सटाकर आराम से पसर गया। मानना पड़ेगा कि तुम एक्ट्रेस बहुत बढ़िया हो। डेकॉय गर्ल के तौर पर जिस धंधे में तुम जुड़ी रही हो उसके लिए एक्टिंग करना लाजमी था, और वो समझ में आने वाली बात भी है, क्योंकि सिर्फ़ अपने जिस्म की नुमाइश करके तो पेशेवर और कामयाब डेकॉय गर्ल बना नहीं जा सकता। मोना ने जल्दी जल्दी पलकें झपकाई। एक्टिंग? उसने पूछा, तुम कहना क्या चाहते हो? तुमने इस सारे सिलसिले में एक्टिंग के अलावा कुछ नहीं किया है, अजय गुर्राकर बोला। तुम शुरू से ही खूबसूरत एक्टिंग करती रही हो। जो कहानी आज शाम तुमने मुझे सुनाई थी वो भी तुम्हारी एक्टिंग का ही एक हिस्सा थी। मोना मुंह बाएँ उसे देखने लगी। उसकी आँखों से वासनापूर्ण चमक का बचा कुचा अंश भी गायब हो गया। तुम्हारा मतलब है विजय मोहन के बारे में?
अजय ने सिर हिलाकर हामी भर दी। हाँ, वो बोला, वो मनगढ़ंत कहानी थी जो तुमने और मेघराज ने होटल के उसके कमरे में गढ़ी थी, ताकि यहाँ आने और पीटर की हत्या के लिए मुझे तैयार करने की तर्कपूर्ण वजह मेरे सामने पेश कर सको। तुमने ये कैसे समझ लिया कि वो मनगढ़ंत कहानी थी? मैं इसके अलावा और भी बहुत कुछ समझ चुका हूं। अजय उसके सवाल का जवाब ना देकर बोला, मसलन तुम्हारा असली नाम मोना मैसी नहीं है। तो फिर क्या है? पीटर डिसूजा से शादी करने से पहले तुम्हारा नाम मोना ब्रिगेंजा था। शादी के बाद मोना डिसूजा होना चाहिए था, लेकिन तुमने कर लिया मोना मैसी। मैं जान सकता हूं तुमने अपना सरनेम क्यों बदला। मोना ने अपने निचले होंठ का एक सिरा दांतों में दबाकर गर्दन तनिक झुका ली। अपने उस पोज में वो बहुत मासूम और कमसिन सी नजर आ रही थी। ओह, वो कोई ऐसी बात नहीं है जिसे अहमियत दी जाए, वो सहज ढंग से बोली। मैं मानती हूँ ये मेरा नाम असली नहीं है। दरअसल पीटर से अलग होने के बाद मैं ना तो खुद को डिसूजा कहलाना चाहती थी और ना ही शादी से पहले का अपना सरनेम अपने नाम के साथ फिर से चिपकाना चाहती थी। इसलिए मैंने नई जिंदगी की बेहतर ढंग से शुरुआत करने के विचार से अपना नाम मोना मैसी रख लिया। तुम न सिर्फ झूठ बोलने में माहिर हो, बल्कि फौरन नया झूठ सोच लेने में भी तुम्हें महारत हासिल है, अजय ने कहा। लेकिन अब जो सवाल मैं पूछने वाला हूं उसका जवाब सोचने में तुम्हें अपनी सारी महारत और तजुर्बा लगा देना पड़ेगा। इसके बाद भी मेरा दावा है कोई माकूल जवान जवाब तुम नहीं दे सकोगी। पल भर रुककर इंतजार किया, लेकिन उसे कुछ बोलती ना पाकर पूछा, पिछले शनिवार को तुम यहीं थी क्या? हाँ। गुड गर्ल, मुझे खुशी है कि इस मामले में नया झूठ तुमने नहीं बोला। आमतौर पर झूठ बोलने वाले भूल जाते हैं कि पहले क्या झूठ बोला था, लेकिन तुम उनमें से नहीं हो। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब तुम यानी मोना मैसी पिछले शनिवार रात को यहाँ विराट नगर में थी, तो उसी शनिवार रात में ही विजय मोहन के साथ तुम्हारी तस्वीर विशालगढ़ के न्यू हेवन क्लब में कैसे खींच गई? तुम्हें इस बारे में कैसे पता चला? मोना ने फंसी सी आवाज में पूछा। अजय ने अपने कोट की जेब थपथपाई। उसी टेलीफोन मैसेज से जो अभी तुम्हारे सामने वो लड़का दे गया था, वो बोला। वो तस्वीर इतवार के विशालगढ़ टाइम्स में छपी है। साथ ही करीब दो कॉलम में विजय मोहन के तलाक और फिर तुमसे शादी कर लेने की उसकी योजना के बारे में तमाम कच्चा चिट्ठा भी छपा है। मेघराज सक्सेना के होटल के कमरे में बिस्तर पर वो अखबार पड़ा भी मैंने देखा था और उसका उतना ही हिस्सा गायब था जितने पर की वो तस्वीर और समाचार छपा हुआ था।
अब अगर मेरा ख्याल गलत नहीं है तो अखबार में छपे उस समाचार से ही तुम्हें वो कहानी गढ़ने का आइडिया मिला था, जिसके बारे में तुम्हारा विचार था कि मेरी हमदर्दी पाने में कामयाब हो सकती हो। मोना देर तक गर्दन झुकाए खामोश बैठी रही। हाँ, मैंने झूठ बोला था। अंत में वो हाफती सी बोली, क्योंकि इसके अलावा और कोई चारा मेरे पास नहीं था। मैं बदनामी के मुश्किल दौर से गुजर रही थी, दहशत के मारे मरी जा रही थी। पीटर के ज़िंदा रहते मेरी जान को बराबर खतरा बना हुआ था। इतनी बात तो तुम भी समझ सकते हो। माँ, मेरा यकीन करो। अचानक उसके होंठ कांपे और झुकी हुई आँखों से ढुलक कर गालों पर आँसू बहने लगे, जिन्हें पोंछने का कोई प्रयास उसने नहीं किया। इस तरह विशालगढ़ टाइम्स में छपी वो तस्वीर और समाचार देखने के बाद तुमने और मेघराज ने मिलकर वो कहानी गढ़ ली थी। असलियत ये है कि डेकॉय गर्ल वाले धंधे से कभी कोई वास्ता तुम्हारा नहीं रहा और तुम सिर्फ़ पीटर डिसूजा की पत्नी थी, मोना डिसूजा। हाँ माँ, मैं मानती हूँ, ऐसा करना बेहद गलत था, लेकिन मैं पूरी तरह निराश हो चुकी थी। दहशत ने सोचने समझने की मेरी ताकत छीन ली थी। समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करूँ। मेघराज में इतना हौसला नहीं था कि वो पीटर का मुकाबला कर पाता। काश तुम मेरी उस वक्त की स्थिति को समझ पाते। शेष वाक्य अधूरा छोड़कर वो सिसकने लगी। उसके चेहरे पर आंतरिक पीड़ा के भाव दृष्टि गोचर हो रहे थे। नतीजतन, तुमने मुझे बेवकूफ़ बनाने और मुझसे पीटर की हत्या कराने की कोशिश करनी चाहिए, अजय बोला। फिर जब तुम्हें लगा कि मैं ऐसा नहीं करूँगा तो तुमने दूसरी तरकीब निकाल ली। तुम यहाँ आई और अपने तमाम कपड़े उतार दिए, ताकि जब पीटर यहाँ पहुँचे तो मैं एक ऐसी मुसीबत में फंस जाऊँ, जिससे छुटकारा पाने के लिए या तो खुद मुझे मजबूरन उसकी जान लेनी पड़े, या अगर तुम उसे मार दो तो मैं तुम्हें साफ़ बचा दूँ। और यही हुआ। जो योजना तुमने बनाई थी, वो पूरी तरह कामयाब हो गई। नहीं, मैं कसम खाकर कहती हूँ, मैं नहीं जानती कि पीटर यहाँ आने वाला था। मोना प्रतिवाद करती हुई बोली, मुझ पर योजना बनाने का इल्ज़ाम लगाकर तुम मेरे साथ बड़ी भारी ज्यादती कर रहे हो। इस किस्से को यहीं छोड़कर तुम सच्चाई क्यों नहीं बता देती मोना? मोना जवाब देने की बजाय बैठी सिसकती रही। अजय ने अपना रुमाल निकालकर उसकी गोद में फेंक दिया और उसके चुप होने का इंतज़ार करने लगा। कुछ देर सिसकती रहने के बाद मोना ने अपने आँसू पोंछे और नाक साफ़ करने के बाद उसकी ओर देखा। क्या जानना चाहते हो? तुमने ये कैसे समझ लिया था? अजय ने पूछा कि अगर तुमने पहले ही पीटर की जान नहीं ली तो वो तुम्हें मार डालेगा।
उसने मेरी जान लेने की धमकी दी थी और उसके खौफनाक मिजाज से वाकिफ होने की वजह से मैं जानती थी कि वो सचमुच ऐसा कर डालेगा। अजय ने भोहे चढ़ाकर उसे घूरा। मैंने तुमसे सच्चाई बताने के लिए कहा था। वही तो बता रही हूँ। नहीं, तुम झूठ बोल रही हो, अजय बोला। सच्चाई ये है कि तुम उसे डबल क्रॉस कर रही थी। अकेली नहीं, बल्कि मेघराज भी इस काम में तुम्हारे साथ था। उसका नि, उसकी निगाहें मोना पर जमी थी, लेकिन पीटर को तुम दोनों की इस हरकत के बारे में पता चल गया था। नतीजा ये हुआ कि वो जेल से भागकर तुम्हारा पीछा करता हुआ यहाँ आ पहुंचा। वो फरार मुलजिम था। अगर तुम चाहती तो उसके बारे में सूचना देकर आसानी से उसे पुलिस के हवाले कर सकती थी, लेकिन तुमने ऐसा नहीं किया, क्योंकि तुम जानती थी दोबारा पुलिस के हाथ पड़ने के बाद उसने सब कुछ उन लोगों को बता देना था और इस तरह तुम्हारी वो खिचड़ी जो तुम मेघराज के साथ मिलकर पका रही थी और मेघराज के मंसूबे पर पूरी तरह पानी फिर जाना था। वो तनिक रुका, फिर प्रभावपूर्ण स्वर में बोला, तमाम बातें इसी और संकेत करती हैं और ये सारी सच्चाई है। मोना के चेहरे पर एक पल के लिए ऐसे भाव उत्पन्न हुए मानो वो पुनः रो पड़ेगी, लेकिन अजय को कड़ी निगाहों से अपनी ओर देखता पाकर उसने धीरे से सहमति सूचक सिर हिला दिया। अ, ऐसा ही कुछ था, वो विवश स्वर में बोली, लेकिन पीटर को धोखा देने का कतई कोई इरादा मेरा नहीं था। उसे सजा होनी निश्चित थी और उसके जेल से बाहर आने तक मैंने उसके हिस्से को संभाल कर रखना था। मगर तुम इस बात का यकीन उसे नहीं दिला सकी क्या? नहीं, जब मैंने उसे समझाने की कोशिश की कि ये मैं उसी के फायदे के लिए कर रही थी तो उसने कुछ भी सुनने से इनकार कर दिया। अजय हंसा, क्योंकि वो तुम्हें अच्छी तरह जानता था, इसलिए तुम्हारे ऐसे किसी झांसे में उसने नहीं आना था ना? उसने पूछा। फिर मोना को जवाब देती ना पाकर, और अगर मेरा ख्याल सही गलत नहीं है तो पुलिस द्वारा गिरफ्तार किए जाने से पहले उसने रेलवे क्लॉक रूम रसीद का अपना हिस्सा तुम्हें सौंप दिया था। हाँ, उसने संभाल कर रखने के लिए वो मुझे दिया था। वो अब कहाँ है? पता नहीं, मैं यकीनी तौर पर नहीं बता सकती। क्यों, क्या किया तुमने उसका? अचानक उसके समस्त शरीर में सिहरन सी दौड़ प्रतीत हुई। उसकी आंखें अजीब से ढंग से चमकने लगी और सांसें तनिक अव्यवस्थित हो गई। मां, मुझे एक ड्रिंक दो प्लीज, वो याचना पूर्वक बोली। मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगी। मैं जानती हूं कि तुम पर भरोसा किया जा सकता है। मेरा अपना अब और कोई है भी नहीं। मेघराज और पीटर दोनों ही मर चुके हैं।
अजय ने विस्की का एक तगड़ा ड्रिंक बनाकर उसे दे दिया। मोना का हाथ उत्तेजनावश कांप रहा था। गिलास मुंह की ओर ले जाते समय इसी वजह से थोड़ी विस्की छलक गई, लेकिन इस ओर ध्यान देने की बजाय उसने दो ही घूंट में गिलास आधा खाली कर दिया। नीट विस्की ने उसके हलक से पेट तक जो जलन मचाई, उसकी प्रतिक्रिया स्वरूप एक संक्षिप्त पल के लिए उसका मुंह बन गया और आंखों में नमी आ गई थी, मगर साथ ही विस्की के तेज असर ने उसे काफी हद तक सामान्य भी कर दिया था। जैसा कि मैं बता चुकी हूं, मैं नहीं जानती थी कि कागज का वो टुकड़ा क्या था। उसने शांत स्वर में कहना शुरू किया, पीटर ने वो मुझे अपनी अमानत के तौर पर संभाल कर रखने के लिए दिया था। उसका विचार था कि उसके खिलाफ बनाए जाने वाले केस में कोई दम नहीं था। पुलिस उसके खिलाफ अदालत में कुछ साबित नहीं कर सकेगी और वो साफ बरी होकर जल्दी ही बाहर आ जाएगा। लेकिन केस खत्म होने से पहले ही वो जेल से भाग गया। खैर, कागज के उस टुकड़े को कोई खास अहमियत मैंने नहीं दी। उस पर छपे आधे अधूरे लफ्जों से मेरे पल्ले कुछ नहीं पड़ा था, लेकिन फिर भी एक ऐसी घटना हुई कि मैं भी उस अहमियत देने पर मजबूर हो गई। खुलासा तौर पर बताओ। दो हफ्ते पहले विशालगढ़ में मेरे पास एक आदमी आया। उसका नाम शमशेर अली था। उसने मुझसे कहा कि उसे पीटर ने भेजा था। उसका कहना था कि पीटर जेल में उसी के साथ रहता था। उस पर चल रहा केस खत्म हो गया और अदालत ने उसे बरी कर दिया, इसलिए वो छूट कर आ गया था। बकौल शमशेर अली, पीटर ने उससे कहा था कि वो मेरे पास आकर कागज का टुकड़ा मुझसे ले ले। अजय ने उसे घूरा। और तुमने उसे दे दिया? हाँ। कितने में? मोना की आंखें फैल गई। क्या मतलब? मैं कीमत की बात कर रहा हूं। कैसी कीमत? रसीद के उस टुकड़े की कीमत। वो तुमने कितने रुपए में बेचा था? तुमने ये कैसे सोच लिया? इसलिए कि मैं तुम्हारी खसलत को पहचान गया हूं। मुफ्त में किसी को कुछ भी देने वालों में से तुम नहीं हो। तुम जानती थी कि वो वाकई कीमती होना चाहिए। तुमने शमशेर से उसकी कितनी कीमत वसूल की थी? मोना के चेहरे पर खिंचाव सा पैदा हो गया। हाँ, मैंने उसकी कीमत ली थी। गिलास से एक और घूंट लेने के बाद वो क्षुब्ध स्वर में बोली, मैं जानती थी कागज का वो टुकड़ा कीमती था और उसकी कीमत वसूल करने का पूरा पूरा हक भी मुझे था, क्योंकि वो चीज पीटर की थी। उसके स्वर में कड़वाहट का पुट आ गया। और पीटर ने कभी मुझे कुछ नहीं दिया। वो जिंदगी भर मुझ पर बोझ बना रहा और एक फूटी कौड़ी भी मेरे लिए छोड़कर नहीं गया। मैं खुदा बाप से दुआ करती हूँ कि उसकी रूह को कभी चैन ना।
बस बस, सफ़ाई देकर अपनी बात को सही साबित करने की कोशिश मत करो, अजय उसे टोकता हुआ धैर्यहीन स्वर में बोला, मेरे सवाल का सीधा जवाब दो। शमशेर ने उस कागज़ के बदले में तुम्हें कितनी रकम दी थी? दस हज़ार रुपए, और इसके लिए भी वो दो दिन तक सौदेबाजी करता रहा था। साला कमीना बार बार कस्में खाकर दुहाई देता रहा कि असल में वो कागज़ उतना कीमती नहीं था, और आखिर में जब सौदा तय हो गया तब भी दस हज़ार रुपए उसने यूँ दिए, मानो बड़ा भारी एहसान मुझ पर कर रहा था। सिर्फ़ दस हज़ार रुपए में तुमने वो कागज़ उसे दे दिया? हाँ। ज़ाहिर है उसकी अहमियत से वाकिफ तुम नहीं थी। नहीं, मेघराज सक्सेना ने भी यही कहा था। कब? वो दो दिन बाद मेरे पास आया और बड़ी हाय तोबा मचाई कि वो कागज़ मैंने शमशेर को क्यों दे दिया। मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। तभी पहली बार ही मुझे ये भी पता चला कि मेघराज भी उसके बारे में कुछ जानता था। यानी मेघराज पहले नहीं जानता था कि पीटर ने अपने हिस्से का रसीद का टुकड़ा तुम्हारे पास रख छोड़ा था। नहीं, इसका पता उसे तभी चला था। आई सी। तुमसे रसीद का हिस्सा खरीदने के बाद शमशेर सौदेबाजी करने मेघराज के पास जा पहुँचा। हाँ, बिल्कुल ऐसा ही हुआ था। और मेघराज ने सौदा करने से इनकार कर दिया। हाँ, क्योंकि वो रेलवे के क्लॉक रूम से उस चीज़ को हासिल करना चाहता था जो वहाँ रखी हुई थी और जिसके अगेंस्ट वो रसीद इशू की गई थी। हाँ, उसने कहा था कि मुझे भी उसके साथ विराट नगर जाना चाहिए ताकि मैं शमशेर को इस बात के लिए रजामंद करने की कोशिश कर सकूँ कि वो मुझे बड़ा हिस्सा दे या मैं और मेघराज दोनों मिलकर उस पर दबाव डाल सकें। इस आधार पर कि अगर वो छोटा हिस्सा लेने पर तैयार नहीं होगा तो हम उसका साथ नहीं देंगे। मेघराज का कहना था कि असल में शमशेर मामूली सा भी हिस्सा पाने का हकदार नहीं था। वो पता नहीं कहाँ से बीच में आ टपका और मुझे बेवकूफ़ बनाकर रसीद का वो टुकड़ा ले गया। अजय के चेहरे की मांसपेशियों में कसाव सा पैदा हो गया। फिर उसे घूरता हुआ पूछा, इस सौदे में मौजूद तीसरे आदमी का क्या होगा? मोना अपनी गोद में पड़े रुमाल से खिलवाड़ सी कर रही थी। एक पल के लिए उसके हाथों में ब्रेक सा लग गया, फिर वो दोबारा हरकत में आ गए। तीसरा आदमी, वो कौन? हालाँकि मोना ने प्रत्यक्षता बड़ी लापरवाही से ये पूछा था, लेकिन उसके स्वर में छिपी सतर्कता को अजय फ़ौरन ताड़ गया। वो यही है क्या? उसने पूछा, और हमारे साथ कॉपरेट करने को तैयार है क्या?
किसी तीसरे आदमी के बारे में मैं कुछ नहीं जानती। तुमने कहा था, अजय उसे याद दिलाता हुआ बोला कि सब कुछ सच बताओगी। मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ, जितना मैं जानती थी सब तुम्हें बता दिया है। अच्छा, मेघराज को किसने शूट किया था? उसके बारे में भी मैं नहीं जानती। वैसे जहां तक मेरा ख्याल है वो काम या तो खुद शमशेर ने किया था या फिर उसने किसी से कराया था, क्योंकि सारे माल को वो अकेला ही हजम कर जाना चाहता था। कहकर मोना ने अपना गिलास खाली किया और फिर उठकर खड़ी हो गई। मैं जा रही हूं। अजय पूर्ववत अपनी कुर्सी में पसरा रहा। कहाँ? उसने पूछा। अपने फ्लैट में। अब तक पुलिस उस स्थान को घेर चुकी होगी, अजय उसे चेतावनी देता हुआ बोला। और अगर तुम उन लोगों के हाथ पड़ गई तो इतनी कड़ी पूछताछ तुमसे की जाएगी कि झूठ बोलना तो दरकिनार रहा, तुम झूठ सोच भी नहीं पाओगी। मोना हिचकिचाहट में पड़ गई। उसकी आंखों में दयनीय भाव थे और होंठ धीरे धीरे कांप रहे थे। तो फिर मुझे यहीं अपने पास ठहरा लो, वो सर झुकाकर बोली, ताकि मुकम्मल तौर पर मेरा पुलंदा बन जाए। क्या मतलब? पुलिस के विचारानुसार आज रात मैंने तुम्हारे पति की जान ली है। अगर वे लोग किसी वजह से दोबारा यहाँ आ पहुंचे और यहाँ तुम्हें देख लिया तो तुम्हारी मौजूदगी की मैं क्या सफाई दूंगा। ओह, इस नजरिए से तो मैंने सोचा ही नहीं था, मोना बोली। तुम ही बताओ, और कहाँ जाऊं मैं? तुम्हारे पास थोड़ी बहुत रकम है क्या? हाँ, मोना ने नर्वस भाव से अपना बैग दबोच लिया। थोड़ी सी है। बेहतर होगा कि किसी होटल में जाकर किसी दूसरे नाम से ठहर जाओ, अजय ने कहा। यहाँ पास ही जहांगीर होटल है, कमरे साफ और अच्छे हैं, किराया भी दो सौ रुपए रोज से ज्यादा नहीं है। अनीता अडवाणी के नाम से वहां ठहर जाओ और अपने कमरे से बाहर मत निकलना। मुझे अभी बहुत से काम निपटाने हैं। जैसे ही कोई कार आमद बात सामने आएगी मैं तुमसे संपर्क कर लूंगा। मोना कई पल खामोश खड़ी उसे देखती रही, मगर अजय उसी तरह बैठा रहा। उसने निगाह उठाकर उसकी ओर देखा तक नहीं। मोना कुर्सी से अलग हटी और चुपचाप बाहर निकल गई। मोना के चले जाने के बाद भी अजय देर तक उसी तरह बैठा रहा। अंत में वो उठकर बेडरूम में पहुंचा। विमल उसी तरह बंधा पड़ा था और अभी तक बेहोश था। अजय ने टेलीफोन उपकरण उठा पलंग से यथासंभव अधिकतम दूरी पर रख दिया। फिर लाइटें ऑफ करके वो फ्लैट से निकला, प्रवेश द्वार लॉक किया और सीढ़ियों की ओर बढ़ गया। वो निचले खंड पर स्थित अपने फ्लैट के सम्मुख पहुंचा, ताला खोलकर भीतर दाखिल हुआ और दरवाजा पुनः बंद कर दिया।
वहां प्रत्येक वस्तु अपने सही स्थान पर ठीक उसी तरह मौजूद थी जैसे कि नीलम के साथ शाम को वहां से आते वक्त वो छोड़ गया था। वो बेडरूम में पहुंचा। डेस्क पर टाइपराइटर के नीचे पीछे रबड़ मैट का एक कोना ऊपर उठाया। रेलवे क्लॉक रूम की रसीद का टुकड़ा यथावत वहीं मौजूद था। रसीद का टुकड़ा उठाकर वो गौर से उसे देखने लगा। दोनों साइडों से बेतरतीबी से फटा वो पूरी रसीद का बीच वाला हिस्सा था, लेकिन बीच वाला हिस्सा भी पूरा नहीं था। उसके नीचे से लगभग आधा भाग गायब था। अजय की आंखें सिकुड़ गई और चेहरे पर विचारपूर्ण भाव उत्पन्न हो गए। बकौल परेशनाथ, रेलवे क्लॉक रूम रसीद का ये टुकड़ा लंबाई में कम से कम दो गुना जरूर होना चाहिए था, लेकिन अधूरा होने के बावजूद रसीद के हिस्से का वो टुकड़ा बाकी हिस्सों के मुकाबले में कहीं ज्यादा महत्वपूर्ण था, क्योंकि इस पर रसीद का सीरियल नंबर मौजूद था। सीरियल नंबर के बिना रसीद के अगेंस्ट रखा सामान उसके मालिक द्वारा क्लेम नहीं किया जा सकता था। अजय के चेहरे पर व्याप्त विचारपूर्ण भाव गहरे हो गए। उसने अपनी आंखें बंद कर ली और जहन में उस आरंभिक दृश्य को ताजा करने लगा जिसने एक धमाके के साथ ये सारा सिलसिला शुरू किया था। मृत मेघराज का बायां हाथ उसके कोट की जेब में से उसने निकाला था। हाथ मुट्ठी की शक्ल में बंद था और उसमें ये कागज का टुकड़ा जोर से इस ढंग से भींचा हुआ था कि इसका जरा सा भी हिस्सा बाहर देखने पर नजर नहीं आता था। मुट्ठी खोलने पर ही कागज के उस टुकड़े के बारे में पता चला था। अजय ने बड़े ही संतुष्टिपूर्ण ढंग से यूं सिर हिलाया, मानो वो किसी नतीजे पर पहुंच गया था। रसीद के उस हिस्से के निचले भाग के गायब होने की वजह उसकी समझ में आ चुकी थी। साथ ही वो ये भी समझ गया कि रघु और जय ने बीच रोड पर मेघराज को क्यों बचकर चले जाने दिया था, उस चीज को छीने बगैर जो कि वो छीनना चाहते थे। असल में रसीद का ये पूरा हिस्सा मेघराज की मुट्ठी में दबा रहा था और उन दोनों ने जब छीनने की कोशिश की तो इसका निचला भाग ही छीनने में कामयाब हो सके थे, क्योंकि ये सब दिन दहाड़े बीच सड़क पर हुआ, इसलिए जल्दबाजी और हड़बड़ी में ये पता उन्हें नहीं चल सका कि सीरियल नंबर वाला हिस्सा, जो कि सही मायने में जरूरी और महत्वपूर्ण था, मेघराज के हाथ में ही रह गया था और उन्होंने कार को लेकर उसे भाग जाने दिया। ये सोचकर कि बुरी तरह जख्मी होने के कारण ज्यादा दूर नहीं जा पाएगा और जल्दी ही दम तोड़ देगा।
हालांकि ये महज अनुमान था, लेकिन अजय की जानकारी के मुताबिक जो तथ्य सामने थे उन पर यह पूरी तरह फिट बैठता था। इतना ही नहीं, इस अनुमान से एक अन्य प्रश्न का जो शाम से ही अजय को परेशान करता रहा था, सही जवाब भी मिल गया था कि रघु और जय जैसे नृशंस हत्यारों ने मेघराज की जान लेने के अपने असाइनमेंट को पूरा किए बगैर उसे क्यों छोड़ दिया था। अजय ने रसीद का टुकड़ा वापस टाइपराइटर के मैट के नीचे रख दिया। फिलहाल उसे छिपाने के लिए वही जगह मुनासिब और महफूज थी। वो चंद पल खड़ा सोचता रहा, फिर फ्लैट से बाहर आ गया। इमारत से निकलकर मंगनी की अपनी कार में सवार हुआ और थंडर के ऑफिस की ओर रवाना हो गया। रात्रि का अंतिम पहर होने के कारण सड़क सुनसान थी। अजय ने दोनों अगली खिड़कियों के शीशे नीचे गिरा दिए थे। सिहरन सी महसूस होने के बावजूद ठंडी हवा का स्पर्श उसे सुखद अनुभव हो रहा था। दिमागी तनाव धीरे धीरे कम होता प्रतीत हुआ। निर्दयी हत्यारों के पंजे में फंसी हुई नीलम असहाय थी। कई घंटों तक फिक्रमंद करती रहने वाली ये असलियत भी खास परेशान अब उसे नहीं कर रही थी, क्योंकि इस निहायत पेचीदा मामले की नब्ज उसकी पकड़ में आनी शुरू हो गई थी। लेकिन अपनी ओर से कोई एक्शन वो तब तक नहीं ले सकता था जब तक कि थंडर के प्रातःकालीन संस्करण में छपने के लिए दिए गए उसके विज्ञापन का जवाब नहीं मिल जाना था। राहत के इस एहसास के साथ थोड़ा आलस्य भी उसे घेरने लगा था, लेकिन उसने जानबूझकर उसे स्वयं से परे झटक दिया। वो जानता था सुस्ती और लापरवाही उसके लिए खतरनाक साबित हो सकती थी। इस बात का एहसास भी उसे था कि आज रात का उसका व्यवहार उचित नहीं था। स्पाइंग और अत्यंत महत्वपूर्ण एवं गोपनीय काली डायरी के बारे में जो बातें परेशनाथ ने सुनाई थी वे उसे थोड़ी अजीब और बेहुदा सी लग रही थी। विमल द्वारा बार बार अपील किए जाने का भी कोई प्रभाव उस पर नहीं पड़ा था। ये ठीक था कि खुद पर इल्जाम लगाया जाना उसे कतई अच्छा नहीं लगा था, लेकिन इस बात से भी इनकार वो नहीं कर सकता था कि इल्जाम किसी हद तक सच था, मगर ये उससे कहीं ज्यादा सच था कि वो चाहकर भी अपनी फितरत को नहीं बदल सकता था। हर एक बात को अपने अलग नजरिए से देखना और हर बखेड़े से अपने ढंग से निपटना उसकी खास आदत बन चुकी थी। अपनी इस आदत की वजह से वो दर्जनों मर्तबा खतरनाक मुसीबतों में फंस चुका था, लेकिन इसे छोड़ना तो दरकिनार रहा। इस पर कभी अफसोस तक उसे नहीं हुआ था।
थंडर के ऑफ़िस की इमारत आ चुकी थी। वो कार पार्क करके नीचे उतरा और इमारत में दाखिल हो गया। अखबार का प्रातःकालीन संस्करण आउट होने में ज़्यादा देर नहीं थी। फलस्वरूप संपादकीय विभाग से लेकर प्रेस तक रोज़मर्रा की तरह गहमा गहमी का माहौल था। अजय सीधा मोर्ग में पहुँचा। देश भर के विभिन्न समाचार पत्रों और उनकी कटिंग से जानकारियों का विशाल भंडार वहाँ जमा था। रात में आमतौर पर वहाँ दो आदमी ड्यूटी पर होते थे, एक क्लर्क और एक चपरासी। वे दोनों ही एक मेज पर आमने सामने कुर्सियों पर बैठे ऊँघ रहे थे। कदमों की आहट पाकर वे चौंके, फिर अजय को पहचानते ही तुरंत सजग हो गए। वे अजय से न सिर्फ़ भली भांति परिचित थे, बल्कि उसकी खूबियों की वजह से उसका सम्मान भी करते थे। मुझे विशालगढ़ टाइम्स के करंट इश्यूज़ की फ़ाइल चाहिए, वो सामान्य ढंग से बोला। आप तशरीफ़ रखिए, क्लर्क ने एक अन्य कुर्सी की ओर संकेत करते हुए कहा। फिर पूछा, कब तक के इश्यूज़ चाहिए? यही कोई दो तीन महीने पहले तक के, अजय ने जवाब दिया। इस बीच चपरासी खड़ा हो गया था। क्लर्क ने उसे समझाकर फ़ाइल लाने भेज दिया। अजय ने कुर्सी पर बैठकर एक सिगरेट सुलगा ली। मुश्किल से तीन मिनट बाद चपरासी ने एक लंबी चौड़ी गत्ते के कवर वाली मोटी फ़ाइल उसके सामने ला रखी। अजय फ़ाइल खोलकर दो महीने पुराने अखबारों की हेडलाइंस पढ़ने लगा। चार अखबार पलटने के बाद वो हेडलाइंस मिल गई, जिनकी उसे तलाश थी। दिन दहाड़े डकैती। उसने झुककर पूरा समाचार पढ़ा। समाचार के अनुसार संक्षेप में प्रॉपर्टी डीलिंग बिज़नेस की एक मशहूर फर्म के मेघराज सक्सेना नामक कर्मचारी को एक गनमैन ने दिन दिहाड़े लूट लिया था। लूट की ये वारदात उस वक्त हुई जब मेघराज सक्सेना फर्म के एक सीनियर पार्टनर के साथ कार द्वारा वापस ऑफ़िस लौट रहा था। चौराहे पर ट्रैफ़िक लाइट रेड होने के कारण ज्यों ही कार आकर रुकी, लुटेरे ने पिछला दरवाज़ा खोलकर मेघराज के सिर पर रिवॉल्वर के दस्ते से प्रहार करके उसे बेहोश किया और उसकी गोद में रखा ब्रीफ केस उठा लिया। इससे पहले कि ड्राइविंग सीट पर मौजूद पार्टनर या आगे पीछे वाहनों वाले असलियत समझकर लुटेरे को पकड़ने की कोशिश करते, लुटेरा ब्रीफ केस सहित भागकर सड़क पर बगल वाली लेन में पहुँचा। वहाँ से गुजरती एक खाली टैक्सी रोकी और उसमें बैठकर फरार हो गया। होश में आने के बाद मेघराज पुलिस को लुटेरे का हुलिया मामूली तौर पर ही बता पाया था।
अजय को शक था कि मेघराज की लुटेरे से मिली भगत रही हो सकती थी, लेकिन इस समाचार में ऐसा कुछ नहीं था जिसके आधार पर वो अपने शक को पूरी तरह सही या गलत ठहरा सके। उसने अगले रोज का अखबार खोला। मुख्य पृष्ठ पर ही पीटर डिसूजा की फोटो छपी थी, साथ ही सुर्खियों में छपा था, लुटेरा पकड़ा गया। अजय ने पीटर की गिरफ्तारी का समाचार ध्यानपूर्वक पढ़ा। पीटर डकैती डालने के बाद घंटे भर पश्चात ही गिरफ्तार हो गया था। उसे एक गेस्ट हाउस से गिरफ्तार किया गया था। पुलिस को किसी ने गुमनाम फोन कॉल द्वारा उसके वहां होने की सूचना दी थी। पीटर ने बड़े जोर शोर से अपनी बेगुनाही की दुहाई देते हुए कहा कि उसे ना उस डकैती की कोई जानकारी थी और ना ही उससे कोई वास्ता उसका था। इतना ही नहीं, डकैती की वारदात के समय की एलिबाई पेश करने की कोशिश तक उसने नहीं की थी। लेकिन पुलिस द्वारा जांच किए जाने पर उसकी वो एलिबाई गलत साबित हुई। पुलिस ये पता लगाने में तो कामयाब हो गई कि पीटर एक पेशेवर मुजरिम था, मगर ना तो उसके पास लूट का माल बरामद हुआ और ना ही ऐसा कोई सबूत मिला जिससे डकैती के साथ उसका रिश्ता जोड़ा जा सके। लेकिन पुलिस द्वारा कराई गई शिनाख्त में तीन चश्मदीद गवाहों ने पीटर को पहचान कर इस बात की पक्की शिनाख्त की कि वही वो आदमी था जो टैक्सी से ब्रीफकेस छीन कर भागा था। आइडेंटिफिकेशन परेड के दौरान मेघराज से भी उसकी शिनाख्त कराई गई, लेकिन वो यकीनी तौर पर नहीं बता सका कि उसे लूटने वाला वाकई पीटर ही था। मेघराज से जो ब्रीफकेस लूटा गया था उसमें नगद रकम के अलावा बॉन्ड्स भी थे। फर्म के मालिकों द्वारा पुलिस में दर्ज कराई गई रिपोर्ट के मुताबिक ब्रीफकेस में कुल दस लाख पच्चीस हजार रुपए थे, लेकिन अपुष्ट सूत्रों के अनुसार रकम इससे कई गुना ज्यादा थी, क्योंकि बाकी रकम दो नंबर की थी, इसलिए मालिकों ने रिपोर्ट में उसका जिक्र नहीं किया था। ये बात सही हो सकती थी। इसका संकेत इस बात से मिलता था कि फर्म ने उस रोज एक विशाल कोठी, जिसकी कीमत करीब पचास लाख थी, खरीदनी थी। फर्म का एक जूनियर पार्टनर अपनी पत्नी के साथ उसी शाम हफ्ते भर की छुट्टियां मनाने बाहर गया। इस वारदात और छुट्टियों का शेष प्रोग्राम कैंसिल हो जाने के कारण उसकी पत्नी को इतना दुख और निराशा हुई कि वो डिप्रेशन की शिकार हो गई थी। वो विख्यात सोशल वर्कर और एक प्रतिष्ठित महिला सुधार समिति की अध्यक्षा थी। अजय को समझते देर नहीं लगी कि इस केस की रिपोर्टिंग करने वाला रिपोर्टर बाल की खाल निकालने वाले किस्म का आदमी था और फर्म के पार्टनर की पत्नी का जिक्र उसने रिपोर्ट को जानबूझकर दिलचस्प बनने के विचार से किया था।
दोनों समाचार पढ़ने के बाद अजय ने उसी तरह खुली फ़ाइल एक और खिसका दी। उन दोनों समाचारों में ऐसा ठोस संकेत कहीं नहीं था जिसके आधार पर माना जा सके कि मेघराज की सचमुच पीटर से कोई मिली भगत रही थी या नहीं। लेकिन इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता था कि किसी ने पीटर को यह सुराग ज़रूर दिया था कि मेघराज ब्रीफकेस में मोटी रकम बैंक से लाने वाला था। दस लाख की रकम इतनी मोटी है कि उसे बैंक से लाने के लिए फर्म ने अपने विश्वास पात्र और ईमानदार कर्मचारी को ही साथ भेजना था। क्या फर्म मालिकों की निगाहों में मेघराज जैसा घटिया कमीना और लालची आदमी वाकई इतना भरोसेमंद था? इस सवाल का जवाब अजय के पास नहीं था। इसमें सिर खपाने की कोई तुक नहीं थी, क्योंकि असलियत यही थी कि मेघराज ही बैंक से रकम लाने साथ गया था। अलबत्ता इसे महज इत्तेफाक नहीं कहा जा सकता था कि पीटर ने दिन दहाड़े डकैती के लिए वही दिन चुना और मेघराज को ही अपना शिकार बनाया। लेकिन ये इत्तेफाक अगर नहीं था तो इस बात का भी ठोस सबूत नहीं था कि मेघराज की पीटर के साथ मिली भगत थी ही, क्योंकि फर्म का सीनियर पार्टनर उसके साथ था। इसलिए ज़ाहिर था, बैंक से रकम निकालकर ब्रीफ केस में पैक कराने का काम उसी ने किया होगा। मेघराज भी हालाँकि उस पूरे दौर में वही मौजूद रहा होगा, लेकिन इतना मौका उसे नहीं मिला होगा कि अपने किसी साथी को फ़ोन पर पूर्व सूचना देकर डकैती की योजना वो बना पाता। और मामला क्योंकि मोटी रकम का था, इसलिए बैंक पहुँचने से पहले तक मेघराज को पता नहीं रहा होगा कि वे लोग कितनी रकम बैंक से लाने वाले थे, क्योंकि बड़ी फर्मों में ऐसी बातें प्रायः गुप्त ही रखी जाती हैं। खास तौर पर उस सूरत में जबकि मामला मोटी रकम का होने के साथ नंबर दो की रकम का भी होता है। इन तमाम बातों को मद्देनजर रखते हुए एक संभावना और भी हो सकती थी। पीटर से मेघराज की मिली भगत ना होकर फर्म के उस सीनियर पार्टनर की मिली भगत थी, जो मेघराज के साथ बैंक गया था। लेकिन अपने इस विचार से खुद अजय ही सहमत नहीं था। किसी बड़ी और प्रतिष्ठित फर्म का सीनियर पार्टनर अपनी ही फर्म को लुटवाने के लिए पीटर जैसे पेशेवर बदमाश का सहारा लेगा। ये बात उसके गले से नीचे नहीं उतर सकी, क्योंकि ऐसे लोग तगड़ा घोटाला करने के लिए इतने घटिया तरीके इस्तेमाल नहीं किया करते। अंत में एक अजीब सा विचार उसके मन में आया। उसी विचार के आधार पर उसने प्राप्त तथ्यों पर बारीकी से गौर किया तो इस तमाम सिलसिले की सरासर अलग और एक बिल्कुल नई मगर धुंधली सी तस्वीर उसके मन में उभरने लगी। वो पुनः विशालगढ़ टाइम्स की फ़ाइल पर झुक गया।
इस दफा वो सिर्फ हफ्ते भर पहले के समाचार पत्रों का ध्यानपूर्वक अध्ययन कर रहा था और उसकी तवज्जो स्थानीय समाचारों की ओर थी। वो जानता था जिस कहानी की तलाश उसे थी वो इतनी महत्वपूर्ण नहीं थी कि मुख्य पृष्ठ पर छपी होगी। वो प्रत्येक अखबार के तीसरे पृष्ठ पर छपी छिटपुट स्थानीय वारदातों की खबरें बड़ी दिलचस्पी के साथ पढ़ रहा था। चोरी, सेंधमारी और अन्य मिलीजुली वारदातों की दर्जनों खबरें पढ़ने के बाद आखिरकार उस खबर पर उसकी निगाह पड़ ही गई जिसकी कि उसे तलाश थी। छह दिन पहले अखबार में मोटी मोटी सुर्खियों में छपा था, रिवॉल्वर के जोर पर दंपति को लूटा गया। नीचे दिया गया समाचार संक्षेप में इस प्रकार था। रात करीब 11 बजे अपनी पत्नी सहित mister Amrish Puri evening show देखने के बाद शिवपुरी स्थित अपने निवास स्थान पर पहुंचे। वहां एक हथियारबंद बदमाश पहले से ही मौजूद था। उसने अपने चेहरे पर नकाब की भांति रुमाल बांधा हुआ था। मिसेज और मिस्टर पुरी पर रिवॉल्वर तानते हुए उसने उन्हें अंदर कोठी में चलने का आदेश दिया। बुरी तरह घबरा गए पति पत्नी ने आदेश पालन करने में ही कुशलता समझी। कोठी में उस वक्त और कोई नहीं था। नकाबपोश ने पत्नी की कनपटी पर रिवॉल्वर से प्रहार करके उसे बेहोश कर दिया और पति को धमकी दी कि अगर उसने तिजोरी खोलकर तमाम नकदी और जेवरात उसके हवाले नहीं किए तो वो उसे शूट कर देगा। मजबूरन मिस्टर पुरी ने तिजोरी की चाबियां उसे दे दी। बाद में मिस्टर पुरी ने पुलिस को बताया कि जेवरात और दूसरी कीमती चीजें वो बैंक लॉकर्स में रखते थे। तिजोरी में करीब आठ हजार रुपए ही थे। नकाबपोश ने सारी रकम झपटी और बिना कोई और फसाद किए फौरन चला गया। मिसेज और मिस्टर पुरी विशालगढ़ के प्रतिष्ठित व्यक्तियों में से थे। फलस्वरूप पुलिस विभाग ने फौरन छानबीन शुरू कर दी। तिजोरी के हैंडल और भीतरी भाग से फिंगरप्रिंट्स लिए गए। फिंगरप्रिंट्स के आधार पर पुलिस नकाबपोश डाकू का पता लगाने में कामयाब भी हो गई। उसका नाम शमशेर अली था। वो पेशेवर बदमाश था और उसके जुर्मों का खासा लंबा रिकॉर्ड पुलिस के पास था। वो कुछ रोज पहले ही दो साल की सजा काटकर बाहर आया था। पुलिस ने अपनी ओर से जनता को यकीन दिलाने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी थी कि जल्दी ही शमशेर अली को पकड़ लिया जाएगा। अजय ने बाद के भी सभी अखबार देख डाले, लेकिन शमशेर अली की गिरफ्तारी का समाचार उसे कहीं नजर नहीं आया। वो फाइल बंद करके उठ गया। क्लर्क को धन्यवाद देकर वो मोर्ग से बाहर आ गया। इमारत से निकलकर अपनी कार में सवार हुआ और पार्क स्ट्रीट की ओर रवाना हो गया। अजय जब अपने फ्लैट वाली इमारत के सम्मुख कार पार्क करके नीचे उतरा, सूर्योदय हो चुका था।
उसकी तमाम रात जागरण और झंझटों में ही गुजरी थी। इसके बावजूद उसके चेहरे पर थकान का कोई चिन्ह नहीं था। बगल में उस रोज का थंडर का ताजा अंक जो उसने रास्ते में एक हॉकर से खरीदा था, दबाए वो प्रवेश द्वार की ओर बढ़ गया। इमारत में दाखिल होकर वो वॉचमैन कैबिन के सामने रुका। कैबिन में रामलाल पूरी मुस्तैदी के साथ अपनी ड्यूटी अंजाम दे रहा था। मेरे लिए कोई और मैसेज तो नहीं आया? अजय ने पूछा। नहीं अजय बाबू, रामलाल ने जवाब दिया। अजय ने अखबार को खोलकर दोबारा इस ढंग से मोड़ा कि व्यक्तिगत विज्ञापन वाले पेज का एक खास कॉलम सबसे ऊपर आ गया। उस कॉलम में सबसे नीचे उसका विज्ञापन छपा था। उसने दो बार बड़े ही विचारपूर्ण ढंग से विज्ञापन पढ़ा, फिर मन ही मन कुछ तय करके जेब से पेन निकाला और उस संक्षिप्त विज्ञापन के चारों एक और एक गोला इस ढंग से बना लिया कि उस पर निगाह जरूर पड़े और वो अलग ही नजर आए। फिर उसने रामलाल से एक लिफाफा लेकर उसी तरह से मुड़े थंडर की प्रति उसमें रखकर लिफाफा बंद किया और उस पर पता लिखकर रामलाल को दे दिया। इस लिफाफे को फौरन इस पते पर भिजवा दो, लेकिन मेरा नाम बीच में नहीं आना चाहिए। ठीक है अजय बाबू, रामलाल ने जवाब दिया। मेरी वजह से तुम्हें भी काफी परेशानी उठानी पड़ रही है, अजय ने कहा। फिर रामलाल के इनकार करता रहने के बावजूद उसने सौ का एक नोट जबरन उसे दे दिया। रामलाल ने आश्वासन दे दिया कि वो आधा घंटे के अंदर लिफाफा डिलीवर करा देगा। अजय लिफ्ट द्वारा पांचवें खंड पर पहुंचा। नीलम के फ्लैट का ताला खोलकर उसने अंदर प्रवेश किया। दरवाजा पुनः बंद करके वो बेडरूम में पहुंचा। आशा अनुसार विमल पलंग पर बंधा पड़ा था। वो होश में था और उसकी हालत बता रही थी कि उसने स्वयं को बंधन मुक्त करने की पुरजोर लेकिन नाकाम कोशिश की थी। उसका आंखें खुली थी और वो क्रोध व विवशता पूर्वक अजय को घूर रहा था। उसके गले की नसें तनी हुई थी। वो बोलने का प्रयास कर रहा था, लेकिन मुंह पर टेप चिपका होने की वजह से आवाज बाहर नहीं निकल पा रही थी। अजय को उस पर तरस के साथ साथ गुस्सा भी आ रहा था। अपनी इस हालत के लिए तुम खुद जिम्मेदार हो विमल, वो बोला। तुमने क्यों मुझे ये सब करने के लिए मजबूर किया? अगर तुम तसल्ली से मेरी बात सुनने और समझने के लिए तैयार हो जाते तो इस वक्त ये हालत तुम्हारी नहीं होनी थी। विमल ने जोर शोर से सिर हिलाकर साफ इंकार कर दिया कि वो अब भी उसकी बात मानने के लिए तैयार नहीं था। अजय को उम्मीद थी कि अब तक विमल का दिमाग ठिकाने आ गया होगा और वो एहसास कर रहा होगा कि वाकई उसका सोचना गलत था, लेकिन उसे देखकर ताज्जुब के साथ साथ दुख भी हुआ कि वो पूर्ववत अपनी जिद पर कायम था।
तुम निहायत बेवकूफ हो, अजय बोला। असलियत को समझने की कोशिश किए बगैर तुम काम का जिद किए चले जा रहे हो। इससे तुम्हें कुछ भी हासिल नहीं होगा। विमल अपलक उसे घूरने लगा। अजय आगे बढ़कर पलंग के सिरे पर बैठ गया। मुझे इस तरह घूरना छोड़ो, ये शिकायती लहजे में बोला। अगर तुम वादा करो कि मेरी बात ध्यान से सुनोगे और मुझे असलियत समझाने का मौका दोगे तो मैं। विमल ने उसकी बात पूरी होने से पहले ही पुनः जोर जोर से सिर हिलाना शुरू कर दिया। ठीक है, अजय खिंचता सा बोला, अगर तुम मेरी बात नहीं सुनने समझने और मेरा कहना ना मानने का पक्का फैसला कर चुके हो तो अभी तुम्हें इस तरह बंधे पड़े रहने की कोई जरूरत नहीं है। कुछ ही घंटों में ये सारा किस्सा निपट जाएगा और अंजाम जो भी होगा सबके सामने आ जाएगा। लेकिन मैं क्योंकि इसे अपने ढंग से निपटाना चाहता हूँ, इसलिए तुम्हें वादा करना होगा। मेरे किसी भी काम में कोई दखल नहीं दोगे। अगर तुम वादा कर दो तो मैं तुम्हें खोल दूंगा और सारी असलियत भी बता दूंगा। बोलो, मंजूर है? जवाब में विमल को पुनः जोर जोर से सिर हिलाकर इंकार करता देखकर वो अपेक्षाकृत कड़े स्वर में बोला, बेवकूफी मत करो विमल, तुम्हारे साथ ये रियायत मैं किसी लालच में नहीं बल्कि सिर्फ इसलिए कर रहा हूं क्योंकि मुझे तुम्हारी अक्ल पर अफसोस और हालत पर तरस आ रहा है, वरना तुम खुद भी अच्छी तरह जानते हो जो कुछ मैं करना चाहता हूं तुम लाख कोशिशें करने के बाद भी उसे करने से मुझे नहीं रोक सकते। विमल लगातार यूं सिर हिलाता रहा, मानो मानना तो दूर रहा, कुछ भी सुनने तक के लिए कतई तैयार नहीं था। अजय गहरी सांस लेकर खड़ा हो गया। अगर तुम्हें शहीद होने का इतना ही शौक है तो जरूर शहादत दो, मैं नहीं रोकूंगा, वो बोला। मैं जा रहा हूं। उसने विमल के मुंह पर चिपके टेप और उसके बंधनों का निरीक्षण किया और दोबारा उसकी ओर बगैर देखे बेडरूम से बाहर आ गया। किचन में जाकर कॉफी तैयार की। बाहरी कमरे में पूरब की ओर खुली खिड़की से सूरज की किरणें भीतर आ रही थी। उसने एक सिगरेट सुलगा ली और इत्मीनान से कॉफी की चुस्कियां लेता रहा। करीब पंद्रह मिनट बाद जब टेलीफोन की घंटी बजनी शुरू हुई, वो कॉफी का मग लगभग खाली कर चुका था। बिना किसी जल्दबाजी के वो आराम से उठकर बेडरूम में पहुंचा। विमल की ओर देखे बगैर उसने रिसीवर उठा लिया। अजय स्पीकिंग, वो माउथ पीस में बोला। जवाब में लाइन पर एक पुरुष स्वर उभरा, तुम अपने लिए क्यों मुसीबत खड़ी कर रहे हो रिपोर्टर के बच्चे? स्वर स्वर में खिंच का स्पष्ट पुट नोट करके अजय मुस्कुराया। मैं तुम्हारे अकेले की नहीं, तुम्हारी सहेली की बात कर रहा हूं। जरूर करो। रसीद के टुकड़े के बदले में हम सिर्फ उसे ही लौटाएंगे।
क्या दस हज़ार रुपए साथ में नहीं दोगे? नहीं। ये तुम्हारा आखिरी फैसला है? हाँ। तो फिर सौदा नहीं हो सकता, अजय ने दो टोक स्वर में कहा और संबंध विच्छेद कर दिया। वो प्रगट में सामान्य नज़र आ रहा था, लेकिन उसके माथे पर उभर आई पसीने की बूंदें उसके अंदर व्याप्त तनाव और व्याकुलता की स्पष्ट सूचक थी। तभी टेलीफोन की घंटी उन्हें बजने लगी। उसने जानबूझकर करीब आधा मिनट तक घंटी बजने दी। फिर मग मेज पर रखकर बेडरूम में पहुँचा। कहिए, वो रिसीवर उठाकर बोला, लगता है रसीद के उस टुकड़े की कीमत से तुम वाकिफ हो। दूसरी ओर से उसी पुरुष स्वर में कहा किया मैं इतना जानता हूँ कि दस हज़ार रुपए की मेरी मांग बहुत छोटी है। ओके, संक्षिप्त मौन के पश्चात कहा गया, यानी तुम्हें मेरी मांग मंजूर है? हाँ, अपनी सहेली के साथ साथ दस हज़ार रुपए भी तुम्हें मिल जाएँगे। बदले में तुम रसीद का वो टुकड़ा हमें दोगे, जो मेघराज के पास से तुम्हें मिला था। मंजूर है, अजय ने कहा, लेकिन इससे पहले कि वो बात आगे बढ़े, मैं एक और बात यकीनी तौर पर जानना चाहता हूँ। क्या? यही कि नीलम सही सलामत है, और इसका सीधा सा तरीका ये है कि उसे फ़ोन पर बुलाकर मेरी उससे बात करवा दो। मैं ऐसा नहीं कर सकता। क्यों? क्या तुम मुझे इतना बेवकूफ़ समझते हो कि मैं उस जगह से फ़ोन करूँगा जहाँ पर वो है? तुम इससे भी कहीं ज़्यादा बेवकूफ़ हो। अगर ये समझते हो कि नीलम से बातें किए बगैर और ये जाने बगैर कि वो सही सलामत है, मैं कोई सौदा तुमसे करूँगा। अजय चुनौती भरे स्वर में बोला, जब तक नीलम खुद मुझसे नहीं कहेगी कि तुम में से किसी कमीने ने उसे छुआ भी नहीं है, मैं कोई सौदा नहीं करूँगा। मैं कसम खाकर कहता हूँ कि हमने उसे कुछ नहीं किया है। अजय ज़बरदस्ती ज़ोर से हंसा, तुम्हारी कसम पर कोई एतबार मुझे नहीं है। तो फिर मैं कैसे एतबार दिलाऊं? नीलम से बात करवाकर। लेकिन वो यहाँ नहीं है। मन ही मन आशंकित अजय के चेहरे पर व्याप्त तनावपूर्ण भाव प्रतिपल गहरे होते जा रहे थे। तो फिर उसे यहाँ ले आओ, वो क्षणिक मौन के पश्चात बोला। लाइन पर देर तक खामोशी छाई रही। ठीक है, अंत में कहा गया, इसमें करीब पंद्रह मिनट लग जाएँगे। मैं इंतज़ार करूँगा, कहकर अजय ने संबंध विच्छेद कर दिया। और ठीक पंद्रह मिनट बाद बेडरूम में टेलीफोन की घंटी बजने लगी। इस दफ़ा अजय लपक कर वहाँ पहुँचा और रिसीवर उठा लिया। अगले ही क्षण दूसरी ओर से नीलम की आवाज़ सुनाई दी, अजय, माँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। किसी भी तरह का कोई गलत व्यवहार मेरे साथ नहीं किया गया है।
मैं समझता हूं तुम्हारे सिर पर कोई गन ताने खड़ा है और तुमसे जबरन ये सब कहलवाया जा रहा है, अजय गुर्राता हुआ सा बोला। अगर तुम झूठ बोल रही हो तो सिर्फ हाँ कहकर जवाब दो। नहीं, नीलम द्वारा तुरंत कहा गया, मैं बिल्कुल ठीक हूं, लेकिन इन लोगों के बारे में मुझे ये सोचकर डर लग रहा है कि मेरे जरिए तुम पर दबाव डाल रहे हैं। तुम ऐसा कुछ मत करना। अचानक नीलम की आवाज आनी बंद हो गई। जाहिर था कि उसके हाथ से रिसीवर छीन लिया गया था। पल भर बाद वही परिचित पुरुष का स्वर सुनाई दिया। क्या अब तुम्हें एतबार आ गया? उसने पूछा। हाँ, अजय ने जवाब दिया, मैं यही सुनना चाहता था। अब मतलब की बात करो, यानी हम एक दूसरे की चीजें कैसे लौटाएंगे? हाँ, सीधी सी बात है, जैसे ही नीलम सही सलामत यहां पहुंचेगी तुम अपनी चीज ले सकते हो। दूसरी ओर से बोलने वाले ने एक जोरदार कह कहा लगाया, तुम्हारे इस झांसे में आने की बेवकूफी मैं नहीं करूंगा, और नीलम के सही सलामत घर पहुंचने से पहले तुम्हारी चीज तुम्हें देने की बेवकूफी मैं नहीं करूंगा। मैं जानता हूं एक दूसरे पर भरोसा हमें नहीं है, दूसरी ओर से कहा गया, इसलिए बेहतर होगा मुलाकात के लिए हम कोई जगह तय कर लें। मैं तुम्हारी सहेली नीलम के साथ उस जगह पहुंच जाऊंगा और तुम चीज ले आओगे। इस काम को करने के लिए सिर्फ यही एक तरीका है। नहीं। क्यों? इसलिए कि तुम नीलम को लाओ या ना लाओ, अपने दोनों गनमैन साथ जरूर लाओगे। अजय नपे तुले स्वर में बोला, नहीं, मुझे ये मंजूर नहीं है मकबूल हसन। क्या तुमने क्या कहकर पुकारा मुझे? मकबूल हसन, ये तुम्हारा वो नाम है जो तुम यहां विराट नगर में इस्तेमाल कर रहे हो। तुमने ये कैसे सोच लिया? इस तरह बनने से काम नहीं चलेगा। मैं शुरू में ही तुम्हारी आवाज पहचान गया था, अजय ने कहा। पहेलियों में बातें करके वक्त जाया करते रहने से कुछ नहीं होगा। मैं बड़ा ही सीधा और आसान तरीका बताता हूं। तुम नीलम को यहां पहुंचाने का वक्त तय करो। तुम्हारे तय हुए किए हुए उस वक्त से पंद्रह मिनट पहले ही मैं यहां से रवाना हो जाऊंगा। रेलवे क्लॉक रूम रसीद के हिस्से के साथ मकबूल हसन ने पूछा। हाँ, वो मेरी जेब में होगा, लेकिन मैं खुली जगह में मौजूद रहूंगा जहां मेरे आसपास दर्जनों लोग होंगे और तुम जबरदस्ती या किसी चालाकी से उसे मुझसे छीनने की कोशिश करोगे तो वो कोशिश तुम्हें महंगी ही पड़ेगी। कहकर अजय तनिक रुका, फिर मन ही मन कुछ तय करने के बाद सहज ढंग से बोला, मैं रेलवे स्टेशन के मेन वेटिंग हॉल में पहुंच जाऊंगा। वो जगह तुम्हारे लिए भी ठीक रहेगी, क्योंकि मुझसे रसीद का हिस्सा लेने के बाद तुम आसानी से क्लॉक रूम जा सकते हो। इधर मैं यहां से रवाना होने से पहले नीलम के लिए एक नोट छोड़ जाऊंगा।
उसमें रेलवे स्टेशन के वेटिंग हॉल में मौजूद पब्लिक टेलीफोन बूथ में से एक बूथ का नंबर भी लिख दूंगा। फिर मैं उस बूथ में पहुंचकर इंतजार करूंगा और फिर जैसे ही नीलम मुझे फोन कर बताएगी कि दस हजार रुपयों समेत वो सही सलामत यहां पहुंच गई है, मैं तुम्हारी चीज तुम्हें सौंप दूंगा। अपनी तसल्ली के लिए तुम बूथ में जब मैं नीलम के फोन का इंतजार कर रहा होऊंगा तो मुझे बराबर कवर कराए रह सकते हो। लाइन पर खामोशी छा गई। प्रत्यक्षतः मकबूल हसन इस पर अपने ढंग से विचार कर रहा था। अजय व्याकुलता पूर्वक इंतजार करने लगा। अगर तुमने जरा भी चालाकी दिखाने की कोशिश की, अंत में मकबूल हसन का कड़ा स्वर लाइन पर उभरा, तो तुम जिंदा नहीं रहोगे। तुम पर बराबर गन तनी रहेगी। जानता हूं, तुम वक्त तय करो। दस बजे। ठीक है, अजय बोला, मैं पौने दस बजे यहां से रेलवे स्टेशन के लिए रवाना हो जाऊंगा और रिसीवर वापस क्रेडिल पर रख दिया। वो खामोश खड़ा टेलीफोन उपकरण को ताकता रहा। उसके चेहरे पर व्याकुलता मिश्रित विचारपूर्ण भाव थे। जब से पैकेट निकालकर जेब से पैकेट निकालकर सिगरेट सुलगाते समय उसे अपने हाथों में हल्का सा कंपन महसूस हुआ। उसने स्वयं को अजीब सी दुविधा में फंस गया अनुभव किया। मकबूल हसन के यूं रजामंद होने से उसे बुरी तरह चकरा दिया था। उसे कतई उम्मीद नहीं थी कि वो इतनी आसानी से मान जाएगा। क्या इसके पीछे मकबूल हसन की कोई चाल थी? उसने सोचने की कोशिश की तो अंत में एक ही नतीजे पर पहुंचा। मकबूल हसन के सामने उसकी बात मानने के अलावा अब और कोई चारा नहीं था। इस बारे में मोना ने ठीक ही कहा था कि असल में नीलम की कोई अहमियत उन लोगों के लिए नहीं थी। दूसरी ओर इस बात से भी ना वाकिफ मकबूल हसन नहीं था कि अगर उसने अजय पर बहुत ज्यादा दबाव डाला और अजय ने पुलिस की मदद लेने का फैसला कर लिया तो उसके हाथ कुछ भी नहीं आएगा। अजय ने सिगरेट खत्म करने के बाद टेलीफोन विभाग में अपने एक सोर्स से संबंध स्थापित करके रेलवे स्टेशन के मेन वेटिंग हॉल में मौजूद पब्लिक कॉल बूथ्स में से एक बूथ का नंबर, जो क्लॉक रूम के सबसे ज्यादा नजदीक था, मालूम करके नोट कर लिया। पलंग की बगल से गुजरते समय विमल को शिकायती निगाहों से घूरता हुआ वो बाहरी कमरे में आ गया। एक कागज लेकर ऊपर टेलीफोन बूथ का नंबर लिखा, फिर नीचे लिखा, नीलम, यहाँ पहुंचकर इस कागज को देखते ही इस नंबर पर फोन करके मुझसे बातें कर लेना। बेडरूम में मौजूद विमल के मुंह से टेप हटाने या उसे बंधन मुक्त करने से पहले ही तुमने फोन करना है। मुझसे बातें करने के बाद विमल को आजाद करके बंधन खोलकर उसे चला जाने देना। तुम्हारा अजय।
उस कागज़ को उसने मेज पर इस ढंग से रख दिया कि दरवाजे से भीतर दाखिल होने के बाद सबसे पहले नीलम की निगाह उस पर ज़रूर पड़े। अब स्टेज पूरी तरह तैयार था। सिर्फ़ नाटक के अंतिम दृश्य का पर्दा उठाना बाकी था और तब तक इंतज़ार करने के अलावा कुछ और अजय नहीं कर सकता था। वो कमरे में चहलकदमी करने लगा। उसके चेहरे पर तनावपूर्ण भाव थे। आँखों से व्याकुलता झलक रही थी और मन में जो आशंकाएँ उभर रही थी, उनमें प्रमुख थी, अगर उसका अनुमान गलत निकला। लेकिन ऐसा हो नहीं सकता था। उसने मन ही मन कहा, तमाम तथ्यों के आधार पर सिर्फ़ एक ही तस्वीर बनती थी और वो वही थी जो उसने बनाई थी। ये ठीक था कि कुछ एक तथ्य अभी भी उसकी पहुँच से बाहर थे। साथ ही ये भी सही था कि उनमें से अधिकांश का अनुमान वो लगा सकता था, लेकिन एक मुद्दा ऐसा था जिसके बारे में अनुमान पर निर्भर रहना वो नहीं चाहता था। उसे फिंगरप्रिंट्स रिकॉर्ड्स डिपार्टमेंट के इंचार्ज जगदीश राज की रिपोर्ट का इंतज़ार था। वो रिपोर्ट मिलने के बाद ही पूर्णतया संतुष्ट हो सकता था, क्योंकि उसका तमाम एक्शन जिस थ्योरी पर आधारित था, उसका सबसे महत्वपूर्ण भाग एक अनुमान था, जिसकी पुष्टि वो उस रिपोर्ट द्वारा करना चाहता था। जैसे जैसे वक्त गुजरता रहा, उसके मानसिक तनाव में वृद्धि हो गई। इससे छुटकारा पाने के इरादे से वो किचन में पहुँचा और अपने लिए नाश्ता तैयार करने लगा। ब्रेड बटर और चार अंडों के ऑमलेट के हैवी ब्रेकफास्ट के बाद उसने स्वयं को काफ़ी हद तक तनाव मुक्त अनुभव किया, लेकिन ये स्थिति अधिक देर तक नहीं रह सकी। उसकी रिस्ट वॉच की सुइयाँ अपनी निश्चित चाल से आगे खिसकती रहीं। अजय पुनः चहलकदमी करने लगा। तनावपूर्ण व्याकुलता उस पर एक बार फिर से हावी होने लगी। उसे रिपोर्ट का इंतज़ार था। वो जानबूझकर सावधानीवश फिंगरप्रिंट्स रिकॉर्ड्स डिपार्टमेंट में जगदीश राज को फ़ोन करना नहीं चाहता था। उसे यकीन था कि काम होते ही वो खुद ही उसे फ़ोन कर देगा। धीरे धीरे वक्त गुजरने के साथ साथ उसका धैर्य जवाब देने लगा। अंत में जब उसकी रिस्ट वॉच ने नौ बजकर पैंतीस मिनट की सूचना दी तो वो फ्लैट से बाहर आया और ज़्यादा इंतज़ार करते रहना उसके वश की बात नहीं रह गई थी। प्रतीक्षा द्वारा उत्पन्न ऊब व्याकुलता और तनाव के अलावा इसकी एक और भी वजह थी। वो नहीं जानता था कि अगर वो नियत समय पर फ्लैट से रवाना नहीं हुआ तो उस सूरत में मकबूल हसन क्या स्टेप लेगा। प्रवेश द्वार लॉक करके वो सीढ़ियों द्वारा तेज़ी से निचले खंड पर पहुँचा। अपने फ्लैट में जाकर उसने टाइपराइटर के नीचे से रेलवे क्लॉक रूम की रसीद का टुकड़ा निकाल लिया।
फिर फ्लैट क्लॉक करके वो लिफ्ट द्वारा ग्राउंड फ्लोर पर पहुँचा। तब तक नौ बजकर चालीस मिनट हो चुके थे। लंबे लंबे डग भरता हुआ वो इमारत के प्रवेश द्वार की ओर बढ़ गया। ज्यों ही वो वॉचमैन कैबिन के सामने से गुजरा, वहाँ मौजूद नाइट वॉचमैन के बेटे ने, जो दिन में ड्यूटी किया करता था, उसे टोका। अजय बाबू। अजय तुरंत पलटकर उसके पास पहुँचा। युवक वॉचमैन ने अपने हाथ में थमा टेलीफोन रिसीवर उसकी ओर बढ़ा दिया। आपके लिए फोन कॉल है। अजय रिसीवर लेकर माउथपीस में बोला, अजय स्पीकिंग। जगदीश राज बोल रहा हूँ, दूसरी ओर से कहा गया। तुम अचानक कहाँ से आ टपके? अभी अभी मैंने तुम्हारे फ्लैट पर फोन किया था, वहाँ पर तो तुम थे नहीं। मेरे टपकने को छोड़ो, अजय उतावली से बोला। मैं तुम्हारे ही फोन के इंतजार में सूखता रहा हूँ। क्या मेरा काम हुआ? कुछ पता चला क्या? हाँ। तो फिर बताते क्यों नहीं? अजय ने उत्तेजित स्वर में पूछा। सुनो, मुगल रेस्टोरेंट के उस बिल पर तुम्हारे और नीलम के अलावा जिस तीसरे आदमी को उंगलियों के निशान मिले हैं, वो एक पेशेवर मुजरिम है और विशालगढ़ पुलिस को उसकी तलाश है। लेकिन वो है कौन? अजय ने झुंझलाकर पूछा। उसका नाम शमशेर अली है। थैंक यू वेरी मच, कहकर अजय ने रिसीवर क्रेडल पर पटका और प्रवेश द्वार की ओर दौड़ गया। उसके अनुमान की पुष्टि हो चुकी थी। अब एक पल भी व्यर्थ गंवाना वो अफोर्ड नहीं कर सकता था। वो इमारत के बाहर खड़ी अपनी कार में सवार हो गया। इमारत के गेट से निकलकर बाईं ओर कार घुमाते अजय ने नोट किया, सामने कुछ एक गज के फासले पर एक काली एम्बेसडर खड़ी थी। उसमें अगली सीट पर दो आदमी इस ढंग से झुके बैठे थे कि उनके चेहरे नजर नहीं आ रहे थे। अजय उन्हें नजरअंदाज करके तेज रफ्तार से कार ड्राइव करने लगा। मेन रोड पर पहुंचकर उसने रियर वो मिरर पर निगाह डाली तो वो काली एम्बेसडर भी पीछे आती दिखाई दी। पीछे कई अन्य वाहन आ रहे होने के कारण उसमें मौजूद आदमी तो उसे अभी भी ठीक से दिखाई नहीं दिए, लेकिन इतना वो समझ चुका था कि उसका पीछा किया जा रहा था। रेलवे स्टेशन पहुंचकर अजय ने पार्किंग लॉट में कार पार्क की और मेन वेटिंग हॉल में बढ़ गया। काली एम्बेसडर भी पार्किंग में आ रुकी थी और दो आदमी उससे नीचे उतर रहे थे। अजय ने पीछे मुड़कर देखने का कोई उपक्रम नहीं किया। वेटिंग हॉल में दाखिल होने के बाद वो उधर बढ़ा जिधर आठ दस पब्लिक टेलीफोन बूथ एक कतार में मौजूद थे।
वेटिंग रूम में प्रतीक्षारत यात्रियों और आने जाने वाले लोगों की खास भीड़ और गहमा गहमी का माहौल था। लेकिन इस सब की ओर ध्यान देने के बजाय अजय बूथ की कतार में उस बूथ की ओर बढ़ रहा था, जिसमें नीलम का फोन आना था। वांछित बूथ के सम्मुख पहुंचकर उसने रिस्ट वॉच पर दृष्टिपात किया। दस बजने में तीन मिनट थे। बूथ खाली था। वो दरवाजा खोलकर अंदर चला गया और दरवाजा तनिक खुला रखकर एक सिगरेट सुलगा ली। काली एम्बेसडर में आए आदमियों के चेहरे हालांकि वो नहीं देख पाया था, लेकिन लगभग यकीनी तौर पर कहा जा सकता था कि वे रघु और जय ही थे। उसने देखा दाईं ओर दस एक गज के फासले पर एक आदमी अपने दोनों हाथों में अखबार तामे खड़ा था। अखबार को खोलकर उसने इस ढंग से पकड़ रखा था कि उसका चेहरा दिखाई नहीं दे रहा था, लेकिन उसके लिबास और कद बुत से अजय उसे साफ पहचान किया। वो रघु था। सिगरेट फूंकता अजय लापरवाही से भीड़ पर निगाहें दौड़ा रहा था। वहां के माहौल से उसे भांपते देर नहीं लगी कि जल्दी ही कोई ट्रेन जाने वाली थी। इधर उधर घूमती उसकी निगाहें पुरुषों के लिए बने टॉयलेट्स के दरवाजे पर जा टिकी। दरवाजे के ठीक पास दो वर्दीधारी और हथियारबंद पुलिसमैन हंसते हुए आपस में गपशप कर रहे थे। अजय ने नोट किया, करीब आधा दर्जन अन्य आदमी भी बड़े ही उद्देश्यपूर्ण ढंग से आसपास चहलकदमी कर रहे थे, लेकिन उनमें ना तो रघु का साथी जय उसे दिखाई दिया और ना ही मकबूल हसन कहीं नजर आ रहा था। उसने पुनः अपने रिस्ट वॉच पर दृष्टिपात किया। दस बजने में तीस सेकंड बाकी थे। अजय ने आखिरी कश लेकर सिगरेट का अवशेष फर्श पर फेंका और बूट के तले से कुचल दिया। तभी बूथ में टेलीफोन की घंटी की आवाज गूंज गई। अजय ने तुरंत दरवाजा बंद करके रिसीवर उठा लिया। अगले ही क्षण नीलम का उत्तेजित स्वर लाइन पर उभरा। अजय, हाँ, क्या तुम? मैं एकदम भली चंगी हूँ, पूरी तरह सही सलामत हूँ, लेकिन तुम सावधान रहना। और ये विमल का क्या चक्कर है? तुमने उसे क्यों बांध? मुझसे बातें करने के बाद रिसीवर रखते ही उसे आजाद करके बता देना कि मैं रेलवे स्टेशन पर क्लॉक रूम के पास हूँ। अजय ने उसकी बात काट कर कहा, फिर पूछा, क्या रकम ले आई हो तुम? हाँ, दस हजार रुपए हैं, लेकिन ये सब क्या है? मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा है।
फिलहाल सिर्फ इतना समझ लो कि मेरे वहां पहुंचने तक दरवाजा लॉक करके तुम अंदर ही ठहरना, कहकर अजय ने संबंध विच्छेद कर दिया। अब वो लगभग पूर्णतया निश्चिंत था, लेकिन नीलम के फोन के इंतजार में जिस बेचैनी के दौर से वो गुजर रहा था, उसकी वजह से उसका चेहरा पसीने से भीग गया था। ज्यों ही उसने बूथ का दरवाजा खोला, रघु उसके सामने आ खड़ा हुआ। उसके हाथ में रिवॉल्वर थी, जिसे उसने तय किए हुए अखबार में इस ढंग से छिपा रखा था कि किसी और की निगाह उस पर नहीं पड़ सकती थी। अजय के बाहर आते ही वो धीमे मगर ठोस स्वर में बोला, सीधे टॉयलेट्स की ओर चलो। अजय चुपचाप उधर ही चल दिया। दरवाजे के पास दोनों पुलिसमैन अभी भी मौजूद थे, लेकिन गपशप करने की बजाय अब खामोश खड़े थे। जाने कहां से निकलकर जय भी रघु के पास आ पहुंचा था और वे दोनों अजय के ठीक पीछे चल रहे थे। वेटिंग हॉल में सब कुछ सामान्य था। कोई भी उन तीनों में दिलचस्पी लेता नजर नहीं आ रहा था। अजय टॉयलेट्स के द्वार के सामने पहुंचकर रुक गया। अंदर चलो, रघु ने आदेश दिया। अजय दरवाजा खोलकर भीतर दाखिल हुआ। रघु और जय भी उसके पीछे अंदर प्रवेश कर गए और दरवाजा बंद कर दिया। अंदर दरवाजे से चंद एक फुट के फासले पर मकबूल हसन पहले से ही मौजूद था। उसकी आंखों में उत्तेजनापूर्ण चमक थी, लेकिन लंबूतरा चेहरा भावविहीन था। लाओ, वो अपना हाथ आगे बढ़ाकर बोला। वो मेरे कोट की दाईं जेब में है, अजय सहज स्वर में बोला। मैं निकाल लूं या तुम? ठहरो, मकबूल हसन कड़े स्वर में बोला। तुम अपने हाथ ऊपर उठा लो। अजय ने वैसा ही किया। मकबूल हसन ने उसके पास आकर उसके कोट की दाईं जेब में हाथ डाला और रसीद का टुकड़ा बाहर निकाल लिया। रघु और जय अजय के ठीक पीछे खड़े थे। मकबूल हसन पुनः पीछे हट गया। तुम सब चुपचाप खड़े रहो, वो बोला। मैं इस टुकड़े को अपने टुकड़ों से मिलाकर देखता हूँ। उसने अपनी जेब से दो लंबे और एक छोटा टुकड़ा बाहर निकाला और अजय से मिले टुकड़े को उनके साथ मिलाने लगा। अचानक भड़ाक से दरवाजा खुला और हाथों में रिवॉल्वर थामे कई आदमी प्रकट। उनमें सबसे आगे वही दोनों वर्दीधारी पुलिसमैन थे जो बाहर खड़े गपशप कर रहे थे। उनके पीछे दरवाजे की ओर मुंह किए खड़े अजय को रविशंकर और परेशनाथ आते दिखाई दिए। परेशनाथ के हाथ में रिवॉल्वर थी, लेकिन प्रगट में वो शांत नजर आ रहा था। उन दोनों के पीछे इंस्पेक्टर तिवारी था।
अजय तुरंत भांप गया कि क्या कुछ होने वाला था। एक पल भी व्यर्थ गवाए बगैर वो एक तरफ उछला और स्वयं को नीचे फर्श पर गिरा दिया। उसने रिवॉल्वर ताने जय को फिरकनी की भांति घूमते देखा। तभी फायर की आवाज गूंजी और एक गोली उसकी छाती में आ घुसी। वो लड़खड़ाकर पीछे हट गया। फिर एक और गोली उसकी छाती में आ घुसी। उसके हाथ से रिवॉल्वर छूट गई और वो नीचे आ गिरा। रघु को इस बीच दो बार ट्रिगर खींचने का मौका मिल गया था, लेकिन अचानक बदल गई स्थिति ने उसे इस बुरी तरह बौखला दिया था कि उसके रिवॉल्वर से निकली दोनों गोलियां दरवाजे के ऊपर दीवार में जा घुसी। फिर इससे पहले कि वो तीसरी दफा फायर कर पाता, एक गोली सीधी उसके सर में आ घुसी और वो कटे पेड़ की भांति नीचे फर्श पर पड़े जय के ऊपर जा गिरा। मकबूल हसन अपने स्थान से हिला तक नहीं था। वो दीवार से पीठ सटाए यूं खड़ा था मानो किसी अदृश्य शक्ति ने उसे उस स्थिति में खड़े रहने पर मजबूर कर दिया था। उसके दोनों हाथ सामने की ओर थे और उनमें रसीद के चारों टुकड़े थमे हुए थे, जिनके लिए दूसरे दोनों अपनी जान गंवा चुके थे। बंद स्थान में फायर की गूंज अभी तक बाकी थी। तभी नीचे पड़े अजय ने कनखियों से देखा, चेहरे पर कठोरता पूर्वक भाव लिए और रिवॉल्वर थामे परेशनाथ सदे हुए कदमों से आगे आया और फिर लगातार दो फायरों की आवाज वहां गूंज गई। दोनों गोलियां मकबूल हसन के पेट में जा घुसी। मकबूल हसन ने अपने दोनों हाथों को पेट की ओर ले जाना चाहा। इस प्रयास में रसीद के टुकड़े उसकी उंगलियों से छूटकर फर्श पर जा गिरे। उसके पीड़ा से विकृत चेहरे पर निराशा भरे भाव नजर आ रहे थे। उसकी टांगे कांपी और घुटने मुड़ते चले गए। उसने बोलने की कोशिश की, लेकिन इरादतन चलाई गई गोलियों ने उसके किसी मर्म स्थान को तगड़ा आघात पहुंचा दिया था। फलस्वरूप उसके कंठ से सिर्फ कराह निकल सकी। फिर उसका सर तेज झटके के साथ आगे झुका और उसका बेजान जिस्म फर्श पर फैल गया। फायरों की गूंज खत्म होते ही अजय बोला, शाबाश परेशनाथ, शूटिंग में तुमने सचमुच टारगेट प्रैक्टिस जैसा कमाल दिखाया है। परेशनाथ ने कड़ी निगाहों से नीचे पड़े अजय को घूरा। मैंने रिस्क लेना ठीक नहीं समझा, वो दांत पीसता हुआ बोला और फर्श पर फैले खून से खुद को बचाते हुए मकबूल हसन के हाथ से गिरे रसीद के चारों टुकड़े उठा लिए।
अजय उठकर सीधा खड़ा हो गया। रविशंकर फ़ौरन उसके सामने आ पहुँचा। उसका चेहरा गुस्से से तमतमा रहा था। इस मामले में तुम्हें हमारे साथ चालाकी करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए थी, वो कठोर स्वर में बोला। अजय ने अनिच्छा पूर्वक कंधे उचकाए। ऐसी कोशिश के लिए किसी को शूट तो तुम कर नहीं सकते, वो लापरवाही से बोला। इंस्पेक्टर तिवारी भी उसके सामने आ खड़ा हुआ। इस बार तुम बच नहीं सकोगे, वो शुद्ध पुलिसिया लहजे में बोला। तुम्हारे खिलाफ एक नहीं, कई संगीन जुर्म बनते हैं। मसलन, अजय ने पूछा। बहस मत करो, रविशंकर अधिकार पूर्वक बोला। यू आर अंडर अरेस्ट. और उसके संकेत पर दोनों पुलिस मैनों ने अजय की बाहें थाम ली। ठीक है, अजय खुशामदी लहजे में बोला, कम से कम इतना तो बता दो कि आप लोग एकदम सही वक्त पर यहाँ कैसे आ पहुँचे। इसके लिए तुम्हें तिवारी साहब का शुक्रगुजार होना चाहिए, रविशंकर शुष्क स्वर में बोला। इन्होंने हमें टिप दी थी कि तुम कोई गहरी चालाकी करने वाले हो। तिवारी साहब ने अजय ने असमंजसता ज़ाहिर करते हुए पूछा। हाँ मैंने। तिवारी अपनी मूछों पर ताव देता हुआ बोला, मुझे शुरू से ही शक था कि तुम जानबूझकर हमसे बहुत कुछ छिपाते रहे हो। आज सुबह एक नौजवान ऑफ़िस में मेरे पास आया था। उसने आज के थंडर की खास ढंग से मुड़ी हुई एक प्रति मुझे देकर बताया कि किसी ने पचास रुपए के बदले में वो अखबार उससे मेरे पास भिजवाया था। मैंने अखबार में विज्ञापन देखा और उसका मतलब समझ गया। फिर मैंने रविशंकर से इस बारे में बातें की और फ़ौरन अपने दो आदमियों को हिदायत देकर तुम्हारे निवास स्थान पर भेज दिया। जैसे ही तुम अपनी इमारत से निकले, उन्होंने तुम्हारा पीछा करना शुरू कर दिया और बराबर हमें रिपोर्ट देते रहे। अजय का चेहरा भावविहीन था। मैं वाकई आपका शुक्रगुजार हूँ तिवारी साहब, वो बोला। आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि नीलम सही सलामत लौट आई है। दस हज़ार रुपए भी उसे मिल गए हैं, जो मुकदमा लड़ने के काम आएँगे। रविशंकर ने उसे घूरा। किसका मुकदमा? मेरा। तुमने मुझे गिरफ़्तार किया है और कई संगीन इल्ज़ाम मुझ पर लगाने वाले हो। रविशंकर ने जवाब ना देकर नीचे पड़ी लाशों की ओर संकेत कर दिया। ये तीनों आदमी कौन थे? उसने पूछा। फिर परेशनाथ की ओर देखा। क्या यही था पूरा गिरोह? अजय ने परेशनाथ को जवाब देने का मौका नहीं दिया। ये दोनों किराए पर बुलाई गए बदमाश थे। वो रघु और जय की ओर इशारा करके बोला, ये वही दोनों थे जिन्होंने कल बीच रोड पर मेघराज सक्सेना को रोका था, लेकिन रेलवे क्लॉक रूम रसीद का उसका हिस्सा छीनने में कामयाब नहीं हो सके थे। उसने मकबूल हसन की लाश की ओर इशारा किया और ये वो आदमी था जिसके आदेश पर ये दोनों काम कर रहे थे। ये मुगल रेस्टोरेंट में हेड वेटर था।
फिर वो परेशनाथ की ओर पलट गया। मेरे विचार से यही असली आदमी था जिसकी तुम्हें तलाश थी। परेशनाथ ने अपने हाथों में चारों टुकड़े यूं पकड़े हुए थे कि वे अपने अपने स्थान पर सही फिट हो गए थे और रसीद पूरी नजर आ रही थी। ऐसा ही लगता है, वो बोला। उसके स्वर में सतर्कता का पुट था। पिछले कुछ अरसे से मुगल रेस्टोरेंट पर मेरी निगाह थी, तिवारी हस्तक्षेप करता हुआ बोला। मैं उस्मान को वॉच कर रहा था। उसकी गतिविधियों से कोई संदिग्ध बात तो सामने नहीं आ सकी थी, लेकिन अब मैं फौरन वहां रेड कराऊंगा। ऐसा करने की कोई जरूरत नहीं है, अजय प्रतिवाद करता हुआ बोला। उस्मान अली बिल्कुल बेकसूर है। उसका इस सारे सिलसिले से कतई कोई वास्ता नहीं है। उस बेचारे को तो पाकिस्तानी इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट का झूठा खौफ दिखाकर बेवकूफ बनाया गया था। उस्मान अली ने पिछली रात सब कुछ मुझे बता दिया था। मैं आप सब लोगों का शुक्रगुजार हूं कि आपकी मदद से ये केस निपट गया, परेशनाथ शांत स्वर में आश्वस्त भाव से बोला। रसीद के ये टुकड़े आपस में सही ढंग से मिल गए हैं। सीरियल नंबर भी सही सलामत है। इस पर मौजूद तारीख भी वही है जो कि होनी चाहिए थी। और इससे साफ जाहिर है कि मेघराज सक्सेना ने एक ब्रीफ केस यहाँ क्लॉक रूम में जमा कराया था। उसने अपनी रिस्ट वॉच पर निगाह डाली। बीस मिनट बाद एक सुपर फास्ट ट्रेन यहाँ से दिल्ली जाएगी। मैं उसी से चला जाऊंगा। अब वक्त जाया करना ठीक नहीं है। मैं क्लॉक रूम जाकर वो ब्रीफ केस छुड़ाता हूँ। भगवान करे कि काली डायरी उसी में मौजूद हो। उसने पलटकर दरवाजा खोला और तेजी से बाहर निकल गया। आओ हम भी चलकर देखते हैं रवि, अजय बोला। इस मखेड़े में मैं न सिर्फ बुरी तरह फंसा हूं, बल्कि मेरी दुर्गति भी काफी हुई है। इसलिए मैं भी उस काली डायरी के दर्शन करना चाहता हूं। रविशंकर ने सहमति सूचक सिर हिला दिया। उसने एक पुलिसमैन को लाशों के पास ही ठहरे रहने का आदेश दिया और दूसरे से कहा कि अजय को साथ लेकर आ जाए। फिर स्वयं तिवारी सहित बाहर निकल गया। अजय भी पुलिसमैन के साथ टॉयलेट से बाहर आ गया। वेटिंग रूम में मौजूद प्रत्येक व्यक्ति की निगाहें टॉयलेट्स के प्रवेश द्वार पर टिकी थी। फायरों की आवाजों ने उन सभी को चकरा दिया था। उनके चेहरों पर आशंका, उत्सुकता और असमंजसता के मिले जुले भाव थे। विभिन्न प्रकार की अटकलें लगाते हुए वे सभी असलियत जानने को आतुर प्रतीत होते थे। बावर्दी पुलिस अफसरों को बाहर निकलते देखकर कुछ लोगों ने उनसे पूछना चाहा, लेकिन रविशंकर और तिवारी जवाब दिए बगैर उनके बीच से गुजर गए। अजय भी पुलिसमैन सहित उनका अनुकरण करता रहा।
तभी विमल दौड़ता हुआ आ पहुंचा। उसका चेहरा पीला पड़ा हुआ था, बाल बिखरे हुए थे और कपड़े अस्त व्यस्त। मुझे देर तो नहीं हो गई इंस्पेक्टर? उसने अपनी उखड़ी सांसों पर काबू पाने की कोशिश करते हुए रविशंकर से पूछा। मैं आपको बहुत कुछ बताना चाहता हूं। तुम सही वक्त पर पहुंचे हो विमल, अजय बोला। मुझे गिरफ्तार किया जा चुका है, इसलिए उस बारे में फिक्र करने की अब तुम्हें कोई जरूरत नहीं है। विमल ने बड़ी ही शिकायती निगाहों से अजय को घूरा, फिर रविशंकर के साथ चलते हुए धीमी आवाज में जल्दी जल्दी उसे बताने लगा। अजय पुलिसमैन के साथ चुपचाप उनके पीछे चलता रहा। वे सब क्लॉक रूम में पहुंच गए। परेशनाथ काउंटर के सामने खड़ा बेचैनी से पहलू बदलता इंतजार कर रहा था। उसके चेहरे पर गहन आतुरता पूर्ण भाव थे। बार बार होंठ चबाता हुआ वो रह रहकर अपनी रिस्ट वॉच की ओर देख रहा था। बाहर प्लेटफॉर्म पर अफरा तफरी का सा माहौल था। पब्लिक एड्रेस सिस्टम पर दस नंबर प्लेटफॉर्म से दिल्ली जाने वाली गाड़ी के पांच मिनट बाद छूटने की घोषणा बार बार की जा रही थी। क्लॉक रूम के एक कर्मचारी ने एक वीआईपी ग्रे कलर का बड़ा सा ब्रीफ केस काउंटर पर इंचार्ज के सामने ला रखा। इंचार्ज ने चार टुकड़ों की शक्ल में रखी रसीद का नंबर देखकर अपनी रसीद बुक में उसकी डुप्लीकेट कॉपी पर निगाह डाली, फिर हिसाब लगाकर स्टोरेज चार्जेस की राशि बता दी। परेशनाथ ब्रीफकेस उठाकर रविशंकर की ओर पलट गया। ये भुगतान आप कर देना इंस्पेक्टर, वो बोला। मेरा एक एक पल कीमती है। इसी ट्रेन से दिल्ली पहुंचना मेरे लिए बेहद जरूरी है। श्योर, रविशंकर ने कहा। परेशनाथ ब्रीफकेस हाथ में मजबूती से थामे जाने के लिए मुड़ा ही था कि अजय बोल पड़ा, ये एकदम बोर क्लाइमेक्स है। तुम्हें कैसे पता कि वो काली डायरी इसी ब्रीफकेस में है? मैं जानता हूं, परेशनाथ ने जल्दी से कहा। वो इसी में ही होनी चाहिए, और बाहर जाने के लिए तेजी से दरवाजे की ओर बढ़ा। ठहरो मिस्टर पुरी, अजय ऊंची आवाज में बोला। परेशनाथ तुरंत छिटका। उसने तनिक सिर घुमाकर पीछे देखा। एक संक्षिप्त पल के लिए वो बौखला गया सा प्रतीत हुआ। फिर लगभग फौरन ही उसने स्वयं को सामान्य कर लिया और वो तेजी से दरवाजे की ओर झपटा। अजय की बांह अभी तक पुलिसमैन की गिरफ्त में थी। काम फतेह, उसने नारा सा लगाया और झटके से बांह छुड़ाकर उस पर छलांग लगा दी। इस अप्रत्याशित हमले से परेशनाथ बुरी तरह बौखलाया और संतुलन बिगड़ जाने के कारण वो अजय को लिए ब्रीफ केस सहित नीचे जा गिरा।
स्वयं अजय भी अपना संतुलन कायम नहीं रख पाया था। फलस्वरूप वो परेशनाथ के नीचे आ गया था। परेशनाथ ने नीचे गिरते ही अपने शोल्डर होलेस्टर से रिवॉल्वर निकाल ली थी, लेकिन इससे पहले कि वो उसे फायरिंग पोजीशन में ला पाता, अजय का एक हाथ उसके रिवॉल्वर वाले हाथ पर कस गया था और उसकी दूसरी बांह परेशनाथ की गर्दन के इर्द गिर्द कस गई। फिर दोनों पुरजोर कोशिश करने लगे। परेशनाथ स्वयं को छुड़ाना चाहता था, जबकि अजय का उसे अपनी पकड़ से निकलने देने का कोई इरादा नहीं था। अपनी अपनी इसी कोशिश में दोनों ऊपर नीचे फर्श पर लुढ़कने लगे। अजय, रविशंकर चीखा, ये क्या पागलपन है? मिस्टर परेशनाथ को छोड़ दो और अपने मातहत सहित नीचे झुककर उन दोनों को बलपूर्वक छुड़ाने लगा। तभी बाहर प्लेटफॉर्म पर विसल गूंजी और गाड़ी के छूट जाने की आवाज़ सुनाई दी। अजय उस वक्त परेशनाथ के ऊपर था। उसने परेशनाथ के हाथ से रिवॉल्वर छीन कर उसे छोड़ दिया और फ़ौरन एक तरफ़ लुढ़क गया, क्योंकि तभी रविशंकर ने अपने मातहत के डंडे से उस पर वार कर दिया था। रिवॉल्वर फेंक दो बेवकूफ़, रविशंकर चिल्लाया। अजय ने हाथ घुमाकर रिवॉल्वर फेंक दी और उठकर खड़ा हो गया। रविशंकर का चेहरा गुस्से से तमतमा रहा था और आँखों से चिंगारियाँ सी निकल रही थी। इतना ज़्यादा गुस्से में पहले कभी अजय ने उसे नहीं देखा था। इसे हथकड़ियाँ लगा दो, उसने अपने मातहत को आदेश दिया। अजय ने प्रतिरोध नहीं किया और हथकड़ियाँ लगा दी गई। बेवकूफ़, रविशंकर उसका गिरेबान पकड़कर उसे झिंझोड़ता हुआ गुर्राया। तुमने जेल में सड़ने का सामान कर दिया है। मैं पूछता हूँ, ये क्यों किया तुमने? मिस्टर परेशनाथ की गाड़ी छुड़वाकर तुम्हें क्या मिला? अजय ने कनखियों से परेशनाथ की ओर देखा। वो ब्रीफकेस लिए धीरे धीरे दरवाजे की ओर खिसक रहा था। होश में आओ रवि, अजय रविशंकर के क्रोध की परवाह न करता हुआ ठोस स्वर में बोला, ये आदमी परेशनाथ नहीं है, इसे पकड़ो, वरना बाद में पछताओगे। ये पूरी है और अजय का वाक्य पूरा होने से पहले परेशनाथ ने दरवाजे की ओर छलांग लगा दी। रविशंकर एक संक्षिप्त पल के लिए हिचकिचाया। फिर न जाने किस अज्ञात भावना से प्रेरित होकर उसने अपनी सर्विस रिवॉल्वर निकालकर दरवाजे की दिशा में तान दी। ठहरो, वरना शूट कर दूँगा। परेशनाथ तुरंत रुक गया। उसने गर्दन घुमाकर देखा। अपनी और रिवॉल्वर तनी पाकर वो पलटा और धीरे धीरे चलता हुआ वापस लौट आया।
क्या इस हरकत का मतलब पूछ सकता हूं इंस्पेक्टर? रविशंकर ने जवाब नहीं दिया। उसके चेहरे पर कुछ ऐसे भाव थे मानो तैश में आकर अनजाने में कोई गलती कर बैठा था। मतलब मैं बताता हूं, अजय बोला, तुम्हारा खेल खत्म हो चुका है अमरीश पुरी। क्या बकते हो? परेशनाथ गुर्राया। जानते नहीं इस ब्रीफ केस में इंटेलिजेंस ब्यूरो के कितने महत्वपूर्ण कागजात हैं। मैं सब कुछ जान गया हूं, अजय ने उसी के स्वर में जवाब दिया। इस ब्रीफ केस में इंटेलिजेंस ब्यूरो की नहीं बल्कि विशालगढ़ पुलिस की दिलचस्पी की चीजें हैं। तुम कहना क्या चाहते हो अजय? रविशंकर ने उलझन भरे स्वर में पूछा। फिर गहरी सांस लेकर परेशनाथ से बोला, तुम्हारी ट्रेन तो छूटी चुकी है, इसलिए अब हाय तौबा मचाना बेकार है। इस आदमी के साथ नरमी से पेश आने की जरूरत नहीं है, अजय सख्त लहजे में बोला। ये एकदम फ्रॉड है। इंटेलिजेंस ब्यूरो तो दरकिनार रहा, किसी भी सरकारी विभाग से इसका कतई कोई वास्ता नहीं है। रविशंकर बुरी तरह चौंका। उसने पहले परेशनाथ पर निगाह डाली, फिर अजय को घूरने लगा। ये तुम क्या कह रहे हो? वही जो असलियत है। परेशनाथ द्वारा प्रतिवाद ना किए जाने ने रविशंकर को उसके प्रति संदिग्ध करना आरंभ कर दिया था। साफ साफ बताओ, वो खींच कर बोला, क्या चक्कर है? इस आदमी का असली नाम परेशनाथ नहीं, अमरीश पुरी है, अजय बोला। ये विशालगढ़ की प्रॉपर्टी डीलिंग की एक बड़ी firm Bhalla and Puri associates का जूनियर पार्टनर है। मेघराज सक्सेना और पीटर सूजा की मदद से इसने अपनी ही फर्म की मोटी रकम की डकैती डलवाई थी। मैं दावे के साथ कहता हूँ रवि, इस ब्रीफ केस में मेरी इस बात का सबूत भी मौजूद है। अगर मेरा दावा गलत निकले तो सजा जो तुम चाहो मुझे दे सकते हो। क्या ये आईबी का आदमी नहीं है? रविशंकर बम की तरह फटता सा बोला। फिर उसने तिवारी की ओर देखा। क्यों तिवारी साहब, ये क्या किस्सा है? आपने तो इसे आईबी का ऑफिसर बताया था। तिवारी के चेहरे पर संदेह और अनिश्चय के मिले जुले भाव थे। ये आईबी का ही ऑफिसर है, वो तीव्र स्वर में बोला। खुद को बचाने के लिए अजय हमें बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन इस तरह इसे कुछ हासिल नहीं होगा। अजय हंसा। किसने किसको बेवकूफ बनाया है अभी पता चल जाएगा, कहकर उसने तिवारी से पूछा, क्या इस आदमी ने, उसने अमरीश पुरी और परेशनाथ की ओर संकेत किया, आपके सामने ऐसा कोई सबूत पेश किया था जिससे पता चले कि ये आईबी का स्पेशल ऑफिसर परेशनाथ है?
नहीं, तिवारी पूर्ववत स्वर में बोला, लेकिन मुझे इंटेलिजेंस ब्यूरो के director general mister P S Subramaniam का अर्जेंट टेलीग्राम मिला था कि परेशनाथ नामक उनका एक स्पेशल ऑफिसर यहाँ आ रहा है। अजय पुनः हंसा। फिर जब ये हजरात आपके पास पहुंचे और अपना परिचय आईबी के स्पेशल ऑफिसर परेशनाथ के रूप में दिया तो आपने इसकी बात पर यकीन कर लिया? हाँ। यानी आपने इसका आइडेंटिटी कार्ड देखना भी जरूरी नहीं समझा। तिवारी जवाब देने की बजाय मुंह बनाकर रह गया। सुना तुमने रवि? अजय बोला। तिवारी साहब ने दिल्ली से भेजे गए एक टेलीग्राम के आधार पर ही इस आदमी को आईबी का स्पेशल ऑफिसर समझ लिया था। इंटेलिजेंस ब्यूरो के डायरेक्टर जनरल द्वारा दिल्ली से इंस्पेक्टर तिवारी के नाम विराटनगर भेजा गया टेलीग्राम। कितनी दिलचस्प बात है। यानी आईबी के डीजी को तुम्हारे पूरे विभाग में तिवारी साहब से ज्यादा काबिल आदमी ही नजर नहीं आया। अचानक उसके लहजे में कड़वाहट आ गई। पुलिस विभाग में नौकरी करते करते आपके बाल सफेद हो गए हैं तिवारी साहब, लेकिन सरकारी मशीनरी किस ढंग से काम करती है आप आज तक नहीं समझ सके। आप सिर्फ टेलीग्राम पाकर खुश हो गए, लेकिन एक बार भी ये सोचने की कोशिश नहीं की कि आईबी जैसी संस्था स्थानीय पुलिस का सहयोग पाने के लिए किसी इंस्पेक्टर को नहीं बल्कि सीधे पुलिस चीफ को संपर्क करती है और इस काम के लिए टेलीग्राम नहीं बल्कि टेलीफोन या टेलेक्स का प्रयोग किया जाता है और आईबी के सबसे बड़े अधिकारी के पास इस जैसे कामों के लिए वक्त नहीं होता है। अगर आईबी की मेघराज सक्सेना में वाकई कोई दिलचस्पी होती तो उन लोगों ने आपको इस ढंग से और व्यक्तिगत रूप में संपर्क नहीं करना था। असलियत ये है कि वो टेलीग्राम अमरीश पुरी उर्फ परेशनाथ ने भेजा था और आप उसके झांसे में आ गए। तिवारी के मुंह से बोल नहीं फूटा। वो सिर झुकाए खामोश खड़ा रहा। उसके चेहरे पर फटकार बरस रही थी। रविशंकर आग्नेय नेत्रों से उसे घूर रहा था। जाहिर था कि तिवारी की बुजुर्गियत और सीनियरिटी का लिहाज करते हुए वो बड़ी मुश्किल से अपने गुस्से पर काबू पाए हुए था। उसने अमरीश पुरी और परेशनाथ की ओर देखा। अगर तुम वाकई इंटेलिजेंस ब्यूरो के अफसर हो तो परिचय पत्र दिखाओ, वो अधिकार पूर्वक बोला। वो इस वक्त मेरे पास नहीं है। अगर तुम्हें मुझ पर शक है तो दिल्ली में आईबी के ऑफिस फोन करके मेरे बारे में पता कर लो। इतना झंझट करने की जरूरत नहीं है, अजय बोला। इस ब्रीफकेस का ताला तोड़कर देख लेते हैं। अगर इसमें वाकई काली डायरी है तो हम सबका यकीन आ जाएगा कि तुम आईबी के ऑफिसर ही हो।
अमरीश पुरी उर्फ परेशनाथ जरा भी विचलित नहीं हुआ। ओके, वो बोला, मुझे मंजूर है, हथौड़ी मंगवाओ। हथौड़ी क्लॉक रूम में ही मिल गई। अमरीश पुरी उर्फ परेशनाथ ने ब्रीफकेस काउंटर पर रखकर उसके ताले तोड़ दिए। अजय, रविशंकर तिवारी और विमल सभी की निगाहें ब्रीफकेस पर जमी थी। ब्रीफकेस का ढक्कन उठा दिया गया। अंदर काले रंग की एक काफी बड़ी डायरी मौजूद थी। डायरी इतनी ज्यादा मोटी थी कि पहले कभी उतनी मोटी डायरी कम से कम अजय ने तो देखी नहीं थी। अब तो आप सबको तसल्ली हो गई, अमरीश पुरी उर्फ परेशनाथ ने पूछा और ब्रीफ केस का ढक्कन बंद कर दिया। ठहरो, अजय बोला, जरा इस डायरी को खोलकर देखो रवि। सॉरी, डायरी आप लोगों को नहीं दिखाई जाएगी। रवि, अजय आतुरता पूर्वक बोला, एक बार इस डायरी को खोलकर जरूर देखो। आखिरकार तुम भी एक जिम्मेदार पुलिस अफसर हो, एक बार इसे देखने से इसका कुछ छुड़ा तो नहीं लोगे? अमरीश पुरी उर्फ परेशनाथ ने प्रतिवाद किया, लेकिन रविशंकर ने उसके बगल में दबा ब्रीफकेस खींचा और उससे डायरी निकालकर खोल ली। अगले ही पल वो बुरी तरह चौंका। जिस स्थान पर उसने डायरी खोली थी वहां दोनों ओर के पेजों पर पांच सौ रुपए के दस दस नोट टेप से चिपके हुए थे। उसने अन्य पेज पलटे, सभी पर नोट चिपके हुए थे। प्रत्येक पेज पर दोनों और पांच सौ रुपए के दस दस नोट। चार सौ पेज की उस डायरी में चार हजार नोट मौजूद थे, यानी बीस लाख रुपए। डायरी के कवर में अंदर की ओर पांच हजार रुपए मूल्य के पूरे चार सौ इंदिरा विकास पत्र भी छिपाकर रखे हुए थे, जिनकी कीमत साढ़े पांच साल के बाद दो गुनी यानी चालीस लाख हो जानी थी। यानी कुल मिलाकर काली डायरी में साठ लाख रुपए थे। सभी अवाक खड़े अपलक डायरी को तके जा रहे थे। काली डायरी के इस रहस्योद्घाटन ने सबको न सिर्फ बुरी तरह चौंकाया, बल्कि उन पर अलग अलग प्रतिक्रिया भी हुई। हथकड़ियां लगी होने के बावजूद अजय के होंठों पर विजयी मुस्कान पुत गई थी। विमल के चेहरे पर बेहद शर्मिंदगी के भरे भाव थे, मानो अजय पर अविश्वास करने के अपने गुनाह पर वो मन ही मन बुरी तरह पछता रहा था। इंस्पेक्टर तिवारी, जो कुछ देर पहले तक अमरीश पुरी और परेशनाथ की बड़ी जोर शोर से हिमायत कर रहा था, अब उसी को खा जाने वाली निगाहों से घूर रहा था। रविशंकर ने गहरी सांस लेकर डायरी बंद करके वापस ब्रीफकेस में रख दी। अब तो तुम्हें मेरी बात पर यकीन हो गया ना रवि? अजय ने पूछा। रविशंकर ने सहमति सूचक सिर हिला दिया। हाँ, वो धीरे से बोला। अजय ने अमरीश पुरी की ओर देखा। क्या तुम अब भी खुद को अमरीश पुरी मानने से इनकार करते हो?
अमरीश पुरी ने अपने खुश्क हो गए होंठों पर ज़ुबान फिराई। नहीं। अजय मुस्कुराया। तिवारी साहब, रविशंकर बोला, आप उन तीनों लाशों को उठवाने का इंतज़ाम कीजिए। तिवारी जरा भी ना नुकर किए बगैर पाँव पटकता हुआ बाहर निकल गया। अजय पुनः अमरीश पुरी से मुखातिब हुआ। तुमने बड़े ही लाजवाब ढंग से अपना रोल निभाया है। काली डायरी की चोरी और पाकिस्तानी स्पाई चक्र की जो कहानी तुमने सुनाई, वो भी अपने आप में मास्टरपीस थी। तुम्हारी असलियत पर शक कर चुका होने के बावजूद एक बार के लिए तो मैं भी उस पर यकीन कर बैठा था। पहेलियाँ बुझाने की बजाय सीधी बातें करो अजय। रविशंकर उसे झिड़कता हुआ बोला, सीधी बात यह है कि सारा बखेड़ा इस ब्रीफ केस की वजह से शुरू हुआ था, क्योंकि इसमें बंद काली डायरी में मौजूद डकैती की रकम तीन हिस्सों में बांटी जानी थी। कहकर अजय ने अमरीश पुरी से पूछा, बाय द वे, क्या ये डायरी इसी हालत में बैंक लॉकर में रखी हुई थी? हाँ, अमरीश पुरी ने जवाब दिया, और इसमें मौजूद तमाम रकम हालाँकि नंबर दो की है, लेकिन ज़रूरत पड़ने पर इसमें से दस लाख को फर्म द्वारा एक नंबर की साबित किया जा सकता है। इसीलिए दस लाख की डकैती की रिपोर्ट लिखाई गई थी। हाँ। खैर, मानना पड़ेगा कि इस डायरी पर कब्जा करने के लिए तथ्यों को कल्पना के साथ मिलाकर तुमने जो कहानी गढ़ी, वो वाकई शानदार होने के साथ साथ काफ़ी हद तक दमदार भी थी। अमरीश पुरी नर्वस होने लगा था। मानो अपने अंजाम से वो धीरे धीरे न सिर्फ़ खबरदार होता जा रहा था, बल्कि उसे कबूल भी कर चुका था। अनुमान लगाने में तुम्हारा भी जवाब नहीं है, वो मुस्कुराने की नाकाम कोशिश करता हुआ बोला, तुम्हारे अनुमान बिल्कुल सही होते हैं। ये सब मैंने सिर्फ़ अनुमानों के आधार पर ही नहीं कहा है, तथ्य भी मेरे सामने थे। मसलन डकैती वाले रोज तीसरे पहर तुमने विशालगढ़ से एक ट्रेन पकड़ी थी। अखबारों में छपी डकैती के समाचार के साथ साथ इस बात का हवाला भी दिया हुआ था कि फर्म के एक जूनियर पार्टनर को जो छुट्टियाँ गुजारने के लिए जा चुका था, बीच रास्ते से ही वापस बुलाना पड़ा था। लिहाजा मुझे नतीजा निकालने में देर नहीं लगी कि डकैती से संबंधित तीसरे आदमी तुम ही थे। उस रोज विशालगढ़ से बाहर जाने वाले उन तीनों में से सिर्फ़ तुम ही अकेले थे और डकैती की रकम तो बरामद हुई थी और ना ही उसका कोई सुराग मिला था। इसलिए जब तुमने रेलवे क्लॉक रूम की रसीद को तीन टुकड़ों में फाड़े जाने की कहानी सुनाई तो मुझे पूरा यकीन हो गया कि डकैती की योजना में मेघराज और पीटर के साथ तुम भी शामिल थे और डकैती की रकम को विशालगढ़ से यहाँ पहुँचाने का काम तुम्ही ने अंजाम दिया था।
लेकिन एक बात अभी भी मेरी समझ में नहीं आई। तो मेघराज, मोना और पीटर करीब दो महीने तक चुपचाप क्यों बैठे रहे? तुम लोगों ने ये रकम यहाँ से निकाली क्यों नहीं? अमरीश पुरी ने पुनः मुस्कुराने की नाकाम कोशिश की। तुम्हें शायद मेरी बात पर यकीन नहीं आएगा। वो आह से भरता हुआ बोला, लेकिन असलियत यह है कि मेरे अंदर भी अंतरात्मा है। अगर ऐसी बात है तो तुमने बकायदा योजनाबद्ध अपनी ही फर्म की रकम लुटवाई जाने का नाटक क्यों किया? उसकी वजह सरासर दूसरी थी। नंबर दो की रकम से फर्म को तो कुल मिलाकर खास फ़र्क नहीं पड़ना था, जबकि मुझे पैसे की सख्त ज़रूरत थी। मेरी पत्नी विशालगढ़ में एक विशिष्ट महिला समझी जाती है, लेकिन समाज में अपना रुतबा कमाने और कायम रखने के पागलपन में उसने इस कदर पानी की तरह पैसा बहाया है कि मेरा रोम रोम कर्ज में दब गया। खैर, ये सही है कि मेघराज और पीटर के साथ मिलकर डकैती की जो योजना मैंने बनाई थी, वो पूरी तरह कामयाब भी हो गई थी। लेकिन मेरे जमीर को ये गवारा नहीं था कि इस रकम में से अपने उस पार्टनर का हिस्सा भी मैं डकार जाऊँ, जो एक ऐसे जुर्म के लिए पुलिस की यातनाएँ सहने के बाद जेल में सड़ रहा था, जिसके लिए कि मैं ब, मैं भी बराबर का गुनेगार था। मैं पीटर को जेल से छुड़ाने की कोशिश में लगा हुआ था और ये काम मैं इस ब्रीफकेस को रेलवे द्वारा निश्चित अवधि के बाद अनक्लेम्ड प्रॉपर्टी घोषित किए जाने से पहले करना चाहता था। मेघराज और पीटर की बीवी मोना डिसूजा ने तुम्हें अपने साथ मिलाने की कोशिश की थी, अजय अनुमान लगाता हुआ बोला, लेकिन तुमने पीटर डिसूजा के साथ विश्वासघात करने से इनकार कर दिया। हाँ, और तुम जानते थे कि क्लॉक रूम रसीद का तीसरा हिस्सा क्योंकि तुम्हारे पास था, इसलिए वो दोनों मिलकर ब्रीफ केस यहाँ से नहीं निकाल पाएँगे, क्योंकि उस सूरत में उन्हें रेलवे की विभिन्न औपचारिकताओं की खाना पूर्ति करनी पड़ती थी और अपना मालिकाना हक साबित करने के लिए बताना पड़ता था कि ब्रीफ केस में क्या है। और अंत में रेलवे के किसी बड़े अफसर के सामने जब ब्रीफ केस उन्हें सौंपने से पहले खोला जाता तो इसमें बंद डायरी में मौजूद रकम ने उन्हें सीधे जेल की सलाखों के पीछे पहुँचा देना था, क्योंकि इतनी मोटी रकम के बारे में मामूली से भी कोई सफ़ाई वो नहीं दे सकते थे। यानी तुम पूरी तरह संतुष्ट थे कि तुम्हारे हिस्से के रसीद के टुकड़े के बगैर वो ब्रीफकेस को यहाँ से नहीं ले जा सकते थे। हाँ, लेकिन फिर एक पेशेवर बदमाश शमशेर अली जबरन तुम्हारे घर में घुसकर तुम्हारे ही सामने तुम्हारे हिस्से का रसीद का वो टुकड़ा उड़ा ले गया।
तुम समझ गए कि वो मेघराज से मिला हुआ था और वो दोनों तुम्हें और पीटर को इस रकम में से कुछ भी नहीं देना चाहते थे। इसलिए तुमने फ़ौरन विशालगढ़ जाकर जेल में पीटर से मुलाकात की। एक वार्डन को मोटी रिश्वत देकर उसकी मदद से पीटर को जेल से भगा लाई और उसे खर्चा देकर यहाँ भेज दिया। लेकिन तुम्हें डर था कि अकेला पीटर शमशेर और मेघराज को नहीं रोक पाएगा, इसलिए तुम सीधे दिल्ली पहुँचे, संभवतः प्लेन से, और वहाँ से इंस्पेक्टर तिवारी के नाम इंटेलिजेंस ब्यूरो के डायरेक्टर जनरल की ओर से एक फर्जी अर्जेंट टेलीग्राम दे दिया। अमरीश पुरी ने सिर हिलाकर मौन सहमति दे दी। मेरे पल्ले कुछ नहीं पड़ रहा है अजय, रविशंकर हस्तक्षेप करता हुआ शिकायती लहजे में बोला। अजय ने अपने दोनों हाथ आगे कर दिए। मेरी हथकड़ियाँ तो खुलवाओ, या अभी भी समझते हो मुझे इसी तरह रहना चाहिए? रविशंकर के आदेश पर उसके मातहत ने हथकड़ियाँ खोलकर अमरीश पुरी को पहना दी। अब बताओ, ये शमशेर अली कौन है और बीच में कहाँ से आ टपका? वही आदमी था जिसे टॉयलेट्स में शूट करने के बाद अमरीश पुरी ने रसीद के चारों टुकड़े हासिल किए थे। अजय जवाब देता हुआ बोला, वो यहाँ विराटनगर में अपना नाम मकबूल हसन इस्तेमाल कर रहा था। मुगल रेस्टोरेंट में हेड हेड वेटर की नौकरी पाने के लिए उसने उस्मान अली के सामने खुद को पाकिस्तानी इंटेलिजेंस के एक आला अफसर के रूप में पेश करते हुए उसे धमकियाँ देकर डराया कि अगर वो उसे अपने रेस्टोरेंट में नहीं रखेगा तो पाकिस्तानी इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट पाकिस्तान में रह रहे उसके रिश्तेदारों की इतनी दुर्गति करेगा कि उनका वहाँ जीना भी मुहाल हो जाएगा और उसकी असलियत और उसके इरादों से अनजान बेचारा उस्मान अली इस झांसे में आ गया और उसे अपने रेस्टोरेंट में रख लिया और शमशेर अली इस तरह हेड वेटर की आड़ में छुपकर अपना असली काम करता रहा। उसे इस किस्म की आर्ट की सख्त ज़रूरत थी, क्योंकि वो विशालगढ़ का एक ऐसा पेशेवर बदमाश था, जिसके द्वारा किए गए जुर्मों की फेहरिस्त कम से कम हाथ भर लंबी है। विशालगढ़ पुलिस को उस डकैती के लिए भी उसकी तलाश थी, जो उसने अमरीश पुरी के घर में डाली थी और जिसमें वो इसके हिस्से का रसीद का टुकड़ा ले उड़ा था। वो इस बात से भी नावाकिफ नहीं कि विराटनगर पुलिस उन स्थानों पर जहाँ अपराधियों के अड्डे होने का शक होता है, कड़ी निगाह रखती है। जबकि मुगल रेस्टोरेंट जैसी पोस्ट जगह में उसके हेड वेटर की वर्दी में होने पर आसानी से कोई उस पर शक नहीं कर सकता था। इस तरह वो अपेक्षाकृत अधिक सुरक्षित रूप से रहकर इस ब्रीफकेस को हासिल करने की अपनी योजना को अमल में ला सकता था।
पिछली रात जब उस्मान अली ने उसके बारे में मुझे बताया तो मैं भी गच्चा खा गया था। उसने बुरा सा मुंह बनाया, क्योंकि पाकिस्तान इंटेलिजेंस की उसकी कहानी ने अमरीश पुरी की पाकिस्तानी स्पाई चक्र की मनगढ़ंत कहानी की काफी हद तक पुष्टि कर दी थी। मकबूल हसन, रविशंकर विचार पूर्वक बोला, ये वही आदमी था ना जिसकी किराए की कार इस्तेमाल की गई थी? हाँ, अजय ने जवाब दिया। उस वक्त उस कार में उसके वो दोनों आदमी थे जिन्होंने मेघराज को बीच रोड पर रोका था। तुम शुरू से ही जानते थे कि अमरीश पुरी की पाकिस्तानी स्पाई चक्र वाली कहानी मनगढ़ंत थी? मैंने बताया तो है, अजय ने कहा और शेष वाक्य जानबूझकर अधूरा छोड़ दिया। अचानक वो प्रश्न का वास्तविक आशय समझ गया था। तो फिर तुमने मुझे क्यों नहीं बताया? रविशंकर ने ना खुशी भरे लहजे में पूछा। इसलिए कि मुझे सिर्फ शक था, अजय सफाई देता हुआ बोला, और उन हालात में मेरे उस शक को अहमियत देना तो अलग रहा, उस पर गौर भी तुम लोगों ने नहीं करना था, क्योंकि तुम सब पर अमरीश पुरी का जादू सर चढ़कर बोल रहा था। दूसरे, तब तक मैं खुद भी यकीनी तौर पर नहीं जानता था और इसके लिए मैं अमरीश पुरी को आखिरी चाल चलने का मौका देना चाहता था। इसके अलावा मैं ये भी नहीं चाहता था कि असल में रसीद के तमाम हिस्से थे कहाँ। इसका पता मुझे आज सुबह ही लगा था और तब तक इस बात को तुम्हें बताने के लिए काफी देर हो चुकी थी। तुमने और तिवारी ने मेरी बात पर हरगिज यकीन नहीं करना था। ये तुम कैसे कह सकते हो? क्योंकि मैं तुम्हें अच्छी तरह जानता हूं, अजय ने कहा। दरअसल दोष तुम्हारा या मेरा नहीं है, ये मामला ही कुछ इस तरह का था। विमल तक का भी मुझ पर से एतबार उठ गया था। मैंने इसे असलियत समझाने की पूरी कोशिश की थी, मगर इसने कुछ भी सुनने से साफ इनकार कर दिया। तब मजबूरन मुझे अपने ढंग से इसका इलाज करना पड़ा, वरना इसने सब गड़बड़ कर देना था। विमल अपराधी की भांति सिर झुकाए खड़ा था। मेरा ख्याल है, अजय बोला, अब मुझे भी चलना चाहिए रवि। नीलम बड़ी बेसब्री से मेरा इंतजार कर रही होगी। तुम भी इस काली डायरी और अमरीश पुरी को हेडक्वार्टर्स ले जाओ। ये तो ठीक है, रविशंकर ने कहा, लेकिन एक बात अभी भी मेरी समझ में नहीं आई। क्या? मेघराज का हत्यारा कौन था? जब तक उसका पता नहीं लगेगा, काली डायरी का ये किस्सा भी अधूरा ही रहेगा। इसका पता तुम खुद लगाते रहो, अजय लापरवाही से बोला। इस पचड़े में मेरी इतनी दुर्गति हो चुकी है कि और ज्यादा दुर्गति कराना मैं नहीं चाहता। अब मैं सीधा घर जाकर आराम से लंबी तान कर सोऊंगा। वो उबासी लेता हुआ बाहर निकल गया। रविशंकर ने उसे रोकने की कोशिश तो नहीं की, अलबत्ता संदिग्ध निगाहों से उसे तब तक घूरता जरूर रहा जब तक कि वो निगाहों से ओझल नहीं हो गया।
अजय ने नीलम के फ्लैट के सम्मुख पहुंचकर दरवाजे पर हल्की सी दस्तक दी। कौन? अंदर से तुरंत नीलम द्वारा पूछा गया। अजय। फ़ौरन दरवाज़ा खुला और नीलम प्रकट हो गई। अजय मुस्कुराता हुआ उसके बगल से गुजरकर भीतर दाखिल हुआ और पुनः दरवाज़ा बंद कर दिया। तुम्हें वापस आ गई देखकर मुझे बेहद खुशी हो रही है, वो बोला। तुम सही सलामत तो होना। नीलम जवाब देने की बजाय खामोश खड़ी उसे देखती रही। अचानक भावावेग के कारण उसके होंठ कांपे और वो अजय को बाहुपाश में बांधकर बेतहाशा उसका मुँह चूमने लगी। ओ Ajay, you are nice, really sweet, you are matchless, you you are. बस करो, अजय ने कहा। मैं जानता हूँ तुम मुझे बेहद प्यार करती हो, लेकिन स्वयं को छुड़ाने की कोशिश उसने नहीं की। अलबत्ता कृत्रिम रूप से प्रतिवाद ज़रूर करता रहा। नीलम उसकी ओर ध्यान देने की बजाय बराबर उसे चूमती रही। उसने तब तक उसे बंधन मुक्त नहीं किया जब तक कि स्वयं ही बुरी तरह हांफने नहीं लगी। Romance over is over, madam, Ajay ने कहा और जेब से प्लेयर्स गोल्ड लीफ का मुड़ा तुड़ा पैकेट निकालकर एक सिगरेट सुलगा ली। नीलम ने आँखें खोलकर बेहद शिकायती निगाहों से उसे घूरा, फिर धीरे धीरे सामान्य होकर खिलखिलाकर हंस दी। क्या तुम इसे रोमांस समझ रहे थे? अजय ने कृत्रिम आश्चर्यपूर्वक उसे देखा। तो और ये क्या था? मज़ाक। अजय ने ऐसा ज़ाहिर किया मानो उसके इस बात से उसे भारी ठेस पहुँची थी। ओह, मैं तो इसे हकीकत समझ बैठा था, वो गहरी सांस लेकर बोला। खैर, अगर मज़ाक ही था तो भी मज़ेदार था। अचानक जैसे अजय को कुछ याद आया, उसने नीलम से पूछा, मैंने तुमसे मुगल रेस्टोरेंट के डाइनिंग हॉल में ही ठहरने के लिए कहा था, फिर तुम वहाँ से चली क्यों गई? क्योंकि वो इंटीमेट वाली औरत मुझे बराबर वॉच कर रही थी, अतः मैंने उसका पीछा करना उचित समझा। परंतु रेस्टोरेंट के गेट पर ही रघु और उसका साथी मेरा इंतज़ार कर रहे थे। उन्होंने इतनी सफ़ाई और तेज़ी से मुझे दबोच लिया कि मैं चीख भी नहीं सकी। अजय पूरी तरह चौंका। क्या तुमने टैक्सी में उनका पीछा नहीं किया? नहीं, इसकी नौबत नहीं आई। उन्होंने मुझे बाहर निकलते ही दबोच लिया था और रेस्टोरेंट के पिछवाड़े एक स्टोर रूम में ले गए थे। अजय के चेहरे पर गहन विचारपूर्ण भाव थे। उसने रिसीवर उठाकर जहांगीर होटल में अनीता अडवाणी के बारे में पूछा तो उसे बताया गया कि वो रूम नंबर 212 में थी। ये नीलम को सावधान रहने के लिए कहकर फ्लैट से बाहर निकल आया।
अजय होटल जहांगीर पहुंचा। दूसरे खंड पर स्थित रूम नंबर 212 के बंद दरवाजे पर दस्तक देते ही दरवाजा खोलकर मोना प्रकट हो गई। आओ, वो पलकें झपकाती हुई बोली। उसके मुंह से शराब की तेज बू आ रही थी और उसकी पोशाक में पड़ी सिकड़ों से जाहिर था कि वो उसी तरह पड़कर सो गई थी। अजय ने भीतर दाखिल होकर दरवाजा पुनः बंद कर दिया। बड़ी देर लगा दी तुमने आने में, मोना मुंह बनाती हुई बोली। अजय ने देखा बेड साइड टेबल पर विस्की की करीब आधी भरी बोतल और एक खाली गिलास रखा था। तुम सुबह ही बोतल खोलकर बैठ गई थी क्या? वो बोला। तो और क्या करती, अगर बोतल का सहारा ना लेती तो अब तक सोच सोच कर मैंने पागल हो जाना था। क्यों? इसलिए कि इस कमरे से बाहर जाने की हिम्मत मुझमें नहीं है। पता नहीं बाहर जाते ही किस मुसीबत में पड़ जाऊं, मोना ने कहा और अपने सिलवटों भरे बिस्तर पर जा बैठी। अजय कुछ नहीं बोला। उसने पहले कमरे में निगाहें दौड़ाई, फिर बाथरूम में जाकर झांका और फिर कपड़ों की अलमारी खोलकर देखी। लापरवाही से बिस्तर पर फैल गई मोना हंसी। तुम बड़े ही शक्की आदमी हो। पलंग के नीचे और देख लो कि यहाँ हम दोनों के अलावा कोई और तो नहीं है। तुम जैसी औरतों से जब भी मैं मिलने जाता हूँ तो हमेशा पहले होटल के कमरे को चेक करता हूँ, क्योंकि तुम्हारा कोई भरोसा नहीं है कि कब कौन सा नया गुल खिला बैठो, जैसे कि तुमने पिछली रात किया। मोना ने पुनः पलकें झपकाई। पिछली रात क्या किया था मैंने? अजय फौरन उसकी ओर पलट गया। पिछली रात के बारे में भूल गई क्या? क्या हत्या की वारदात को तुम इतनी ही मामूली चीज समझती हो? हत्या की वारदात? मोना ने लापरवाही से कहा। तुम भी आते ही पता नहीं किस मनहूस बात का जिक्र ले बैठे। अजय कुर्सी खींचकर उसके सामने बैठ गया। पिछली रात का जिक्र करना जरूरी है और उससे भी ज्यादा जरूरी है विशालगढ़ का जिक्र करना। विशालगढ़ को मारो गोली, मोना मुंह बिसूरती हुई बोली। मैं ये जानने के लिए मरी जा रही हूँ कि आखिर हुआ क्या, तुम्हारे हाथ कितना माल पानी लगा। मैंने अपना काम सही ढंग से निपटा दिया, अजय बोला। दस हजार तो शमशेर अली से झटक लिए। फिर तनिक रुक कर गोली देता हुआ बोला, और जिस तरह से साठ लाख की रकम बरामद कराई है उसका दस परसेंट मुझे बतौर इनाम विशालगढ़ की इस प्रॉपर्टी डीलिंग की फर्म से भी मिलेगा।
इनाम? मोना झटका सा खाकर बोली, यानी तुमने उसे डबल क्रॉस करके पुलिस के हवाले कर दिया? हाँ, क्यों? क्या ये ठीक नहीं किया? पुलिस को बड़े ज़ोर शोर से शमशेर की तलाश थी, इसलिए ऐसा करके तुमने ठीक ही किया। कहकर मोना हँसी, फिर बोली, तुम तो पूरे उस्ताद निकले, जबकि शुरू में मैंने तुम्हें एकदम घामट समझा था। इनाम, साठ लाख का दस परसेंट, यानी छह लाख। उनमें से आधा हिस्सा मुझे मिलेगा ना? अगर मैं तुम्हें हालात की जानकारी नहीं देती तो तुम्हें सही एंगल सूझ ही नहीं सकता था। क्या तुमने मुझे जानकारी दी थी? तो क्या नहीं दी थी? तुमने हर बार जब भी मुँह खोला, सिवाय झूठ के कुछ नहीं बोला था। अगर तुम ऐसा नहीं करती तो मैंने इतनी बारीकी के साथ जाँच नहीं करनी थी। अजय बोला, लेकिन फ़िक्र मत करो, तुम्हें वो सब ज़रूर मिलेगा, जिसे पाने की तुम सही मायनों में हकदार हो। और जहाँ तक मैं समझता हूँ, तुम इतना कुछ पाने के काबिल हो कि उसे पाने के बाद और कुछ पाने के काबिल तुम नहीं रहोगी। क्या मतलब? इस सारे सिलसिले में तुम शुरू से ही इन्वॉल्व रही हो और बड़ी सूझबूझ के साथ पूरी मेहनत भी तुमने की है। मसलन, अखबारों में छपा है कि डकैती के बाद किसी ने गुमनाम फ़ोन कॉल करके पुलिस को इत्तला दी थी और उसकी वजह से पीटर डिसूजा गिरफ़्तार हो गया था। अब अगर मेरा ख्याल गलत नहीं है तो वो गुमनाम फ़ोन कॉल करने वाली तुम थी और ये काम तुमने तब किया था जब पीटर डिसूजा तुम्हें, यानी अपनी बीवी मोना डिसूजा को रेलवे क्लॉक रूम रसीद का अपना हिस्सा दे चुका था। मोना मुस्कुराई। तुम्हारा अनुमान बिल्कुल सही है। मैंने वाकई ऐसा ही किया था। उस डकैती को अंजाम देने की योजना में मैंने बड़ी पूरी मदद उसकी की थी। यहाँ तक कि रकम को यहाँ पहुँचाने तक में भी। लेकिन अमरीश पुरी ने तुम्हें और मेघराज को डबल क्रॉस कर दिया। अजय हमदर्दी ज़ाहिर करता हुआ सा बोला, रसीद का तीसरा हिस्सा उसके पास था और उसने सिर्फ़ इसलिए तुम लोगों का साथ नहीं दिया क्योंकि तुमने पीटर को फंसा दिया था। हाँ, उस बेवकूफ़ ने ऐसा ही किया था। उसका कहना था कि जब तक पीटर जेल में था, उस रकम को निकालना सरासर गलत और पीटर के साथ अन्याय होगा। उस ईमानदारी के पुतले के भेजे में ये बात नहीं आई कि साठ लाख जैसी मोटी रकम को रेलवे क्लॉक रूम में पड़ी रहने देने में कहाँ की समझदारी थी। गलत होने के बावजूद कुछ लोग पागलपन की हद तक ईमानदार होते हैं। शायद अमरीश पुरी भी उन्हीं में से एक था, अजय ने कहा।
और तुम्हारा क्योंकि सच्चाई और ईमानदारी से कतई कोई वास्ता नहीं है, इसलिए तुम होशियार हो। यही वजह थी कि जब शमशेर अली पीटर के साथ थोड़ा वक्त गुजारने के बाद जेल से बाहर आया और उसने पीटर के हिस्से का रसीद का टुकड़ा खरीदना चाहा, तुम ये सोचकर फौरन उसे बेचने के लिए रजामंद हो गई कि उस अकेले टुकड़े से वो कुछ नहीं कर पाएगा। वो उसके लिए भी उतना ही बेकार साबित होगा जितना कि उस वक्त तुम्हारे लिए था। लेकिन एक बार भी तुम्हें यह नहीं सूझा कि अपनी गिरफ्तारी से कुपित पीटर ने जेल में उसे सब कुछ बता दिया होगा। मोना ने संदेहपूर्वक उसे घूरा। तुम्हें यह सब कहां से और कैसे पता चला? तुम्हारी खसलत पहचानने के बाद कि तुम्हारा दिमाग किस ढंग से काम करता है। इन तमाम बातों का अंदाजा लगाना मेरे लिए ज्यादा मुश्किल साबित नहीं हुआ, अजय ने कहा। तुम्हारी उस वक्त की हालत का अंदाजा भी मैं लगा सकता हूं जब तुमने शमशेर अली द्वारा अमरीश पुरी को लूटे जाने की खबर अखबारों में पढ़ी होगी। जाहिर है कि उस वक्त अपनी बेवकूफी और जल्दबाजी पर इतना ज्यादा गुस्सा तुम्हें आया होगा कि तुमने अपने बाल नोच लिए होंगे। हाँ, दस हजार जैसी मामूली रकम के लिए पीटर का हिस्सा बेच देने का बेहद अफसोस मुझे हुआ था, मोना तनिक कड़वाहट भरे लहजे में बोली। फिर जब मेघराज विशालगढ़ से गायब हुआ तो मैं समझ गई कि वो भी शमशेर अली के साथ मिल गया था और वो दोनों एक खोटा पैसा भी मुझे नहीं देना चाहते थे, इसलिए मैं भी ट्रेन पकड़कर यहाँ के लिए रवाना हो गई। और जब मैं यहाँ पहुंची तो मैंने उन दोनों को हिस्से की बात पर आपस में उलझते पाया। शमशेर के पास क्योंकि रसीद के दो टुकड़े थे, इसलिए वो दो तिहाई हिस्सा चालीस लाख रुपए चाहता था, जबकि मेघराज आधा हिस्सा यानी तीस लाख से पैसा भी कम ना लेने के लिए तैयार नहीं था। और तब तुम शमशेर के साथ मिल गई, अजय अनुमान लगाता हुआ बोला, क्योंकि उसका पलड़ा कहीं ज्यादा भारी था। उसके साथ उसके दो पुराने साथी भी थे, जबकि मेघराज बिल्कुल अकेला था। अगर तुम मेरी जगह होते तो उस हालत में क्या तुमने भी यही नहीं करना था? मोना ने फंसी सी आवाज में पूछा। लेकिन इसी बीच पीटर को पता लग चुका था। अजय ने उसके सवाल का जवाब ना देकर कहना जारी रखा कि उसे अपनी बीवी और एक दोस्त द्वारा डबल क्रॉस किया जा रहा था, इसलिए वो भी जेल से भागकर यहां आ पहुंचा। हाँ, वो गुस्से में आपे से बाहर हो रहा था। मुझसे और मेघराज से बदला चुकाने के लिए वो हमारी जानें लेना चाहता था। उसने समझौते के लिए हमें पिछली रात तक का वक्त दिया था। मोना सिर से पांव तक काम गई, इसलिए उसे ठिकाने लगाना पड़ा।
और इसीलिए पिछली रात ही तुमने बाकायदा योजना बनाकर उसे खत्म कर दिया। अजय गुर्राता सा बोला, मुझे बलि के बकरे के तौर पर इस्तेमाल करते हुए, ताकि मैं मौकाए वारदात पर इस बुरी तरह फंस जाऊं कि मुझे तुमको बचाना पड़े। नहीं, मैं कसम खाकर कहती हूँ, मैंने कोई योजना नहीं बनाई थी। वो महज इत्तेफाक था। पीटर अचानक वहां आ पहुंचा था। बको मत, अपनी योजना के तहत पहले तुमने बड़ी सफाई से नीलम को अपने रास्ते से हटाया, फिर सीधी मेरे फ्लैट वाली इमारत में जा पहुंची, और फिर जब मैं वहां पहुंचा तो तुमने बड़ी खूबसूरती के साथ एक मनगढ़ंत कहानी मुझे सुना दी कि तुम्हें नहीं पता कि नीलम का क्या हुआ, और मैंने बेवकूफों की भांति तुम्हारी उस कहानी पर यकीन कर लिया। मैं तुमसे अकेले में बातें करना चाहती थी, मोना कुर्ती हुई सी बोली। इसके अलावा और कोई इरादा मेरा नहीं था। मैं अच्छी तरह जानता हूं तुम्हारा असल इरादा क्या था, और इस इरादे को पूरा करने का तुम्हें अपनी उम्मीद से कहीं ज्यादा बेहतर मौका मिल भी गया था। जब मैंने तुम्हें बेडरूम में बंद कर दिया तो तुम अपने कपड़े उतार कर बिस्तर में जा घुसी और पीटर को फोन करके वहां बुला लिया। तुमने उसे तो बता दिया कि मेघराज के हिस्से का रसीद का टुकड़ा मेरे पास था, लेकिन ये नहीं बताया कि तुम खुद भी वहीं मौजूद थी। मोना ने पलंग के सिरहाने से पीठ सटाकर टांगे सीधी फैला ली और प्रत्यक्षतः बड़ी ही शान से सहमति सूचक सिर हिलाया। फिर भी मानना पड़ेगा कि तुम बड़े ही सख्त जान हो, वो बोली, खुद को मुसीबत ज़दा जाहिर करते हुए तुम्हारी हमदर्दी हासिल करने के लिए जो कहानियां मैंने तुम्हें सुनाई थी उन पर जरा भी यकीन तुमने नहीं किया, और ना ही तुम रघु और जय से डरे जब वे मेघराज के हिस्से का रसीद का टुकड़ा तुमसे जबरन लेने आए थे। उसकी नाकामयाबी पर शमशेर को तो बहुत ज्यादा ताव आया होगा, अजय चटकारा सा लेकर बोला, जब उन्होंने बीच रोड पर मेघराज को रोका और उससे रसीद के टुकड़े का गलत हिस्सा ही छीन कर वापस पहुंचे थे। उसे तो ताव आना ही था। संभवतः उसने तुम्हें भी इसके लिए जिम्मेदार जरूर ठहराया होगा, क्योंकि मेघराज के मेरे फ्लैट की ओर रवाना होने से पहले उसके हिस्से का रसीद का टुकड़ा तुम मुझसे नहीं ले सकी थी। मोना ने सहमति सूचक ढंग से सिर हिलाना शुरू किया था कि अचानक वो रुक गई और भौहें चढ़ाकर उसे घूरा। इस बारे में तुम क्या जानते हो? सब कुछ। क्या मतलब?
मैं जानता हूँ, मेघराज के होटल के कमरे में तुम्हारा उसके साथ झगड़ा हुआ था। जब उसने मुझे फोन किया तो तुमने उसे रोकने की कोशिश की थी और वो किसी प्रकार बचकर निकल भागा। तो तुमने फौरन शमशेर को फोन किया ताकि रघु और जय को भेजकर मेघराज को मेरे पास पहुंचने से पहले रोका जा सके। हालांकि मैं नहीं समझता। अजय एक एक शब्द पर जोर देता हुआ बोला, तुमने सोचा भी होगा कि छाती में तीन गोलियां लगी होने के बावजूद मेघराज ज्यादा दूर पहुंच सकेगा। एक पल के लिए मोना की सांस रुक गई। उसके चेहरे की मांसपेशियां खिंच गई और पलकें स्वयं ही जल्दी जल्दी झपकने लगी। ये ये तुम क्या कह रहे हो? उसने आगे झुककर पूछा। मैं उन तीन गोलियों की बात कर रहा हूं जो तुमने मेघराज की छाती में उस वक्त मारी थी जब वो फोन पर कह चुका था कि मेरे पास आ रहा है। तुम पागल हो, मोना हाफती सी बोली। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। रघु और जय दोनों के पास उस गन से कहीं ज्यादा भारी कैलिबर की गनें थीं जिससे तुमने मेघराज को शूट किया था। अजय उसकी बात काटता हुआ बोला, असलियत यह है कि जब उन दोनों ने मेघराज को बीच रोड पर रोका था उस वक्त हालांकि वो जिंदा तो था, लेकिन उसकी हालत ऐसी थी कि वो कभी भी दम तोड़ सकता था। यही वजह है कि उसके हिस्से की रसीद का जितना भी भाग उनके हाथ लगा उसे लेकर वे फौरन भाग गए। उन्होंने ये तक देखने की कोशिश नहीं की कि उनके हाथ लगा क्या था, क्योंकि वो जानते थे कि वो किसी भी क्षण दम तोड़ सकता था और इस हालत में उसके पास रुककर खुद को फंसाना वो नहीं चाहते थे। मोना ने जोरदार कह कहा लगाया। प्रत्यक्षतः इस बात से वो बहुत ज्यादा एंजॉय करती प्रतीत हो रही थी। जवाब नहीं है तुम्हारा। ऐसी बेवकूफाना बात तुम्हारे भेजे में कहां से आ गई? अजय तनिक आगे झुक गया और उसकी पैनी निगाहें मोना के चेहरे पर जम गई। मेघराज जब मेरे फ्लैट में पहुंचा, उसकी बास्केट और कोट के बटन बंद थे। उसके जिस्म पर दोनों चीजें पहले से टाइट थी और वो बंद हो जाने के बाद तो इतनी ज्यादा टाइट हो गई थी कि छाती में मौजूद जख्मों पर इस ढंग से कस गई थी कि खून ना तो ज्यादा बहा और ना ही उसके निशान बाहर आ सके। वो कठोर स्वर में बोला, इसका सीधा सा मतलब है जब उसे शूट किया गया था तो वास्केट और कोट दोनों के ही बटन खुले हुए थे, जिन्हें उसने होटल के अपने कमरे से बाहर निकलते ही बंद कर लिया था। वैसे भी आमतौर पर कार ड्राइव करते समय वास्केट और कोट के बटन कोई खुले नहीं रखता।
ये तो कोई सबूत नहीं है, मोना क्रोधित स्वर में बोली। ये सबूत भले ही ना हो, लेकिन मुझे ये समझाने के लिए कि मेघराज को होटल के कमरे में ही शूट किया गया था, इतना ही काफ़ी था। और पिछली रात जब तुमने अपने 22 कैलिबर के छोटे और हल्के रिवॉल्वर से पीटर को दो गोलियाँ मारने के बाद तीसरी दफ़ा ट्रिगर खींचा और क्लिक के अलावा कोई और आवाज़ सुनाई नहीं दी तो मुझे पूरा यकीन हो गया था, क्योंकि उससे सिर्फ़ पाँच गोलियाँ ही चलती हैं, जिनमें से तीन तुम पहले मेघराज पर चला चुकी थी। ये भी इस बात का सबूत नहीं है कि मेघराज को मैंने ही शूट किया था। अगर तुम समझते हो कि मेघराज को उसके होटल के कमरे में मैंने शूट किया था तो यकीनन तुम पागल हो, क्योंकि होटल के कमरे में चली गोलियों की आवाज़ किसी ने ज़रूर सुननी थी। बाईस कैलिबर की गन ज़्यादा शोर नहीं करती, और अगर पॉइंट ब्लैंक फायर किया जाए तो आवाज़ और भी कम हो जाती है। पिछली रात नीलम के फ्लैट में भी तुमने फायर किए थे, और जब तुम अपने पति की हत्या कर रही थी, उस वक्त इंस्पेक्टर रविशंकर उसी इमारत में था और ऊपर आ रहा था। फायरों की आवाज़ उसने भी नहीं सुनी थी। एक पल के लिए मोना का चेहरा सफ़ेद पड़ गया और आँखों से भय झांकने लगा। अजय के कठोर चेहरे पर कड़ी निगाहों का सामना न कर पाने के कारण उसने नज़रें झुका ली। फिर अचानक वो हंस पड़ी। मानो इस तरह स्वयं को आश्वस्त करना चाहती थी। लगता है ख्याली पुलाव पकाने का तुम्हें बहुत ज़्यादा शौक है, वो बोली। लेकिन मान लो, हकीकतन ऐसा ही हुआ है, जैसा कि तुम कह रहे हो, तब भी क्या होगा? तुम ज़िंदगी भर लगे रहो फिर भी मेरे खिलाफ कुछ साबित करना तो दूर रहा। इनमें से एक भी बात का किसी को मामूली सा भी यकीन तक तुम नहीं दिला सकोगे। शायद तुमने बैलिस्टिक टेस्ट का नाम नहीं सुना है, अजय ने कहा। अगर सुना होता तो हरगिज ऐसा नहीं कहती। और हाथ बढ़ाकर पास ही रखे टेलीफोन उपकरण का रिसीवर उठाकर होटल ऑपरेटर से संबंध स्थापित करने के बाद बोला, get me police headquarters please. Mona D'Souza का जिस्म एकदम सीधा तन गया। तुम ऐसा नहीं कर सकते, वो सिसकती हुई बोली। मैंने तुम पर भरोसा किया था, तुम ऐसा नहीं करोगे। तुम ब्लफ कर रहे हो, मुझे डराकर मुझसे वो कुबलवाना चाहते हो जो मैंने किया ही नहीं है। अजय इस बीच इंस्पेक्टर रविशंकर से संबंध स्थापित कर चुका था। हेलो रवि, वो मोना की ओर ध्यान ना देकर माउथ पीस में बोला, क्या तुमने वो गोलियाँ देखी हैं जो मेघराज की लाश के पोस्टमार्टम के दौरान डॉक्टर ने उसकी छाती से निकाली थी? You fool, Mona चिल्लाई।
क्या अभी बैलिस्टिक एक्सपर्ट को नहीं भेजी गई हैं? अजय ने कहना जारी रखा। ठीक है, वैसे मैं यकीनी तौर पर कह सकता हूँ कि वे गोलियां बाईस कैलिबर की होंगी। वो तनिक रुका, फिर बोला, हाँ, बिल्कुल वैसी ही जैसी गोलियों ने पीटर डिसूजा की जान ली थी। अजय पुनः रुक कर सुनने लगा। तुम खुद को फंसा रहे हो बेवकूफ, मोना फुसफुसाहट भरे लहजे में बोली। तुम्हें पता भी है कि तुम क्या कर रहे हो? अजय ने उसे चुप रहने का संकेत किया, फिर माउथ पीस से बोला, ये सही है रवि, बैलिस्टिक टेस्ट से साबित हो जाएगा कि दोनों आदमियों की हत्याएं उसी रिवॉल्वर से की गई थी। लेकिन मेरी तुमसे गुजारिश है कि रिवॉल्वर को टेस्ट के लिए बैलिस्टिक एक्सपर्ट के पास भेजने से पहले उसके दस्ते पर से फिंगरप्रिंट जरूर उठवा लेना, वरना सब गड़बड़ हो जाएगा। और अब मेहरबानी करके अपने फिंगरप्रिंट सेक्शन के दो आदमी लेकर होटल जहांगीर के रूम नंबर 212 में आ जाओ। क्या मतलब? मेघराज की हत्या करने वाली मोहतरमा यहीं मौजूद हैं। ओह, मैं फौरन आ रहा हूं। अजय ने रिसीवर वापस क्रेडल पर रख दिया। मोना का सफेद पड़ा चेहरा और ज्यादा सफेद पड़ गया था। उसकी सांसें अव्यवस्थित थी और वो अपने शुष्क होंठों पर बार बार जुबान फिरा रही थी। क्या तुम पागल हो? वो फंसी सी आवाज में बोली। कैसे? आखिरी दफा रिवॉल्वर तुम्हारे हाथ में थी, उसके दस्ते पर तुम्हारी उंगलियों के निशान मिलेंगे। अजय उठकर खड़ा हो गया। तुम्हारा वहम है, वो सिर हिलाकर इनकार करता हुआ बोला। तुम भूल रही हो कि मैंने रिवॉल्वर को नाल से पकड़ा था, उसके दस्ते से नहीं, और उसके बाद मैंने उसे ट्रिगर गार्ड से उंगली में लटका लिया था। तुम अपनी आखिरी चाल में खुद ब खुद मात खा बैठी। तुमने एक ही दिन में बकायदा योजना बनाकर दो हत्याएं की हैं। मैं नहीं समझता कि कोई जज तुम पर जरा भी रहम करेगा। मोना का चेहरा आतंक से फट पड़ा। You dirty swine bastard, वो चिल्लाई। तुमने मेरे खिलाफ साजिश करके मुझे फंसाया है। तुमने पिछली रात ही मेरा अंजाम तय कर लिया था और मुझे बेवकूफ बनाकर यहां भेज दिया ताकि मेरे बचाव का कोई रास्ता ही ना रहे। बाकी मामले को निपटाने तक तुम्हें इस तरह उलझाना जरूरी था मोना, अजय सर्द लहजे में बोला। मैंने तुम्हें एक ही बार झांसा दिया और तुम फंस गई। मोना ने कुछ कहने की बजाय चीख मारी, फिर जोर जोर से रो पड़ी और फिर बिस्तर पर गिरकर सिसकती रही। अजय उसकी ओर देखने की बजाय खिड़की के पास जा खड़ा हुआ और पुलिस के पहुंचने का इंतजार करने लगा। दोस्तों, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं। मुझे और इस कहानी को यहाँ तक सुनने के लिए thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखें।